भारतीय दर्शन की सामान्य विशेषताएँ। भारतीय दर्शन वैविध्यपूर्ण है। इसके विभिन्न संप्रदाय विभिन्न विचारधाराओं के समर्थक हैं। इनमें कुछ आस्तिक हैं तो कुछ नास्तिक। फिर भी कुछ ऐसी सामान्य बातें अवश्य हैं जिन पर सभी भारतीय संप्रदाय एकमत हैं। इन्हीं सामान्य बातों को भारतीय दर्शन की प्रमुख विशेषताओं की संज्ञा दी जाती है। ये प्रमुख विशेषताएँ निम्नांकित हैं। आई जीवन के प्रति निश्चित दृष्टिकोण पाश्चात्य विचारकों के लिए दर्शन एक मानसिक व्यायाम मेंटल एक्सरसाइज मात्र है। वहाँ दर्शन की उत्पत्ति मानव जिज्ञासा की शांति के लिए होती है। किंतु भारतीय दर्शन को केवल मानसिक कसरत नहीं कहा जा सकता। इसका व्यवहारिक पक्ष प्रैक्टिकल एस्पेक्ट इसके सैद्धांतिक पक्ष से अधिक सबल है। यह जीवन के अत्यंत नजदीक है। बुद्धि को संतुष्ट करना ही इसका लक्ष्य नहीं है, बल्कि ज्ञान के प्रकाश में जीवन को सुव्यवस्थित बनाना इसका मुख्य उद्देश्य है। जीवन की समस्याओं का समाधान ढूंढना भारतीय विचारक अपना पवित्र कर्तव्य मानते हैं। डॉक्टर राधाकृष्णन और मूर भी इस मत का समर्थन करते हैं। इस प्रकार भारतीय दर्शन का दृष्टिकोण व्यवहारिक है। ई भारतीय दर्शन की उत्पत्ति आध्यात्मिक असंतोष के कारण होती है। विश्व में डैक एवं बुराई का साम्राज्य पाकर भारतीय विचारक एक प्रकार के आध्यात्मिक असंतोष स्पिरिचुअल डिस्क्वाइट का अनुभव करते हैं और फलस्वरूप उनका दार्शनिक चिंतन आरंभ होता है। भारतीय विचारकों का प्रधान लक्ष्य मानव को दुखों से मुक्त करना है। महात्मा बुद्ध ने अपने दर्शन में डैक का विशद वर्णन किया है। इनके चार आर्य सत्य डैक के विचार पर ही आधारित हैं। क डैक है, क डैक का कारण है। ग डैक निरोध संभव है। घ डैक निरोध का मार्ग है। इसी प्रकार अन्य भारतीय दर्शन भी डैक के भावों से ओतप्रोत हैं। कुछ आलोचक भारतीय दर्शन में डहकों का विशद वर्णन पाकर इसे निराशावादी कह बैठते हैं। यह आक्षेप गलत है। भारतीय दर्शन का आरंभ भले ही निराशावाद से होता हो, किंतु इसका अंत आशावाद में होता है। भारतीय विचारक केवल डैक का अस्तित्व स्वीकार कर निष्क्रिय नहीं बन जाते। वे डहकों के विनाश के लिए उचित मार्ग बताते हैं। इसलिए भारतीय दर्शन को निराशावादी नहीं कहा जा सकता। ई विश्व को एक नैतिक रंगमंच मानना प्रायः सभी भारतीय विचारक विश्व को एक रंगमंच मानते हैं। मनुष्य अपने अतीत कर्म के अनुसार ईश्वर या प्रकृति की ओर से शरीर, इंद्रिय एवं वातावरण प्राप्त करके विश्वरूपी रंगमंच पर उपस्थित होता है। जिस प्रकार किसी रंगमंच पर पात्र विभिन्न वस्त्रों में सज धजकर अपना पाठ अदा करते हैं और उसके बाद रंगमंच से अलग हो जाते हैं, ठीक उसी प्रकार विश्वव्यापी मंच पर भी विभिन्न प्राणी अपने कर्मों का प्रभाव दिखाकर विदा हो जाते हैं। प्राणियों को अच्छे कर्मों द्वारा विश्व रंगमंच का सफल अभिनेता बनने का प्रयास करना चाहिए।
जिस प्रकार साधारण रंगमंच पर पुराने पात्र स्थान रिक्त करते जाते हैं और नए पात्र उनके स्थान पर आते रहते हैं, उसी प्रकार विश्व भी एक ऐसा मंच है, जहाँ पुराने और नए चेहरे सदैव जाते आते रहते हैं। इव विश्व की शाश्वत नैतिक व्यवस्था में विश्वास। विश्व में एक शाश्वत नैतिक व्यवस्था एटर्नल मॉरल ऑर्डर का समर्थन प्रायः सभी भारतीय विचारक करते हैं। विश्व में जो भी कर्म हम करते हैं, उसका फल हमें निश्चित रूप से मिलता है। अच्छे कर्मों के लिए पुरस्कार और बुरे कर्मों के लिए दंड का भागी हमें होना पड़ता है। यही कर्म सिद्धांत है। इस सिद्धांत के अनुसार हमारा वर्तमान जीवन हमारे अतीत जीवन का फल है और भावी जीवन की आधारशिला हमारे वर्तमान जीवन के कर्मों पर आधारित है। जिस प्रकार भौतिक जगत की व्यवस्था की व्याख्या कार्य कारण नियम के आधार पर की जाती है, उसी प्रकार नैतिक जगत की व्यवस्था की व्याख्या कर्म सिद्धांत द्वारा ही संभव है। यहाँ भाग्यवाद या नियतिवाद का खंडन किया जाता है। व्यक्ति का भाग्य निर्माण स्वयं उसके हाथ में है। न्यायदर्शन के अनुसार कर्म सिद्धांत का नियंत्रण ईश्वर द्वारा होता है। ईश्वर ही व्यक्ति को उसके कर्मानुसार सुख या डैक प्रदान करता है। जैन, बौद्ध, सांख्य, मीमांसा आदि दर्शन कर्म सिद्धांत को ईश्वर के नियंत्रण से स्वतंत्र मानते हैं। फिर भी कर्म सिद्धांत का समर्थन संपूर्ण भारतीय दर्शन की ओर से किया गया है। यह सिद्धांत आशावाद का संचार करता है। शुभ कर्म बुरे भाग्य को भी अच्छा बना देते हैं। निष्काम कर्म के क्षेत्र में कर्म सिद्धांत लागू नहीं होता। विश्व कल्याण के लिए किए गए निष्काम कर्म व्यक्ति को कर्म सिद्धांत के बंधन में नहीं डालते। हुई आत्मा के अस्तित्व में विश्वास। चार्वाक और बौद्ध को छोड़कर संपूर्ण भारतीय दर्शन आत्मा की सत्ता में अखंड विश्वास रखता है। यहाँ आत्मा को शरीर से भिन्न एक आध्यात्मिक सत्ता कहा गया है। यह नित्य एवं अविनाशी है। भारतीय विचारक तत्वज्ञान के लिए आत्मज्ञान को आवश्यक बताते हैं। शंकर ने तो आत्मज्ञान को ही ब्रह्मज्ञान माना है। इस प्रकार प्रायः संपूर्ण भारतीय दर्शन आत्मा को एक नित्य, अविनाशी, आध्यात्मिक सत्ता के रूप में स्वीकार करता है। उपनिषदों एवं वेदों ने भी आत्मा के महत्व पर काफी बल दिया है। आत्मा के स्वरूप को लेकर भारतीय दर्शन में कई विचारधाराओं का जन्म हुआ है। चार्वाक के अनुसार चेतन शरीर ही आत्मा है। बौद्धों के अनुसार आत्मा चेतना का प्रवाह है। विलियम जेम्स के विचार से बौद्धमत मिलता जुलता है। जैन दर्शन के अनुसार आत्मा या जीव चैतन्ययुक्त है। इसमें चार प्रकार की पूर्णता पाई जाती है: अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर्य और अनंत आनंद। न्याय वैशेषिक के अनुसार चेतना आत्मा का स्वाभाविक गुण न होकर आकस्मिक गुण है।
मीमांसा दर्शन के अनुसार भी चेतना आत्मा का आकस्मिक गुण ही है। इसके विपरीत सांख्यदर्शन आत्मा को चैतन्य स्वरूप मानता है। इसके अनुसार चैतन्य आत्मा का आवश्यक गुण है। यह ज्ञाता तो है, किंतु आनंदविहीन एवं अकर्ता है। शंकर के अनुसार चैतन्य आत्मा आवश्यक गुण है। इन्होंने आत्मा ब्रह्मा को सच्चिदानंद जोड़ जोड़ आनंद कहा है। इनके अनुसार आत्मा संख्या में एक है, किंतु अन्य दार्शनिकों ने इसकी संख्या अनेक बताई है। का या जोड़ वाई अज्ञान डैक एवं बंधन को उत्पन्न करता है और ज्ञान से मोक्ष मिलता है। भारतीय दर्शन में अज्ञान को बंधन और डैक का कारण बताया गया है। जन्म मरण एवं पुनर्जन्म के चक्कर में पड़कर डैक झेलना ही बंधन है। जन्म पुनर्जन्म के जाल से मुक्त हो जाना ही मोक्ष लिबरेशन कहलाता है। प्रायः सभी भारतीय विचारक अज्ञानता इग्नोरेंस को डहकों की जननी मानते हैं। बुद्ध ने अज्ञान को डहकों का मूल कारण बताया है। शंकर के अनुसार भी व्यक्ति अज्ञानवश आत्मा और ईश्वर में द्वैत मानकर बंधनग्रस्त होता है। इन सभी विचारकों ने बंधन एवं डैक दूर करने का प्रमुख साधन ज्ञान को बताया है। तत्वज्ञान व्यक्ति को बंधन एवं डैक से मुक्ति दिलाकर मोक्ष की प्राप्ति कराता है। हुई आत्मनियंत्रण एवं एकाग्र चिंतन पर बल मोक्ष की प्राप्ति के लिए मस्तिष्क से बुरे विचारों को निष्कासित करके उत्तम विचारों को प्रतिष्ठित करना एवं आत्मसंयम रखना भी अनिवार्य माना गया है। मस्तिष्क से दूषित भावनाओं को समूल नष्ट करने के लिए एकाग्र चिंतन आवश्यक है। इसके लिए प्रायः सभी भारतीय दर्शनों में योग की महत्ता स्वीकार की गई है। बुरे विचारों से मुक्ति दिलाकर उत्तम विचारों को मस्तिष्क में भरने में योग महत्वपूर्ण कार्य करता है। एकाग्र चिंतन के साथ साथ आत्मसंयम भी मोक्ष के लिए आवश्यक माना गया है। इंद्रियों पर नियंत्रण रखकर ही हम वासनाओं, तृष्णाओं, राग द्वेष एवं अन्य तुच्छ प्रवृत्तियों को अपने वश में रख सकते हैं। चार्वाक के सिवा अन्य सभी भारतीय विचारकों ने आत्मनियंत्रण को अत्यधिक महत्वपूर्ण बताया है। आत्मसंयम पर अत्यधिक जोर देने के कारण कुछ आलोचक भारतीय दर्शन पर आत्मनिग्रह एवं संन्यास का आक्षेप लगाते हैं, किंतु यह आक्षेप निराधार है। भारतीय दर्शन कभी इंद्रिय दमन का पाठ नहीं पढ़ाता। यह तो इंद्रियों को अच्छे मार्ग पर लाने एवं इनके सुधार पर जोर देता है। आत्मा को सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हुए भी भारतीय विचारक शरीर, मन, प्राण आदि के समुचित विकास पर पूर्ण ध्यान देते हैं। इसलिए यहाँ आत्मनिग्रह, इंद्रिय दमन या संन्यास के लिए कोई स्थान नहीं है। यहाँ संन्यास जीवन से गार्हस्थ्य जीवन का महत्व जरा भी कम नहीं है। वी जीवन का चरम लक्ष्य मोक्ष प्राप्ति है। चार्वाक के सिवा संपूर्ण भारतीय दर्शन मोक्ष को ही जीवन का चरम लक्ष्य, अल्टीमेट एंड मानता है। दुखरहित अवस्था को ही मोक्ष कहते हैं। कुछ अन्य विचारकों ने इसे आनंदमय अवस्था बताया है। इस प्रकार मोक्ष के दो पक्ष हैं, निषेधात्मक पक्ष और भावात्मक पक्ष।
निषेधात्मक रूप से मोक्ष दुखरहित अवस्था है और भावात्मक रूप से यह आनंदमय अवस्था है। मोक्ष दो प्रकार के होते हैं, जीवन मुक्ति और विदेह मुक्ति। शरीर धारण करते हुए इसी जीवन में मुक्त हो जाना जीवन मुक्ति है। मृत्यु के बाद शरीर छोड़कर मुक्ति पाना ही विदेह मुक्ति है। मोक्ष को निर्वाण, कैवल्य आदि विभिन्न नामों से पुकारा जाता है। भारतीय दर्शन ज्ञान को मोक्ष का एक साधन मानता है। मोक्ष सर्वोच्च साध्य है। यह किसी अन्य साध्य का साधन नहीं हो सकता। मोक्ष को सर्वोच्च साध्य मानने के कारण कुछ आलोचक यह आक्षेप करते हैं कि भारतीय दर्शन में व्यवहारिक पक्ष पर अत्यधिक जोर दिया गया है और सैद्धांतिक पक्ष की अवहेलना की गई है। यह आक्षेप निराधार है। भारतीय दर्शन एक ओर जीने का एक ढंग या जीवन की एक पद्धति है, तो दूसरी ओर इसमें तत्व मीमांसा, प्रमाणशास्त्र, तर्कशास्त्र आदि विषयों का विशद विवेचन भी पाया जाता है। इस प्रकार भारतीय दर्शन के सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों ही पक्ष काफी सबल हैं। इस पर आक्षेप करना सर्वथा अनुचित है कि यहाँ सैद्धांतिक पक्ष का बलिदान व्यवहारिकता की वेदी पर कर दिया जाता है। भारतीय दर्शन का दृष्टिकोण समन्वयात्मक है। यहाँ सिद्धांत और व्यवहार दोनों का अपूर्व सामंजस्य दीख पड़ता है। आस्तिक तथा नास्तिक संप्रदाय। भारतीय दर्शन के अनेक संप्रदाय हैं, किंतु इनमें नौ संप्रदायों को मौलिक रूप से महत्वपूर्ण माना गया है। इन नौ संप्रदायों को भी आस्तिक और नास्तिक दो वर्गों में रखा गया है। आस्तिक और नास्तिक के तीन अर्थ बताए जाते हैं। आई आस्तिक वह है जो ईश्वर में विश्वास रखता है और नास्तिक वह है जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता। यह आस्तिक और नास्तिक का साधारण अर्थ है। ई महान वैयाकरण पाणिनि के अनुसार आस्तिक का अर्थ है परलोक में विश्वास रखने वाला और नास्तिक का अर्थ है परलोक में विश्वास न रखने वाला। ई आस्तिक शब्द का अर्थ है वेदों की सर्वथा निर्दोषिता और उनकी चरम प्रामाणिकता में विश्वास रखने वाला। इसी प्रकार वेदों की निर्दोषिता एवं चरम प्रामाणिकता में जो अविश्वास रखते हैं वे नास्तिक हैं। भारतीय दर्शन का आस्तिक और नास्तिक संप्रदायों में विभाजन तीसरे अर्थ में हुआ। आस्तिक संप्रदाय वह है जो वेदों की प्रामाणिकता में विश्वास रखता हो और नास्तिक संप्रदाय वह है जो वेदों की प्रामाणिकता में संदेह रखता हो। इस अर्थ को शायद सबसे अधिक समर्थन स्मृतिकार मनु से मिला, जिन्होंने घोषणा की थी कि वेदनिंदक ही नास्तिक है, नास्तिकों वेदनिंदक। इस अर्थ ने अन्य दोनों अर्थी को गौण बना दिया। भारतीय दर्शन में आस्तिकता की कसौटी वेदों की चरम प्रामाणिकता की स्वीकृति मान ली गई है। इस अर्थ में भारतीय दर्शन के छह संप्रदाय आस्तिक और तीन संप्रदाय नास्तिक कहे जाते हैं।
आस्तिक संप्रदाय है सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत। ये षडदर्शन कहलाते हैं। नास्तिक संप्रदाय हैं चार्वाक, जैन और बौद्ध। आस्तिक संप्रदाय में मीमांसा और वेदांत वेदों की प्रामाणिकता में पूर्ण विश्वास रखते हैं। शेष चार आस्तिक संप्रदाय वेदभक्त विशेष अर्थ में कहे जाते हैं। नास्तिक संप्रदायों में चार्वाक हर दृष्टिकोण से नास्तिक कहा जा सकता है। यह ईश्वर का खंडन करता है, वेदों की प्रामाणिकता को नहीं मानता और परलोकवाद में विश्वास नहीं रखता। वेदों की प्रामाणिकता को आस्तिकता की कसौटी मानने भारतीय दर्शन में वेदों की महत्ता का अंदाजा लगाया जा सकता है। इस कसौटी की स्वीकृति के मूल में वेदों के प्रति पूर्वाग्रह स्पष्ट दिख पड़ता है। बौद्धों और जैनों के भी अपने धार्मिक ग्रंथ थे और उनकी दृष्टि में षडदर्शन ही नास्तिक कहे जा सकते थे। इसलिए वेदों की प्रामाणिकता के आधार पर किसी संप्रदाय को आस्तिक कहने का कोई युक्तिसंगत आधार नहीं दिख पड़ता। फिर भी भारतीय दर्शन का मूलस्रोत वेदों को मानने के कारण वेद ही आस्तिकता के मापदंड मान लिए गए हैं। षडदर्शन को भारतीय दर्शन में हिंदू दर्शन कहा जाता है। इसका कारण यह है कि इन छह संप्रदायों के संस्थापक हिंदू थे। न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योग, मीमांसा और वेदांत के संस्थापक क्रमशः गौतम, कणाद, कपिल, पतंजलि, जैमिनी और बादरायण हैं। ये सभी संस्थापक हिंदू ही थे। कभी कभी संपूर्ण भारतीय दर्शन को ही हिंदू दर्शन की संज्ञा दी जाती है। यहाँ हिंदू शब्द का व्यापक अर्थ होता है। साधारणतः हिंदू शब्द का अर्थ हिंदू संप्रदाय होता है। यह एक विशेष धर्म या विशेष दर्शन का नाम है। जब भारतीय दर्शन को हिंदू दर्शन कहा जाता है, तब यहाँ हिंदू का अर्थ भारतीय होता है। इस अर्थ में भारत में रहने वाला व्यक्ति हिंदू कहा जा सकता है। यही कारण है कि जैन, बौद्ध और चार्वाक को भी हिंदू दर्शन के अंतर्गत वैदिक एवं उपनिषद दर्शन। वेद का अर्थ, वेद क्या है, इसका उत्तर वेद शब्द के अर्थ से भी स्पष्ट होता है। वेद शब्द ज्ञानार्थक वेद धातु से बना है, जिसका अर्थ है ज्ञान। वस्तुतः वेद ज्ञान के भंडार हैं, किंतु कैसा है यह ज्ञान? यह कोई सामान्य बौद्धिक ज्ञान नहीं है, यह ऐसा ज्ञान है जिसका ऋषियों ने तपस्या के द्वारा साक्षात्कार किया है। अभय ज्योति के रूप में इस ज्ञान का साक्षात्कार कर इसे ही उन्होंने शब्दों द्वारा मंत्र रूप में प्रकाशित किया है। इन्हीं मंत्रों के संकलन वेद के नाम से विख्यात है। वेद समस्त ज्ञान के आधार माने जाते हैं, इसलिए वेदों को प्रायः ग्रंथ न मानकर संपूर्ण ज्ञान का आधार माना जाता है। वैसे तो वेद भौतिक और आध्यात्मिक सभी प्रकार के ज्ञान के भंडार हैं, किंतु मुख्यतः ये अलौकिक ज्ञान के ही वाचक हैं, जिसका उद्देश्य मनु के अनुसार इष्ट की प्राप्ति और अनिष्ट का परिहार है।
मनु कहते हैं कि अलौकिक रहस्यों के लिए वेद नेत्र स्वरूप हैं। ये हमारे सच्चे मित्र हैं। सायन वैदिक ज्ञान की विशेषता बताते हुए कहते हैं कि यह शिवम की पूर्ति करने वाला और पाप को दूर करने के पारमार्थिक साधनों को बताने वाला है। वैसे वैदिक गया में मुख्यतः विभिन्न देवताओं को प्रसन्न करने के लिए तथा उनके द्वारा अपने दुख दूर करने की स्तुतियाँ की गई है। वेदों की संख्या। सामान्यतः वेदों की संख्या चार मानी जाती है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ये चार वेद के नाम से विख्यात है। किंतु गीता के वेदाय के आधार पर कुछ लोग अथर्ववेद की गिनती वेदों में न कर शेष तीनों को ही वेद मानते हैं। कुछ विद्वान ऐसे भी है जिनके अनुसार वेद एक ही है। इनके अनुसार वेद में संकलित मंत्रों की प्रकृति और विषय के आधार पर उनका अलग अलग नामकरण कर दिया गया है। वेदों के रचयिता एवं रचनाकाल हिंदू परंपरा में वेदों को अनादि एवं अपौरुषेय माना गया है। इसका मतलब है कि वेदों की रचना न तो काल विशेष में हुई है और न ही ये किसी पुरुष द्वारा सृष्ट है। बृहदारण्यक उपनिषद में वेद ईश्वर के श्वास कहे गए हैं। वैदिक वांग्मय प्रत्येक वेद के तीन तीन भाग हैं। पहला भाग संहिता, दूसरा ब्राह्मण और तीसरा आरण्यक तथा उपनिषद है। संहिता वेदों के इस प्रथम भाग में ऐसे भक्तिपरक मंत्रों का संकलन है जिनमें विभिन्न देवी देवताओं यथा अग्नि, इंद्र, सविता, वरुण, उषा आदि की स्तुतियाँ हैं। वस्तुतः ये मंत्र वैदिक देवताओं के स्मारक है। ब्राह्मण ब्राह्मण कर्मकांडपरक साहित्य है। संहिता में जिन देवी देवताओं की स्तुतियाँ हैं, ब्राह्मण में उन्हें ही यज्ञ में हविष ग्रहण करने हेतु आहूत किया गया है। इसमें यज्ञ का विधान, यज्ञ के अनुकूल द्रव्य, यज्ञ संबंधित आख्यायिका आदि का सविस्तार वर्णन है। इन यज्ञों को गृहस्थ करते थे। इनका उद्देश्य मुख्यतः स्वर्ग एवं भौतिक सुखों की प्राप्ति था। आरण्यक इनका चिंतन मनन संन्यासी एवं वानप्रस्थी जंगल के शांत वातावरण में करते थे। इस तरह अरण्य जंगल से संबंधित होने के कारण ये आरण्यक कहे गए। इनमें मुख्यतः आध्यात्मिक विषयों पर चर्चा है। उपनिषद वेदों के अंतिम भाग हैं, इसलिए इन्हें वेदांत कहा जाता है। ये वेदों के ज्ञान कांड हैं। इनमें विशुद्ध रूप से ज्ञान पर चर्चा है। परवर्ती आस्तिक भारतीय दर्शन मुख्य रूप से उपनिषदों पर ही आधारित है। धर्मों के मूल भारतीय परंपरा में वेदों को समस्त धर्मों का मूल कहा गया है। इसी तरह कहा गया है, विदंत्यनेन धर्म वेद, अर्थात जिससे धर्म का ज्ञान हो वह वेद है। यहाँ उल्लेखनीय है कि यहाँ धर्म का मतलब जीवन यापन की पद्धति से है।
जन्म से लेकर मृत्यु तक होने वाले समस्त संस्कार, वर्णाश्रम व्यवस्था, जिसमें मनुष्य की शिक्षा, कर्म, धर्म सब का निश्चय होता है, आदि का मूल वेद ही हैं। दर्शनों के मूल वेद न केवल भारतीय धर्मों के, वरन दर्शनों के भी मूल हैं। भारतीय दर्शन में वेदों का स्थान कितना महत्वपूर्ण था, यह इसी से पता चलता है कि वेद की निंदा करने वाला नास्तिक कहा गया। भारतीय दर्शन की परंपरा में जिन दर्शनों ने वेदों की प्रामाणिकता स्वीकार की, उनको मूल मानते हुए आगे बढ़े, वे आस्तिक कहलाए। सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत ऐसे ही छह आस्तिक दर्शन हैं। वेदों के दार्शनिक विचार। रीत का सिद्धांत। रीत का अर्थ वेदों में प्रयुक्त रीत शब्द वैदिक नीति के वैज्ञानिक विश्लेषण पर प्रकाश डालता है। हमारे वैदिक आर्यों ने जिन नैतिक नियमों को, जैसे कर्म के सिद्धांत को प्रस्तुत किया है, उनका मूल वस्तुतः इस रीत की कल्पना के द्वारा ही प्रस्तुत हुआ है। रीत का शाब्दिक अर्थ है उचित या सही अथवा ईमानदार। इससे स्पष्ट होता है कि यह नैतिकता के नियम का सूचक है। प्राकृतिक नियम वेदों में यह प्रारंभ में प्राकृतिक नियम था। वेदों में इसका प्रारंभिक अर्थ था वस्तुओं के मार्ग का नियम। अतः रीत का अर्थ विश्व की व्यवस्था भी है। वस्तुतः प्रकृति के सानिध्य में रहने वाले वैदिक आर्यों के लिए प्रकृति की नियमबद्धता उनके दिलों में श्रद्धा उत्पन्न करने वाली थी। प्रकृति उनके लिए दैवीय तत्वों से परिपूर्ण थी। सूर्य, चंद्र, अग्नि, वायु, जल, पृथ्वी, आकाश आदि सब उनके लिए देवता थे। प्रकृति का सूक्ष्म अवलोकन करने वाले ऋषियों ने इसमें व्यवस्था के भी दर्शन किए। सूर्य, चंद्र एवं नक्षत्रों की नियमित गतियों से तथा दिवस, रात्रि के नियमित आने जाने से और ऋतुओं के नियमित क्रम में आने से प्रभावित ऋषियों ने इनमें नियम की खोज की और यही रीत के नाम से सामने आया। इस तरह वैदिक आर्यों के लिए रीत का नियम वह नियम था जिससे प्रकृति में सब कुछ एक व्यवस्था के अंतर्गत चलता है। इस तरह रीत व्यवस्था का नियम बना। यह नियम इतना महत्वपूर्ण माना गया कि इसे जगत की सभी चीजों के पहले अस्तित्ववान कहा गया। इसी से समस्त जगत को अभिव्यक्त कहा गया। जगत परिवर्तनशील होने के कारण अनित्य कहा गया, जबकि रीत नित्य है। इसे सबका पिता कहा गया। नैतिक नियम वेदों का यह प्राकृत नियम ही आगे चलकर नैतिक नियम बन गया, जैसा कि डॉ. राधाकृष्णन लिखते हैं, रीत का मौलिक तात्पर्य था संसार, सूर्य, चंद्रमा, नक्षत्रगण, प्रातःकाल, सायंकाल एवं दिन तथा रात की गति का नियमित मार्ग। शनैः शनैः यह एक ऐसे सदाचार के मार्ग, जिनका अनुसरण मनुष्य को करना चाहिए, और साध्वाचार के नियम के अर्थों में व्यवहृत होने लगा, जिनका पालन देवताओं के लिए भी आवश्यक है।
रीत का मार्ग ही सदाचार का मार्ग समझा गया, जो बुराइयों से अस्पृश्य यथार्थ मार्ग है। यहाँ नियम एवं व्यवस्था नैतिकता की सीढ़ियाँ हैं। रीत के संरक्षक वरुण देव। ऋषियों ने इस नियम का संरक्षक वरुण देवता को स्वीकार किया। इसे गोपारितस्य अर्थात रीत का संरक्षण कहा गया। वरुण के साथ मित्र नामक देव को भी रीत का संरक्षक माना गया। वैसे तो सभी देवता इससे आबद्ध है। वे सभी इसे स्वीकार करते हैं और इसके अनुसार आचरण करते हैं। इसीलिए देवताओं को ऋतजात भी कहा गया है। वरुण वेदों में आकाश का देवता है। वह तारिकाओं से सुसज्जित समस्त आकाश को, उसके नीचे स्थित प्राणीमात्र को तथा उसके निवासस्थान को एक वस्त्र के समान आवृत किए रहता है। उसकी आज्ञा और भय से ही नदियां बहती हैं, सूर्य विश्व को प्रकाशित करता है तथा चंद्र तारिकाएं अपने अपने मार्ग पर नियमानुसार चलती है। वैदिक ऋषि कवितामयी भाषा में कहता है, राजा वरुण ने सूर्य के उदय से अस्त तक चलने के लिए मार्ग का विस्तार किया है। उसी ने आकाश में बिना पैरों वाले सूर्य के चलने के लिए मार्ग बनाया है। ऊंचे आकाश में जो सप्तर्षि नामक तारे स्थित हैं वे रात में दिखाई देते हैं, पर दिन में कहाँ चले जाते हैं। वरुणदेव के कार्य में कोई बाधा नहीं डाल सकता। उसकी आज्ञा से ही रात में चंद्रमा प्रकाशित होता है। वेदों में इसे प्राकृतिक के साथ साथ नैतिक नियमों का संरक्षक कहा गया। वह चंचलचित न होकर धृतव्रत अर्थात दृढ़ संकल्प वाला है। वह सर्वज्ञ है। वह सदाचार संबंधी नियमों के अनुकूल चलता है जिनका विधान उसी ने किया है। वह अपराधियों के लिए कठोर किंतु पश्चाताप करने वाले के लिए दयालु है। वरुण को वेदों में अदिति का पुत्र कहा गया है। यज्ञ का नियम। रीत की अवधारणा से यज्ञ के नियम भी पुष्ट हुए। जैसा कि डा शून्य राधाकृष्णन लिखते हैं, जब कर्मकांड का महत्व बढ़ने लगा तब रीत यज्ञ अथवा यज्ञात्मक अनुष्ठान का पर्यायवाची बन गया। कर्म का नियम आगे चलकर रीत कर्म के सिद्धांत का भी जनक बना। डा शून्य त्रिपाठी के अनुसार उत्तरवर्ती दार्शनिक चिंतन के कर्म के सिद्धांत का आधार रीत की अवधारणा में निहित है। डा शून्य राधाकृष्णन के अनुसार यह कर्म सिद्धांत का, जो कि भारतीय विचारधारा का एक विशिष्ट रूप है, पूर्व रूप है। इस तरह हम देखते हैं कि वेदों में प्रस्तुत रीत का सिद्धांत एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है। निश्चय ही इसने भारतीय दर्शन के साथ साथ भारतीय धर्म और संस्कृति को भी अत्यंत प्रभावित किया है। यज्ञ यज्ञ धर्म की अभिव्यक्ति यज्ञ वैदिक धर्म और संस्कृति के अपरिहार्य अंग रहे हैं। वैदिक युग में धर्म की सबसे प्रमुख अभिव्यक्ति यज्ञ ही थे। उस युग में देवताओं की मूर्तियां नहीं थी, न ही उनके मंदिर थे। मनुष्य बिना किसी माध्यम के देवताओं से सीधे संपर्क रखते थे। ऐसी स्थिति में उन्होंने ईश्वर के प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करने के लिए, उसके प्रति अपने हृदय के प्रेम को अभिव्यक्त करने के लिए प्रार्थना और समर्पण करना सीखा।
प्रार्थना तो उद्गारों के माध्यम से व्यक्त हुई, जिससे वेदों की ऋचाएँ भरी हुई है। समर्पण के लिए उन्होंने यज्ञ की विधि की खोज की। इसमें वेदी बनाकर अग्नि प्रज्वलित कर भोज्य सामग्री अर्पित की, इस भावना के साथ कि अग्नि देवताओं का मुख है, अतः इसके द्वारा उनकी समर्पित सामग्री देवताओं तक पहुंचेगी। यज्ञों के प्रकार। यज्ञों के मुख्य तीन प्रकार बताए जाते हैं। एक, श्रौत यत्र। दो, स्मार्त। एक, श्रौत यज्ञ वैदिक यंत्र श्रोत यत्र कहे जाते हैं। वैदिक आर्य अग्नि को देवताओं का मुख मानते थे, अतः मंत्रोच्चार करते हुए दे अग्नि में हविष्य डालते थे, इस भावना के साथ कि वह देवताओं तक पहुंच रहा है, इससे देवता प्रसन्न होकर उनकी मनोकामना पूर्ण करेंगे, उन्हें लौकिक सुख, धनधान्य पुत्रादि तथा पारलौकिक सुख, स्वर्ग के भोग देंगे। श्रौतयज्ञों का संक्षिप्त विवरण। दर्श तथा पूर्णमास यज्ञ, इनका संपादन क्रमशः पूर्णिमा तथा अमावस्या को किया जाता था। प्रथम में अग्नि और सोम को तथा द्वितीय में इंद्र और अग्नि को आहुति दी जाती थी। अग्निहोत्र, इसे सभी गृहस्थ के लिए प्रातः तथा सायं दो बार सूर्याभिमुख होकर जीवन पर्यंत अथवा संन्यासी बनने के पूर्व तक करने को कहा गया। इसमें गाय के दूध से अथवा दही भात और घी से हवन करने कहा गया। चातुर्मास्य यज्ञ, ये यज्ञ ऋतुओं के प्रारंभ में होते थे। इन यज्ञों में अग्नि, सोम, पूषण, सविता आदि देवताओं को आहुति देकर प्रसन्न किया जाता था। वाजपेय यज्ञ, यह शरदकाल में किया जाता था। राजागण इसे सम्राट बनने की कामना करवाते थे। राजसूय यज्ञ, यह लंबे समय तक चलता था। क्षत्रियगण इसे राज्य की कामना से करवाते थे। अश्वमेघ यज्ञ, इसकी गणना प्राचीनतम यज्ञों में होती है। इसे भी राजागण हो करवाते थे। इसमें अश्व की बलि दी जाती थी। यह विश्वास किया जाता था कि यज्ञ का अश्व स्वर्ग चला जाता है। पशुबंध यज्ञ, इसमें पशु नर बकरा की बलि इंद्र, अग्नि, सूर्य या प्रजापति के लिए दी जाती थी। यह क्रिया विशेष मंत्र के साथ की जाती थी। पशु को काटते समय तथा पकाते समय भी मंत्रोच्चार किया जाता था। दो, स्मार्त यज्ञ वैदिक यज्ञों की हिंसा का विरोध स्मृतियों ने भी किया था। इसलिए स्मृतियों ने बिना पशुबलि के यज्ञों का प्रारंभ किया। विभिन्न देवताओं के नाम से विभिन्न यज्ञ होने लगे, जैसे रुद्रयाग, सूर्ययोग, विष्णुयाग, इंद्रयाग, गायत्री याग आदि। ये ही स्मार्त कह गए। श्रौत यज्ञों और स्मार्त यज्ञों में एक अन्य अंतर इसे करने की भावना भी है। श्रौत यज्ञ जहाँ किसी फल की लालसा में किए जाते थे, वहाँ स्मार्त यज्ञ निष्काम भाव से केवल देवता के पूजन हेतु किए जाते थे। हाँ, देवता अवश्य अपनी इच्छा से यज्ञकर्ता को बिना उसके मांगे फल देते हैं, यह अवश्य माना जाता था। पंचमहायज्ञ। वैसे वेदों में केवल हिंसक और खर्चीले यज्ञों का ही प्रावधान नहीं था। वैदिक ऋषियों ने गृहस्थों के लिए पंचमहायज्ञों का भी प्रावधान किया था।
सीमित साधन और सीमित समय में गृहस्थ इन्हें स्वयं कर सकता था। इसमें पशुबलि की भी आवश्यकता नहीं थी। डा. पी. वी. काने के अनुसार इनका उद्देश्य विधाता, प्राचीन ऋषियों, पितरों, जीवों तथा संपूर्ण ब्रह्मांड के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करना था। किंतु श्रौत यज्ञों में क्रिया की मुख्य प्रेरणा है स्वर्ग, संपत्ति, पुत्र आदि की कामना। अतः पंचमहायज्ञों की व्यवस्था में श्रौत यज्ञों की अपेक्षा अधिक नैतिकता, आध्यात्मिकता, प्रगतिशीलता एवं सदाशयता देखने में आती है। ये पंचमहायज्ञ निम्नलिखित हैं। आई ब्रह्मयज्ञ। ब्रह्मयज्ञ का तात्पर्य स्वाध्याय है। गृहस्थ को प्रतिदिन एकांत स्थान में बैठकर धर्मग्रंथों का पाठ करना चाहिए। इसके अंतर्गत चारों वेदों, इतिहास, पुराण एवं दार्शनिक ग्रंथों का पाठ करने का निर्देश है। स्वाध्याय से व्यक्ति अपने धर्म से स्वयं परिचित होता था। साथ ही लिखित परंपरा के न होने के कारण इस तरह यह साहित्य अक्षत भी बना रहा। शतपथ ब्राह्मण के अनुसार इस यज्ञ से संतुष्ट होकर देवता मनुष्य को आयु, वीर्य, सुरक्षा, समृद्धि, प्रतिभा, कांति तथा अभ्युन्नति प्रदान करते हैं। यहाँ यह भी कहा गया है कि जो प्रतिदिन स्वाध्याय करता है उसे उस लोक से तिगुना फल होता है, जो दान देने या पुरोहित को धन धान्य से पूर्ण सारा संसार देने से प्राप्त होता है। यहाँ उल्लेखनीय है कि स्वाध्याय को प्रायः सभी भारतीय दर्शनों ने मोक्ष प्राप्ति में आवश्यक साधन स्वीकार किया है। ई देवयज्ञ वैदिक आर्य प्रकृति के प्रति प्रारंभ से ही कृतज्ञ रहे हैं। इसीलिए प्राकृतिक शक्तियों यथा सूर्य, अग्नि, वायु, पृथ्वी आदि को उन्होंने देवत्व का दर्जा दिया। वस्तुतः इनके प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करने के लिए ही देवयज्ञ किया जाता था। इसमें अग्नि में स्वाहा शब्द के साथ देवता का नाम लेकर समिधा डाली जाती थी। इसमें त्याग की भावना भी रहती थी। प्रत्येक आहुति के अंत में इदम देवाय न मम अर्थात यह देवता का है, मेरा नहीं है, यज्ञकर्ता कहता था। मनु ने होम को ही देवयज्ञ कहा है, किंतु मध्य एवं आधुनिक युग में होम संबंधी प्राचीन विचार निम्नभूमि में चला गया और उसका स्थान देवपूजा, घर में रखी मूर्तियों का पूजन ने ले लिया। ई भूतयज्ञ प्रकृति के साथ ही प्रकृति में स्थित प्राणियों के प्रति भी वैदिक आर्य सहृदय थे। वैदिक यज्ञों में पशु बलि अवश्य पशुओं के प्रति क्रूरता लगती है, जिसका विरोध भी होते रहा है, पर पंचमहायज्ञों में से तीसरा यज्ञ भूतयज्ञ प्राणियों के प्रति करुणा पर आधारित है। शतपथ ब्राह्मण में प्राणी मात्र के लिए बलिदान को भूतयज्ञ कहा गया है। इसमें भोजन के पूर्व भोजन का एक भाग पशुओं के लिए निकाले जाने की व्यवस्था है। आज भी अधिकांश हिंदू घरों में गाय के लिए ग्रास अवश्य निकाला जाता है। भूतयज्ञ को बलिहरण भी कहा जाता है। इसमें बलि अग्नि में नहीं, भूमि पर दी जाती है। इस हेतु भूमि को पहले हाथ से स्वच्छ किया जाता है, फिर उस पर जल छिड़का जाता है और फिर उस पर पशु के लिए भोजन रखा जाता है।
एवं पितृयज्ञ हिंदुओं द्वारा मृत पितरों के प्रति आज भी श्रद्धा अभिव्यक्त की जाती है। इसका मूल पितृयज्ञ में देखा जा सकता है। वस्तुतः यह भी कृतज्ञता का ज्ञापन है जो हम अपने उन पूर्वजों के प्रति प्रकट करते हैं जिनसे हमने जीवन के अतिरिक्त और भी बहुत कुछ प्राप्त किया हुआ है। शुक्ल यजुर्वेद में प्रार्थना है कि सोमरस की तरह सूक्ष्म भावनात्मक स्वाधीत अस्तित्व में प्रविष्ट अग्नि द्वारा परिशुद्ध पितर देवमार्ग से आएं, प्रकाश रूप में आगे उपस्थित हों, अपने को हमारे जीवन में प्रतिबिंब और चरितार्थ पाकर तृप्त हों, हमें आगे बढ़ने की प्रेरणा दें, हमारे ऊपर स्नेह छाया रखें तथा हमारी रक्षा करें। मनुस्मृति में पितृयज्ञ हेतु तर्पण, बलिहरण और श्राद्ध का विधान बताया गया है। वही नृयज्ञ या मनुष्ययज्ञ, इसे अतिथि यज्ञ भी कहते हैं। भारतीय संस्कृति में अतिथि को वैश्वानर, विष्णु एवं नारायण कहा गया है। इसीलिए अतिथि देवो भव का आदेश दिया गया है। अतिथि का प्रेमपूर्वक सत्कार करना, उसे भोजन कराना ही अतिथि यज्ञ है। महाभारत के वनपर्व में अतिथि यज्ञ में यज्ञकर्ता के लिए पांच प्रकार की दक्षिणा बताई गई है। आतिथ्यकर्ता को अपनी आंख, मन, मीठी बोली, व्यक्तिगत ध्यान एवं अनुगमन, जाते समय कुछ दूर तक साथ साथ जाना देना चाहिए। अतिथि सत्कार के नियम है आगे बढ़कर स्वागत करना, पैर धोने के लिए जल देना, आसन देना, दीपक जलाकर रख देना, भोजन और ठहरने का स्थान देना, व्यक्तिगत ध्यान देना, सोने के लिए खटिया बिछावन देना और जाते समय कुछ दूर तक पहुंचाना। यह भी कहा गया है, यदि अतिथि निराश होकर लौट जाता है तो वह अपने पाप गृहस्थ को देकर जाता है और उसके पुण्य लेकर जाता है। अतिथि के निराश होकर लौटने से गृहस्थ का सारा कुटुंब नष्ट हो जाता है। ऋण। त्रिऋण का अर्थ त्रिऋण का अर्थ है तीन ऋण। ये तीनों ऋण हैं पितृण, देविन एवं ऋषिऋण। एक सामाजिक प्राणी के रूप में प्रत्येक मनुष्य पर ये तीन ऋण उधार रहते हैं जिसे चुकाने भारतीय संस्कृति एवं धर्म मनुष्य को प्रेरित करते हैं। ऋणों के इस सिद्धांत ने भारतीय विचारधारा तथा भारतीय महान कृतियों की रक्षा में अतुलनीय योगदान दिया है। शतपथ ब्राह्मण एक पाँच बटा पाँच के अनुसार बालक जन्म लेते ही इन तीन ऋणों का ऋणी हो जाता है। डा. काने के अनुसार आध्यात्मिक एवं धार्मिक रूप से प्रत्येक व्यक्ति पर ये ऋण होते हैं। अति प्राचीन वैदिक कालों से ही यह धारणा भारतीय संस्कृति की मौलिक धारणा में परिगणित रही है। ऋण और दायित्व में अंतर भारतीय मनीषा में कृतज्ञता ज्ञापित करने की भावना प्रारंभिक काल से रही है। प्रकृति के प्रति कृतज्ञता की भावना ने ही आर्यजनों को प्राकृतिक शक्तियों, सूर्य, अग्नि आदि को देव कहने तथा यज्ञादि के माध्यम से उन्हें समर्पण करने प्रेरित किया। इतना ही नहीं, समाज में भी जिन्होंने उन्हें कुछ दिया उसे भी आर्यों ने देव कहा और उसके प्रति भी कृतज्ञता ज्ञापित की।
इसीलिए उन्होंने माता पिता को देव कहते हुए मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, गुरुदेवो भव आदि की शिक्षा बालकों को दी। यह भी उन्होंने बतलाया कि इनके प्रति उनके कुछ दायित्व, कुछ ऋण होते हैं, जिन्हें पूर्ण करना अथवा चुकाना उनका कर्तव्य है। जैसे बालक का दायित्व माता पिता अथवा गुरु की सेवा है, किंतु ऋण केवल इतने से नहीं चुकाए जा सकते। वस्तुतः दोनों में कुछ अंतर है। दायित्व का अर्थ होता है माता पिता अथवा गुरु के प्रति कर्तव्य, जैसे उनकी सेवा करना, उनके आदेशों का पालन करना एवं उनकी प्रसन्नता हेतु कार्य करना, मृत्युपरांत माता पिता के श्राद्ध कर्म करना आदि। नैतिक दृष्टि से ये श्रेष्ठ मूल्य हैं जो एक आदर्श समाज की स्थापना में सहायक होते हैं। किंतु भारतीय मनीषियों ने जो ऋण की कल्पना की वह इससे भी आगे बढ़कर है। ऋण की व्यवस्था मुख्य रूप से आने वाली पीढ़ी के प्रति दायित्व का निर्वाह है। यह मानवजाति का संरक्षण तथा उसके ज्ञान एवं संस्कृति का हस्तांतरण कही जा सकती है। मुख्य ऋण तीन हैं: पितृण, देवऋण, ऋषिऋण। ऋषिऋण बालक के व्यक्तित्व के विकास में शिक्षा का योगदान महत्वपूर्ण होता है। यह शिक्षा बालक ब्रह्मचर्याश्रम में रहते हुए प्राप्त करता था। बालक पर गुरु के साथ साथ उन ऋषियों का भी ऋण होता था जिनके ज्ञान के भंडार से वह लाभान्वित होता था। वस्तुतः यही उस पर ऋषि ऋण था। शतपथ ब्राह्मण ब्रह्मचर्याश्रम में प्रवेश द्वार को इस ऋण से उऋण होने का साधन कहता है। यहाँ प्रवेश का वास्तविक उद्देश्य गुरु द्वारा दी गई शिक्षा को समुचित रूप से धारण करना था। यह न हो तो शिक्षा व्यर्थ चली जाए। इस हेतु शास्त्रों को याद करना आवश्यक था। उल्लेखनीय है कि हमारे देश में सारे प्राचीन ग्रंथ श्रुति परंपरा के द्वारा ही लोगों की स्मृति में जीवित बने रहे हैं। यदि यह परंपरा नहीं होती तो निश्चय ही ज्ञान का विशाल भंडार लुप्त हो गया होता। इस प्रकार ऋषिऋण के द्वारा न केवल ज्ञान का प्रसार होता था, वरन ज्ञान की रक्षा भी होती थी। इस ज्ञान को बालक बड़ा होने पर अगली पीढ़ी को थमाकर सही अर्थों में ऋषिऋण से मुक्त होता था। पितृण नाम से ही यह स्पष्ट है कि यह पिता का ऋण है। इसे चुकाने हेतु विवाह कर संतान उत्पत्ति का आदेश दिया गया है। यदि यह नहीं हो तमाम मानव जाति का संरक्षण कैसे हो पाएगा? व्यक्ति की वंश परंपरा कैसे आगे बढ़ेगी? उल्लेखनीय है कि इन ऋणों से मुक्ति विभिन्न आश्रमों में रहते हुए संभव बताई गई है। जैसे पितृण से मुक्ति गृहस्थाश्रम में संभव मानी गई है। गृहस्थाश्रम में प्रवेश हेतु विवाह संस्कार तो आवश्यक था ही, संतान उत्पत्ति हेतु तथा संतान के जन्म के पश्चात भी विभिन्न संस्कार आवश्यक बताए गए थे, ताकि संतान एक श्रेष्ठ मानव बन सके।
देविन देविन देवताओं के प्रति ऋण है। जैसा कि हमने ऊपर देखा, वैदिक आर्यों ने प्राकृतिक शक्तियों को देव कहा था क्योंकि वह उन्हें तरह तरह से जीवन दान देती थी। इन देवों के प्रति स्तुति में वैदिक ऋषियों ने अनेकानेक ऋचाएँ रची है। किंतु केवल शाब्दिक स्तुति से इन देवों के ऋण से उऋण नहीं हुआ जा सकता था, न ही इनसे प्रकृति में संतुलन कायम किया जा सकता था। अतः वैदिक ऋषियों ने अनेकानेक प्रकार के यज्ञों की विधियाँ बताई ताकि इन्हें यज्ञ द्वारा भविष्य प्रदान किया जा सके। इन यज्ञों को नियमित रूप से करने पर धार्मिक परंपरा की रक्षा भी होती थी। यज्ञ गृहस्थाश्रम तथा वानप्रस्थाश्रम दोनों में किए जा सकते थे। शतपथ ब्राह्मण में केवल ब्राह्मण पर ही इन तीन ऋणों का स्वीकार किया गया था, जबकि जैमिनी के अनुसार तीनों उच्च वर्गों पर ये ऋण थे तथा उन्हें इनसे मुक्त होना आवश्यक था। छह दो बटा एक। उल्लेखनीय है कि उपनयन संस्कार में बालक को तीन धागों का यज्ञोपवीत धारण कराया जाता है। इसका मतलब है कि उस पर तीन ऋण हैं जिनसे उसे उऋण होना है। मनुष्य ऋण, एक चौथा ऋण। ड। काने के अनुसार महाभारत में एक चौथे ऋण मनुष्य ऋण की भी चर्चा है। यह मनुष्य के प्रति अच्छा व्यवहार करके चुकाया जाता है। चार्वाक दर्शन। भारतीय दर्शन में एकमात्र जड़वादी दर्शन के रूप में विख्यात चार्वाक दर्शन एक अत्यंत प्राचीन दर्शन है। जड़वाद का अर्थ है विश्व के मूल तत्व को जड़ अर्थात भौतिक मानने वाला सिद्धांत। जड़वाद न केवल विश्व के मूल तत्व को, वरन आत्म तत्व को भी मूलतः जड़ ही मानता है। इस तरह यह अध्यात्मवाद का विरोधी दर्शन है। जड़तत्व को मूल तत्व मानने के कारण यह विश्व के निर्माता के रूप में ईश्वर को नहीं मानता, न ही आध्यात्मिक मूल्यों के संरक्षक के रूप में ईश्वर के अस्तित्व को आवश्यक समझता है। इस तरह यह विशुद्ध रूप में नास्तिक दर्शन है। चार्वाक शब्द का अर्थ। जहाँ तक चार्वाक शब्द के अर्थ का प्रश्न है, इसका सही उत्तर जानना कठिन है, क्योंकि चार्वाक शब्द अनेक अर्थों को प्रकट करता है। सामान्यतया इसके निम्नलिखित अर्थ बताए जाते। एक, चार्वाक शब्द चर्व धातु से बना है जिसका अर्थ होता है चबाना। चूंकि यह जड़वादी दर्शन खाओ पियो और मौज करो सिद्धांत का प्रतिपादक था, अतः यह चार्वाक कहलाया। दो, चार्वाक का एक अर्थ सुंदर वाणी चारुवाक भी किया जाता है। चार्वाक दार्शनिकों के विचार शरीर और मन की संतुष्टि का पक्ष लेते थे। ऐसे विचार जन सामान्य को रुचिकर लगते, इसलिए सामान्य लोगों को इनकी वाणी मधुर प्रतीत होती थी। शायद इसीलिए लोगों के मध्य यह दर्शन चार्वाक के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तीन, यह भी मान्यता है कि चार्वाक नामक किसी ऋषि ने इस दर्शन का प्रवर्तन किया था। संभवतः इन्हीं के नाम पर इस दर्शन का नाम चार्वाक दर्शन पड़ा हो। कुछ प्राचीन ग्रंथों में इनका उल्लेख मिलता है। कुछ विद्वान इन्हें देव गुरु बृहस्पति के शिष्य बताते। देव गुरु बृहस्पति। पुराणों में देवताओं के गुरु बृहस्पति परम पूज्य माने गए, जिन्होंने देवताओं को हमेशा अध्यात्म की ही शिक्षा दी है।
ऐसे गुरु का शिष्य चार्वाक भौतिकवादी दर्शन का प्रणेता कैसे बना होगा, यह प्रश्न रहस्यमय है। कुछ विद्वान स्वयं बृहस्पति को ही इस दर्शन का प्रवर्तक कहते। वैसे प्राचीन ग्रंथों में यह दर्शन बार्हस्पत्य दर्शन के नाम से भी जाना जाता है। किंतु यहाँ फिर पूर्ववत प्रश्न उठता है कि देवताओं के गुरु ने इस राक्षसी विद्या का प्रचार क्यों किया होगा। उत्तर में कुछ विद्वानों का कहना है कि देवगुरु ने जानबूझकर ऐसे दर्शन का प्रतिपादन किया था, जिसे अपनाकर असुरगण स्वयं ही विनाश को प्राप्त हो जावें। वैसे कुछ विद्वान इन्हें देवगुरु बृहस्पति से भिन्न कोई अन्य राजगुरु मानते। लोकायत दर्शन चार्वाक दर्शन लोकायत दर्शन के नाम से भी प्रसिद्ध हुआ है। आम आदमियों में अपने भौतिकवादी विचारों के कारण लोकप्रिय था, अतः यह लोकायत दर्शन भी कहा गया। सामान्यतया लोकायत की यही व्याख्या की जाती है, किंतु कुछ विद्वान यह भी कहते कि यह दर्शन इसी लोक को सत्य मानता है, इसीलिए यह लोकायत कहा गया। चार्वाक ग्रंथ। चार्वाक दर्शन के प्रणेता अथवा उनके किसी शिष्य के कोई ग्रंथ उपलब्ध नहीं है, किंतु प्राचीन काल में वे अवश्य रहे होंगे क्योंकि इनका उल्लेख प्राचीन ग्रंथों में मिलता है। अन्य दर्शनों ने इनका खंडन करने के लिए इनका उल्लेख किया है। भारतीय दर्शन में अपने मत का प्रतिपादन करने के पूर्व अन्य मतों का खंडन करने की परंपरा रही है। इस खंडन हेतु पूर्वपक्षी के विचारों का उल्लेख करना जरूरी होता है। इसी संदर्भ में चार्वाक दर्शन के विचार हमें अन्य ग्रंथों से ज्ञात होते। वैसे माधवकृत सर्वदर्शन संग्रह में कुछ विस्तार से इस दर्शन के सूत्र देखे जा सकते। चार्वाक ज्ञान मीमांसा। ज्ञान मीमांसा का एक मुख्य प्रश्न है कि हमारे यथार्थ ज्ञान का साधन क्या है। भारतीय दर्शन में यथार्थ ज्ञान प्रमा के साधन को प्रमाण कहा गया है। यूं तो भारतीय दार्शनिकों ने अनेक प्रकार के प्रमाण बतलाए, जैसे प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण, उपमान प्रमाण, शब्द प्रमाण आदि, किंतु चार्वाक दर्शन इनमें से केवल एक ही प्रमाण को यथार्थ ज्ञान देने में सक्षम बतलाता है। वह प्रमाण है प्रत्यक्ष। अन्य प्रमाणों की कमजोरी बतलाने के लिए उसके अपने तर्क, जिनका हम आगे उल्लेख करेंगे। प्रत्यक्ष प्रमाण। प्रत्यक्ष शब्द का अर्थ है प्रति अक्ष, अर्थात आंखों के सामने। इस शाब्दिक अर्थ से स्पष्ट है कि प्रत्यक्ष प्रमाण यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति के लिए इंद्रियों को साधन मानता है। दूसरे शब्दों में यह प्रमाण इंद्रियों से प्राप्त ज्ञान को सत्य समझता है। इस प्रकार चार्वाक दर्शन के अनुसार जो ज्ञान हमें इंद्रियां देती, वह सत्य है। यहाँ उल्लेखनीय है कि प्रत्यक्ष को प्रमाण रूप में सभी भारतीय दर्शन स्वीकार करते, किंतु चार्वाक की विशेषता है कि वह केवल प्रत्यक्ष को ही प्रमाण मानता है। इस तरह उसके अनुसार केवल इंद्रियां ही सत्य ज्ञान की एकमात्र स्रोत। प्रत्यक्ष के प्रकार वैसे चार्वाक केवल पांच ज्ञानेंद्रियों तक ही प्रत्यक्ष को सीमित नहीं रखता है।
वह मन को भी प्रत्यक्ष ज्ञान देने वाला बताता है। मन सुख दुख आदि की स्पष्ट अनुभूति करता है। इस तरह इस दर्शन में प्रत्यक्ष के दो प्रकार, एक बाह्य प्रत्यक्ष इंद्रियों के द्वारा, दो मानस प्रत्यक्ष मनस द्वारा। अन्य प्रमाणों की आलोचना चार्वाक दर्शन ने मुख्य रूप से अनुमान और शब्द प्रमाण की आलोचना की है। अतः हम यहाँ क्रमशः दोनों पर प्रकाश डालेंगे। अनुमान प्रमाण। अनुमान को प्रमाण के रूप में प्रायः सभी भारतीय दार्शनिक तथा सामान्य जन भी स्वीकार करते हैं। वस्तुतः हम प्रत्येक काल एवं प्रत्येक स्थान की घटनाओं का प्रत्यक्ष नहीं कर सकते। अतः पूर्व में किए गए प्रत्यक्ष के आधार पर हम कल्पना के द्वारा वर्तमान में किसी सत्य की उपलब्धि अक्सर करते। यही अनुमान प्रमाण है। न्यायदर्शन में अनुमान का शाब्दिक अर्थ अनुमान पश्चात ज्ञान बतलाया गया है। यहाँ पश्चात ज्ञान से तात्पर्य है पूर्व ज्ञान अर्थात प्रत्यक्ष के पश्चात होने वाला ज्ञान या प्रत्यक्ष पर आधारित ज्ञान। चार्वाक दर्शन इस प्रमाण की अनेक तरह से आलोचना करता है। मुख्य रूप से उसका प्रहार अनुमान प्रमाण के केंद्रीय बिंदु व्याप्ति संबंध पर है। व्याप्ति संबंध की आलोचना। न्याय दर्शन में व्याप्ति संबंध बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। यह व्याप्ति संबंध क्या है, इसे जानने के लिए हम न्याय दर्शन में अनुमान प्रमाण के लिए दिए गए प्रसिद्ध उदाहरण में देखेंगे, जहां पर्वत के पीछे से उठते धुएं को देखकर पर्वत में आग होने का अनुमान किया गया है। इस अति सामान्य अनुमान का उपयोग हम भी झट से करते, जब कहीं भी धुआं उठते देखते। आग को प्रत्यक्ष न देखते हुए भी धुएं को देखकर आग का अनुमान हम इसलिए करते क्योंकि धुएं और आग में विशेष संबंध होता है। इस विशेष संबंध को ही व्याप्ति संबंध कहते। जहां जहां धुआं होता है, वहां वहां आग अवश्य होती है। इस तरह धुएं के साथ व्यापक रूप से आग के रहने के कारण इसे व्याप्ति संबंध कहा गया। चार्वाक दर्शन में इसी व्याप्ति संबंध की निम्नलिखित तर्कों द्वारा आलोचना की गई है। क व्याप्ति का ज्ञान कभी भी संदेह से परे नहीं होता। पहली बात तो हम सर्वत्र व्याप्ति संबंध का प्रत्यक्ष नहीं कर सकते। धुएं और आग में सर्वत्र ही व्याप्ति संबंध है, यह हम सर्वत्र बिना देखे नहीं कह सकते। दूसरी बात, व्याप्ति संबंध सर्वकाल में भी सिद्ध नहीं किया जा सकता। भूत और भविष्य के धुएं और आग के मध्य व्याप्ति संबंध के विषय में हम वर्तमान काल में कैसे कह सकते। ख अनुमान प्रमाण के समर्थक अनुमान की सिद्धि हेतु दो बातों की दुहाई देते। पहली बात, वस्तुओं का स्वभाव समान है, जैसे आग का स्वभाव गर्म रहना है, तो सामान्य परिस्थितियों में वह हमेशा गर्म रहेगी। इसी तरह धुएं का स्वभाव हमेशा आग के साथ रहना है, तो वह हमेशा आग के साथ ही रहेगा। अतः हम धुएं को देखकर आग का अनुमान कर सकते। दूसरी बात, जगत में कार्य कारण का नियम कार्यरत है। इसका मतलब यह हुआ कि प्रत्येक वस्तु या घटना का कोई न कोई कारण अवश्य होता है, जैसे उक्त उदाहरण में धुएं का कारण आग है।
यहाँ चार्वाक दर्शन की मुख्य आपत्ति यह है कि व्याप्ति संबंध, जो कि विशेष न होकर एक सामान्य वाक्य होता है, की स्थापना के लिए अनुमान प्रमाण के समर्थक जिस स्वभाववाद और कार्य कारण सिद्धांत का सहारा लेते, वह भी तो सामान्य वाक्य ही होते जो अनुमान के आधार पर स्थापित किए जाते। इसका मतलब यह हुआ कि एक सामान्य वाक्य की स्थापना के लिए वे दूसरे सामान्य वाक्य को प्रस्तुत करते। किंतु यह तो जैसे चक्र में घूमना हुआ। तर्कशास्त्र में इसे पुनरावृत्ति दोष कहा जाता है। ग यहाँ अनुमान प्रमाण के समर्थक कह सकते कि संसार में कुछ निश्चित सर्वव्यापक नियम अवश्य, तभी तो समान सांसारिक वस्तुओं में नियमितता पाई जाती है। आग का गर्म रहना और जल का शीतल रहना तभी तो संभव हो पाता है। इसके उत्तर में चार्वाक दर्शन कहता है कि यह सब वस्तुओं का स्वभाव है, जो जरूरी नहीं कि हमेशा एक सा बना रहे। घ चार्वाक दर्शन सामान्य का अस्तित्व इसलिए भी स्वीकार नहीं करता क्योंकि वह किन्हीं भी दो वस्तुओं को समान नहीं मानता। अगर अनुमान प्रमाण को अस्वीकार करने का चार्वाक दार्शनिकों के पास एक तर्क यह भी है कि यह प्रत्यक्ष समान स्पष्ट नहीं होता है। शब्द प्रमाण। शब्द प्रमाण का अर्थ है आप्त वचनों को प्रामाणिक मानते हुए उनके द्वारा प्रस्तुत सत्य को सत्य स्वीकारना। आप्त का अर्थ है सत्य को प्राप्त। इस प्रकार आप्त वचन सत्य वचन हुए। ऐसे वचन विश्वसनीय महानुभावों अथवा शास्त्रों के भी हो सकते। भारतीय वैदिक दर्शन वैदिक वाक्यों को आप्त वचन मानते। प्रश्न यह है कि किस व्यक्ति को विश्वसनीय या आप्त कहा जाए। जयमंगला पुस्तक में विश्वसनीय व्यक्ति के बारे में बताया गया है कि जो कर्तव्यनिष्ठ, रागद्वेष रहित तथा सज्जनों द्वारा सम्मानित हो। अवैदिक दर्शन यथा जैन, बौद्ध भी अपने शास्ताओं महावीर, बुद्ध आदि के वचनों को आप्त वचन मानते। जहां प्रत्यक्ष या अनुमान से काम नहीं चलता वहां शब्द से ज्ञान प्राप्त किया जाता है। चार्वाक दर्शन शब्द को ज्ञान का साधन नहीं मानते। शब्द प्रमाण का खंडन। चार्वाक दर्शन विश्वसनीय व्यक्तियों के वचनों तथा शास्त्रों के वाक्यों को आप्तवचन मानने से इनकार करता है। उसके तर्क, शब्द आप्त पुरुष के वचन, लेकिन आप्त पुरुष मिलना बहुत कठिन है और अगर मिल भी जाए तो उसकी बात सत्य हो, इसको सिद्ध करने का कोई उपाय नहीं है। शब्द द्वारा प्राप्त ज्ञान सदैव सत्य नहीं होता। विश्वसनीय व्यक्ति के कथन भी कभी-कभी असत्य सिद्ध हो जाते। चार्वाक दर्शन के अनुसार सत्य ज्ञान देना शब्द का आवश्यक गुण नहीं है, इसलिए शब्द यथार्थ ज्ञान का साधन नहीं है। शब्द को स्वतंत्र प्रमाण नहीं माना जा सकता क्योंकि यह प्रत्यक्ष पर निर्भर है। जब तक हमें शब्दों द्वारा बताए गए विषयों का प्रत्यक्ष ज्ञान न हो जाए तब तक उस ज्ञान को सत्य नहीं कहा जा सकता। इस प्रकार शब्द प्रत्यक्ष पर आश्रित कहा जा सकता है। वेदों का खंडन। चार्वाक ने वैदिक शब्दों को भी यथार्थ ज्ञान के साधन के रूप में अप्रमाणिक सिद्ध किया है।
भारतीय दर्शन में सभी आस्तिक दर्शन वेदों को प्रमाण मानते। उनके अनुसार इस जगत के सभी प्रकार के ज्ञान के बीज वेदों में निहित है। चार्वाक वैदिक शब्दों को ज्ञान के साधन के रूप में निम्नलिखित तर्कों के आधार पर स्वीकृत करते। वेदों में अनेक विरोधपूर्ण और स्पष्ट एवं मूर्खतापूर्ण बातों की भरमार है, इसलिए इनसे सत्य ज्ञान की अपेक्षा रखना व्यर्थ है। इन वैदिक वाक्यों के अवसर विशेष पर या अलग अलग जगहों पर विभिन्न अर्थ लगाए जा सकते। इस स्थिति में इनमें यथार्थ एवं निश्चित ज्ञान नहीं मिल सकता। दो, वेदों की रचना धूर्त ब्राह्मणों ने अपने स्वार्थ की सिद्धि के लिए की है। वेदों का सहारा लेकर पुरोहित सीधी सादी जनता को धोखा देते। भोले भाले लोगों को स्वर्ग का प्रलोभन एवं नर्क का भय दिखाकर उनसे मनमानी दक्षिणा प्राप्त करना पंडितों का मुख्य लक्ष्य रहता है। वैदिक वाक्य इन ढोंगी ब्राह्मणों की स्वार्थ सिद्धि के साधन मात्र है। इनसे सत्य ज्ञान की प्राप्ति तो नहीं होती, लेकिन यह पंडित मुफ्त की खा खाकर मोटे हो जाते। तीन, वैदिक कर्मकांड में वर्णित रीति रिवाज, हवन यज्ञ आदि में इनका प्रमुख लक्ष्य केवल अपना उल्लू सीधा करना रहता है। इसलिए चार्वाक दार्शनिक वैदिक शब्दों को शब्द प्रमाण नहीं मानते। चार्वाक दर्शन की तत्व मीमांसा। तत्व मीमांसा के अंतर्गत तीन विषयों पर चर्चा की जाती। चार्वाक की तत्व मीमांसा उनकी ज्ञान मीमांसा पर आधारित है। उनके अनुसार प्रत्यक्ष ही ज्ञान का एकमात्र साधन है, इसलिए वह उन्हीं विषयों को वास्तविक मानते जिनका प्रत्यक्ष किया जा सके, क्योंकि प्रत्यक्ष केवल भौतिक पदार्थों का ही किया जा सकता है। अतः चार्वाक दर्शन के अनुसार भूत या जड़ ही मूल तत्व हैं, इसलिए उनके दर्शन को भौतिकवाद कहा जाता है। चार्वाक की तत्व मीमांसा में हम तीन विषयों पर विचार करेंगे: सृष्टि, ईश्वर और आत्मा। जगत विचार। चार्वाक दर्शन के अनुसार विश्व वास्तविक है, क्योंकि इसका हमें प्रत्यक्ष होता है। जड़ जगत के निर्माण में अनेक दार्शनिक पंचमहाभूत जैसे पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि और आकाश को मानते। चार्वाक दार्शनिक केवल चार तत्वों को ही विश्व का मूल कारण मानते, जो कि निम्न। इन चार महाभूतों के सहयोग से विश्व के सभी पदार्थ बने। चार्वाक दार्शनिक आकाश को महाभूत नहीं मानते, क्योंकि उनके अनुसार इसका प्रत्यक्ष नहीं होता। यह चार तत्व भौतिक हैं, इन्हीं से सभी वस्तुएं उत्पन्न हुई हैं। किन तत्वों का विघटन होने से इस विश्व का नाश हो जाता है? पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, जगत। विश्व की सभी सजीव व निर्जीव वस्तुएं इन्हीं जड़ पदार्थों से बनी हैं तथा समाप्त होने के बाद सब कुछ इन्हीं चार महाभूतों में जाकर मिल जाता है। आत्मविचार। चार्वाक दर्शन आत्मा संबंधी परंपरागत विचार का खंडन करता है। उनके अनुसार कोई नित्य शाश्वत अमर आत्मा की सत्ता नहीं है। वह मानते कि शरीर से भिन्न आत्मा नामक कोई पदार्थ नहीं है। चैतन्य युक्त शरीर ही आत्मा। शरीर चेतना आत्मा। कई भारतीय विचारक चेतना को आत्मा का गुण या लक्षण बताते। चार्वाक भी चैतन्य का अस्तित्व स्वीकार करते, क्योंकि इसका ज्ञान आंतरिक प्रत्यक्ष द्वारा होता है।
किंतु उनके अनुसार चेतना आत्मा का गुण न होकर शरीर का गुण है। यहाँ प्रश्न उठता है कि भौतिक तत्वों से बने शरीर में चेतना कहाँ से आती है, जबकि जड़ पदार्थों में तो चेतना का अभाव रहता है। चार्वाक इसे एक उपमा द्वारा समझाते कि जिस प्रकार चूना पान का पत्ता और सुपारी में लाल रंग का अभाव होता है, किंतु इन्हें साथ साथ चबाने से होंठ लाल हो जाते, ठीक उसी प्रकार भौतिक तत्वों में चेतना का अभाव होने पर भी इनके आपसी सहयोग से चेतना का उदय होता है। देहात्मवाद के तर्क। क्योंकि चार्वाक दार्शनिक आत्मा और शरीर को अभिन्न मानते, इसलिए उनके आत्मा विचार को देहात्मवाद कहा जाता है, जिसके लिए वे निम्न तर्क देते। एक, हम दैनिक जीवन में पाते कि अक्सर लोग कहते कि मैं लंबा हूँ, मैं पतला हूँ, मैं गोरा हूँ, मैं काला हूँ इत्यादि। यह कथन निश्चय ही आत्मा और शरीर को एक ही सिद्ध करते, क्योंकि यदि आत्मा को शरीर से पृथक मान लिया जाए तो दैनिक जीवन के इन कथनों का कोई अर्थ नहीं रह जाएगा। दो, जन्म के पहले और मृत्यु के बाद शरीर से पृथक आत्मा के अस्तित्व का कोई आधार नहीं दिखाई पड़ता। जब तक शरीर जीवित है तभी तक चेतना रहती है। शरीर के नष्ट होते ही चेतना भी लुप्त हो जाती है। आज तक किसी ने भी मृत्यु के बाद आत्मा को शरीर छोड़कर जाते नहीं देखा। शरीर से भिन्न आत्मा का अस्तित्व प्रत्यक्ष से परे है, इसलिए चार्वाक आत्मा को शरीर से अभिन्न मानते। तीन, शरीर से भिन्न कोई आत्मा नहीं है, इसलिए उनके अमर होने या नित्य होने की बात करना भी व्यर्थ है। मृत्यु के बाद आत्मा नष्ट हो जाती है, इसलिए पुनर्जन्म स्वर्ग नर्क जाने की बात भी व्यर्थ है। चार्वाक का ईश्वर विचार। चार्वाक दर्शन की प्रतिष्ठा निर्विवाद है। नास्तिक शिरोमणि चार्वाक इसलिए भी माना जाता है कि वह विश्व में विश्वास के आधार पर किसी न किसी रूप में मान्य ईश्वर की अलौकिक सर्वमान्य सत्ता को सिरे से नकार देता है। इनके मतानुसार ईश्वर नाम की कोई वस्तु संसार में नहीं है। नास्तिक शिरोमणि चार्वाक जो कुछ बाहरी इंद्रियों से दिखाई देता है, अनुभूत होता है, उसी की सत्ता को स्वीकार करता है। यही कारण है कि चार्वाक के सिद्धांत में प्रत्यक्ष प्रमाण को छोड़कर कोई दूसरा प्रमाण नहीं माना गया है। जिस ईश्वर की कल्पना अन्य दर्शनों में की गई है, उसकी सत्ता प्रत्यक्ष प्रमाण से संभव नहीं है। इनके अनुसार बीज से जो अंकुर का प्रादुर्भाव होता है, उसमें ईश्वर की भूमिका को मानना अनावश्यक एवं उपहासास्पद ही है। अंकुर की उत्पत्ति तो मिट्टी एवं जल के संयोग से नितांत स्वाभाविक एवं सहज प्रक्रिया से सर्वानुभव सिद्ध है। इस स्वाभाविक कार्य को संपन्न करने के लिए किसी अदृष्टकर्ता की स्वीकृति निरर्थक है। ईश्वर को न मानने पर जीव सामान्य के शुभ एवं अशुभ कर्मों के फल की व्यवस्था कैसे संभव होगी?
इस प्रश्न का समाधान करते हुए चार्वाक पूछता है कि किस कर्म फल की व्यवस्था अपेक्षित। संसार में दो प्रकार के कर्म देखे जाते, एक लौकिक तथा दूसरा अलौकिक कर्म। क्या आप लौकिक कर्मों के फल की व्यवस्था के संबंध में चिंतित? यदि हाँ, तो यह चिंता अनावश्यक है। लौकिक कर्मों का फल विधान तो लोक में सर्वमान्य एक राजा या प्रशासक ही करता है। यह सर्वानुभव सिद्ध तथ्य प्रत्यक्ष ही है। हम देखते कि चौर्य कर्म आदि निषिद्ध कार्य करने वाले को उसके दुष्कर्म का समुचित फल लोकसिद्ध राजा ही दंड के रूप में कारागार आदि में भेज कर देता है। इसी प्रकार किसी की प्राण रक्षा आदि शुभ कर्म करने वाले पुरुष को राजा ही पुरस्कार रूप में सुफल अर्थात धन धान्य एवं सम्मान से विभूषित कर देता है। यदि आप अलौकिक कर्मों के फल की व्यवस्था के संदर्भ में सचिंत तो यह चिंता भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि पारलौकिक फल की दृष्टि से विहित ये सभी यज्ञ, पूजा, पाठ, तपस्या आदि वैदिक कर्म जन सामान्य को ठगने की दृष्टि से तथा अपनी आजीविका एवं उदर के भरण पोषण के लिए कुछ धूर्तों द्वारा कल्पित हुए। वास्तव में अग्निहोत्र, तीन वेद, त्रिदंड का धारण तथा शरीर में जगह जगह भस्म का सम्लेप बुद्धि एवं पुरुषार्थहीनता के ही परिचायक। इन वैदिक कर्मों का फल आज तक किसी को भी दृष्टि गोचर नहीं हुआ है। यदि वैदिक कर्मों का कोई फल होता तो अवश्य किसी न किसी को इसका प्रत्यक्ष आज तक हुआ होता। अतः आज तक किसी को भी इन वैदिक या वर्णाश्रम व्यवस्था से संबद्ध कर्मों का फल स्वर्ग, मोक्ष, देवलोक गमन आदि प्रत्यक्ष अनुभूति नहीं है। अतः ये समस्त वैदिक कर्म निष्फल ही, यह स्वत युक्तिपूर्वक सिद्ध हो जाता है। ईश्वर खंडन के तर्क। ईश्वर के अस्तित्व को चार्वाक दर्शन निम्न तर्कों द्वारा खंडित करते। एक, प्रत्यक्ष के आधार पर चार्वाक ज्ञान प्राप्ति का एकमात्र साधन प्रत्यक्ष को मानते और प्रत्यक्ष से ईश्वर का ज्ञान नहीं होता, अतः ईश्वर की सत्ता को स्वीकार नहीं किया जा सकता। दो, अनुमान के आधार पर कभी कभी ईश्वर का अस्तित्व अनुमान के आधार पर सिद्ध करने का प्रयास किया जाता है, जिसके लिए कई दार्शनिक यह युक्ति देते कि सभी कार्यों के कारण होते यह सृष्टि भी एक कार्य है, अतः इसका भी कोई न कोई कारण अवश्य है और वह कारण ईश्वर है। चार्वाक अनुमान को ज्ञान का साधन नहीं मानते, इसलिए अनुमान पर आधारित ईश्वर संबंधी यह प्रमाण स्वीकार नहीं करते। तीन, शब्द के आधार पर कई प्राचीन धार्मिक ग्रंथों जैसे वेद, पुराण, गीता आदि के आधार पर भी ईश्वर के अस्तित्व को सिद्ध किया जाता है, क्योंकि वेद आदि को प्रामाणिक ग्रंथ माना जाता है, क्योंकि इनके आधार पर ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध करना उचित माना जाता है। चार्वाक वेदों के आधार पर ईश्वर को सिद्ध करने और वेदों को ईश्वरकृत होने के कारण उसे प्रामाणिक माननीय में पुनरावृत्ति दोष पाते, इसलिए इनका दावा है कि वेदों के आधार पर भी ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध नहीं किया जा सकता।
चार, विश्व व्यवस्था के आधार पर, विश्व में पाई जाने वाली व्यवस्था के आधार पर भी ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध किया जाता है। चार्वाक के अनुसार पहले तो यही विवादास्पद है कि विश्व व्यवस्थित है, क्योंकि अनेक विद्वान इसे अव्यवस्थित बताते। यदि विश्व में व्यवस्था मान भी ली जाए तो इसके व्यवस्थापक के रूप में ईश्वर की सत्ता मानने की कोई आवश्यकता नहीं है, यह व्यवस्था प्राकृतिक भी हो सकती है। पाँच, विश्व रचयिता के रूप में, विश्व के रचयिता के रूप में भी ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध नहीं होता। सामान्यतः कहा जाता है कि भौतिक तत्वों से विश्व का निर्माण करने के लिए ईश्वर को कारण मानना आवश्यक है। चार्वाक का यह कहना है कि प्रकृति स्वयं चार भौतिक तत्वों से विश्व का निर्माण करती है। इस कार्य के लिए ईश्वर या किसी अन्य अलौकिक सत्ता को मानने की आवश्यकता नहीं। इस प्रकार चार्वाक दार्शनिक इन तर्कों द्वारा ईश्वर के अस्तित्व का खंडन करते। चार्वाक की नीति मीमांसा। भारतीय दर्शन में तत्वों का विवेचन केवल बौद्धिक संतुष्टि के लिए नहीं किया गया है। वस्तुतः इसका उद्देश्य मानव जीवन को सफल बनाना रहा है, किंतु मानव जीवन की सफलता को लेकर विद्वानों में मतभेद भी रहा है। भारतीय मनीषा ने जीवन की सफलता हेतु चार पुरुषार्थ की विवेचना की है: धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। सामान्यतया भारतीय दार्शनिकों ने मोक्ष को सर्वाधिक महत्व दिया है। इसीलिए प्रायः सभी दर्शन मोक्ष प्राप्ति का उद्देश्य लेकर ही अपनी तत्व मीमांसा प्रस्तुत करते। उनके लिए मोक्ष का अर्थ है समस्त दुखों से विनिर्मुक्ति। चूंकि देह के साथ दुख लगे ही रहते, अतः चार्वाक को छोड़ प्रायः सबने मोक्ष का उद्देश्य संसार में आवागमन की श्रृंखला से, पुनर्जन्म से हमेशा के लिए छूटना बतलाया है। दार्शनिकों ने मोक्ष संबंधी विचारों में मोक्ष प्राप्ति के साधनों पर भी चर्चा की है। वस्तुतः मोक्ष और उसके साधन ही किसी भी दर्शन की आचार मीमांसा को तय करते। चार्वाक दर्शक की आचार मीमांसा भी उसकी तत्व मीमांसा से प्रभावित है, किंतु इसकी तत्व मीमांसा में तो ईश्वर और आत्मा दोनों ही नहीं है, केवल जड़ पदार्थ है। वस्तुतः इसीलिए चार्वाक के मोक्ष संबंधी विचार अन्य दर्शनों से एकदम हटकर है। चार्वाक के अनुसार मोक्ष। चार्वाक दर्शन अन्य भारतीय दर्शनों के मोक्ष संबंधी विचारों की कड़ी आलोचना करता है। वस्तुतः अन्य दर्शनों से एकदम अलग हटकर ईश्वर एवं आत्मा संबंधी विचारों को प्रस्तुत करने का यह परिणाम तो होना ही था। अन्य दर्शनों के समान ही यहाँ शरीर में कोई आत्मा नहीं है जिसकी मुक्ति हेतु मनुष्य प्रयत्न करे, न ही यहाँ कोई ईश्वर है जिस तक पहुँचने के लिए मनुष्य बेचैन रहे। संसार को चार्वाक दर्शन इतना दुखदायी भी नहीं समझता कि इसे त्याग कर वह स्वर्गलोक जाने की आकर्षित हो। जहां तक मोक्ष में दुखों से पूर्ण मुक्ति की बात है, चार्वाक कहता है कि उसके लिए इतनी मेहनत करने की क्या जरूरत। अंततः आने वाली मृत्यु तो वैसे भी सभी दुखों से मनुष्य को मुक्त कर ही देती है। इसीलिए वह कहता है, मरणेव अपवर्ग, अर्थात मृत्यु ही अपवर्ग मोक्ष है।
जहां तक जीवन मुक्ति अर्थात शरीर रहते हुए मोक्ष प्राप्त करने की बात है, चार्वाक इसे संभव नहीं मानता क्योंकि शरीर के साथ दुख लगे ही रहते। धर्म। चार्वाक दर्शन में मोक्ष के समान धर्म भी निंदनीय है। खासकर वैदिक धर्म और वेदों की इसने खूब खिल्ली उड़ाई है। पूर्व में हम देख चुके कि वह वेदों को भांडों और धूर्तों की कृति कहता है, जिनका उद्देश्य लोगों को बेवकूफ बनाना तथा स्वयं द्रव्यार्जन करना था। खासकर वैदिक यज्ञों की वह तीक्ष्ण आलोचना करता है। यज्ञों में दी जाने वाली पशु बलि की आलोचना में सर्वदर्शन संग्रह में चार्वाक का एक श्लोक है, जिसका भाव है कि यदि यज्ञ में बलि दिया गया पशु स्वर्ग पहुंच जाता है तो वे क्यों नहीं पशुओं के बदले अपने माता पिता की बलि देकर उन्हें सीधे स्वर्ग भेज देते। पशुश्चन्निहितः स्वर्ग ज्योतिष्टोमे गमिष्यति स्वपिता यजमानेन तत्र कस्मान् हिंस्यते। सर्व दर्शन संग्रह। वस्तुतः स्वर्ग नर्क को चार्वाक दार्शनिक काल्पनिक कहते। वैदिक धर्म में बतलाए गए एक धार्मिक कृत्य श्राद्ध का मजाक उड़ाते हुए वे कहते कि यदि श्राद्ध में अर्पित किया गया भोजन प्रेतात्मा की भूख मिटा सकता है तो कोई यात्री भोजन की वस्तु साथ साथ लिए क्यों फिरता है? उसका कुटुंब उसकी भूख शांति के लिए उसे घर पर ही भोजन क्यों नहीं अर्पित कर देता? मृतानामपि जंतूना श्राद्धम चेत तृप्ति कारणम गच्छतामे जंतूना व्यर्थ पाथेय कल्पनम। सर्व दर्शन संग्रह। अर्थ और काम। इस प्रकार चार पुरुषार्थों में से चार्वाक मोक्ष और धर्म को अस्वीकार करता है, किंतु शेष दो अर्थ और काम उसे स्वीकार्य। इनमें से भी काम इंजॉयमेंट उसके लिए प्रमुख है। अर्थ तो उसकी दृष्टि में काम का साधन मात्र है। सुखवाद। सुख को महत्व देने के कारण चार्वाक दर्शन की आचार मीमांसा सुखवादी हो जाती है। चार्वाक स्वीकार करता है कि जीवन में सुख के साथ दुख भी लगा रहता है, पर मछली में कांटे होते क्या इसी भय से कोई मछली खाना छोड़ देता है? खेतों में पौधों के बढ़ने पर कई बार मवेशी चर लेते पर क्या इसी भय से किसान खेतों को बोना छोड़ देता है? हमारी बुद्धिमानी तो इसी में है कि हम दुखों से बचते हुए निरंतर सुख की प्राप्ति करते जाएं। सुख उठाने के लिए थोड़ा बहुत दुख उठाना पड़े तो हमें बेहिचक उठाना चाहिए। धान का कड़ा छिलका निकालने के बाद ही तो नर्म चावल मिलता है। दुख के भय से सुख छोड़ना मूर्खता है। चार्वाक संन्यास और तपस्या की निंदा करता है क्योंकि यह जीवन के टोखा से पलायन करना है। इसके कारण मनुष्य जीवन के सुखों से भी वंचित रह जाता है। वर्तमान का सुख। सुख में भी चार्वाक दर्शन वर्तमान काल के सुख ग्रहण करने को बुद्धिमानी कहता है। कल अधिक सुख मिलेगा, इसीलिए वर्तमान के अल्प सुख को त्यागना मूर्खता है। कल के मयूर से आज का कबूतर अच्छा है। आज हाथ आई हुई कौड़ी मूल्यवान है, बजाय कल मिलने वाला संदिग्ध सोना, क्योंकि आज वर्तमान निश्चित है, कल भविष्य अनिश्चित है। सामान्यतया चार्वाक दर्शन में सुख का मतलब भौतिक सुख से ही लिया जाता है।
इस संबंध में एक प्रसिद्ध दोहा उद्धृत किया जाता है, यावज्जीवेत सुख जीवेत ऋण कृत्वा घृत पिवेत भस्मीभूतस्य देहस्य पुनरागमन कुतः। अर्थात जब तक जीवन है तब तक मनुष्य को सुखपूर्वक जीना चाहिए, ऋण लेकर भी घी पीना चाहिए। एक बार देह के भस्म हो जाने पर फिर वह यहाँ कैसे लौट सकता है। परिष्कृत सुखवाद। कुछ विद्वानों का मत है कि केवल वर्तमान काल के भौतिक सुखों का ग्रहण करने की बात सभी चार्वाक नहीं कहते थे। कुछ ऐसे भी थे जो मानते थे सुखों में भी निम्न और उच्च का अंतर होता है तथा निम्न की तुलना में उच्च सुख ग्रहणीय होते। ऐसा सुख वर्तमान के भौतिक सुख से नहीं वरन भविष्य में सोच विचार कर कार्य करने से प्राप्त होता है। विनिमुक्ति के कामशास्त्र में अनुशासन और संयम को भी सुख प्राप्ति में आवश्यक माना गया है। वात्सायन संगीत साधना, कलात्मक वृत्तियां तथा शास्त्र ज्ञान और आचार शुद्धि तक में सुख निहित मानते, जो कि वस्तुतः शारीरिक सुख से श्रेष्ठ होता है। इस तरह हम देखते कि पाश्चात्य दर्शन के स्थूल और परिष्कृत सुखवाद के समान चार्वाक में भी सुखवाद को लेकर मतभेद है। प्रथम प्रकार के चार्वाक को धूर्त और द्वितीय प्रकार के सुशिक्षित कहे जाते। जैन दर्शन। जैन दर्शन का प्रमाणशास्त्र। जैन दर्शन में जीव को चैतन्य स्वरूप माना गया है। यहाँ चैतन्य आत्मा का गुण है। आत्मा का यह चैतन्य स्वप्रभासी कहा गया है क्योंकि यह स्वयं को प्रकाशित करते हुए जगत की अन्य वस्तुओं को प्रकाशित करता है, जैसे सूर्य स्वयं को तथा वस्तुओं को प्रकाशित करता है। यहाँ उल्लेखनीय है कि जैन दर्शन में ज्ञान को ही प्रमाण कहते हैं। एक। प्रत्यक्ष प्रमाण। न्याय दर्शन तथा अन्य भारतीय दर्शनों में प्रत्यक्ष का अर्थ इंद्रियों के द्वारा प्राप्त ज्ञान से लिया जाता है, किंतु जैन दर्शन में प्रत्यक्ष इसके विपरीत अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। यहाँ प्रत्यक्ष वह है जिसे जीव बिना इंद्रियों और मन की सहायता के केवल आत्मा की सहायता से ग्रहण करता है। तत्वार्थ सूत्र में प्रत्यक्ष की परिभाषा दी गई, सभी बाधाओं को विनष्ट करके आत्मा के अंतर्भाव का जो पूर्ण प्रगटीकरण होता है उसे प्रत्यक्ष अनुभूति कहते हैं। यह असाधारण तथा अलौकिक ज्ञान है। प्रत्यक्ष के प्रकार। प्रत्यक्ष प्रमाण के तीन प्रकार जैन दर्शन में माने गए हैं। आई अवधि ज्ञान। इसके अंतर्गत वह ज्ञान आता है जो ऐसे द्रव्यों का है जो दूरस्थ अथवा सूक्ष्म होने के कारण तो इंद्रियों की पहुंच के बाहर हो। दिक्काल से सीमित होने के कारण इसे अवधि ज्ञान कहते हैं। कर्मों के आंशिक नाश से यह ज्ञान प्राप्त होना संभव है। ई मन पर्याय ज्ञान। अन्य व्यक्तियों के मन की बातों को जान लेना मनः पर्याय ज्ञान है। जिसने रागद्वेष पर विजय प्राप्त कर ली हो वही इस ज्ञान को प्राप्त कर सकता है। ई केवल ज्ञान। ज्ञान पर आवरण डालने वाली सभी बाधाएं जब नष्ट हो जाती है तब जीव पूर्ण ज्ञान को प्राप्त करता है। वही केवल ज्ञान है। यह ज्ञान जीवन मुक्त अर्हतों को ही होना है संभव है। दो। परोक्ष प्रमाण। जैन दर्शन में परोक्ष की परिभाषा दी गई है, वह जो प्रत्यक्ष नहीं है।
प्रत्यक्ष आत्मा पर आश्रित है, अतः प्रत्यक्ष से भिन्न परोक्ष प्रमाण वह हुआ जो मन और इंद्रियों के द्वारा मिलता है। यह न्याय के प्रत्यक्ष के समान है। परोक्ष प्रमाण के प्रकार। आई मतिज्ञान यह पंच ज्ञानेन्द्रियों, स्पर्शन, त्वचा, रसन, घ्राण, चक्षु एवं श्रोत तथा मन के द्वारा उत्पन्न होता है। ई श्रुत ज्ञान अन्यों से वर्णन के द्वारा सुनकर जिस ज्ञान की प्राप्ति होती है वह श्रुत ज्ञान है। इसमें जैन तीर्थंकरों के वचन तथा उनके द्वारा रचित ग्रंथों से प्राप्त ज्ञान आता है। यहाँ उल्लेखनीय है कि जैन दर्शन में मतिज्ञान से श्रुत ज्ञान को श्रेष्ठ माना गया है, क्योंकि एक तो मतिज्ञान केवल वर्तमान का संभव है, जबकि श्रुत ज्ञान की सीमा में तीनों कालों का ज्ञान आता है। दूसरे श्रुत ज्ञान जैन तीर्थंकरों और ग्रंथों से संबंधित है, किंतु मतिज्ञान और श्रुत ज्ञान दोनों में दोष की संभावना मानी गई है। अनेकांतवाद। अनेकांतवाद जैन दर्शन का एक प्रमुख सिद्धांत है। यह एकांतवाद का विरोधी सिद्धांत है, न एकांतः अनेकांतः। अनेकांतवाद के अनुसार द्रव्य के स्वरूप का निर्धारण किसी एक दृष्टि से नहीं किया जा सकता, जैसा कि एकांतवाद कहता है। यह कार्य अनेक दृष्टि से ही संभव है। द्रव्य अनंत धर्मात्मक है। जैन दर्शन द्रव्य के प्रति अनेकांत दृष्टि इसलिए रखने कहता है क्योंकि उसके अनुसार द्रव्य अनंत धर्मों से युक्त होता है। अनंत धर्म कम वस्तु। प्रत्येक पदार्थ सत असत, नित्य अनित्य, शाश्वत क्षणिक, भावरूप अभावरूप, परिणामी अपरिणामी दोनों होता है। इनमें से वस्तु का कोई एक रूप सत्य नहीं है। जैन दर्शन कहता है कि वस्तु के ये सभी रूप सत्य हैं, किंतु किसी भी वस्तु में सत एवं असत जैसे विरोधी धर्म एक साथ कैसे उपस्थित रह सकते हैं। द्रव्य के प्रमुख दो धर्म। जैन दर्शन के अनुसार प्रत्येक द्रव्य में प्रमुख रूप से दो प्रकार के धर्म होते हैं, एक नित्य धर्म, दो अनित्य धर्म। इनमें से प्रथम द्रव्य के गुण हैं और द्वितीय पर्याय। गुण की दृष्टि से द्रव्य नित्य है, किंतु पर्याय की दृष्टि से वह अनित्य है। इसे हम एक उदाहरण द्वारा स्पष्ट करेंगे। यह उदाहरण स्वर्ण के एक आभूषण का है। इस आभूषण में स्वर्ण का स्वरूप अर्थात गुण, जैसे उसका पीलापन, चमकीलापन आदि, उसका नित्य धर्म है। इसके विपरीत स्वर्ण आभूषण का आकार उसका पर्याय है, जो कि स्वर्ण का अनित्य धर्म है, क्योंकि यह नाशवान है। वस्तुओं के अनंत धर्मों का ज्ञाता जैन दार्शनिक इस बात पर जोर देते हैं कि वस्तुओं के इन अनंत धर्मों का ज्ञान सामान्य व्यक्ति नहीं प्राप्त कर सकता। केवल वही व्यक्ति जिसने कैवल्य प्राप्त कर लिया हो केवल एक वस्तु के सभी धर्मों को जान सकता है। सामान्य व्यक्ति किसी भी वस्तु को काल विशेष में एक विशेष दृष्टिकोण से देखने में ही समर्थ होता है, इसलिए वह एक समय में उस वस्तु के एक ही धर्म को जान सकता है। इसीलिए किसी वस्तु के विषय में उसका ज्ञान आंशिक होता है। नए इस आंशिक ज्ञान को ही जैन दर्शन में नय कहा गया है। इस आंशिक ज्ञान के आधार पर जो परामर्श होता है उसे भी जैनी नय कहते हैं।
अनेकांतवाद का उद्देश्य। अनेकांतवाद का उद्देश्य अपने ही विचारों को सत्य कहने तथा विरोधियों के विचारों को मिथ्या कहने की हठवादिता को रोकना है। निश्चय ही दर्शनशास्त्र में बेहद विवाद होते हैं, जैसे कोई सत्कार्यवाद का समर्थक है तो कोई असत्कार्यवाद का, कोई जगत को अनिर्वचनीय कहता है तो कोई निर्वचनीय। जैन दर्शन बौद्ध दर्शन के समान मध्यम मार्ग अपनाने को नहीं कहता। यहाँ उसका केवल इतना ही कहना है, जैसे हमारे विचार सत्य हैं, वैसे ही विरोधी के विचार सत्य हो सकते हैं। हमें अपने विरोधी के विचारों को मिथ्या नहीं कहना चाहिए, क्योंकि अनेक धर्मों की स्वामिनी वस्तु में परस्पर विरोधी धर्म भी दृष्टि भेद से रह सकते हैं। अतः एक दृष्टि से जिसे हम सत कहते हैं, दूसरी दृष्टि से वही असत भी हो सकता है। हाथी और छह अंधों का उदाहरण। द्रव्य के किसी एक धर्म को ही सत्य कहने का हठ करना किस तरह अनुचित है, इसे जैन दार्शनिक एक प्रचलित दंतकथा हाथी और छह अंधों के उदाहरण द्वारा समझाते हैं। प्रसिद्ध कथा है कि एक बार छह अंधे हाथी कैसा होता है, इस जिज्ञासा से हाथी के समीप पहुंचे। एक अंधे ने हाथी का पेट छूकर कहा, हाथी तो दीवार के समान है। दूसरे ने हाथी के पैर छूकर कहा, हाथी तो खंभे के समान होता है। तीसरे ने हाथी की पूंछ छूकर कहा कि हाथी तो रस्सी के समान है। इसी तरह अन्य तीन अंधे भी हाथी के अलग अलग अंगों को छूकर हाथी की समानता उन अंगों के समान वस्तुओं से बताने लगे। यहाँ जैन दर्शन कहता है कि एकांतवादी इन्हीं अंधों के समान होते हैं जो अपने अपने तरीके से वस्तु का ज्ञान प्राप्त करते हैं। विवाद की जड़ तब पैदा होती है जब वे अपने ही दृष्टिकोण को सत्य बताते हैं, दूसरे को असत्य कहते हैं। जैन दर्शन का अनेकांतवाद एकांतवाद की इसी कमजोरी को दूर करता है। जहां अन्य दर्शन केवल अपने दर्शन को ही सत्य कहते हैं तथा अपने विरोधियों का खंडन बड़ी तत्परता से करते हैं, वहां जैन दर्शन विरोधियों के विचार का भी सम्मान करता है। स्यादवाद। स्यादवाद जैन ज्ञान मीमांसा का एक अत्यंत प्रसिद्ध सिद्धांत है जो उसके अनेकांतवादी सिद्धांत पर आधारित है। जैन दर्शन के अनुसार वस्तु में अनंत धर्म होते हैं, इसीलिए वस्तु को वे अनेकांतक कहते हैं। इस अनेकांतक वस्तु के कथन के लिए ही जैन दर्शन स्यादवाद को प्रस्तुत करता है। जैन दर्शन के अनुसार व्यक्ति अनेकांतक वस्तु का आंशिक ज्ञान ही प्राप्त कर सकता है, जिसे नय कहते हैं। इस नय के आगे स्याद शब्द जोड़ दिया जाए तो वही नय प्रमाण बन जाता है। स्यात शब्द का अर्थ। अधिकांश विरोधी स्यात शब्द का अर्थ शायद, संभवतः आदि लेते रहे हैं, किंतु जैन स्यादवाद के संदर्भ में स्यात का यह पुनर्तः गलत अर्थ है, जिससे संपूर्ण स्यादवाद गलत ढंग से प्रस्तुत होता है। स्यात का शायद अर्थ लेने से यह प्रतीत होता है कि स्यादवाद संशयवाद अथवा अज्ञेयवाद है, किंतु स्यादवाद कहीं भी संशयवादी अथवा अज्ञेयवादी नहीं है।
स्यात् शब्द का अर्थ जैन दर्शन के अनुसार स्यात् शब्द का अर्थ किसी अपेक्षा से अथवा किसी दृष्टि से है। इसे एक शब्द में कथनचित कहा जा सकता है। किसी भी वाक्य में स्यात् शब्द जोड़ने का अर्थ होता है कि वह किसी विशेष दृष्टि अथवा अपेक्षा से सत्य है। स्याद्वाद सापेक्षवाद है। वस्तुतः स्याद्वाद एक प्रकार का सापेक्षवाद ही है। किसी भी नए में स्यात् जोड़कर हम यह निश्चित कर देते हैं कि किसी वस्तु के संबंध में उस वाक्य की सत्यता किसी विशेष प्रसंग में ही सीमित है। अन्य प्रसंगों में वह अन्य कुछ अथवा मिथ्या भी हो सकती है। जैसे हाथी के उदाहरण में एक प्रसंग में हाथी की दीवाल के समान होना सत्य है, किंतु दूसरे प्रसंग में वह खंभे के समान भी हो सकता है। अतः अपने नए को प्रामाणिक बनाने के लिए हाथी के पेट को छूने वाले अंधे को कहना चाहिए कि स्यात् हाथी दीवाल के समान है, अर्थात एक दृष्टि से हाथी दीवाल के समान है। स्याद्वाद संशयवाद नहीं है, वरन इसके विपरीत यह किसी निश्चय अर्थ का सूचक है। इस पर जैन दर्शन अत्यंत जोर देता है। स्याद्वाद का महत्व। स्याद्वाद का महत्व भी अनेकांतवाद के समान ही हठवादिता का त्याग कर उदार बनने में निहित है। जैन दर्शन अपने अहिंसा के सिद्धांत के लिए प्रसिद्ध है। उनका स्याद्वाद एक प्रकार से मानस अहिंसा है, क्योंकि स्याद्वाद अपनाकर वे दूसरे के विचारों की सत्यता को भी स्वीकार करते हैं। इस तरह अन्य दर्शन जहां अपने ही दर्शन को सत्य घोषित कर दूसरों के विचारों की असत्यता के प्रतिपादन में लगे रहते हैं, वहां जैन दर्शन दूसरे दर्शनों के विचारों को भी महत्व देता है। इस तरह स्यावाद जैन दर्शन का एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है। स्याद्वाद और अनेकांतवाद जैन ग्रंथों में अनेक स्थानों पर स्याद्वाद के स्थान पर अनेकांतवाद का प्रयोग भी हुआ है। वस्तुतः इन दोनों ही शब्दों के पीछे एक ही हेतु रहा है, वह है वस्तु की अनेकांतिकता। इसीलिए कई बार स्याद्वाद को अनेकांतवाद भी कह दिया जाता है। दोनों में मुख्य अंतर यह है कि अनेकांतवाद जैन दर्शन की तत्वमीमांसा से संबंधित है, जबकि स्याद्वाद ज्ञानमीमांसा के अंतर्गत आता है। सप्तभंगी न्याय। जैन दर्शन में सप्तभंगी न्याय सिद्धांत का भी महत्वपूर्ण स्थान है। यहाँ जैनी वस्तुतः अपने स्याद्वाद को ही अधिक विस्तृत करते हैं। वस्तुतः यह स्याद्वाद का पूरक सिद्धांत है। नए परामर्श जजमेंट। ऊपर हमने देखा कि जैन दर्शन वस्तु को अनंत धर्मात्मकम कहता है। हमारा वस्तु के संबंध में कथन उसके किसी विशेष धर्म को ही इंगित करता है। इस तरह वह आंशिक सत्य होता है। इसे ही नय कहते हैं। इस तरह नय किसी वस्तु के संबंध में सापेक्ष अथवा आंशिक कथन है।
चूंकि धर्म अनंत है, अतः नय भी अनंत होने चाहिए। सात प्रकार के नय, किंतु इन अनंत नयों की अलग अलग अभिव्यक्ति संभव नहीं है। हाँ, सात प्रकार से अवश्य इन अनंत धर्मों की अभिव्यक्ति संभव है। अतः जैन दार्शनिक सात प्रकार के नय का सप्तभंगी नय नामक सिद्धांत प्रस्तुत करते हैं। सामान्यतया न्यायशास्त्र में दो प्रकार के तर्कवाक्य बताए जाते हैं। एक अस्तिवाचक, वस्तु नहीं है। दो नास्तिवाचक, जैसे वस्तु है और। जैन दार्शनिक उपरोक्त दोनों तर्कवाक्यों को नए के रूप में तो स्वीकार करते ही हैं, साथ ही इनके अतिरिक्त पांच प्रकार के और नए बताते हैं। इस तरह कुल सात नए वे स्वीकार करते हैं। यहाँ उल्लेखनीय है कि इन सातों नयों में जैनी स्यात् शब्द अनिवार्य रूप से जोड़ते हैं ताकि न्याय प्रामाणिक बन सके। हम पहले ही बता चुके हैं कि स्यात् शब्द आपेक्षिकता का द्योतक है, अर्थात यह बताने वाला है कि किसी अपेक्षा या दृष्टि से वस्तु के विषय में कथन किया जा रहा है। आगे हम किसी भी द्रव्य के संबंध में कौन कौन से सात नए जैन दार्शनिक बताते हैं, यह देखेंगे। एक स्यात् अस्ति अर्थात किसी अपेक्षा से द्रव्य है। दो स्यात् नास्ति अर्थात किसी अपेक्षा से द्रव्य नहीं है। तीन स्यात् आस्ति च नास्ति च अर्थात किसी अपेक्षा से द्रव्य है और नहीं भी है। चार स्यात् अव्यक्तव्य अर्थात किसी अपेक्षा से द्रव्य ऐसा है जिसके बारे में कुछ निश्चित नहीं जा सकता है, अर्थात अव्यक्तव्य है। पांच स्यात् अस्ति च अव्यक्तव्यम च अर्थात किसी अपेक्षा से द्रव्य है, किंतु ऐसा है जिसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। छह स्यात् नास्ति च अव्यक्तव्यम च अर्थात किसी अपेक्षा से द्रव्य नहीं है, किंतु यह ऐसा है जिसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। सात स्यात् अस्ति च नास्ति च अव्यक्तव्यम च अर्थात किसी अपेक्षा से द्रव्य है, नहीं भी है और वह ऐसा है जिसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। अब हम सातों वाक्यों की अलग अलग व्याख्या करेंगे। सातों नयों को ठीक से समझने के लिए हम घड़े के अस्तित्व के संबंध में इन नयों का प्रयोग करेंगे। पहला वाक्य घड़े को लेकर पहला वाक्य होगा स्यात् घड़ा है। इसका अर्थ है किसी विशेष देश, काल और रूप के प्रसंग में घड़ा है। दूसरा वाक्य दूसरा वाक्य होगा स्यात् घड़ा नहीं है। इसका अर्थ है किसी विशेष देश, काल और रूप के प्रसंग में घड़ा नहीं है। तीसरा वाक्य स्यात् घड़ा है और नहीं है, यह तीसरा वाक्य होगा। इसका मतलब हुआ कि किसी विशेष देश, काल और रूप के प्रसंग में घड़ा है और अन्य देश, काल और रूप के प्रसंग में घड़ा नहीं है। चौथा वाक्य चौथा वाक्य होगा स्यात् घड़ा अव्यक्त है। इस चौथे वाक्य का अर्थ हुआ कि एक दृष्टि से घड़ा ऐसा है जिसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझेंगे। घड़ा पकने के पूर्व काले रंग का होता है और पकने की अवस्था में लाल रंग का होता है, किंतु बीच की अवस्था में अर्थात जब न पूर्ण लाल, अतः अव्यक्त है।
वह पक रहा है तब वह न पूर्ण काला है। पांचवां वाक्य पांचवां वाक्य होगा, स्यात् खड़ा है और अव्यक्त है। इसका मतलब है कि द्रव्य और रूप मिट्टी की दृष्टि से घड़ा है तो किंतु उसके वर्ण का स्पष्ट निर्देशन न होने के कारण वह अव्यक्त है। छठवां वाक्य छठवां वाक्य स्यात् खड़ा नहीं है और अव्यक्त है, होगा। इसका अर्थ है कि एक विशेष दृष्टि से घड़ा नहीं है किंतु दृष्टि स्पष्ट नहीं होने के कारण हम उसके विषय में कुछ नहीं कह सकते। सातवां वाक्य सातवां वाक्य होगा, स्यात् खड़ा है, नहीं है और अव्यक्त है। इसका तात्पर्य है कि किसी दृष्टि से घड़ा है, दूसरी दृष्टि से घड़ा नहीं है और दृष्टिकोण स्पष्ट न होने पर अव्यक्त है, अर्थात उसके विषय में हम कुछ नहीं कह सकते। यहाँ उल्लेखनीय है कि इनमें से प्रथम चार नए अधिक महत्वपूर्ण हैं। शेष तीन नए चौथे नए के साथ पहले, दूसरे और तीसरे नए को जोड़ने से बने हैं। इस प्रकार पहले और चौथे को जोड़ने से पांचवां, दूसरे और चौथे को जोड़ने से छठवां तथा तीसरे और चौथे को जोड़ने से सातवां नए बना है। जैन तत्व मीमांसा। जैन दर्शन की ज्ञान मीमांसा के समान उसकी तत्व मीमांसा भी अनेकांतवादी अर्थात बहुतत्ववादी है। यहाँ अनेक तत्व स्वीकार किए गए हैं। मोटे तौर पर तत्वों को दो भागे में बांटा गया है, एक अस्तिकाय, दो अनास्तिकाय। ये क्या है इस पर चर्चा करने के पूर्व हम जैन दर्शन के अनुसार तत्व क्या हैं यह देखेंगे। द्रव्य तत्व। जैन दर्शन की ज्ञानमीमांसा के समान उसकी तत्वमीमांसा भी अनेकांतवादी है। यहाँ तत्व अनेक स्वीकार किए गए हैं। उल्लेखनीय है कि जैन दर्शन में तत्व को ही द्रव्य कहा गया है। यह सत है। द्रव्य की विशेषता। जैन दर्शन में द्रव्य की निम्नलिखित विशेषताएं हैं। एक, द्रव्य अनंत धर्मों से युक्त है। अनंत धर्मकम वस्तु। दर्शन में तत्व को लेकर एक विवादास्पद प्रश्न रहा है कि तत्व नित्य है या परिवर्तनशील है। जैसे अद्वैतवेदांत तत्व को नित्य कहता है जबकि बौद्ध दर्शन उसे परिवर्तनशील कहता है। ग्रीक दर्शन में इसी तरह पार्मेनाइडीज तत्व को नित्य कहता था और हेराक्लाइट्स परिवर्तनशील कहता था। यहाँ जैन दर्शन मध्यम मार्ग अपनाता है। उसके अनुसार द्रव्य दोनों ही धर्मों से युक्त है। वह नित्य भी है और अनित्य भी। वस्तुतः जैन दर्शन द्रव्य को अनंत धर्मों से युक्त कहता है। अनंत धर्मकम वस्तु। प्रत्येक पदार्थ नित्य और अनित्य दोनों ही होता है। वह सत असत, शाश्वत क्षणिक, परिणामी अपरिणामी दोनों होता है। दो, द्रव्य के प्रमुख दो धर्म गुणपर्यायवत द्रव्यम। जैन दर्शन के अनुसार प्रत्येक द्रव्य गुण और पर्याय से युक्त होता है। वस्तुतः गुण और पर्याय भी द्रव्य के दो धर्म हैं। इन्हें द्रव्य के दो प्रकार के धर्म कहा गया है। एक नित्य धर्म, इसे पदार्थ का शाश्वत अंश कह सकते हैं। ये वे गुण होते हैं जिसके बिना पदार्थ विशेष पदार्थ नहीं रह पाता है, अपनी पहचान खो देता है। इसीलिए इसे स्वरूपधर्म भी कहते हैं। इस तरह ये गुण हैं। दो अनित्य धर्म, इसे पदार्थ का अशाश्वत अंश कह सकते हैं।
इनमें परिवर्तन होते रहते हैं, इसीलिए इसे आगंतुक धर्म भी कहते हैं। ये ही पर्याय हैं। उदाहरण, आत्मा एक द्रव्य है। चैतन्य आत्मा का नित्य धर्म है। यह मनुष्य में हमेशा रहता है, जबकि इच्छा, संकल्प, सुख दुख आदि उसके अनित्य धर्म है जो बदलते रहते हैं। इसे एक अन्य उदाहरण द्वारा भी समझाया गया है। सोना एक द्रव्य है। उसका पीलापन, ठोस, चमकीलापन उसके गुण हैं। ये उसके ऐसे धर्म हैं जिसके बिना सोना नहीं रह सकता, अर्थात यह उसके नित्य धर्म हुए। सोने के विभिन्न आभूषण या आकृतियां उसके विभिन्न पर्याय हैं जो बदलते रहते हैं। इस तरह दो प्रकार के उपरोक्त धर्मों को ही जैन दर्शन में क्रमशः गुण और पर्याय कहा गया है। इसीलिए द्रव्य की एक और परिभाषा दी जाती है, गुणपर्यायवत द्रव्यम, अर्थात द्रव्य वह है जिसमें गुण और पर्याय हो। इस तरह द्रव्य गुण और पर्याय का आश्रय है। तीन। द्रव्य उत्पत्ति, स्थिति और क्षय से युक्त उत्पादव्यय ध्रव्य संयुक्तम सत। जैन दर्शन में द्रव्य का एक और लक्षण कहा गया है, उत्पादव्य द्रव्यनुयुक्तम सत, अर्थात द्रव्य में ध्रव्य, नित्यता, उत्पाद, उत्पत्ति और व्यय क्षय तीन धर्म होते हैं। द्रव्य की नित्यता का अर्थ है कि सभी मौलिक द्रव्य जैसे आत्मा आदि सनातन है। वस्तुतः गुणा का नाश नहीं होता, अतः गुणों के रूप में वे सनातन हैं। द्रव्य की उत्पत्ति का अर्थ है कि पर्याय के रूप में उनमें उत्पत्ति भी है और विनाश भी। जैसा कि हमने ऊपर पर्याय के प्रसंग में देखा कि ये आगंतुक गुण हैं। इस तरह जैनी द्रव्य को नित्य और अनित्य दोनों कहते हैं। चार। द्रव्य का पूर्ण ज्ञान केवल केवली को अनंत धर्मों से युक्त पदार्थ के सभी धर्मों का ज्ञान सभी मनुष्य नहीं प्राप्त कर सकते, चाहे वे कितने भी बुद्धिमान क्यों न हो। सिर्फ केवली अर्थात सर्वज्ञ ही द्रव्य के सभी धर्मों का ज्ञान प्राप्त कर सकता है। किंतु व्यवहार के लिए वस्तु का आंशिक ज्ञान भी पर्याप्त होता है। द्रव्य के प्रकार। द्रव्य के मोटे रूप से दो प्रकार बताए गए हैं। एक अस्तिकाय, दो अंस्तिकाय। एक अस्तिकाय वह द्रव्य जो काया अर्थात शरीर युक्त होता है, अस्तिकाय कहलाता है। इसकी विशेषता आकाश या स्थान घेरना है। शून्य जैन दर्शन में अस्तिकाय द्रव्य भी दो प्रकार के बताए गए हैं। एक जीव, दो अजीव। जीव में विभिन्न प्रकार की जीवात्माएं आती हैं और अजीव में चार द्रव्य आते हैं, धर्म, अधर्म, आकाश और पुद्गल। दो अंस्तिकाय, इसमें एकमात्र द्रव्य काल माना गया है। काल के द्वारा ही संसार की समस्त गतियां सूत्रबद्ध होती हैं। काल का अस्तित्व तो है किंतु एकपक्षीय होने के है कारण इसमें विशालता या विस्तार नहीं है। काल के भी दो भेद हैं। एक नित्य काल। नित्य काल का न आदि है न अंत है। दो सापेक्ष काल, इसका आदि और अंत दोनों है। नित्य काल को हम काल के नाम से तथा सापेक्ष को समय के नाम से पुकाराते हैं। काल समय का महत्वपूर्ण कारण है। चूंकि काल की गति से सब पदार्थों की आकृति का विलन संभव होता है, अतः काल को संहारकर्ता भी कहा गया है।
आगे हम विस्तारपूर्वक इन द्रव्यों पर विचार करेंगे। जीव तत्व आत्मा। चेतन तत्व जैन दर्शन के अनुसार जीव तत्व सारे जगत में समाया हुआ है। अजीव तत्व से सर्वथा पृथक जीव तत्व की विशिष्टता चैतन्य युक्त होना है। जैन दर्शन में जीव की परिभाषा दी गई है। चैतन्य लक्षणों जीव, अर्थात जीव का लक्षण चेतना है। इस तरह संसार के छोटे से छोटे जीव में चेतना विद्यमान रहती है। जीवकर्ता और भोक्ता, जीव की यह चेतना वैसे तो नैसर्गिक रूप से अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन और अनंत सामर्थ्य से युक्त है, किंतु जीव के पूर्व जन्मों के अशुभ कर्मों के कारण ये स्वाभाविक धर्म छिप जाते हैं, इन पर एक प्रकार का आवरण पड़ जाता है। इसीलिए ऐसे कर्मों को आवरणीय कर्म कहा जाता है। किंतु जीवात्मा अपने शुभ कर्मों के द्वारा इस आवरण को नष्ट कर अपने स्वाभाविक रूप में रह सकती है। इस तरह जैन दर्शन में जीव स्वयं ही अपने उत्थान पतन, सुख दुख अथवा बंधन मोक्ष का कारण कहा गया है। इससे यह भी स्पष्ट होता है कि यहाँ जीव कर्ता एवं भोक्ता माना गया है। उल्लेखनीय है कि सांख्य एवं वेदांत दर्शन में आत्मा न करता है और न भोक्ता है। जीव शरीर से पृथक तत्व जैन दर्शन मानता है कि जीव का अनुभव हमें शरीर में ही होता है, किंतु यह शरीर से सर्वथा पृथक है। शरीर यहाँ अजीव तत्व है। शरीर पुद्गल जड़ द्रव्य से बना है, अतः यह चेतन आत्मा का जनक नहीं हो सकता। चेतन आत्मा शरीर से पृथक है, इसे सिद्ध करने के लिए जैन दार्शनिक एक तर्क यह भी देते हैं कि शरीर के बने रहने पर भी यथा गाढ़ निद्रा या मृत्यु में चेतना अनुपस्थित रहती है। अतः चेतना शरीर का गुण नहीं है, वस्तुतः शरीर में आत्मा के कारण ही चेतना आती है। चेतन आत्मा शरीर की चालक है, उसकी स्वामी है। आत्मा का परिणाम, आत्मा शरीर के परिणाम वाला है। यह जिस शरीर में भी निवास करता है, उस शरीर के परिणाम को धारण कर लेता है। जैन दर्शन में इस विचार को एक दीपक के उदाहरण द्वारा सिद्ध किया गया है। जिस तरह दीपक जिस कमरे में रखा जाता है उसे प्रकाशित करता है, उसी तरह आत्मा संपूर्ण शरीर को चैतन्यमय करती है। वस्तुतः सिकुड़ना एवं फैलना आत्मा का गुण है। अपने इसी गुण के कारण आत्मा छोटे शरीर को त्याग बड़े शरीर में प्रवेश कर पाती है अथवा बड़े शरीर को त्याग छोटे शरीर में प्रवेश कर पाती है। जैसे चींटी जैसे छोटे से शरीर से हाथी जैसे शरीर में प्रवेश करते वक्त वह प्रसारित हो जाती है तथा हाथी से चींटी के शरीर में जाते वक्त संकुचित हो जाती है। जीवात्मा का शरीर के बंधन में पड़ना जैन दर्शन में इस प्रश्न पर गहराई से विचार हुआ है कि जीवात्मा शरीर के बंधन में क्यों और कैसे आती है। वस्तुतः इसी प्रश्न का उत्तर उनका मोक्ष सिद्धांत है। यह माना गया है कि पूर्व जन्म के कर्मफलों के कारण जीवात्मा बंधनग्रस्त होती है।
कर्मों के अनुरूप ही उसे शरीर मिलता है। कर्मों के अनुसार ही पुद्गल कण उसकी ओर आकृष्ट होते हैं और उसके लिए कर्मानुसार शरीर बनाते हैं। इसकी विशेष व्याख्या हम मोक्ष के अंतर्गत देखेंगे। यहाँ प्रश्न उठता है कि जीव का कर्मों से संबंध हुआ ही क्यों? उत्तर में जैन दर्शन कहता है कि यह संबंध अनादि है। जीवात्मा के अस्तित्व की सिद्धि जैन दर्शन में जीवात्मा के अस्तित्व की सिद्धि के लिए प्रत्यक्ष और अनुमान ये दो प्रमाण प्रस्तुत किए गए हैं। एक, प्रत्यक्ष प्रमाण। हम सब अपने चेतन अस्तित्व का प्रत्यक्ष अनुभव करते हैं। आत्मा के अस्तित्व में संदेह की कोई गुंजाइश नहीं है। आत्मा न हो तो सुख, दुख, स्मृति, सकल्प आदि का अनुभव कौन करेगा? चार्वाक दर्शन के द्वारा शरीर से पृथक किसी चेतन आत्मा को अस्वीकार किया गया है। इसके विरोध में जैन ग्रंथ विशेषावश्यक भाष्य में स्वयं महावीर स्वामी इंद्रभूति से कहते हैं, हे इंद्रभूति, जीवात्मा का प्रत्यक्ष ज्ञान तुम्हें भी हो सकता है। इसके बारे में संदेह आदि से युक्त तुम्हारा ज्ञान ही जीवात्मा है। जो स्वयं तुम्हारे अनुभव से सिद्ध होता है, उसको सिद्ध करने के लिए किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। और अप्रत्यय, जैसे मैंने किया, मैं करता हूँ, हूँ मैं करूँगा आदि में मैं की अनुभूति से जीवात्मा का प्रत्यक्ष बोध हो सकता है। महावीर यह भी कहते हैं कि संदेह करने वाला ही अपने अस्तित्व को प्रमाणित करता है। यही बात पाश्चात्य जगत में आइंस्टाइन, कैम्पानोला आदि ने कहा है। उपनिषदों में भी कहा गया है, विज्ञातार अरे किन विजानियात, अर्थात जो सबको जानने वाला है उसे कौन जान सकता है, अर्थात वह तो ज्ञाता होने के कारण सिद्ध ही है। वेदांत दर्शन भी आत्मा को स्वयं सिद्ध मानता है। दो, अनुमान प्रमाण। हमारा शरीर अनेकानेक प्रकार की क्रियाएं करता है, जैसे चलना, फिरना, खाना, पीना आदि। शरीर ये क्रियाएं कदापि संपन्न नहीं कर पाता यदि उसका कोई चालक नहीं होता। आखिर मशीन का भी तो कोई न कोई चालक होता है। शरीर का यह चालक जीवात्मा है। जीव के प्रकार। जैन दर्शन में जीव के प्रकारों का अत्यंत सूक्ष्म विवेचन किया गया है। यह माना गया है कि स्वभावतः अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान एवं अनंत सामर्थ्य युक्त होते हुए भी पूर्वजन्मों के कर्मफल के कारण प्रत्येक जीव की चेतना का विकास एक समान नहीं होता। इसी आधार पर जैन दर्शन में जीव के अनेक प्रकार बताए गए हैं। सबसे पहले तो बद्ध और मुक्त ये दो जीव के प्रकार है। एक, मुक्त जीव वस्तुतः ये अन्य जीवों से एकदम अलग होते हैं क्योंकि अन्य जीवों के समान ये शरीर नहीं धारण करते। इनमें प्रकृति का लेशमात्र भी तत्व नहीं रहता। इनमें पवित्रता और असीम चेतना होती है। इन्हें अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर्य एवं अनंत सुख प्राप्त है।
दो, बद्ध जीव जीवन चक्र में घूमने वाले शरीर बद्ध जीव कहे गए हैं। अज्ञान के कारण स्वयं को प्रकृति के समान समझने वाले ये जीव मोटे तौर पर दो प्रकार के हैं। एक, स्थावर जीव। दो, जंगम जीव। एक स्थावर जीव स्थावर यानी एक स्थान पर स्थिर रहने वाले जीव। ये इंद्रियगोचर नहीं होते, अर्थात हम उन्हें अपनी इंद्रियों के द्वारा नहीं जान सकते। ये स्वयं एकेंद्रिय अर्थात एक ही इंद्रिय रखने वाले होते हैं। इनमें आत्मिक शक्ति का विकास बहुत ही कम होता है। इनके भी स्थान के अनुसार पांच प्रकार बताए गए हैं। एक पृथ्वी काय, दो जल काय, तीन अग्निकाय, चार वायुकाय, पांच वनस्पति काय। अर्थात पृथ्वी, जल आदि में रहने वाले जीव। दो जंगम जीव ये उद्देश्यपूर्वक एक स्थान से दूसरे स्थान में जाने में समर्थ होते हैं। इंद्रियों की संख्या के आधार पर ये पांच प्रकार के बताए गए हैं। एक अकेंद्रिय जीव, इसमें केवल एक इंद्रिय युक्त जीव आते हैं। दो द्विइंद्रिय जीव स्पर्श और रसना इन दो इंद्रियों से युक्त जीवों में कृमि, शंख जैसे जीव आते हैं। तीन त्रिंद्रिय जीव स्पर्श, रसना और घ्राण इन तीन इंद्रियों से युक्त जीवों में चींटी, पतंगे जैसे जीव आते हैं। चार चतुरिंद्रिय जीव स्पर्श, रसना, घ्राण और नेत्र इन चार इंद्रियों युक्त जीवों में भ्रम, मच्छर जैसे जीव आते हैं। पांच पंचेंद्रिय जीव स्पर्श, रसना, घ्राण, नेत्र और श्रवण इन पांच इंद्रियों से युक्त जीवों में मछली जैसे जलचर, हाथी जैसे थलचर और पक्षी जैसे नभचर प्राणी आते हैं। मनुष्य भी इसी श्रेणी में आते हैं। अजीव तत्व। जैन दर्शन में जीव के अतिरिक्त जिन चार अन्य तत्वों पुद्गल, धर्म और अधर्म तथा आकाश को अस्तिकाय कहा गया है, उनका संक्षिप्त परिचय निम्नलिखित है। एक पुद्गल। प्रायः सभी भारतीय दार्शनिकों ने जगत के मूल तत्व पर अर्थात उस तत्व पर जिससे यह जड़ जगत समस्त जड़ शरीरों सहित बना है, गहराई से विचार किया है। इस मूल तत्व को जहां सांख्यादि दार्शनिक प्रकृति प्रधान या जड़ परमाणु कहते हैं, वहां जैन दर्शन पुद्गल कहता है। इस तरह जैन दर्शन में पुद्गल जगत का मूल कारक है। पुद्गल शब्द का अर्थ, पुद्गल का शाब्दिक अर्थ है पुरयंती गलंती च, अर्थात जिसका संयोग और विभाजन होता है वह पुद्गल है। पुद्गल की इसी विशेषता के कारण पुद्गल कण जुड़कर आकार बनाने में सफल होते हैं और बड़े आकार को तोड़कर छोटे छोटे कणों में बांटा जा सकता है। अणु और संघात पुद्गल के लघुत्तम कण को अर्थात जिसे और आगे न तोड़ा के अणु या परमाणु कहा गया है। दो या दो से अधिक अणुओं से जुड़कर बनने वाले पदार्थ को संघात कहते हैं। परमाणु आकारहीन एवं अनादि होते हैं। यह अतिसूक्ष्म एवं निरपेक्ष परम सत्ता है। इनमें परस्पर आकर्षण शक्ति होती है जिससे भौतिक पदार्थों की उत्पत्ति होती है।
भौतिक जगत में परिवर्तन अणुओं के विश्लेषण एवं संश्लेषण के कारण होते हैं। इन अणुओं को हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते, किंतु स्कंधों को देख सकते हैं। पुद्गल के गुण जैन दर्शन में पुद्गल के चार गुण माने गए हैं, स्पर्श, स्वाद, में गंध और रंगा। ये गुण अणुओं और संघातों दोनों में पाए जाते हैं। दो। धर्म और अधर्म। यहाँ धर्म और अधर्म का मतलब पुण्य व पाप के जनक लौकिक धर्म और अधर्म से नहीं है। यहाँ इन्हें क्रमशः गति और स्थिरता का विशेष कारण बताया गया है। इनका प्रत्यक्ष द्वारा तो अस्तित्व सिद्ध नहीं होता, हाँ अनुमान द्वारा अवश्य होता है। जैसे मछली जल में तैरती है। इसे हम इस प्रकार भी कह सकते हैं कि मछली जल में गति करती है, हालांकि उसकी यह गति उसकी अपनी शक्ति पर निर्भर करती है, किंतु जल न हो तो उसकी यह शक्ति कोई काम की नहीं होती। जैसे जल मछली के तैरने में सहकारी होता है, उसी तरह संसार के समस्त जीवों और पुद्गल को गति देने में धर्मस्तिकाय सहायक होता है। जगत में गति के साथ स्थिरता भी दिखाई देती है। यह स्थिरता जिस द्रव्य के कारण संभव है उसे ही जैन दर्शन में अधर्म कहा गया है। जिस प्रकार थके हुए पथिक के ठहरने के लिए वृक्ष की छाया सहायक होती है, उसी प्रकार गतिशील पिंडों के रुकने में अधर्म सहायक होता है, किंतु यह सक्रिय रूप से किसी भी पिंड की गति में बाधा नहीं डालता। तीन। आकाश। आकाश वह अजीव अस्तिकाय है जो अनंत दिक बिंदुओं से निर्मित है, किंतु ये दिक बिंदु अगोचर रहते हैं, इसीलिए हम आकाश का प्रत्यक्ष नहीं कर सकते। अनुमान के आधार पर ही इसे स्वीकार किया जा सकता है। अनुमान यह है कि समस्त जीव एवं अजीव तत्वों को अपने अस्तित्व के लिए स्थान का होना जरूरी है। यही स्थान वस्तुतः आकाश है। जैन दर्शन में आकाश के दो प्रकार माने गए हैं। एक लोकाकाश, जिसमें समस्त जीव एवं अजीव द्रव्य स्थान लेते हैं, यह हमारे सीमित विश्व का परिचायक है। दो अलोकाकाश, जो लोकाकाश से परे द्रव्य रहित शुद्ध बाह्य आकाश है। बंधन और मोक्ष। बंधन जीवन में सर्वत्र दुख है, सर्वम दुखम। बौद्ध दर्शन के समान जैन दर्शन भी इसे एक सत्य बतलाता है। यहाँ प्रश्न उठता है कि जीव के दुख का कारण क्या है। उत्तर में जैन दर्शन प्रमुख कारण शरीर से जुड़ा होना बतलाता है। इस तरह शरीर है बंधन है, जिससे छूटकर जीवात्मा मोक्ष की प्राप्ति करती है। किंतु शरीर का त्याग करने वाली प्रत्येक जीवात्मा मोक्ष की प्राप्ति नहीं कर लेती है। सामान्यतया तो शरीर का त्याग करने के बाद जीवात्मा को दूसरा शरीर धारण करना पड़ता है। अतः मोक्ष की प्राप्ति हेतु शरीर के बंधन से हमेशा के लिए मुक्त होना जरूरी है, किंतु यह संभव कैसे है? इसे जानने के लिए सर्वप्रथम हम यह देखेंगे कि जीवात्मा शरीर के बंधन में किस प्रकार आती है।
बंधन का कारण कषाय। जैन दर्शन के अनुसार बंधन अर्थात जीवात्मा के शरीर धारण का कारण उसके पूर्व जन्म के संस्कार होते हैं। ये संस्कार उसके पूर्व जन्म के कर्मफलों के अनुसार निर्मित होते हैं, जो जीव के साथ शरीर नाश के बाद भी बने रहते हैं। जीव का अगला जन्म शरीर इन संस्कारों के अनुसार कर्मफलानुसार ही निर्धारित होता है। जीवात्मा को बार बार शरीर के बंधन में डालने वाले संस्कारों को जैन दर्शन में कषाय कहा गया है। इनमें मुख्यतः क्रोध, लोभ, मोह, गर्व आदि की कुप्रवृत्तियां आती है। ये चारों वस्तुतः जीव की तृष्णाएं हैं। ये कषाय पुद्गल कणों को अपनी ओर आकृष्ट करते हैं और इस तरह जीवात्मा का शरीर बनता है। कषाय का अर्थ होता है ऐसा चिपचिपा पदार्थ जिसमें दूसरे पदार्थ आसानी से चिपक जाए। जिस प्रकार एक गीले कपड़े में धूल के कण आसानी से चिपक जाते हैं, वैसे ही कषाय में पुद्गल कण आ चिपकते हैं। इस तरह बंधन का मुख्य कारण कषाय ही है। जैन दर्शन में कषाय की ओर पुद्गल का आना आश्रव प्रवाह कहलाता है। बंधन का नाश यूं तो वेदांत दर्शन के समान जैन दर्शन भी मानता है कि जीवात्मा स्वभावतः मुक्त है, पर संस्कारों के कारण वह बंधनग्रस्त होती है। अब जब यह जान लिया गया कि बंधन का कारण पुद्गलों का जीव की ओर आकृष्ट होना है, तब जैन दर्शन के लिए शरीर के बंधन के नाश का उपाय जानना सरल हो जाता है। इस हेतु जैन दर्शन में दो उपाय बताए गए हैं, एक संवर, दो निर्जरा। एक संवर। संवर का अर्थ है नए पुद्गलों का आश्रय बंद होना। ये नए पुद्गल कण भविष्य पुनर्जन्म में शरीर बंधन के कारण बनते हैं, अतः इन्हें रोकना अर्थात आश्रव का बंद होना अत्यंत आवश्यक है। दो निर्जरा। निर्जरा का अर्थ है जीव में पहले से प्रविष्ट पुद्गलों का जीर्ण होना। यदि ये पुद्गल कण जीर्ण नहीं होंगे तो मृत्यु के बाद भी जीवात्मा से चिपके रहेंगे। ऐसी स्थिति में भले ही संवर के कारण नए पुद्गल कण का आश्रव बंद हो जाए, पर जीवात्मा का पुनः नया जन्म धारण करना पड़ेगा। अतः मोक्ष हेतु निर्जरा भी अत्यंत आवश्यक है। मोक्ष प्राप्ति के साधन। जैन दर्शन में इस हेतु त्रिरत्न एवं पंचमहाव्रत का सिद्धांत प्रस्तुत किया गया है। आगे हम दोनों की विवेचना करेंगे। त्रिरत्न। मोक्ष प्राप्ति में आवश्यक भूमिका निभाने वाले त्रिरत्न अर्थात तीन रत्न हैं। एक सम्यक दर्शन, दो सम्यक ज्ञान, तीन सम्यक चरित्र। इन तीनों के सम्मिलित होने पर ही मोक्ष मिलता है। एक सम्यक दर्शन। सम्यक दर्शन का अर्थ है जैन धर्म के उपदेष्टाओं के प्रति श्रद्धा एवं उनके वचनों की सत्यता पर विश्वास एवं श्रद्धा। किंतु यह श्रद्धा एवं विश्वास अंधविश्वास से बहुत दूर है। जैन विचारक यह नहीं कहते हैं कि हमें अपने उपदेष्टाओं की बात को बिना सोचे समझे मान लेना चाहिए। वे इस बात पर जोर देते हैं कि विचार पुनर्तः युक्तियुक्त होना चाहिए।
जैसा कि जैन दार्शनिक मणिभद्र लिखते हैं, न मेरा महावीर के प्रति कोई पक्षपात है और न कपिल या अन्य दार्शनिकों के प्रति द्वेष ही है। मैं युक्ति संगत वचन को ही मानता हूँ, वह चाहे जिस किसी का हो। जैन दर्शन में सम्यक दर्शन को त्रिरत्नों में पहला स्थान दिया गया है। वह इसलिए क्योंकि इसके अभाव में सम्यक ज्ञान संभव नहीं है और सम्यक ज्ञान के अभाव में सम्यक चरित्र संभव नहीं है। जैन विचारक कहते हैं, जिस प्रकार नींव प्रासाद का मूलाधार है और सुयश सुंदरता पर, जीवन सुख भोग पर, राजशक्ति विजय पर, संस्कृति श्रेष्ठता पर और शासन राजनीति पर आधारित है, उसी प्रकार यह सम्यक दर्शन मोक्ष का प्राथमिक कारण है। दो। सम्यक ज्ञान बंधन के नाश के लिए सम्यक ज्ञान अत्यंत आवश्यक है। सम्यक ज्ञान जीव और अजीव तत्व की वास्तविक प्रकृति का ज्ञान है। यह जीव के बंधन में फंसने का अर्थात शरीर धारण करने का ज्ञान है। इस ज्ञान के अभाव में क्रोध, लोभ आदि कषायों के नाश हेतु जीव का प्रेरित होना संभव नहीं है और इसके बिना बंधन का नाश भी नहीं हो सकता। अतः सम्यक ज्ञान अत्यंत महत्व रखता है। तीन। सम्यक चरित्र। सम्यक चरित्र का तात्पर्य है ऐसे कार्यों से विरत होना जो मोक्ष प्राप्ति में बाधक है तथा ऐसे कार्यों की ओर प्रवृत्त होना जो मोक्ष प्राप्ति में सहायक है। द्रव्य संग्रह नामक ग्रंथ में सम्यक चरित्र को परिभाषित करते हुए कहा गया है, अहित कार्यों का वर्जन एवं हित कार्यों का आचरण ही सम्यक चरित्र है। वस्तुतः इस तीसरे रत्न के बिना शेष दो रत्नों की उपलब्धि व्यर्थ है। जैन दर्शन में सम्यक चरित्र अर्थात उचित आचरण कैसा होता है, इस पर पंचमहाव्रत के अंतर्गत प्रकाश डाला गया है। पंचमहाव्रत। जैन दर्शन में पंचमहाव्रत वे व्रत हैं जिनके पालन के बिना जीव कदापि मोक्ष की प्राप्ति नहीं कर सकता। ये पांच व्रत इस प्रकार हैं। एक। अहिंसा नॉन वायलेंस। अहिंसा जैन धर्म का सर्वाधिक महत्वपूर्ण आधारभूत नैतिक गुण है। अहिंसा का शाब्दिक अर्थ है अवध, अर्थात किसी भी जीव की हिंसा न करना। जैन दर्शन जीव की चेतना की सततता में विश्वास रखता है। वह मानता है कि प्रत्येक जीवात्मा इस संसार में उच्चतम चेतना की प्राप्ति हेतु प्रयत्नशील है, अतः हम किसी भी प्राणी की हत्या करने का कोई अधिकार नहीं है। दो। सत्य ट्रूथ। सत्य मुख्यतः हमारे वचन की पवित्रता से संबंधित है। सत्य वचन का अर्थ है जो वस्तु जिस रूप में विद्यमान है उसे उसी रूप में कहना। इस तरह सत्य में मिथ्यावचन का त्याग सम्मिलित है। किंतु सत्य को केवल इतना ही अर्थ नहीं है। सत्य वचन हितकारी और प्रिय भी होना चाहिए। जैन दर्शन में सत्य के लिए सुनृत शब्द का प्रयोग भी किया गया है, जिसका अर्थ है जो सबका हितकारी हो, जो सबका प्रिय हो। तीन। अस्तेय नॉन स्टीलिंग। अस्तेय व्रत लेने का अर्थ है किसी दूसरे की संपत्ति को बिना उसकी आज्ञा अथवा इच्छा के ग्रहण न करने की प्रतिज्ञा करना। अस्तेय का शाब्दिक अर्थ स्तेय शब्द का अर्थ है चोरी, अतः अस्तेय शब्द का अर्थ हुआ चोरी न करना।
जैन धर्म में स्तेय कर्म को हिंसक माना गया है क्योंकि स्तेय कर्म में व्यक्ति दूसरे के धन का अपहरण करता है। दूसरे का धन उसका अपना बाह्य जीवन होता है। ऐसी स्थिति में किसी का धन चुराकर व्यक्ति उसके बाह्य जीवन को नष्ट कर एक तरह से उसकी हिंसा करता है। अस्तेय का व्यापक अर्थ जैन धर्म में केवल चोरी न करना ही अस्तेय नहीं है। यहाँ अस्तेय का व्यापक अर्थ में प्रयोग किया गया है। यहाँ पराई वस्तु को चुपचाप ग्रहण करने की इच्छा मात्र भी स्तेय माना गया है। अतः अस्तेय का अर्थ हुआ मन से भी दूसरों की संपत्ति को हड़पने का त्याग करना। आचार्य कुंदकुंद कहते हैं, चार ब्रह्मचर्य सेलेबसी ब्रह्मचर्य पालन का अर्थ है समस्त वासनाओं का परित्याग करना। इसके पालन से समस्त इंद्रियां नियंत्रण में रहती हैं, जिससे जीव आसक्ति, मोह आदि कुप्रवृत्तियों से बचता है। यहाँ उल्लेखनीय है कि ब्रह्मचर्य को जैन धर्म में एक व्रत के रूप में श्री महावीर स्वामी ने ही सम्मिलित किया था। पार्श्वनाथ ने केवल चार व्रतों अहिंसा, सत्य, अस्तेय ने अपरिग्रह पर ही जोर दिया था। पांच अपरिग्रह प्रोनाउंसिएशन अपरिग्रह व्रत का अर्थ है किसी भी वस्तु पर आसक्त होकर उसके अनावश्यक संग्रह का त्याग। यह व्रत हमारी आसक्ति एवं लोभ को रोकता है। अपरिग्रह का शाब्दिक अर्थ परिग्रह शब्द का अर्थ है धनादि का संग्रह करना, अतः अपरिग्रह अर्थात परिग्रह का विपरीत अर्थ हुआ धनादि का संग्रह न करना। यहाँ उल्लेखनीय है कि महावीर स्वामी ने अपरिग्रह पर अत्यंत बल दिया था। इसी कारण उन्होंने वस्त्र तक के त्याग की बात कही थी, क्योंकि वस्त्रों को पहनना, उन्हें रखना भी तो संग्रह है। जैन धर्म में वस्त्र तक का त्याग करने वाले दिगंबर मुनि कहलाते हैं। जो मुनि वस्त्र धारण करते हैं वे श्वेतांबर कहलाते हैं, किंतु उनके लिए भी अपरिग्रह व्रत आदर्श होता है। जैन मुनि अपने अपरिग्रह व्रत के लिए निश्चय ही स्तुति के लायक हैं। दस धर्म पंच महाव्रतों के अलावा जैन दर्शन में दस धर्मों के जोर दिया गया है। इस तरह हम देखते हैं कि जैन धर्म में त्रिरत्न, पंच महाव्रत एवं दस धर्म के पालन से जीव के बंधन का नाश हो जाता है, उसके सारे दुख समाप्त हो जाते हैं तथा उसे पुनर्जन्म नहीं लेना पड़ता। इस तरह जीव मोक्ष कैवल्य की प्राप्ति करता है। मोक्ष की अवस्था जैन दर्शन के अनुसार आत्मा स्वभावतः चार पूर्णताओं से युक्त होती है। एक अनंत दर्शन, दो अनंत ज्ञान, तीन अनंत वीर्य शक्ति, चार अनंत आनंद और शांति। किंतु अपने कर्मों के कारण उसकी यह पूर्णताएं दब जाती हैं। मोक्ष की अवस्था में आत्मा अपनी पूर्णताओं को पुनः प्राप्त कर लेती है। यह भी उसके अपने कर्मों के फलस्वरूप संभव हो पाता है। इस तरह समस्त दुखों से विनिर्मुक्त होकर वह अनंत सुख की प्राप्ति करती है।
इस अवस्था में उसका शरीर से तो वियोग होता है, किंतु सत्ता से वियोग नहीं होता, अर्थात उसकी सत्ता बनी रहती है। वह इस संसार से ऊपर उठकर सिद्धशिला में अनंत काल तक निवास करती। बौद्ध दर्शन परिचय। बौद्ध दर्शन भारत का एक अत्यंत प्राचीन दर्शन है। इसकी गिनती भारतीय दर्शन के अवैदिक दर्शन अथवा नास्तिक दर्शन में होती है। बौद्ध दर्शन के प्रवर्तक गौतम बुद्ध हैं। इनका वास्तविक नाम सिद्धार्थ था। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ पू में लुम्बिनी में हुआ था। इनके पिता शुद्धोधन उत्तर नेपाल की सीमा पर स्थित कपिलवस्तु नामक राज्य के राजा थे। लुम्बिनी कपिलवस्तु से करीब चौदह मील की दूरी पर स्थित है, जो वर्तमान नेपाल में है। चार आर्य सत्य। चार आर्य सत्य गौतम बुद्ध के व्यवहारिक दर्शन को प्रकट करने वाला विचार है। इन चार आर्य सत्यों में दुख क्या है तथा दुख से किस प्रकार बचा सकता है, इन व्यवहारिक प्रश्नों पर प्रमुखता से विचार किया गया है। चार आर्य सत्यों के ज्ञान एवं तदनुसार आचरण से न केवल इस जीवन के दुख दूर होते हैं, वरन इससे दुख की जड़, आवागमन का चक्र, जन्म मरण की श्रृंखला ही रुक जाता है और जीव निर्वाण की प्राप्ति करता है। आर्य का अर्थ है श्रेष्ठ अथवा अलौकिक। चूंकि बुद्ध द्वारा प्रतिपादित ये सत्य श्रेष्ठ अथवा दूसरे शब्दों में अलौकिक हैं, इसलिए इन्हें आर्य सत्य कहा गया है। चार आर्य सत्यों का प्रयोजन मानव के हृदय में बींधे हुए दुख रूपी बाण को निकालना है, ताकि मानव शांत हो सके। शांति की स्थिति ही बौद्ध विचार में निर्वाण मोक्ष की स्थिति है। अब हम चारों आर्य सत्यों पर पृथक पृथक विचार करेंगे। प्रथम आर्य सत्य, सर्वम दुखम, सब और दुख है। गौतम बुद्ध द्वारा प्रतिपादित चार आर्य सत्यों में पहला आर्य सत्य है सर्वम दुखम, जिसका अर्थ है सब और दुख है। दुख का अर्थ है जो कष्टपूर्वक सहन हो, दुकष्ट साध्य, ख सहना। बौद्ध दर्शन के अनुसार मनुष्य के हर ओर दुख का साम्राज्य है। दुख से बचने के साधन खोजने के पूर्व बुद्ध सर्वप्रथम इस सत्य की ओर हमारा ध्यान केंद्रित करते हैं कि सर्वत्र दुख ही दुख है। वृद्धावस्था, रोग एवं मृत्यु के अतिरिक्त बुद्ध कहते हैं और भी बहुत से सर्वप्रथम तो स्वयं जन्म ही कष्टप्रद होता है, फिर जीवन में इच्छित वस्तु की प्राप्ति न होना, अप्रिय से संयोग होना, प्रिय से वियोग होना, अपने व्यक्तित्व की रक्षा के लिए संघर्ष, भाग्य के उतार चढ़ाव आदि सब अत्यंत दुखदायी हैं। बुद्ध कहते हैं, हमारी अनादिकाल से चली आने वाली इस महायात्रा में हमने जितने आंसू बहाए हैं वह चार महासागरों के जल से अधिक है। यहाँ हम कह सकते हैं कि हमें जीवन में केवल दुख ही नहीं, सुख भी तो मिलते हैं। इस पर बुद्ध कहते हैं कि भ्रमवश हम दुख को ही सुख मान बैठते हैं। हर सुख अंततः दुखदायी होता है। वस्तुतः संसार की अनित्य चीजें हमें सुख दे ही नहीं सकती। भोग विलास, संपत्ति आदि को हम सुख कहते हैं, पर विचार करने पर स्पष्ट होता है कि ये अनर्थ अर्थात दुख की जड़ होते हैं।
दुख तो संसार में ऐसे गुला मिला है, जैसे समुद्र के पानी में नमक होता है। बुद्ध पूछते हैं, संसार में आग लगी है तब आनंद मनाने का अवसर कहाँ है? गौतम बुद्ध के उपर्युक्त विचार अत्यंत निराशावादी दिखाई देते हैं, इसीलिए कुछ लोग बुद्ध पर निराशावादी होने का आरोप भी लगाते हैं। किंतु इस सत्य के पश्चात कि बुद्ध जीवन के दुखद पक्ष को कुछ ज्यादा ही गहराई से प्रस्तुत करते हैं, हम उन्हें पूर्णतः निराशावादी नहीं कह सकते। निराशावादी वह होता है जो अपनी आशाओं का त्याग कर चुका हो, जिसके पास सिवाय दुखद स्थिति को स्वीकार कर लेने के कोई चारा नहीं है। किंतु बुद्ध मानव को इस तरह निराशा में तड़पने के लिए छोड़ नहीं देते। वे कहते हैं कि इस संसार में भले ही हम सुख न प्राप्त कर सके, किंतु अपने पुरुषार्थ से, ज्ञान से, दुखों से बच सकते हैं और अंततः उस शांति, निर्वाण की प्राप्ति कर सकते हैं, जहां दुख का कारण भी नहीं रहता। किंतु दुख के दूर होने की संभावना तभी है जब हम दुख के कारणों की खोज करें। द्वितीय आर्य सत्य में बुद्ध इसी विषय पर चर्चा करते हैं। फिर तृतीय आर्य सत्य में दुख का निरोध संभव है, इस पर प्रकाश डालते हैं। द्वितीय आर्य सत्य, दुख समुदय, दुख के कारण है। दुख समुदय अर्थात दुख के कारण होते हैं। यह बौद्ध दर्शन का द्वितीय आर्य सत्य है। यहाँ समुदय का मतलब कारण है। बुद्ध दुख का मुख्य कारण तृष्णा को कहते हैं, जिसे हम भी प्रायः अपने दुखों के लिए दोषी ठहराते हैं। हमारी अनेकानेक तृष्णाएं हमसे अनेक काम करवाती हैं, किंतु हम सब तृष्णाओं की पूर्ति नहीं कर सकते, जिससे दुख होना स्वाभाविक है। पर जो तृष्णाएं पूर्ण हो जाती हैं, उनमें भी हमें पूर्ण सुख नहीं मिलता। पूर्ण होने के बाद आग में घी के समान वे और भी भड़कती हैं। इसीलिए जीवन में हम देखते हैं कि जितनी ही सुख सुविधाएं हमें मिलती जाती हैं, उतनी ही हमारी असंतुष्टि, इस तरह दुख बढ़ते जाते हैं। बुद्ध कहते हैं, हे भिक्षुओं, तृष्णा या वासना ही दुख का मूल कारण है। यह प्रबल तृष्णा ही है जिसके कारण बार बार जन्म होता है और उसी के साथ इंद्रिय सुख आते हैं, जिसकी पूर्ति जहां तहां से की जाती है। यह तृष्णा तीन प्रकार की बताई गई है। एक, भव तृष्णा, जीवित रहने की इच्छा। दो, विभव तृष्णा, वैभव प्राप्त करने की इच्छा। तीन, काम तृष्णा, इंद्रिय सुख की इच्छा। किंतु बौद्ध दर्शन में एकमात्र तृष्णा को ही दुख समुदय नहीं कहा गया है। वस्तुतः बौद्ध दर्शन में दुख के कारण पर बड़ी गहराई से विचार हुआ है। बौद्ध दर्शन के कार्य कारण सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक कार्य का कोई न कोई कारण होता है। अतः हमारी तृष्णाओं तथा हमारे अस्तित्व का, भले ही वह क्षणिक है, भी कोई न कोई कारण होगा। इसी सिलसिले में बुद्ध कार्य कारण की एक बारह कड़ियों वाली श्रृंखला पर प्रकाश डालते हैं, जिसके मूल में अविद्या है।
ये बारह कड़ियाँ इस प्रकार हैं: अविद्या, संस्कार, विज्ञान, नाम रूप, षडायतन, स्पर्श, वेदना, तृष्णा, उपादान, भव, जाति, जरा मरण। इन्हें द्वादश निदान अथवा प्रतीत्य समुत्पाद भी कहा जाता है। इस पर हम आगे अलग से प्रकाश डालेंगे। तृतीय आर्य सत्य, दुख निरोध, दुख का नाश हो सकता है। दुख के कारण की खोज हो जाने के बाद दुख दूर हो जाने की संभावना स्वाभाविक है कि बढ़ जाएगी। इस तीसरे आर्य सत्य, दुख निरोध में बुद्ध हमें आश्वस्त करते हैं कि दुख का निरोध संभव है, अर्थात दुख का अंत हो सकता है। वस्तुतः यही तो बुद्ध के संपूर्ण चिंतन मनन का उद्देश्य था। वे स्वयं कहते हैं, जिस प्रकार समुद्र के पानी में केवल लवण का स्वाद रहता है, उसी तरह मेरे दर्शन में केवल मुक्ति अर्थात दुखहीन अवस्था का स्वाद है। अतः जिस तरह दुख है, यह एक आर्य सत्य है, उसी तरह दुख का नाश संभव है, यह भी एक आर्य सत्य है। बौद्ध दर्शन के अनुसार जो कारण दुख की उत्पत्ति में हेतु बनते हैं, यदि उस कारण परंपरा का नाश कर दिया जाए तो अपने आप चलने वाली मशीन की तरह कार्यों का नाश भी स्वतः हो जाएगा। ऊपर हमने देखा कि दुख का मूल कारण अविद्या है। दुख निरोध हेतु अविद्या का नाश जो विद्या द्वारा संभव है, मुख्य हेतु है। अविद्या के विनाश से तृष्णा का भी नाश होता है। तृष्णा के नाश पर बौद्ध दर्शन में बहुत जोर दिया गया है। बुद्ध कहते हैं, जो भयंकर तृष्णा को जीत लेता है, उससे दुख कमलपत्र से जल की बूंदों के समान दूर हो जाते हैं। तृष्णा की जड़ों को खोद डालो, ताकि वह ललचाने वाली तुम्हें बार बार न पीसे। इस दुखहीन, परम शांत जिसे बुद्ध सागर की गहराई के समान शांत कहते हैं, मुक्ति की अवस्था को ही बौद्ध दर्शन में निर्वाण कहा गया है। इस पर हम आगे विस्तारपूर्वक प्रकाश डालेंगे। चतुर्थ आर्य सत्य दुख निरोधगामिनी प्रतिपद, दुख निरोध का मार्ग अष्टांग मार्ग। दुख के दूर हो सकने की संभावना बतलाने के बाद तथागत सर्वजनों के लिए सुलभ व व्यवहारिक मार्ग भी दिखलाते हैं, जिस पर चलकर हम दुखों से छुटकारा पा सकते हैं। अपने चतुर्थ आर्य सत्य दुख निरोधगामिनी प्रतिपद में बुद्ध यही व्यवहारिक प्रतिपद मार्ग बतलाते हैं। अष्टांग मार्ग। इस मार्ग के आठ अंग हैं, इसलिए इसे अष्टांग पथ कहा जाता है। ये आठ अंग निम्नलिखित हैं। एक, सम्यक दृष्टि। सम्यक का अर्थ होता है समुचित या सही या युक्तियुक्त। दृष्टि का अर्थ है दृष्टिकोण। अक्सर हमारे दुखों का कारण वस्तुओं के प्रति हमारा गलत दृष्टिकोण अर्थात गलत समझ होती है।
जैसे प्रायः हम अनित्य को नित्य, मरणधर्मा को अमर समझ बैठते हैं और फिर उनमें आसक्ति होने से अंततः दुख उठाते हैं। सम्यक दृष्टि हमें आसक्तियों से बचाती है, इस तरह दुख से बचाती है। चारों आर्य सत्यों के ध्यान को भी सम्यक दृष्टि कहा गया है। दो, सम्यक संकल्प प्राइम रिजॉल्व बौद्ध दर्शन व्यवहारिक दर्शन है। वह यह नहीं कहता कि समुचित दृष्टि मिलते ही आप मुक्त हो जाएंगे, इसके लिए हमारे कर्मों का सही होना भी आवश्यक है। किंतु सही कर्म करने में हमारे सही संकल्पों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। अतः बौद्ध दर्शन में सम्यक संकल्प को अष्टांग पथ का द्वितीय अंग बताया गया है। सम्यक संकल्प में हमें संकल्प लेना होगा कि हमारे हर कार्य निर्वाण प्राप्ति के उद्देश्य से ही होंगे। इस उद्देश्य की प्राप्ति हेतु समस्त वासनाओं और इच्छाओं के त्याग तथा क्रोध, घृणा, द्वेष एवं बैर भावना के त्याग का संकल्प भी आवश्यक है। वस्तुतः संकल्प या प्रतिज्ञा आदमी पर मनोवैज्ञानिक प्रभाव डालते हैं, जिससे उसमें अपने निर्धारित मार्ग पर चलने हेतु शक्ति पैदा होती है। तीन, राइट स्पीच अष्टांग पथ का तीसरा सोपान है सम्यक वाक अर्थात समुचित वचन। निर्वाण के इच्छुक को समुचित वचन बोलना चाहिए। यहाँ समुचित वचन का तात्पर्य है नियंत्रित, दूसरों का भला करने वाले, दूसरों को प्रिय लगने वाले, उन्हें शांति देने वाले सत्य एवं शुभ वचन बोलना। इसके विपरीत कटु, अप्रिय, अशुभ, असत्य वचन का त्याग करना। चार, सम्यक कर्मांत राइट एक्शन हमारी सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प एवं सम्यक वाक व्यर्थ है यदि हम सम्यक कर्मांत सही कर्म न करें। निर्वाण पथ के राही को अपने कर्मों के प्रति विशेष रूप से सजग होना चाहिए। उसे पाप कर्मों यथा हिंसा, चोरी तथा अब्रह्मचर्य से बचना चाहिए। इसके विपरीत हिंसा, अस्तेय तथा ब्रह्मचर्य से युक्त कर्मों की ओर प्रवृत्त होना चाहिए। बौद्ध दर्शन में माता पिता, संतान, पति पत्नी, गुरु शिष्य, स्वामी सेवक आदि के एक दूसरे के प्रति विभिन्न कर्तव्यों को विस्तारपूर्वक बताया गया है। मुख्य चीज है हर कोई निस्वार्थ वृत्ति, उदारता एवं करुणा से संचालित होकर कर्म करें। पाँच, सम्यक आजीव राइट अर्निंग कर्मांत के लिए सम्यक आजीव अर्थात समुचित शुद्ध जीविकोपार्जन होना आवश्यक है। जब तक हमारी जीविका का साधन समुचित एवं शुद्ध नहीं होगा, हमारी प्रवृत्ति भी निर्मल नहीं होगी, तब हम उचित कर्म भी कैसे करेंगे। बौद्ध दर्शन में कुछ जीविकोपार्जन के साधन निषिद्ध कहे गए हैं, जैसे शस्त्र का व्यापार, प्राणी का व्यापार, मांस का व्यापार, मद्य का व्यापार, विष का व्यापार आदि। इसके अतिरिक्त दबाव, धोखा, रिश्वत, अत्याचार, जालसाजी, डकैती, लूट, कृतघ्नता आदि बुरे साधनों के द्वारा किए गए जीविकोपार्जन की भी निंदा की गई है।
छह, सम्यक व्यायाम राइट एफर्ट। छह, सम्यक व्यायाम अर्थात समुचित व्यायाम से यहाँ तात्पर्य समुचित शारीरिक व्यायाम से नहीं है, जिससे शरीर चुस्त रहता है। यहाँ व्यायाम से तात्पर्य मानसिक व्यायाम से है, अर्थात मन बुद्धि को चुस्त बनाने, सजग एवं सही रखने से है। वस्तुतः यह मन ही तो होता है जो हमें अच्छे या बुरे कामों में प्रेरित करता है। अतः हमें प्रयत्नपूर्वक अच्छे विचार को मन में लाना चाहिए तथा बुरे विचारों को मन में आने से रोकना चाहिए। मन में बुरे विचारों के प्रवेश को निषिद्ध करने के लिए बौद्ध दर्शन में निम्नलिखित पांच तरीके बताए गए हैं। आई शुभ विचार का ध्यान करना। ई अशुभ विचार के कर्मरूप में परिणत होने पर उसके परिणामों का ध्यान। ई अशुभ विचार उत्पन्न करने वाली वस्तु से ध्यान हटाना। एवं शारीरिक चेष्टा, योग आदि की सहायता से मन पर नियंत्रण। इस तरह प्रयत्नपूर्वक साधक का अपने मन पर नियंत्रण रखना ही सम्यक व्यायाम है। सात, सम्यक स्मृति राइट मेमोरी। यहाँ सम्यक स्मृति का तात्पर्य तेज स्मृति, अर्थात जो कुछ भी पूर्व में देखा सुना उसे सही सही याद रखना नहीं है, वरन बौद्ध दर्शन द्वारा प्रतिपादित आर्य सत्य यथा सर्व दुखम आदि का सतत स्मरण रखना है। सम्यक स्मृति में शरीर, मन, चित्त, संवेदना आदि की वास्तविकता का सतत स्मरण भी सम्मिलित है। शरीर का उदाहरण देते हुए बुद्ध कहते हैं कि शरीर क्षणिक है, केवल दुख उत्पन्न करने वाला है। यह केवल मांस, रक्त, हड्डी, विष्ठा, अंतड़ी जैसे घृणित पदार्थों से भरा है, अंततः नष्ट होने वाला है। हमें शरीर संबंधी इन बातों का सदा स्मरण रखना चाहिए। इस स्मृति को ताज़ा बनाए रखने के लिए हमें शमशान में जाकर यदा कदा देखना चाहिए कि जिस शरीर से हमें इतना मोह होता है, उसकी अंतिम गति क्या होती है, किस तरह वह जलता, सड़ता, नष्ट होता है। कहीं कहीं वह चीलों, गिद्धों और कुत्तों को भोजन भी बनता है। निश्चय ही इस तरह की स्मृति हम में विरक्ति की भावना भरती है, जिससे निर्वाणपथ पर आगे बढ़ने में सहायता मिलती है। आठ, सम्यक समाधि राइट कंसंट्रेशन। समाधि अथवा सम्यक ध्यान अष्टांग पथ का आठवां अंतिम एवं सर्वाधिक महत्वपूर्ण सोपान है, क्योंकि यही हमें अष्टांग पथ के लक्ष्य निर्वाण के पूर्ण करीब ले जाता है। प्रारंभ के सात सोपान तो अशुभ चित्तवृत्तियों का निरोध करके हमें इस अंतिम सोपान सम्यक समाधि के योग्य बनाते हैं। सम्यक समाधि हेतु व्यक्ति को वन में या निर्जन प्रांत में विशुद्ध चित्त से स्थिर आसन पर बैठना चाहिए, किंतु समाधिस्थ होते ही व्यक्ति को निर्वाण की प्राप्ति नहीं हो जाती। इस हेतु वह चार अवस्थाओं से गुजरता है। ये चार अवस्थाएं निम्नलिखित हैं। प्रथम अवस्था, इस अवस्था में साधक चार आर्य सत्यों पर तर्क वितर्क पूर्वक विचार मनन करता है। द्वितीय अवस्था, इस अवस्था में साधक के मन में चार आर्य सत्यों के प्रति श्रद्धा का उदय होता है। इस अवस्था में साधक आनंद का अनुभव करता है। तृतीय अवस्था, इस अवस्था में साधक के मन में आनंद के प्रति उपेक्षा का भाव आता है।
चतुर्थ अवस्था, इस अवस्था में साधक की चित्त वृत्तियों का पूर्ण निरोध हो जाता है। इससे साधक का चित्त पूर्ण शांत हो जाता है। यह पूर्ण शांति की अवस्था ही पूर्ण दुख निरोध की, अर्थात निर्वाण की अवस्था है, जो कि अष्टांग पथ का लक्ष्य है। एक, समाधि क्लेशों को रोकती है, जैसे पर्वत नदियों के महावेग में रुकावट डालता है। समाधिस्थ होने पर मंत्रबद्ध सरियों के समान दोष आक्रमण नहीं करते। दुखशील। इस तरह बुद्ध जहाँ सर्वम दुखम को प्रथम आर्य सत्य घोषित करते हैं, वहीं के पूर्ण निरोध का मार्ग दिखाकर परम शांत निर्वाण की प्राप्ति की संभावना बतलाकर, जिसमें साधक के लिए सर्वम दुखम नष्ट हो जाते हैं, हमें आशान्वित भी करते हैं। त्रिशिक्षा, शील, समाधि, प्रज्ञा। बौद्ध दर्शन में निर्वाण पथ के पथिक लिए त्रिशिक्षा की साधना भी महत्वपूर्ण मानी गई है। यह त्रिशिक्षा है शील, समाधि और प्रज्ञा। यही विशुद्धि का मार्ग है। इसी से तृष्णा को पुनर्तः जीता जा सकता है। संयुक्त निकाय में बुद्ध कहते हैं, जो मनुष्य में प्रतिष्ठित है, समाधि और प्रज्ञा की भावना रखता है, वही भिक्षु तृष्णा का नाश कर सकता है। किंतु ये शील, समाधि और प्रज्ञा हैं क्या? बौद्ध दर्शन के अनुसार सर्वपाप से विरति शील है, शुभ में चिंतन की एकाग्रता समाधि है तथा इष्ट और अनिष्ट में संभाव का आवाह प्रज्ञा है। प्रतीत्यसमुत्पाद। प्रतीत्यसमुत्पाद बौद्ध दर्शन का एक अत्यंत प्रसिद्ध सिद्धांत है, जो मुख्य रूप से बौद्ध दर्शन के द्वितीय आर्य सत्य दुख समुदय अर्थात दुख के कारण पर प्रकाश डालता है। हम प्रारंभ में देख चुके हैं कि बुद्ध को बुद्ध बनने के पूर्व वृद्धावस्था, रोग एवं मृत्यु के कारणों से मानव को होने वाले दुख की गहरी अनुभूति हुई थी। तब उन्होंने दुख के कारणों की खोज में गृहत्याग कर कुछ वर्षों तक कड़ी तपस्या की थी। तत्पश्चात उन्हें सत्य की प्राप्ति हुई थी। इस सत्य को ही बुद्ध ने चार आर्य सत्य के रूप में लोगों के सामने रखा था। इसमें से पहला आर्य सत्य था सर्वम दुखम, अर्थात सब कुछ दुख है। किंतु बुद्ध केवल सर्वव्यापी दुख का दर्शन कराकर खामोश नहीं हो गए, उन्होंने दुख के कारणों की भी खोज की थी। वस्तुतः यह खोज अत्यंत आवश्यक थी, क्योंकि जब तक दुख के कारणों का पता नहीं चलता तब तक दुख का दूर होना भी संभव नहीं था। दुख के कारण ही बौद्ध दर्शन में द्वितीय आर्य सत्य दुख समुदय के नाम से प्रसिद्ध है। इसी संदर्भ में बुद्ध ने प्रतीत्यसमुत्पाद का सिद्धांत प्रस्तुत किया है। प्रतीत्यसमुत्पाद का अर्थ, प्रतीत्यसमुत्पाद शब्द मूल पाली शब्द परिचय समुत्पाद वस्तुतः दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रतीत्य समुत्पाद।
यहाँ प्रतीत्य का अर्थ है एक वस्तु की प्राप्ति होने पर, समुत्पाद का अर्थ है अन्य वस्तु की उत्पत्ति। इस तरह प्रतीत्य समुत्पाद का शाब्दिक अर्थ हुआ एक वस्तु की प्राप्ति होने अन्य वस्तु की उत्पत्ति। इसे आश्रित उत्पत्ति का सिद्धांत भी कहा जाता है। दूसरे शब्दों में, एक कारण होने पर एक कार्य की उत्पत्ति, इसीलिए इसे किसी वस्तु पर निर्भर उत्पत्ति भी कहा गया है। कार्य कारणवाद। वस्तुतः प्रतीत्य समुत्पाद का सिद्धांत बौद्ध दर्शन का कार्य कारणवाद है। बौद्ध दर्शन के अनुसार कोई भी घटना, चाहे वह भौतिक हो अभौतिक, अकारण नहीं घटती। प्रत्येक घटना का कोई न कोई कारण होता है और यदि वह कारण न हो तो वह घटना भी घटित न हो। प्रतीत्यसमुत्पाद अर्थात यदि वह है तो यह है, स्पष्ट घोषित करता है कि प्रत्येक कार्य के पीछे आवश्यक रूप से कोई कारण होता है। यहाँ उल्लेखनीय है कि बौद्ध दर्शन में इस नियम की स्थापना जगत के कारण की खोज के लिए नहीं की गई है, जैसा कि अन्य भारतीय दर्शन करते हैं, वरन यहाँ पर इसका लक्ष्य, जैसा कि हमने ऊपर लिखा है, दुख के कारण की खोज करना है। द्वादश निदान। दुख के कारण की खोज में बुद्ध दुख के कारणों की एक लंबी श्रृंखला पाते हैं। इस श्रृंखला की बारह कड़ियां हैं, इसलिए इसे द्वादश निदान भी कहा गया है। यह बारह कड़ियां निम्नलिखित हैं। एक, जरा मरण। वैसे तो इस संसार में सर्वत्र दुख ही दुख है, पर हमारा मुख्य दुख है जरा मरण। जरा का अर्थ है वृद्धावस्था। इसमें हमारा क्षय होना प्रारंभ हो जाता है, जैसे अंगों का शिथिल होना, केशों का पकना, दांतों का टूटना आदि। और मरण तो जीवन का साक्षात अंत ही है जो मनुष्य को अत्यंत भयभीत करता है। इस तरह अत्यंत दुखदायी जरा मरण इस द्वादश निदान की पहली कड़ी है। किंतु इस जरा मरण का कारण क्या है? दो, जाति। इस जरा मरण का कारण जाति अर्थात जन्म लेना है, क्योंकि यदि जाति ही न हो तो मनुष्य का जरा मरण अर्थात किसी तरह के दुख ही न हो। पर जाति का क्या कारण है? तीन, भव। जाति का कारण भव बताया गया है। भव का अर्थ है जन्म ग्रहण करने की इच्छा। यदि यह प्रवृत्ति मनुष्य में न हो तो उसका जन्म ही न हो। चार, उपादान। भव का कारण उपादान है। यहाँ उपादान का अर्थ है जगत की वस्तुओं के प्रति राग एवं मोह। इस प्रकार बुद्ध हमारे भव अर्थात जन्म ग्रहण करने की प्रवृत्ति का कारण वस्तुओं के प्रति राग एवं मोह उपादान को बताते हैं। किंतु इस उपादान का कारण क्या है? पाँच, तृष्णा। उपादान का कारण तृष्णा है। वस्तुतः यह तृष्णा ही हमारे सभी सांसारिक दुखों का मूल होती है। तृष्णा का अर्थ है विषयों के प्रति हमारी आसक्ति। यह तृष्णा तीन प्रकार की होती है: काम तृष्णा, इंद्रिय सुख की इच्छा, भव तृष्णा, जीवित रहने की इच्छा, विभव तृष्णा, धन वैभव की इच्छा।
पर यह तृष्णा क्यों उत्पन्न होती है? छह। वेदना तृष्णा का कारण वेदना है। हर प्रकार की अनुभूति को वेदना कहते हैं। सात। स्पर्श वेदना का कारण स्पर्श है। स्पर्श है इंद्रियों और विषयों से संयोग की अवस्था। पर यह स्पर्श क्यों होता है? आठ। षडायतन स्पर्श का कारण बुद्ध षडायतन को बतलाते हैं। आंख, नाक, कान, जिह्वा, त्वचा और मन, ये छह इंद्रियां ही वे छह आयतन षडायतन हैं, जिनके कारण स्पर्श उत्पन्न होता है। नौ। नामरूप षडायतन का कारण नामरूप है। नामरूप का अर्थ है मन के साथ गर्भस्थ शरीर। किंतु यह मनयुक्त शरीर बनता क्यों है? दस। विज्ञान नामरूप का अस्तित्व विज्ञान अर्थात चेतना के कारण होता है, क्योंकि जब तक गर्भस्थ भ्रूण में चेतना न हो तब तक उसका विकास नहीं हो सकता। अतः नामरूप कारण विज्ञान हुआ। ग्यारह। संस्कार विज्ञान का कारण संस्कार है। ये संस्कार पूर्वजन्मों के कर्म के फलस्वरूप बनते हैं। ये ही भ्रूणावस्था में मानव में चेतना उत्पन्न करते हैं। यहाँ उल्लेखनीय है कि बौद्ध दर्शन में कर्मफल को अत्यंत महत्व दिया गया है। बुद्ध के अनुसार कर्म अपना फल अवश्य छोड़ते हैं। ये फल मनुष्य को आवश्यक रूप से भुगतने पड़ते हैं। मृत्युपरांत भी मनुष्य इनसे नहीं बच सकता। वस्तुतः मृत्युपरांत ही ये कर्मफल संस्कार के रूप में मनुष्य के पुनर्जन्म का हेतु बनते हैं और इस तरह विज्ञान का कारण होते हैं। बारह। अविद्या संस्कार का कारण बुद्ध अविद्या को बतलाते हैं। वस्तुतः अविद्या के कारण ही हम ऐसे कर्म करते हैं जिनके फल संस्कार के रूप में पुनर्जन्म का कारण बनते हैं। अविद्या का अर्थ है अनित्य को नित्य समझना, असत्य को सत्य समझना, अनात्म को आत्म समझना। वस्तुतः यह अविद्या ही समस्त दुखों की जड़ है। इसलिए दुख के नाश के लिए इसका नाश सर्वाधिक आवश्यक माना गया है। इस तरह ये बारह कड़ियां अर्थात द्वादश निदान मनुष्य को जन्म मरण के चक्कर में लगातार घुमाते रहते हैं। इसीलिए इसे भव चक्र अथवा संसार चक्र भी कहा जाता है। किंतु बुद्ध का उद्देश्य केवल दुख के कारणों की खोज करना नहीं था। उनका असली उद्देश्य दुख दूर करना था। बुद्ध के प्रतीत्यसमुत्पाद के सिद्धांत से बुद्ध के इस असली उद्देश्य की भी सिद्धि होती है। यह प्रतीत्यसमुत्पाद का सिद्धांत जहां यह कहता है, यदि वह है कारण तो यह कार्य है, अथवा उसके उदय पर इसका उदय है, वहां यह भी कहता है कि यदि वह नहीं है तो यह भी नहीं है, अथवा उसके उदय नहीं होने पर इसका उदय भी नहीं होता। इसी आधार पर बुद्ध कहते हैं कि अविद्या के नष्ट होने पर क्रमशः सभी कारण नष्ट होते जाते हैं और इस तरह अंततः जाति, जन्म भी नष्ट हो जाती है, जिससे जरा जरण अर्थात दुख भी पुनर्तः नष्ट हो जाते हैं।
अविद्या के कारण का प्रश्न। यहाँ एक प्रश्न उठता है कि सब चीज का कारण अवश्य होता है, तब अविद्या का भी कोई न कोई कारण होना चाहिए। क्या कारण है अविद्या का? हम देखते हैं बुद्ध इस विषय में मौन हैं। वस्तुतः यह एक कठिन दार्शनिक प्रश्न है। वैसे तो बुद्ध अन्य दार्शनिक प्रश्नों पर भी प्रायः मौन रहे हैं, किंतु अविद्या के कारण का प्रश्न ऐसा है जिस पर अन्य सभी भारतीय दार्शनिक भी मौन रहे हैं। इसे अनादि मान लिया गया है। बुद्ध भी यही कहते हैं। हमारे लिए यही जानना पर्याप्त है कि यह अविद्या है, किंतु यह अनंत नहीं है, अर्थात इसका अंत संभव है। जैसा कि हमने ऊपर देखा, विद्या अर्थात चार आर्य सत्य आदि सिद्धांत के द्वारा इसका नाश हो सकता है और अविद्या के अंत से अपने आप द्वादश निदान की सारी कड़ियां एक के बाद एक टूट जाती हैं। इस तरह दुख के समस्त हेतु समाप्त होने पर दुख भी अपने आप समाप्त हो जाता है। मध्यममार्गी सिद्धांत। बौद्ध दर्शन का यह प्रतीत्य समुत्पाद का सिद्धांत मध्यममार्गी सिद्धांत है। यह शाश्वतवाद और अच्छेदवाद के मध्य में है। शाश्वतवाद के अनुसार कुछ वस्तुएं नित्य शाश्वत हैं, उनका कभी अंत नहीं होता। अच्छेदवाद के अनुसार वस्तुएं अनित्य हैं, उनका उच्छेद पूर्ण विनाश हो जाता है। प्रतीत्य समुत्पाद दोनों के मध्य में रहते हुए कहता है कि वस्तुएं शाश्वत नहीं हैं, उनका नाश अवश्य होता है, पर पूर्ण नाश नहीं होता। प्रत्येक वस्तु एक कारण होती है जो कार्य में बदलती है, फिर यह कार्य कारण के रूप में अन्य वस्तु की उत्पत्ति का हेतु बनता है। इस तरह वस्तु का केवल रूप परिवर्तन होता है, पूर्ण विनाश नहीं होता। बौद्ध दर्शन अन्य संदर्भों में भी मध्यम मार्गी है, जैसे वह सदाचार की शिक्षा में शरीर को अत्यधिक कष्ट देने तथा शरीर को अत्यधिक भोग में रखने के बजाय दोनों के मध्य में रखने को कहता है। ग्रीक दार्शनिक अरस्तु ने भी बिल्कुल इसी प्रकार सदाचार हेतु मध्यम मार्ग का अनुसरण करने की शिक्षा दी थी। प्रतीत्यसमुत्पाद का महत्व। चूंकि बुद्ध इस प्रतीत्यसमुत्पाद के सिद्धांत के आधार पर ही दुखों के कारण तथा उसके नाश की संभावना की खोज करते हैं, इसलिए बौद्ध दर्शन में इसे अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्धांत माना जाता है। स्वयं बुद्ध इसका अत्यंत मान करते थे। वे इसे धर्म कहते थे। वे कहते थे, जो प्रतीत्यसमुत्पाद को देखता है वह धर्म को देखता है और जो धर्म को देखता है वह प्रतीत्यसमुत्पाद को देखता है। बाद के बौद्ध विचारकों ने भी इसे बराबर महत्व दिया। प्रसिद्ध बौद्ध विचारक नागार्जुन बुद्ध की वंदना करते हैं, जिन्होंने प्रपंच को समाप्त कर आनंद देने वाले इस सिद्धांत को स्थापित किया है। इस सिद्धांत के महत्व का एक कारण यह भी है कि बौद्ध दर्शन के अन्य सिद्धांत यथा कर्म का सिद्धांत, क्षणिकवाद, अनात्मवाद, अर्थक्रियाकारित्व आदि इसी पर आधारित है।
इसलिए इसे बौद्ध दर्शन का आधार स्तंभ कहा जाता है। क्षणिकवाद। क्षणिकवाद बौद्ध दर्शन का एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है जो वस्तुतः उसके प्रमुख सिद्धांत प्रतीत्यसमुत्पाद की परिणति है। सर्वम क्षणिकम इस सिद्धांत के अनुसार सारी सृष्टि में प्रत्येक वस्तु क्षणिक है, क्षणभंगुर है, अर्थात क्षण भर में ही नष्ट हो जाने वाली है। संसार की प्रत्येक वस्तु में चाहे वह भौतिक हो या अभौतिक प्रतिक्षण परिवर्तन हो रहा है। यहाँ प्रत्येक क्षण प्रत्येक वस्तु का प्रत्येक कण बदल रहा है। किन्हीं दो क्षणों में कोई भी वस्तु वही नहीं रहती। हर क्षण एक वस्तु से दूसरी वस्तु उत्पन्न हो रही है। वस्तुतः यहाँ सत्ता का अर्थ ही क्षणिकता है। एक आपत्ति, यहाँ हम आपत्ति कर सकते हैं कि हमें प्रत्येक वस्तु में प्रत्येक क्षण परिवर्तन होते दिखाई तो नहीं देता। हम अपने में, अपने परिचितों में तथा आसपास की वस्तुओं में प्रतिक्षण परिवर्तन होते कहाँ देखते हैं। कई बार तो हमें बाह्य वस्तुएं लंबे समय तक स्थिर दिखाई देती हैं। बौद्ध दार्शनिकों का उत्तर, यहाँ बौद्ध दार्शनिक कहते हैं कि परिवर्तन तो प्रत्येक वस्तु में प्रतिक्षण हो रहा है, किंतु भ्रमवश हम इस परिवर्तन को नहीं देख पाते हैं। वस्तुतः हमें प्रवाह में स्थिरता का आभास होता है। बौद्ध दर्शन में इसे अनेक उदाहरणों के द्वारा समझाया गया है। दीप शिखा का उदाहरण। दीप की शिखा लौ सामान्य रूप से देखने पर यद्यपि स्थिर दिखती है, किंतु उसे ध्यान से देखने पर ज्ञात होता है कि उसमें से लगातार लौ उत्पन्न हो रही हैं और नष्ट हो रही हैं। प्रत्येक लौ दूसरी लौ की उत्पत्ति का कारण बनकर फिर नष्ट होती है। यह क्रम इतनी तेजी से आगे बढ़ता जाता है कि हमें सामान्यतया एक ही लौ स्थिर दिखाई देती है। एक अन्य उदाहरण में बौद्ध दार्शनिक कहते हैं कि जिस तरह नदी का जल प्रतिक्षण प्रवाहमान रहता है, उसी तरह यह संसार भी प्रतिक्षण प्रवाहमान है। संसार का अर्थ ही होता है जिसका संसरण अर्थात प्रवाह हो, वह संसार है। क्षणिकवाद का मूल अनित्यवाद। क्षणिकवाद का यह सिद्धांत यद्यपि बौद्ध दर्शन का सिद्धांत है, किंतु इसके प्रतिपादक बुद्ध नहीं थे। वस्तुतः बुद्ध के अनित्यवाद नाम से प्रसिद्ध सिद्धांत के आधार पर बाद के बौद्ध दार्शनिकों ने इसे क्षणिकवाद या क्षणिकवाद के नाम से स्थापित किया। अनित्यवाद। अनित्यवाद बुद्ध के प्रमुख सिद्धांत प्रतीत्यसमुत्पाद ऐसा होने पर ऐसा होता है का ही आवश्यक परिणाम है। प्रतीत्यसमुत्पाद के अनुसार कारण की उपस्थिति अवश्य ही कार्य को उत्पन्न करती है। तब इससे यह अनुमान लगाना सरल है कि वस्तुएं अनित्य हैं। सामान्यतया भी हम वस्तुओं को उत्पन्न एवं नष्ट होते देखते हैं। बुद्ध के अनुसार यह वस्तुओं का स्वभाव ही है। उनके शब्दों में, जो नित्य तथा स्थायी मालूम पड़ता है वह भी विनाशी है।
जो महान मालूम पड़ता है, उसका भी पतन होता है। जहाँ संयोग है, वहाँ वियोग भी है, जहाँ जन्म है, वहाँ मरण भी है। इसी तरह अन्य स्थान पर वे कहते हैं, ये पांच बातें अनिवार्य हैं। एक, जो वृद्ध हो सकता है वह अवश्य वृद्ध होगा। दो, जो रोगी हो सकता है वह अवश्य रोगी होगा। तीन, जो मृत्यु के अधीन है वह अवश्य मरेगा। चार, जो नश्वर है उसका अवश्य नाश होगा। पांच, जो अनित्य है वह अवश्य चला जाएगा। अनित्यवाद पर जोर देने का उद्देश्य। अनित्यवाद पर इतना अधिक जोर देने का बुद्ध का मुख्य उद्देश्य वस्तुतः व्यवहारिक था। जगत में जीवन एवं वस्तुओं को अनित्य बताकर बुद्ध यह कहना चाहते थे कि हमें इनके प्रति राग मोह आदि नहीं रखना चाहिए, और जब राग मोह आदि ही नहीं होगा तो इनके नष्ट होने पर किसी तरह का दुख भी नहीं होगा। अतः दुख के निरोध के लिए वस्तुओं के वास्तविक गुण अर्थात अनित्यता को जानना आवश्यक है। क्षणिकता एवं अनित्यता। यहाँ उल्लेखनीय है कि बुद्ध ने वस्तुओं को केवल अनित्य कहा था, क्षणिक नहीं। हाँ, उन्होंने चेतना को अवश्य क्षणिक कहा था। चेतना को क्षणिक मानने के कारण ही बुद्ध नित्य आत्मा के अस्तित्व को नहीं मानते थे। इस तरह वे अनात्मवादी थे। बुद्ध के अनुसार आत्मा चेतना अथवा विज्ञान की एक निरंतर गतिशील अवस्था मात्र है। मध्यम मार्ग। बुद्ध का अनित्यवाद, शाश्वतवाद तथा उच्छेदवाद का मध्यम मार्ग है। प्रत्येक वस्तु है शाश्वतवाद, यह एक एकांतिक मत है। प्रत्येक वस्तु नहीं है, यह दूसरा एकांतिक मत है। इन दोनों ही एकांतिक मतों को छोड़कर बुद्ध मध्यम मार्ग का उपदेश देते हैं, जिसके अनुसार जीवन परिणाम बिकमिंग है। परिणाम के सत्य होने के कारण ही इस संसार की प्रत्येक वस्तु का उत्पाद, स्थिति और निरोध अस्तित्वहीन होना होता है। बुद्ध के इसी अनित्यवाद को, जैसा कि हमने ऊपर कहा है, उनके अनुयायियों ने क्षणिकवाद का रूप दिया है। बौद्ध धर्म के ग्रंथ सौत्रांतिक निकाय को मुख्य रूप से इसका श्रेय है। क्षणिकवाद को मानने के कारण ही वे बाह्य जगत की सत्ता को प्रत्यक्ष द्वारा वह असिद्ध मानते हैं। हाँ, अनुमान द्वारा अवश्य वे कहते हैं कि बाह्य जगत सिद्ध हो सकता है। उनका कहना है कि जब तक हम वस्तु का प्रत्यक्ष करते हैं, वह नष्ट हो जाती है। उसके चित्र अवश्य हमारे चित्त में बने रहते हैं। इस आधार पर हम चित्त से बाहर बाह्य जगत में उसके अस्तित्व का अनुमान कर सकते हैं। अर्थक्रियाकारित्व। बौद्ध दार्शनिक अपने क्षणिकवाद अर्थात प्रत्येक वस्तु प्रतिक्षण परिवर्तित होती है की पुष्टि अर्थक्रियाकारित्व नामक सिद्धांत से भी करते हैं। अर्थक्रियाकारित्व का अर्थ है किसी कार्य को उत्पन्न करने की शक्ति।
बौद्ध दर्शन के अनुसार सत्ता का लक्षण ही यह है कि वह अर्थक्रियाकारित्व है, अर्थात उसमें किसी कार्य को उत्पन्न करने की शक्ति है। दूसरे शब्दों में सत्ता है, इसका मतलब यह है कि वह दूसरी सत्ता को उत्पन्न करने का सामर्थ्य रखती है। इसके विपरीत जो किसी कार्य को उत्पन्न नहीं कर सकती, असत है। यहाँ प्रायः खरगोश के सींग का उदाहरण दिया जाता है। खरगोश का सींग असत है क्योंकि वह किसी कार्य को उत्पन्न नहीं कर सकता। इसके विपरीत बीज सत है क्योंकि उसमें पौधे को उत्पन्न करने का सामर्थ्य है। यहाँ बौद्ध दार्शनिक कहते हैं कि अर्थक्रियाकारित्व वस्तु में कार्य उत्पन्न करने की शक्ति तभी संभव है जब वस्तु क्षणभंगुर हो। दूसरे शब्दों में अर्थक्रियाकारित्व का विचार भी क्षणिकवाद का समर्थन करता है। बौद्ध दर्शन में इसे अनेक उदाहरणों से सिद्ध किया गया है। एक उदाहरण बीज का है। बौद्ध दार्शनिक कहते हैं कि यदि एक बीज क्षणिक नहीं है, अर्थात एक से अधिक क्षण तक वही बना रहता है, तो प्रत्येक क्षण में कार्योत्पादन की शक्ति वही रहनी चाहिए। कार्योत्पादन की शक्ति की बात यहाँ इसलिए की गई क्योंकि जैसा कि हम ऊपर देख चुके हैं, वस्तु की सत्ता का अर्थ ही है कि उसमें क्रियाकारित्व अर्थात कार्य उत्पन्न करने की शक्ति है। यहाँ प्रश्न उठता है कि यदि बीज कई क्षणों तक अपरिवर्तित रहता है तथा वही बना रहता है, तब तो प्रत्येक क्षण में उससे वही कार्य होना चाहिए, किंतु हमारा अनुभव हमें बताता है कि किसी भी वस्तु से प्रत्येक क्षण एक सा परिणाम नहीं निकलता। बीज के ही उदाहरण में देखिए, बीज को यदि कपड़े में बंद कर कमरे में रख दे तो उससे अंकुर नहीं निकलता है, पर यदि उसे पानी और मिट्टी के संयोग से रखे तो उसे इससे अंकुर निकल आता है। मतलब कि अलग अलग क्षणों में अलग अलग परिणाम निकलता है। अंकुर में भी क्षण क्षण में विकास होता है। पौधे में विकास की क्रिया में कोई भी दो क्षण एक से नहीं होते। यही हाल संसार की हर वस्तु का, जिसे हम आत्मा कहते हैं, भी है। इस तरह अर्थक्रियाकारित्व भी क्षणिकवाद की पुष्टि करता है। क्षणिकवाद की आलोचना बौद्ध दर्शन के क्षणिकवाद की कड़ी आलोचना शंकर आदि अन्य अनेक दार्शनिकों ने की है। इस सिद्धांत के मुख्य दोष निम्नलिखित हैं। एक, ज्ञान ही असंभव। आलोचक कहते हैं कि क्षणिकवाद जगत ज्ञेय तथा आत्मा ज्ञाता दोनों को निरंतर प्रवाहमान मानता है, किंतु यदि इस तरह ज्ञाता और ज्ञेय दोनों ही प्रवाहमान हुए तो ज्ञाता ज्ञान कैसे प्राप्त कर सकता है। दो, कारण से कार्य की उत्पत्ति असंभव। यह सिद्धांत कारण की उपस्थिति केवल क्षण भर की ही मानता है। साथ ही इसके अनुसार इसी क्षण में कारण कार्य को उत्पन्न कर नष्ट भी हो जाता है, किंतु क्षणस्थायी कारण से कार्य की उत्पत्ति संभव नहीं है। नैयायिक कहते हैं कि किसी भी वस्तु की उत्पत्ति, स्थिति और लय एक ही क्षण में नहीं हो सकते। तीन, कर्म फल के सिद्धांत से असंगति। बौद्ध दर्शन की इस सिद्धांत में दृढ़ आस्था है कि कर्म के फल अवश्य मिलते हैं, किंतु यदि आत्मा ही क्षणिक है तो उसे कर्म फल कैसे मिल सकते हैं।
जिसने कर्म किए थे, क्षणिकवाद के अनुसार तो वह कब से नष्ट हो गई। इस सिद्धांत को मानने से तो वर्तमान में आत्मा जो कर्म भुगत रही है, वह किसी अन्य आत्मा के द्वारा किए गए सिद्ध होते हैं। किंतु जो कर्म जिसने नहीं किया है, उसका फल वह भोगे, यह तो अन्याय है। वस्तुतः क्षणिकवाद का यह सिद्धांत व्यक्ति को उसके अच्छे बुरे कर्मों से बरी कर नैतिकता की भूमि को नष्ट करता है। चार। स्मृति आदि मानसिक क्रियाएँ असंभव। यह सिद्धांत स्मृति, प्रत्यभिज्ञा, पहचान आदि मानसिक क्रियाओं को भी असंभव बना देता है, क्योंकि यदि अनुभवकर्ता आत्मा ही क्षणिक है तब इन मानसिक क्रियाओं को कौन करेगा। पाँच। मोक्ष की प्राप्ति में संदेह। बौद्ध दर्शन का मुख्य लक्ष्य निर्वाण, मोक्ष की प्राप्ति है, किंतु क्षणिकवाद का सिद्धांत इस प्राप्ति को संदेहयुक्त बना देता है। यह सामान्य सी बात है कि जो मोक्ष प्राप्ति प्रयत्न करेगा उसे ही मोक्ष मिलना चाहिए, किंतु क्षणिकवाद का यह कहना कि आत्मा प्रतिक्षण परिवर्तित होती है, यह संदेह उपस्थित करता है कि जिसने मोक्ष प्राप्ति के लिए प्रयत्न किया है उसे मोक्ष मिलेगा अथवा परिवर्तित एक नई आत्मा को। ऐसी स्थिति निश्चय ही बौद्ध दर्शन के प्रमुख लक्षण निर्वाण को अनाकर्षक बना देती है। अनात्मवाद, नैरात्मवाद। भारतीय दर्शन में आत्मा एक महत्वपूर्ण तत्व है। शरीर से पृथक आत्मा के अस्तित्व को अधिकांश भारतीय दर्शन स्वीकार करते हैं, जो शरीर के नाश के साथ नष्ट नहीं होती वरन मृत्यु के बाद भी बनी रहती है। शरीर उसके लिए चोला है जिसे मृत्यु काल में त्याग कर वह नया चोला ग्रहण करती है और इस तरह पुनर्जन्म प्राप्त करती है। यह सिलसिला तब तक चलते रहता है जब तक कि आत्मा मुक्ति की प्राप्ति नहीं कर लेती। आत्मा के इस सामान्य स्वरूप पर सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, वेदांत, मीमांसा और जैन दर्शन भी सहमत हैं, किंतु बौद्ध और चार्वाक दो ऐसे दर्शन हैं जो आत्मा के किसी अजर अमर अस्तित्व को स्वीकार नहीं करते हैं। ये अनात्मवादी अथवा नैरात्मवादी विचारक है। वस्तुतः अजर अमर आत्मा की कामना भी बौद्ध दर्शन के ही है, जिसका निषेध आवश्यक है। यह भविष्य में भी बने रहने, अनंत काल तक बने रहने की कामना है। इससे अहंकार उत्पन्न होता है, जिससे राग द्वेष का जन्म होता है। इसके विपरीत जो चीजों की क्षणिकता तथा अपनी आत्मविहीनता समझता है वह दुखी नहीं होता। जैसे कि धम्मपद में बुद्ध कहते हैं, जो व्यक्ति समस्त चेतन तथा अचेतन चीजों को अनित्य, दुखपूर्ण और आत्मविहीन समझ लेता है वह दुख से उद्वेलित नहीं होता। बुद्ध यह भी कहते हैं कि जिस आत्मा को किसी ने नहीं देखा उसकी कामना व्यर्थ भी है। इसकी चाहना किसी अदृश्य रमणी से प्रेम करने के समान है। बुद्ध मध्यमार्गी हैं, एक तरफ विषयों की लीनता है तो दूसरी ओर अज्ञात आत्मा की लीनता है। बुद्ध के अनुसार दोनों के मध्य से ही निर्वाण का पथ संभव है।
मैं क्या है? यदि आत्मा नहीं है तो जिसे हम मैं कहते हैं, मैं के रूप में महसूस करते हैं, वह क्या है? बौद्ध दर्शन के अनुसार मैं वस्तुतः मानसिक अनुभव है, प्रत्यक्ष गोचर मानस प्रवृत्तियों का पुंज है। यह अस्थायी शरीर और मन का संकलन मात्र है। मन तथा मानसिक प्रवृत्तियों को नाम और अस्थायी शरीर को रूप भी कहा जाता है। इस तरह आत्मा को नामरूपात्मक कहा गया है। पंचस्कंध फाइव स्कंधास नामरूपात्मक आत्मा को पंचस्कंधों का समूह भी कहा गया है। ये पंचस्कंध हैं। एक रूप स्कंध मैटर हमारा भौतिक शरीर जिससे बनता है वह रूप स्कंध है। इसके अंतर्गत पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु इन चार महाभूतों से उत्पन्न शरीर आता है। दो वेदना स्कंध फीलिंग हमारे समस्त संवेग और भावनाएं जैसे सुख दुख की अनुभूतियां वेदना स्कंध है। तीन संज्ञा स्कंध परसेप्शन किसी वस्तु के साक्षात्कार को संज्ञा स्कंध कहते हैं। संज्ञा का कार्य वस्तु की पहचान कराना है, इसे प्रत्यक्षीकरण कहते हैं। चार संस्कार स्कंध डिस्पोजिशन संज्ञा से संस्कार का जन्म होता है। स्मृति और धारणा संस्कार स्कंध है। पांच विज्ञान स्कंध कॉन्शियसनेस बाह्य वस्तुओं की चेतना और अह की चेतना विज्ञान स्कंध है। बौद्ध दर्शन के अनुसार व्यक्ति इन पांचों स्कंधों का ही योग है तथा इसे ही आत्मा कहा जाता है। आत्मा के विषय में मिलिंद नागसेन संवाद आत्मा पंचस्कंधों का योग मात्र कैसे हो सकती है, यह समझाने के लिए बौद्ध दर्शन में यवन राजा मिलिंद और बौद्ध मुनि नागसेन के मध्य हुए संवाद से अच्छा प्रकाश पड़ता है। कथा इस प्रकार है कि एक बार राजा मिलिंद बौद्ध मुनि नागसेन के पास आत्मतत्व की जिज्ञासा से पहुंचे। नागसेन से यह जानकर कि कोई स्थायी जीवात्मा नहीं होती, मिलिंद नागसेन से पूछते हैं कि तब वह कौन है जो नागसेन कहा जाता है? क्या केश नागसेन है अथवा नाखून या दांत, त्वचा, मांस, मज्जा, स्नायुजाल या मस्तिष्क अथवा इनमें से कोई या ये सब नागसेन हैं? इस पर नागसेन ने प्रति प्रश्न किया कि राजा जिस पर चढ़कर उनसे मिलने आए हैं वह क्या है? राजा द्वारा रथ कहे जाने पर मुनि ने पुनः पूछा, क्या दंड रथ है अथवा चक्र रथ है या धूरी रथ है या लगाम या चाबुक रथ है? राजा द्वारा बारंबार निषेध किए जाने पर नागसेन ने कहा, तब इसका मतलब यह हुआ कि रथ इन सबका संघात है, केवल व्यवहार के लिए इसे रथ की संज्ञा दी गई है। ठीक इसी तरह आत्मा की कोई वास्तविक सत्ता नहीं है। पंचस्कंधों का समूह ही व्यवहार के लिए आत्मा कह दिया जाता है। आत्मा अनित्य है। पंचस्कंधों के इस समूह को बौद्ध दर्शन में अनित्य कहा गया है क्योंकि प्रत्येक स्कंध अनित्य है। उल्लेखनीय है कि बौद्ध दर्शन क्षणिकवादी है। यह मानता है कि प्रत्येक वस्तु प्रतिक्षण परिणाम को प्राप्त हो रही है।
यहाँ कोई भी वस्तु दो क्षण समान रूप से स्थिर नहीं रहती। प्रत्येक वस्तु के समान आत्मा भी अनित्य है, परिवर्तनशील है। केवल विचारों का संतान प्रवाह, अर्थात बहती हुई जल की धारा के समान लगातार चलने वाला विचारों का प्रवाह ही हमारे भीतर चलते रहता है। कर्मफल और पुनर्जन्म की व्याख्या बौद्ध दर्शन में यद्यपि आत्मा को अनित्य माना गया है, किंतु कर्मफल के सिद्धांत तथा पुनर्जन्म में पूरा विश्वास प्रकट किया गया है। पर यदि आत्मा अनित्य है और हर चीज क्षणभंगुर है, तब कर्म के फल भी क्या तुरंत समाप्त नहीं हो जाएंगे? और फिर जो स्वयं अनित्य है उसका पुनर्जन्म कैसे संभव है? इसके उत्तर में बौद्ध दर्शन कहता है कि पुनर्जन्म का अर्थ आत्मा का दूसरे शरीर में प्रवेश करना नहीं है, बल्कि विज्ञान के अविच्छिन्न प्रवाह की निरंतरता है। मृत्यु का अर्थ एक विज्ञान विचार प्रवाह का समाप्त होना है और पुनर्जन्म का अर्थ इस विज्ञान प्रवाह का नए शरीर में निरंतरता कायम रखना है। जिस तरह एक दीपक से दूसरा दीपक जलाया जाता है, उसी तरह हमारे विज्ञान एवं हमारे कर्मफल एक जीवन से दूसरे जीवन में पहुंचते हैं। आलोचना। बौद्ध दर्शन के आत्मा संबंधी विचारों की कड़ी आलोचना अन्य दार्शनिकों ने की है। कुछ मुख्य आलोचना के बिंदु निम्नलिखित है। एक, यदि आत्मा नहीं है तो यह कौन कहता है कि आत्मा नहीं है? शंकराचार्य कहते हैं, आत्मा का निराकरण करने वाला ही अपने अस्तित्व की सिद्धि करता है। दो, सब कुछ परिवर्तनशील है, यह ज्ञान तब तक संभव नहीं है जब तक कि अपरिवर्तनशील आत्मा न हो। तीन, कर्म का सिद्धांत, स्मृति, प्रत्यभिज्ञा आदि की भी व्याख्या बिना स्थायी आत्मा के समुचित रूप से संभव नहीं है। चार, यदि आत्मा नहीं है तो निर्वाण का भी कोई अर्थ नहीं रह जाता है, क्योंकि आत्मा की मुक्ति हेतु ही तो निर्वाण प्राप्ति की जाती है। यहाँ उल्लेखनीय है कि कुछ विद्वानों जैसे डॉ. राधाकृष्णन का मत है कि बुद्ध वस्तुतः अनात्मवादी नहीं है। वे कहते हैं कि बुद्ध के विषय में यह सोचना कि आत्मा को बिल्कुल नहीं मानते थे, एक भ्रामक धारणा है। बुद्ध वस्तुतः व्यवहारिक कारणों से आत्मा के विषय में मौन थे। बुद्ध सोचते थे कि साधारण आत्मा को स्वीकार करने की मूल प्रवृत्ति ही सब आत्मिक पाप की छिपी हुई जड़ है, इसलिए वे जीवात्मा संबंधी भ्रांत धारणाओं को खंडन करते हैं। किंतु इस सत्य से इनकार नहीं किया सकता जाकि बौद्ध दर्शन में बुद्ध के बाद अनात्मवाद को बहुत बल मिला। नागार्जुन लिखते हैं, आत्मा की स्वतंत्र सत्ता मानने पर ही स्व के साथ रागात्मकता का तथा अन्य के साथ द्वेषात्मकता का जन्म होता है। रागद्वेष में बंध जाने पर ही सब प्रकार के दोष उत्पन्न हो जाते हैं। इस प्रकार सब दोषों के उत्पन्न होने का कारण आत्मदृष्टि है, जो सब प्रकार से त्याज्य है।
बौद्ध कवि मातृचेट बुद्ध की प्रशस्ति में लिखते हैं, जब तक मन साहंकार है आवागमन का चक्र नहीं मिटता, जब तक आत्मदृष्टि है हृदय से अहंकार नहीं मिटता। इस जगत में आपसे बढ़कर कोई अन्य अनात्मवादी उपदेष्टा नहीं है। आप उपदेशित मार्ग अनात्मवाद के अतिरिक्त और कोई शांति का मार्ग नहीं है। निर्वाण। निर्वाण अर्थात मोक्ष बौद्ध दर्शन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण विचार है। प्रो. मूर्ति का कथन है कि बौद्ध दर्शन का इतिहास वास्तव में निर्वाण का इतिहास है। बौद्ध दर्शन निर्वाण के महत्व पर समुचित प्रकाश डालता है। गौतम बुद्ध के दर्शन का मुख्य उद्देश्य मानव के दुखों को दूर करना था। जैसा कि हम प्रारंभ में देख चुके हैं, बुद्ध ने मानव जीवन में सर्वत्र दुख को छाया देखकर महान करुणा के वशीभूत हो दुख के कारण की खोज में राजवैभव का त्याग कर तपस्वी का बाना पहना था। दुख के कारण की खोज का उद्देश्य वस्तुतः दुख को दूर करना ही था। वर्षों की भटकन के बाद अंततः बुद्ध अपने उद्देश्य में सफल हुए। दुख विषयक अपने चिंतन मनन को बुद्ध ने चार आर्य सत्य के अंतर्गत प्रस्तुत किया, जिसमें पहला आर्य सत्य था सर्व दुखम, अर्थात मनुष्य का जन्म, स्थिति और मरण सब कुछ दुखदायी है। बुद्ध ने इस सर्वव्यापक दुख का इतना गहरा चित्र खींचा कि अनेक आलोचक बुद्ध को निराशावादी कहते हैं। किंतु यह मत ठीक नहीं है, क्योंकि बुद्ध के लिए दुख है, यह जैसा आर्य सत्य है, वैसा ही दुख को दूर किया जा सकता है। दुख निरोध यह भी वैसा ही आर्य सत्य है। दुख निरोध की यही अवस्था बौद्ध दर्शन में निर्वाण के नाम से जानी जाती है। अन्य भारतीय दर्शन इसे ही मुक्ति, दुख से मुक्ति कहते हैं। निर्वाण का अर्थ, निर्वाण का सामान्य अर्थ दुखों से मुक्ति है, किंतु व्युत्पत्ति की दृष्टि से इसके अनेक अर्थ निकलते हैं। इनमें भी निर्वाण का सर्वाधिक चर्चित अर्थ है बुझा हुआ। यहाँ बुझ जाने का मतलब जीवन ज्योति का समाप्त हो जाना अर्थात मृत्यु हो जाना नहीं है। यहाँ बुझ जाने का मतलब समस्त पाप कर्मों का समाप्त हो जाना, अविद्या का नष्ट हो जाना अथवा तृष्णा की अग्नि का बुझ जाना है। निर्वाण जीवितावस्था में ही संभव है। निर्वाण के उपरोक्त अर्थ से यह भी स्पष्ट होता है कि निर्वाण के लिए शरीर का समाप्त हो जाना आवश्यक नहीं है। अविद्या के नष्ट होते ही व्यक्ति मुक्त हो जाता है, भले ही उसका शरीर काम करता रहे। स्वयं बुद्ध ने अपनी जीवितावस्था में निर्वाण की प्राप्ति की थी। हाँ, निर्वाण प्राप्त व्यक्ति अपने सब काम निष्काम भाव से करता है। उसका मुख्य उद्देश्य दुख में फंसे व्यक्तियों को निर्वाण का पथ दिखलाना होता है। निर्वाण शब्द के अन्य अर्थ बुझ जाने के अतिरिक्त निर्वाण शब्द के और भी अनेक शाब्दिक अर्थ बताए गए हैं, जैसे एक निर का अर्थ है छोड़ना और वाण का अर्थ है पुनर्जन्म का रास्ता। अर्थ में निर्वाण का अर्थ हुआ पुनर्जन्म लेने से बच जाना।
दो वाण का एक अर्थ बुनना भी बताया गया है। इस अर्थ के अनुसार निर्वाण का अर्थ हुआ बुनना छोड़ देना। यहाँ इसका तात्पर्य है ऐसे बुरे कर्म छोड़ देना जो फलरूपी धागे द्वारा जन्म मरण का ताना बाना बुनते हैं तथा इस तरह हमें पुनर्जन्म के बंधन में बांधते हैं। तीन वाण का एक अन्य अर्थ जंगलम भी होता है, अतः निर्वाण का अर्थ हुआ जंगल से निकल जाना। यहाँ जंगल से निकलने का तात्पर्य है दुखों के जंगल से निकलना। चार वाण का एक अन्य अर्थ दुर्गंध भी बताया गया है। इस हिसाब से निर्वाण का अर्थ हुआ दुर्गंध से अर्थात कर्मों की दुर्गंध से मुक्ति। दूसरे शब्दों में कर्मफल जो कि पुनर्जन्म तथा भविष्य के दुख का कारण होते हैं, से मुक्ति। निर्वाण के बाद पुनर्जन्म नहीं होता। निर्वाण के उपरोक्त कुछ अर्थों से स्पष्ट होता है कि निर्वाण के बाद पुनर्जन्म नहीं होता। वस्तुतः जन्म का मूल कारण अविद्या होती है। निर्वाण की अवस्था में अविद्या नष्ट हो जाती है, ऐसी स्थिति में पुनर्जन्म हो ही नहीं सकता। हाँ, जैसा कि हमने ऊपर कहा, मृत्यु तक अवश्य साधक शरीर धारण किए रहता है। कैसे होती है निर्वाण की अवस्था? अभी तक हमने देखा कि निर्वाण में सभी पाप कर्म नष्ट हो जाते हैं, इस जन्म के तथा जन्म जन्मांतरों में मिलने वाले दुखों से मुक्ति मिल जाती है। किंतु यह तो निर्वाण की अभावात्मक अवस्था अर्थात निर्वाण में क्या नहीं होता, यह बताने वाली अवस्था है। यहाँ प्रश्न उठता है कि निर्वाण की भावात्मक अवस्था क्या है, अर्थात निर्वाण की अवस्था में साधक को मिलता क्या है, कैसे उसकी अनुभूति होती है। बुद्ध ने इस प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है। उनके अनुसार निर्वाण अवर्णनीय है, अर्थात शब्दों में इसका वर्णन नहीं किया जा सकता, उसकी केवल अनुभूति ही की जा सकती है, और तभी जब स्वयं निर्वाण प्राप्त किया जावे। बौद्ध मुनि नागसेन कहते हैं, अंधा व्यक्ति दूसरों से सुनकर रंग का ज्ञान नहीं प्राप्त कर सकता, रंग का ज्ञान उसे तभी होगा जब वह स्वयं अपनी आंखों से रंग देखे। उसी तरह निर्वाण को जानने के लिए स्वयं निर्वाण प्राप्त करना होगा। फिर भी वे कहते हैं, निर्वाण समुद्र की तरह गहरा, पर्वत की तरह ऊंचा तथा मधु की तरह मीठा है। उद्धरण चिन्ह। निर्वाण अलौकिक शांति की अवस्था है, इसे प्रायः सभी बौद्ध स्वीकार करते हैं। इस अवस्था में राग, द्वेष, मोह से हीन होकर साधक प्रज्ञा अर्थात प्रकाश से युक्त हो समाहित चित हो जाता है। महाज्ञानी बौद्धों ने निर्वाण को शिव तथा आनंद रूप कहा है। स्वयं बुद्ध ने इसे अमृतपद कहा है। धम्मपद में इसे सर्वोच्च स्वातंत्र्य तथा आनंद की स्थिति कहा गया है।
निर्वाण के पश्चात यहाँ एक प्रश्न यह भी उठता है कि निर्वाण के पश्चात योगी का क्या होता है। शरीर त्याग के पश्चात उसका पुनः जन्म नहीं होता, तब वह कहाँ जाता है? इस विषय में बुद्ध कहते हैं, जब अग्नि बुझ जाती है तो यह नहीं कहा जा सकता कि वह पूर्व या पश्चिम या अन्य किसी दिशा में चली गई। उसी तरह जब योगी निर्वाण प्राप्त करता है, न तो ऊपर जाता है, न नीचे जाता है, वरन तृष्णा, घृणा, लोभ तथा अन्य दोषों के अभाव में केवल शांत हो जाता है। एक अन्य स्थान पर बुद्ध कहते हैं, जैसे लोहे के घन पर चोट पड़ने पर जो चिनगारियां उठती हैं, वे शीघ्र ही बुझ जाती हैं, कहाँ गई कुछ पता नहीं चलता। उसी प्रकार तृष्णा से मुक्त या निर्वाण प्राप्त व्यक्ति की गति का कोई पता नहीं। निर्वाण के सहायक तत्व बौद्ध दर्शन में निर्वाण की प्राप्ति हेतु ईश्वरीय कृपा को बिल्कुल महत्व नहीं दिया गया है। यहाँ निर्वाण एक पुरुषार्थ है जिसे व्यक्ति आत्मदीप बनकर प्राप्त कर सकता है। बुद्ध कहते हैं, संसार सागर को तुम जिस नाव की सहायता से पार कर रहे हो, उसमें बहुत सा व्यर्थ का बोझ भरा हुआ है। इसे तुम्हें ही उलीचना है। इससे यह हल्की हो जाएगी और तब तुम निर्वाण प्राप्त करोगे। जिस प्रकार कीचड़ में फंसा हुआ हाथी स्वयं अपना उद्धार करता है, उसी प्रकार तुम भी कठिनाइयों से अपने आप को निकालो। निर्वाण हेतु बुद्ध ने चतुर्थ आर्य सत्य के रूप में दुख निरोधगामिनी प्रतिपद अर्थात दुख को दूर करने का रास्ता अवश्य दिखाया है। यह रास्ता शील समाधि प्रज्ञा वाला अष्टांग मार्ग है। बुद्ध कहते हैं, हे भिक्षुओं, जिस प्रकार गंगा, जमुना, सरयू ये महानदियां समुद्र की ओर अधिगामिनी होती हैं, वैसे ही अभ्यास करने पर अष्टांगिक मार्ग निर्वाण की ओर ले जाने वाला होता है। बौद्ध धर्म में निर्वाण प्राप्त व्यक्ति को अरहत अथवा तथागत कहा गया है। बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय में निर्वाण का प्रत्यय कुछ हटकर है। बुद्ध ने निर्वाण के लिए ईश्वरीय कृपा को अनावश्यक बताया था। महायान संप्रदाय में निर्वाण हेतु स्वयं बुद्ध की कृपा की याचना बौद्ध करते हैं। यहाँ निर्वाण का आदर्श अरहत पद की प्राप्ति नहीं है, जिसे केवल प्रयत्नकर्ता भिक्षु प्राप्त करता है, वरन यहाँ बोधिसत्व को आदर्श माना गया है जो बंधनग्रस्त जीवों के दुख से दुखी रहता है तथा जब तक सभी मुक्त नहीं हो जाते, स्वयं भी मुक्त नहीं होना चाहता है। मध्यम मार्ग बौद्ध दर्शन के अन्य सिद्धांतों के समान निर्वाण भी मध्यम मार्ग का अनुसरण करता है। यह न भोग का मार्ग है, न शरीर को पीड़ा पहुंचाने वाली तपस्या का मार्ग है, यह दोनों के मध्य का मार्ग है। बौद्ध प्रमाण। बौद्ध दर्शन के अनुसार ज्ञान दो प्रकार का होता है, यथार्थ और अयथार्थ। इनमें से यथार्थ ज्ञान ही प्रमाण है। यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति के साधन को भी प्रमाण कहते हैं। बौद्ध दर्शन में प्रमाण के केवल दो प्रकार ही बताए गए हैं, एक प्रत्यक्ष, दो अनुमान। बौद्ध दार्शनिक धर्मकीर्ति के अनुसार समस्त पुरुषार्थों की सिद्धि प्रत्यक्ष और अनुमान इन दो प्रमाणों के सम्यक ज्ञान से होती है।
न्याय तथा अन्य अनेक दर्शन उपमान और शब्द को भी प्रमाण मानते हैं, किंतु बौद्ध नहीं मानते। उनके अनुसार अन्य प्रमाणों का अंतर्भाव अनुमान में ही हो जाता है। प्रत्यक्ष प्रमाण बौद्धों के अनुसार प्रत्यक्ष उसे कहते हैं जो कल्पना रहित निवांत ऐसा ज्ञान हो, जिसमें बिल्कुल संदेह न हो। कल्पना परमानांत प्रत्यक्षम। इसमें वस्तु का स्वलक्षण मात्र ज्ञात होता है, अर्थात वस्तु का नाम, जाति आदि अनुपस्थित रहते हैं। यह समस्त विकल्पों से रहित ज्ञान है। न्याय दर्शन में प्रत्यक्ष का अर्थ इंद्रियों और वस्तु के सन्निकर्ष से उत्पन्न ज्ञान है, किंतु बौद्ध दार्शनिक इसकी आलोचना करते हैं। उनके मत में कुछ इंद्रियां ऐसी हैं, जैसे चक्षु और श्रोत कान, जो वस्तु के प्रत्यक्ष संपर्क में नहीं आती है। अतः यह इंद्रियों और वस्तु के सन्निकर्ष से उत्पन्न ज्ञान नहीं है। अनुमान प्रमाण किसी ज्ञात वस्तु के आधार पर अज्ञात वस्तु के ज्ञान को अनुमान कहते हैं। बौद्ध दर्शन के अनुसार अनुमान का उद्देश्य वस्तु के सामान्य लक्षण का ज्ञान प्राप्त करना है। प्रत्यक्ष में वस्तु के केवल स्वलक्षण का ज्ञान प्राप्त होता है। अनुमान द्वारा वस्तु के सामान्य लक्षण का ग्रहण होता है, किंतु इसके ग्रहण के लिए कल्पना आवश्यक है। यही अनुमान है। धर्मकीर्ति अनुमान की परिभाषा देते हैं, किसी संबंधी के धर्म से धर्मी के विषय में जो ज्ञान होता है उसे अनुमान कहते हैं। यह अनुमान व्याप्ति ज्ञान पर निर्भर करता है। यहाँ व्याप्ति ज्ञान का अर्थ है दो वस्तुओं में उपाधिरहित संबंधों की सदैव विद्यमानता, जैसे धुएं के साथ आग का सदा रहना। इसी कारण धुएं को देखकर हम अनुमान करते हैं कि वहां आग है। त्रिरूपात्मक लिंग बौद्धों के अनुसार अनुमान में लिंग त्रिरूपात्मक होता है। जैसे उपरोक्त उदाहरण में लिंग अर्थात चिन्ह धुआं है, वह पक्ष, सपक्ष और विपक्ष तीनों से सिद्ध होना चाहिए। पक्ष अर्थात पर्वत पर, सपक्ष अर्थात रसाईघर में उसका भाव होना चाहिए और विपक्ष जैसे तालाब में उसका अभाव होना चाहिए। नैयायिक केवल पक्ष और सपक्ष में सिद्धि को महत्व देते हैं। अविनाभाव संबंध, इसके साथ ही हेतु और साध्य के बीच अविनाभाव संबंध भी बौद्ध आवश्यक बताते हैं, जिसका अर्थ है किसी के अभाव में किसी का न होना, जैसे आग के अभाव में धुएं का न होना। अनुमान के प्रकार बौद्ध अनुमान के दो प्रकार बताते हैं, स्वार्थानुमान और परार्थानुमान। स्वार्थानुमान अपने लिए अनुमान है, इसमें अवयवों की आवश्यकता नहीं होती। परार्थानुमान यह दूसरों के सम्मुख अनुमान के निष्कर्ष को व्यक्त करने के लिए होता है। इसके लिए तीन वाक्य आवश्यक होते हैं, पक्ष, हेतु और दृष्टांत। न्याय दर्शन में अनुमान में पंच अवयव माने गए हैं। एक, प्रतिज्ञा पर्वत पर अग्नि है। दो, हेतु क्योंकि पर्वत पर धुआं है। तीन, उदाहरण जहां जहां धुआं होता है वहां वहां आग होती है, जैसे रसाईघर में। चार, उपने पर्वत धुएं वाला है। पांच, निगमन पर्वत में अग्नि है। बौद्ध इनमें से प्रथम तीन को ही अनुमान के अंतर्गत लेते हैं, धर्मकीर्ति तीन भी आवश्यक नहीं मानते। उनके अनुसार केवल इतना कहना ही पर्याप्त है कि पर्वत अग्नि वाला है क्योंकि वहां धुआं है।
अनुमान की प्रामाणिकता बौद्ध दर्शन में अनुमान को भी उतना ही प्रामाणिक माना गया है जितना प्रत्यक्ष को। न्याय दर्शन परिचय। न्याय दर्शन भारतीय आस्तिक षड्दर्शनों में एक अत्यंत प्राचीन तथा लंबे समय तक जीवंत बना रहने वाला दर्शन है। करीब 20 शताब्दियों तक अनेकानेक भारतीय पंडितों ने इसकी सेवा की है। यही कारण है कि इसका साहित्यिक भंडार वेदांत दर्शन के बाद सर्वाधिक संपन्न भंडार माना जाता है। यह न्याय दर्शन क्या है, इसे समझने के लिए हम सर्वप्रथम न्याय शब्द के अर्थ पर गौर करेंगे। न्याय शब्द का अर्थ नियते अनेनिति न्याय, अर्थात वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मस्तिष्क एक निष्कर्ष पर पहुंचे, न्याय है। किंतु उचित निष्कर्ष पर पहुंचना तो तर्क करना है। वस्तुतः न्याय दर्शन मुख्यतः तर्क विद्या का प्रतिपादन करने वाला ही दर्शन है, इसीलिए इसे तर्कशास्त्र भी कहते हैं। न्याय दर्शन को प्रमाणशास्त्र भी कहा जाता है क्योंकि इसमें प्रमाणों के द्वारा किसी विषय की समीक्षा की जाती है। प्रमाणार्थ परीक्षणम न्याय, वात्सायन, न्यायभाष्य। इसी तरह का इसका अन्य नाम हेतु विद्या अथवा आन्वीक्षिकी विद्या भी है। प्रारंभ एवं प्रवर्तक। वैसे तो तर्कविद्या अत्यंत प्राचीन काल से ही भारत में विद्यमान रही है। उपनिषदों, रामायण, महाभारत आदि में भी इसका उल्लेख मिलता है। किंतु न्याय दर्शन को व्यवस्थित रूप में एक दर्शन के रूप में प्रस्तुत करने का श्रेय महर्षि गौतम को है, जिनका न्यायसूत्र इस दर्शन का मूल ग्रंथ माना जाता है, जिस पर बाद में अनेकानेक भाष्य लिखे गए। प्राचीन एवं नव्य न्याय। पूर्व में हम कह चुके हैं कि न्याय दर्शन का इतिहास करीब 2000 साल में बिखरा हुआ है। इस विशाल दर्शन को विद्वानों ने दो भागों में बांटा है, एक प्राचीन न्याय, दूसरा नव्य न्याय। इनकी विभाजक रेखा बारहवीं शताब्दी है। इस तरह बारहवीं शताब्दी के पूर्व का दर्शन प्राचीन न्याय में रखा जाता है तथा बारहवीं शताब्दी एवं उसके बाद का दर्शन नव्य न्याय में रखा जाता है। बारहवीं शती के गंगेश उपाध्याय ने नव्य न्याय की आधारशिला रखी थी। दोनों में मुख्य अंतर है। एक, प्राचीन न्याय में पदार्थों की भी विशद मीमांसा की गई है, जबकि नव्य न्याय में केवल प्रमाणों का वर्णन है। दो, प्राचीन न्याय का प्रारंभ अवश्य प्रमाण मीमांसा से है, किंतु उसका लक्ष्य मुक्ति है। इस तरह प्रमाण मीमांसा प्राचीन न्याय में केवल साधन है, किंतु नव्य न्याय में सब कुछ प्रमाण मीमांसा है, साध्य भी, साधन भी। प्रमाण विचार। सभी भारतीय दर्शन तत्व विचार करने के पूर्व तत्व को जानने के साधन पर विचार करते हैं। ये साधन ही प्रमाण कहे जाते हैं। न्याय दर्शन भी सर्वप्रथम प्रमाणों पर विचार करता है। न्याय दर्शन के प्रमाण विचार से बाद के सभी आस्तिक एवं नास्तिक दर्शन प्रभावित हुए हैं। प्रमाण विचार ज्ञान मीमांसा से संबंधित है, अतः सबसे पहले हम ज्ञान क्या है यह देखेंगे।
ज्ञान। वस्तुओं की अभिव्यक्ति को ज्ञान कहते हैं। जैसे दीपक वस्तुओं को प्रकाशित करता है, वैसे ही ज्ञान अपने विषयों को प्रकाशित करता है, अर्थात स्पष्ट करता है। ज्ञान से ही हमारे संपूर्ण व्यवहार का संपादन होता है। न्याय दर्शन के अनुसार ज्ञान आत्मा का विशेष गुण है। ज्ञान के भेद। ज्ञान दो प्रकार का होता है, एक प्रमा, दो अप्रमा। प्रमा यथार्थ ज्ञान को प्रमा कहते हैं। यथार्थानुभव प्रमा तर्क भाषा। प्रमा शब्द में से प्र का अर्थ है उचित या यथार्थ और मा का अर्थ है माप। इस तरह भी उचित या यथार्थ ज्ञान प्रमा हुआ। तद्धति तत्प्रकारकम ज्ञान यथार्थम तर्क संग्रह। अप्रमा प्रमा के विपरीत अप्रमा अयथार्थ ज्ञान है। तद्भाववती तत्प्रकार का अनुभव अप्रमा तर्क संग्रह। यथार्थ ज्ञान का मतलब है जो वस्तु जैसी है उसको वैसा ही जानना, जैसे रस्सी को रस्सी जानना। दूसरे शब्दों में यह वस्तु का असंदिग्ध अनुभव है। इसमें स्मृति, भ्रम आदि नहीं आते। इसके अनुसार काम करने पर सफलता मिलती है। इसके विपरीत अयथार्थ ज्ञान अप्रमा में जो वस्तु जैसी है उसको वैसा न जानकर अन्य जाना जाता है, जैसे रस्सी को रस्सी नम जानकर सांप जानना। इसके अनुसार काम करने पर विफलता मिलती है। इसके अंतर्गत संशय, विपर्यय, भ्रम और तर्क आते हैं। प्रमाण। प्रमा के अर्थात यथार्थ ज्ञान के प्राप्ति के साधन को प्रमाण कहते हैं। प्रमीयते अनेनेति प्रमाणम, अर्थात जिसके द्वारा यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति हो उसे प्रमाण कहते हैं। न्याय दर्शन में प्रमाण भी एक पदार्थ माना गया है। महर्षि गौतम सोलह पदार्थों में सर्वप्रथम स्थान प्रमाण को ही देते हैं। प्रमाण के प्रकार गौतम के न्याय दर्शन के अनुसार प्रमाण के चार प्रकार हैं। एक प्रत्यक्ष प्रमाण, दो अनुमान प्रमाण, तीन उपमान प्रमाण, चार शब्द प्रमाण। अब हम क्रमशः चारों पर विचार करेंगे। प्रत्यक्ष। न्यायदर्शन में प्रत्यक्ष को व्यापक अर्थ में प्रयुक्त किया गया है। प्रत्यक्ष से प्रमा और प्रमाण दोनों का बोध होता है। प्रत्यक्ष का शाब्दिक अर्थ है प्रति अक्ष, अर्थात आंख के सम्मुख होना। यहाँ आंख से सभी ज्ञानेंद्रियों सेंस ऑर्गन्स का बोध होता है। इस प्रकार इंद्रिय और वस्तु के सन्निकर्ष से उत्पन्न ज्ञान ही प्रत्यक्ष है। प्रत्यक्ष की उपर्युक्त परिभाषा का विश्लेषण करने पर इसमें तीन तत्व पाए जाते हैं। क वस्तु और इंद्रिय में सन्निकर्ष प्रत्यक्ष के लिए इंद्रिय वस्तु सन्निकर्ष आवश्यक है। उदाहरणार्थ, आंख से गुलाब का सन्निकर्ष होने पर ही लालिमा का प्रत्यक्ष होता है। क प्रत्यक्ष भ्रम नहीं है। कभी कभी इंद्रिय और वस्तु के संपर्क से भ्रम या मिथ्या ज्ञान भी मिलता है। इसे प्रत्यक्ष नहीं कहा जा सकता। प्रत्यक्ष के लिए आवश्यक है कि इंद्रिय वस्तु सन्निकर्ष के साथ साथ ज्ञान में भ्रम का पूर्णतया निराकरण हो। यदि सांप को रस्सी समझ लिया जाए तो इसे प्रत्यक्ष नहीं कहा जा सकता। ग प्रत्यक्ष अनिश्चित नहीं होता। किसी वस्तु के प्रत्यक्ष से अनिश्चित ज्ञान नहीं होना चाहिए।
यदि किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष करने पर कहें कि वह या तो राम है या मोहन है, तो इसे प्रत्यक्ष नहीं कहा जा सकता। प्रत्यक्ष सदैव निश्चित होता है। घ प्रत्यक्ष भाषा पर आश्रित नहीं है। किसी विषय का प्रत्यक्ष होने पर उसे भाषा के माध्यम से प्रकट करना कोई आवश्यक नहीं है। इसे भाषा में व्यक्त भी कर सकते हैं और नहीं भी व्यक्त कर सकते। यह प्रत्यक्ष करने वाले की स्वेच्छा पर निर्भर है। प्रत्यक्ष की उपर्युक्त परिभाषा अत्यंत प्राचीन है। अधिकांश भारतीय विचारक एवं पाश्चात्य विद्वान इसे संतोषप्रद परिभाषा मानते हैं। किंतु नव्यन्यायिक, वेदांती एवं कई अन्य विद्वानों ने इसे दोषपूर्ण बताया है। गंगेश उपाध्याय नव्य न्याय के प्रणेता इस परिभाषा में तीन प्रकार के दोष बताते हैं। वे दोष इस प्रकार हैं। क अतिव्याप्त परिभाषा का दोष, ख अव्याप्ति दोष, ग चक्रक दोष। प्रत्यक्ष की प्राचीन परिभाषा को दोषपूर्ण बताकर गंगेश उपाध्याय एक आधुनिक परिभाषा देते हैं। बिना किसी माध्यम के प्राप्त ज्ञान को ही प्रत्यक्ष कहते हैं। तत्वचिंतामणि में साक्षात प्रतीति इमीडिएट नॉलेज को ही प्रत्यक्ष की मुख्य पहचान कहा गया है। प्रत्यक्ष का यह सामान्य लक्षण इसे अन्य प्रमाणों से सर्वथा पृथक कर देता है। अनुमान, उपमान, शब्द इत्यादि किसी प्रमाण से साक्षात ज्ञान नहीं होता। प्रत्यक्ष के प्रकार काइंड्स ऑफ परसेप्शन प्रत्यक्ष के दो प्रकार हैं, लौकिक प्रत्यक्ष और अलौकिक प्रत्यक्ष। जब इंद्रिय का वस्तु के साथ साधारण रूप से संयोग होता है, तब इसे लौकिक प्रत्यक्ष कहते हैं। उदाहरणार्थ, जिह्वा से आम का साधारण संयोग होने से आम की मिठास का लौकिक प्रत्यक्ष होता है। जब किसी इंद्रिय का संपर्क किसी वस्तु के साथ असाधारण ढंग से होता है, तब इसे अलौकिक प्रत्यक्ष कहते हैं। जैसे जब आंखों से देखकर हरी घास के मुलायम होने का ज्ञान होता है, तब इसे अलौकिक प्रत्यक्ष कहेंगे। लौकिक प्रत्यक्ष। लौकिक प्रत्यक्ष साधारण प्रत्यक्ष है। इस प्रकार के प्रत्यक्ष से वस्तु के उसी गुण का ज्ञान होता है जो इंद्रिय विशेष से मिल सकता है। आंख से रंग का, कान से ध्वनि का एवं जिह्वा से स्वाद का बोध होना लौकिक प्रत्यक्ष के ही उदाहरण हैं। लौकिक प्रत्यक्ष के दो प्रकार हैं, बाह्य व आंतरिक या मानस। बाह्य इंद्रियों द्वारा प्राप्त ज्ञान ही बाह्य लौकिक प्रत्यक्ष है। बाह्य इंद्रियां पांच हैं, इसीलिए बाह्य लौकिक प्रत्यक्ष के भी पांच प्रकार हैं। एक चाक्षुष विजुअल, जिससे रंग का प्रत्यक्ष होता है। दो श्रोत ऑडिटरी, जिससे ध्वनि या आवाज का प्रत्यक्ष होता है। तीन स्पर्शन, जिससे वस्तु के कड़ापन, कोमलता, ठंडक, गर्मी इत्यादि का ज्ञान होता है। चार रसन, जिससे रस या स्वाद का ज्ञान होता है। और पांच घ्राण, जिससे गंध का बोध होता है। न्यायदर्शन में मन माइंड या मनस एक आंतरिक इंद्रिय माना गया है। मन द्वारा आंतरिक अवस्थाओं का प्रत्यक्ष ही आंतरिक या मानस प्रत्यक्ष बाह्य एक्सटर्नल और आंतरिक या मानस इंटरनल हैं। मन द्वारा हमें सुख, दुख, इच्छा, द्वेष, क्रोध आदि मानसिक अवस्थाओं का प्रत्यक्ष होता है।
दूसरे दृष्टिकोण से लौकिक प्रत्यक्ष के तीन प्रकार हो जाते हैं। क निर्विकल्पिक प्रत्यक्ष इंडिटर्मिनेट परसेप्शन, क सविकल्पिक प्रत्यक्ष, ग प्रत्यभिज्ञा। क निर्विकल्पिक प्रत्यक्ष किसी वस्तु का अनिश्चित प्रत्यक्ष ही निर्विकल्पिक प्रत्यक्ष है। इसमें वस्तु के अस्तित्व का आभास मात्र मिलता है। यहाँ वस्तु का पूर्ण ज्ञान नहीं होता। उदाहरण, गहरी नींद में सोए रहने पर कभी कभी खटखट की आवाज का ज्ञान होता है, किंतु यह पता नहीं चलता कि यह आवाज किसकी है। इसी प्रकार परीक्षा देते समय विद्यार्थी किसी आवाज को सुनता रहता है, किंतु लिखन में मग्न रहने के कारण वह उस आवाज का पूर्ण अर्थ नहीं समझ पाता। क सविकल्पिक प्रत्यक्ष निर्विकल्पिक प्रत्यक्ष का विकसित रूप ही सविकल्पिक प्रत्यक्ष है। इस प्रकार के प्रत्यक्ष में वस्तु का का आभास ही नहीं मिलता, बल्कि उसका पूर्ण अर्थ ज्ञात हो जाता है। उदाहरण, यदि हम कोई आवाज सुन और यह भी समझ लें कि आवाज अपने बछड़े की है, तो यह सविकल्पिक प्रत्यक्ष है। निर्विकल्पिक प्रत्यक्ष और सविकल्पिक प्रत्यक्ष में ठीक वही संबंध हैं जो मनोविज्ञान के क्षेत्र में वेदना अमेशन और प्रत्यक्षीकरण परसेप्शन में है। अर्थपूर्ण संवेदना को प्रत्यक्षीकरण कहते हैं। इस प्रकार अर्थपूर्ण निर्विकल्पिक प्रत्यक्ष ही सविकल्पिक प्रत्यक्ष है। ग प्रत्यभिज्ञा पूर्वानुभूति के आधार पर किसी व्यक्ति या वस्तु को पहचान लेना ही प्रत्यभिज्ञा है। इसमें स्मृति मेमोरी और इंद्रिय सेंस ऑर्गन दोनों के सहयोग से ज्ञान मिलता है, इसीलिए इसे भरित और वर्तमान का संगम कहा जाता है। यदि किसी व्यक्ति को देखकर मुझे यह ज्ञान हो जाए कि यह वही व्यक्ति है जिसने दो वर्ष पहले मेरी जेब काटी थी, तो इसे प्रत्यभिज्ञा कहते हैं। अलौकिक प्रत्यक्ष वस्तु का इंद्रिय के साथ असाधारण सन्निकर्ष कॉन्टैक्ट होने से अलौकिक प्रत्यक्ष होता है। यह तीन प्रकार का होता है: ज्ञानलक्षण प्रत्यक्ष, बी सामान्य लक्षण प्रत्यक्ष और सी योगज। ए ज्ञानलक्षण प्रत्यक्ष यदि एक इंद्रिय के कार्य को दूसरी इंद्रिय करने लगे तो ज्ञानलक्षण प्रत्यक्ष होता है। आंख का कार्य है देखना और त्वचा का कार्य है किसी वस्तु के कड़ेपन या कोमलता का पता लगाना। साधारणतः आंखों से देखते ही हम हरी घास को मुलायम और बर्फ को ठेडी बता देते हैं। यहाँ घास के मुलायम और बर्फ के ठंडी होने का ज्ञान आंखों द्वारा ही हो जाता है। वस्तुत यह त्वचा का काम था, किंतु पूर्वानुभूति के आधार पर हम आंखों से देखकर ही किसी वस्तु के मुलायम या ठंडी होने का ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं। इसे ही ज्ञानलक्षण प्रत्यक्ष कहते हैं। साधारणतः प्रत्येक इंद्रिय का अपना अलग अलग विषय होता है। जब एक इंद्रिय से दूसरी इंद्रिय का ज्ञान होने लगे तब इसे ही ज्ञानलक्षण प्रत्यक्ष कहा जा सकता है।
बी. सामान्य लक्षण प्रत्यक्ष किसी व्यक्ति या वस्तु विशेष को देखकर उसकी जाति का प्रत्यक्ष होना ही सामान्य लक्षण प्रत्यक्ष है। न्यायदर्शन के अनुसार व्यक्ति विशेष में उसकी जाति निहित है, इसलिए जब किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष होता है तब उसमें निहित जाति का भी प्रत्यक्ष हो जाता है। उदाहरण, मनुष्य विशेष को देखते ही उसकी जाति मनुष्यत्व का प्रत्यक्ष हो जाता है। सी. योगज हमारी इंद्रियों की शक्ति सीमित है, हमें भूत और भविष्य का प्रत्यक्ष नहीं हो सकता। वर्तमान काल की भी सभी वस्तुओं का प्रत्यक्ष संभव नहीं है। इसी प्रकार अतिसूक्ष्म या अतिदूरस्थ या बाधित अंडर हिंड्रेंस वस्तुओं का प्रत्यक्ष हमें नहीं होता। न्यायदर्शन कुछ ऐसे योगियों को मानता है जो सभी कलों की वस्तुओं का प्रत्यक्ष कर सकते हैं। अतिसूक्ष्म, अतिदूरस्थ एवं बाधित वस्तुओं का प्रत्यक्ष करने में भी ये पूर्णतया समर्थ हैं। इनके सम्मुख समय और दूरी का कोई व्यवधान या रुकावट नहीं है। इन योगियों द्वारा प्रत्यक्ष को ही योगज कहते हैं। ऐसे योगियों की उपस्थिति भारतवर्ष में हर युग में रही है। पाश्चात्य विचारकों के लिए भले ही ये योगी काल्पनिक हों, किंतु भारतीयों एवं विशेषकर नैयायिकों के लिए इनका अस्तित्व असंदिग्ध है। अनुमान। न्याय दर्शन में प्रत्यक्ष के पश्चात अनुमान का स्थान है। इसे प्रत्यक्ष के पश्चात स्थान देने का कारण यह है कि यह प्रत्यक्ष पर आधारित प्रमाण है। चार्वाक को छोड़कर प्रायः अन्य सभी भारतीय दर्शनों ने इसे प्रमाण रूप में स्वीकार किया है। शाब्दिक अर्थ अनुमान दो शब्दों से बना है, अनुमान। इनमें से अनु का अर्थ है पश्चात तथा मान का अर्थ है ज्ञान। अतः अनुमान हुआ पश्चात ज्ञान। दूसरे शब्दों में पूर्व ज्ञान के पश्चात होने वाला ज्ञान अनुमान है। किंतु यह पूर्व ज्ञान क्या है? न्याय दार्शनिकों के अनुसार यह पूर्व ज्ञान प्रत्यक्ष है। अतः स्पष्ट हुआ कि अनुमान प्रत्यक्ष के पश्चात होने वाला ज्ञान है। दूसरे शब्दों में प्रत्यक्ष पर आधारित ज्ञान है, इसीलिए इसे सापेक्ष ज्ञान भी कहा जाता है। एक उदाहरण। उपरोक्त विचार को हम एक उदाहरण द्वारा स्पष्ट करेंगे। उदाहरण, दूर पर्वत से हम धुआं उठता देखते हैं, प्रत्यक्ष। इस आधार पर हमें यह ज्ञान होता है कि पर्वत में आग है। यही अनुमान है। तो यहाँ पर्वत में आग है, यह सिद्धि जिस प्रमाण के द्वारा हुई वह अनुमान प्रमाण है। स्पष्ट है कि यहाँ हमने आग को प्रत्यक्ष नहीं देखा, प्रत्यक्ष तो हमने केवल पर्वत पर धुआं देखा है, पर इसी प्रत्यक्ष, जिसे पूर्व ज्ञान कहा गया है, के आधार पर हम यह अनुमानजन्य ज्ञान प्राप्त करते हैं कि पर्वत पर आग है। चिन्ह, साध्य एवं पक्ष। यहाँ अनुमान में चिन्ह अथवा हेतु का महत्वपूर्ण स्थान है। जैसे उपरोक्त उदाहरण में धुआं चिन्ह है आग का।
आग यहाँ साध्य है, जिसे सिद्ध करना है तथा पर्वत पक्ष है क्योंकि यह वही स्थान है जहाँ चिन्ह दिख रहा है। प्रत्येक अनुमान में चिन्ह, साध्य एवं पक्ष अवश्य होते हैं। परिभाषा। महर्षि गौतम ने न्यायसूत्र में अनुमान की ओर केवल एक शब्द से इंगित किया है, तत्पूर्वकम, अर्थात पूर्व ज्ञान के पश्चात होने वाला ज्ञान अनुमान है। जैसा कि हम ऊपर कह चुके हैं, किंतु गौतम ने पूर्व ज्ञान क्या है, यह स्पष्ट नहीं किया है। इस पूर्व ज्ञान की विस्तार से व्याख्या वात्सायन ने की है। वात्सायन के अनुसार अनुमान में पूर्व ज्ञान का तात्पर्य पूर्व प्रत्यक्ष है। यह प्रत्यक्ष दो प्रकार का होता है। एक, चिन्ह का प्रत्यक्ष। दो, चिन्ह और साध्य के मध्य संबंध का प्रत्यक्ष। इसे ही व्याप्ति संबंध कहते हैं। जैसे उपरोक्त उदाहरण में पहले तो चिन्ह अर्थात धुएँ का प्रत्यक्ष आवश्यक है, फिर चिन्ह और साध्य अर्थात धुएँ और आग के मध्य संबंध का पूर्व प्रत्यक्ष भी आवश्यक है। व्याप्ति संबंध। धुएँ और आग के मध्य संबंध को ही न्याय दर्शन में व्याप्ति संबंध कहा गया है। व्याप्ति दो वस्तुओं के बीच एक आवश्यक संबंध है, ऐसा संबंध जो व्यापक होता है, जो अनिवार्य रूप से होता है। आग और धुएँ में व्याप्ति संबंध इसलिए है क्योंकि हमने हमेशा देखा है कि जहां जहां धुआँ होता है, वहां वहां आग अवश्य होती है। इस तरह अनुमान में चिन्ह का तथा चिन्ह एवं साध्य के मध्य व्याप्ति संबंध का पूर्व ज्ञान होना आवश्यक है। इनके बिना अनुमान असंभव है। उपरोक्त व्याख्या के आधार पर हम कह सकते हैं कि अनुमान वह प्रमाण है जिसके द्वारा हम किसी चिन्ह के आधार पर उस वस्तु का ज्ञान प्राप्त करते हैं जिसका वह चिन्ह है। अनुमान के अवयव। किसी भी अनुमान के तीन अवयव होते हैं, पक्ष, साध्य एवं चिन्ह। इनका उल्लेख हम प्रारंभ में कर चुके हैं। सामान्यतः अनुमान में वाक्य भी तीन होते हैं, जैसे उपर्युक्त उदाहरण में निम्नलिखित तीन वाक्य हैं। एक, पर्वत में आग है। दो, क्योंकि पर्वत में धुआँ है। तीन, जहां धुआँ है वहां आग है, जैसे रसोईघर के चूल्हे में। इन तीन वाक्यों में सबसे पहले पक्ष के साथ साध्य का संबंध स्थापित किया गया है। दूसरे वाक्य में इसका कारण अर्थात साध्य के चिन्ह की पक्ष में उपस्थिति बताई गई है, और तीसरे वाक्य में उदाहरण रसोईघर का चूल्हा देते हुए बताया गया है कि चिन्ह के साथ साध्य का व्याप्ति संबंध है। इस विशिष्ट ज्ञान को परामर्श भी कहते हैं। पंचावयव अनुमान। यहाँ भारतीय अनुमान के उपरोक्त तीन वाक्य वस्तुतः अनुमान की पूर्ण प्रक्रिया को प्रस्तुत नहीं करते हैं। पूर्व प्रक्रिया में अनुमान में पांच वाक्य पंचावयव आते हैं। आगे हम स्वार्थानुमान एवं परार्थानुमान नामक अनुमान के भेद में इस पर विस्तृत प्रकाश डालेंगे।
अनुमान के भेद। अनुमान प्रमाण के निम्नलिखित तीन प्रकार के भेद हैं। हम तीनों प्रकार के विभिन्न भेदों पर प्रकाश डालेंगे। प्रारंभ मनोवैज्ञानिक दृष्टि से किए गए भेद से करेंगे। एक, स्वार्थानुमान एवं परार्थानुमान। स्वार्थानुमान जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, इस अनुमान का उपयोग व्यक्ति स्वयं ही ज्ञान प्राप्त करने के लिए करता है। जैसे उपरोक्त उदाहरण को ही लें, दूर पर्वत पर जब हम धुआं उठते देखते हैं तो सोचते हैं कि अवश्य ही पर्वत पर आग है, क्योंकि जहां जहां धुआं होता है वहां वहां आग होती है, जैसे रसोई घर में। इस तरह सामान्यतया यह निम्नलिखित तीन वाक्यों में पूर्ण होता है। एक, पर्वत पर आग है। दो, क्योंकि पर्वत पर धुआं है। तीन, जहां जहां धुआं होता है वहां वहां आग होती है, जैसे चूल्हे में। परार्थानुमान, जब दूसरों को समझाने के लिए अनुमान प्रमाण का उपयोग किया जाता है तब उसे परार्थानुमान कहते हैं। इसमें पांच वाक्यों में अनुमान की प्रक्रिया पूर्ण होती है, इसलिए इसे पंचावयव भी कहा जाता है। परार्थानुमान के पांच वाक्य निम्नलिखित। एक, पर्वत में आग है, प्रतिज्ञा। दो, क्योंकि वहां धुआं है, चिन्ह हेतु। तीन, जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है, जैसे चूल्हे में उदाहरण। चार, पर्वत में धुआं है, उपनय। पांच, इसलिए पर्वत में आग है, निगमन। एक, प्रतिज्ञा, इसमें जिसे सिद्ध करना है उसे बताया जाता है। इसका सर्वप्रथम उल्लेख इसलिए किया जाता है ताकि यह अच्छी प्रकार से तय हो जाए कि क्या सिद्ध करना है। दो, चिन्ह हेतु, चिन्ह द्वारा वह कारण बताया जाता है जिस आधार पर प्रतिज्ञा की गई है। जैसे उपरोक्त उदाहरण में धुआं चिन्ह है क्योंकि इसी आधार पर आग के होने की प्रतिज्ञा की गई है। तीन, उदाहरण उदाहरण द्वारा चिन्ह और साध्य में व्याप्ति संबंध है, इस बात की पुष्टि की जाती है। चार, उपनय उपनय चौथा अवयव है। यह पक्ष पर्वत तथा चिन्ह के संबंध को बतलाता है, जैसे उपरोक्त अनुमान में उपनय है, पर्वत में धुआं है। पांच, निगमन प्रतिज्ञा सिद्धि के पश्चात अंत में हम आत्मविश्वासपूर्वक जिस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं वह निगमन है। दो, अनुमान प्राचीन न्याय के अनुसार महर्षि गौतम ने अनुमान को परिभाषित करते समय ही उसे तीन रूप वाला बतलाया है। उनके अनुसार अनुमान के ये तीन रूप हैं। पूर्ववत अनुमान। पूर्ववत शब्द दो शब्दों से बना है, पूर्व जोड़। इनमें से पूर्व का अर्थ है पहले कारण तथा वत का अर्थ है अनुसार। इस तरह पूर्ववत का अर्थ है कारण के अनुसार। अतः पूर्ववत अनुमान वह हुआ जहां कारण को देखकर कार्य का अनुमान हो।
जैसे काले बादल वर्षा का कारण है। अब यदि आकाश में काले बादलों को छाया देखकर हम यह अनुमान करते हैं कि वर्षा होगी तो यह पूर्ववत अनुमान है। शेषवत अनुमान। शेषवत अनुमान पूर्ववत का उल्टा है। शेष का अर्थ ही होता है बाद का, अर्थात कार्य। अतः शेषवत का अर्थ हुआ कार्य के अनुसार, तो शेषवत अनुमान वह हुआ जहां कार्य को देखकर उसके कारण का अनुमान करते हैं। जैसे सड़क को गीली देखकर हम यह अनुमान करते हैं कि रात वर्षा हुई थी, क्योंकि वर्षा ही सड़क के गीले होने का कारण होती है। सामान्यतोदृष्ट अनुमान। सामान्यतोदृष्ट का अर्थ है सामान्यतया जैसा देखा जाता है। तो जब हम सामान्यतया जैसा देखते हैं उसे आधार पर अनुमान करते हैं, तब इसे सामान्यतोदृष्ट अनुमान कहते हैं। यहाँ पूर्व के दो अनुमानों के समान कार्य कारण संबंध को नहीं देखा जाता। केवल सामान्य रूप से जो सादृश्य हम देखते हैं उसे ही आधार बनाया जाता है। इसे हम एक उदाहरण से स्पष्ट करेंगे। सामान्यतया हम सींग वाले पशु की पूंछ भी देखते हैं। इसी सामान्य अनुभव के आधार पर जहां कहीं सींग वाला पशु देखते हैं तो यह अनुमान भी कर सकते हैं कि इसके पूंछ भी होगी। यही सामान्यतोदृष्ट अनुमान है। तीन। नव्य न्याय के अनुसार अनुमान। अनुमान का यह प्रकार विशेषतः नव्य नैयायिकों के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। अनुमान का यह प्रकार व्याप्ति को स्थापित करने वाली भिन्न भिन्न विधियों पर आधारित है। इस आधार पर न्याय दर्शन में तीन प्रकार के अनुमान का उल्लेख मिलता है। अकेवलान्वयी केवल भावात्मक उदाहरण के आधार पर व्याप्ति की स्थापना होती है, अभावात्मक उदाहरण मिलते ही नहीं तो उसे केवलान्वयी अनुमान कहते हैं। जैसे जिन्हें नाम दिया जा सकता है उनका ज्ञान संभव है। इस सामान्य वाक्य के आधार पर हम निम्नलिखित अनुमान उपस्थित कर सकते हैं। एक, उद्धरण चिन्ह, सभी ज्ञेय पदार्थ नामधारी अभिधेय हैं। घट नामधारी है, अतः घट ज्ञेय है। यहाँ इसे हमने केवलान्वयी अनुमान इसलिए कहा क्योंकि ऐसी व्याप्ति में अभावात्मक उदाहरण नहीं मिलते, जैसे कि हम यहाँ पर यह नहीं कह सकते कि जो नामधारी अभिधेय नहीं है वह अज्ञेय है, क्योंकि हम ऐसी कोई भी वस्तु नहीं बता सकते जिसका नाम न रखा जा सकता हो। ब केवलव्यतिरेकी कभी कभी व्याप्ति स्थापना के लिए केवल भावात्मक उदाहरण मिलते हैं, अभावात्मक नहीं, जैसे यह पर्वत हिमालय है क्योंकि यह सबसे ऊंचा है। उक्त अनुमान की पुष्टि के लिए हमें कोई भावात्मक उदाहरण नहीं मिलते, क्योंकि हम यह नहीं कह सकते कि क सबसे ऊंचा है अतः वह हिमालय है अथवा ग सबसे ऊंचा है अतः वह हिमालय है। हम तो यहाँ केवल अभावात्मक उदाहरण देते हुए कह सकते हैं जो हिमालय नहीं है वह सबसे ऊंचा नहीं है, जैसे सिहावा पर्वत।
इस प्रकार केवल अभावात्मक उदाहरण द्वारा पुष्टि होने के कारण यह अनुमान केवल व्यतिरेकी अनुमान हुआ। स अन्वय व्यतिरेकी, जहाँ भावात्मक और अभावात्मक दोनों प्रकार के उदाहरण दिए जा सकते हों, उसे अन्वय व्यतिरेकी अनुमान कहते हैं। जैसे, पर्वत में आग है, क्योंकि वहाँ धुआँ है। इस उदाहरण के व्याप्ति संबंध जहाँ जहाँ धुआँ होता है वहाँ वहाँ आग होती है, को हम भावात्मक एवं अभावात्मक दोनों प्रकार के उदाहरण द्वारा पुष्ट कर सकते हैं। जैसे, इसका भावात्मक उदाहरण है रसोईघर, गौशाला आदि, क्योंकि यहाँ धुएँ के संग बराबर आग रहती है, तथा इसका अभावात्मक उदाहरण है कमरा, जहाँ आग नहीं तो धुआँ भी नहीं है। इस तरह दोनों प्रकार के उदाहरण दिए जा सकने वाला अनुमान अन्वय व्यतिरेकी अनुमान हुआ। हेत्वाभास। वैसे तो अनुमान को न्याय दर्शन में एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रमाण माना गया है, किंतु इस प्रमाण की प्रस्तुति बड़ी सावधानीपूर्वक करनी चाहिए, अन्यथा इस प्रमाण द्वारा प्राप्त हमारा ज्ञान मिथ्या हो सकता है। इस प्रमाण में सर्वाधिक गड़बड़ी हेतु अर्थात चिन्ह के गलत प्रयोग के कारण होती है। जहाँ हेतु वास्तव में न हो, पर हेतु के समान प्रतीत हो, वहाँ हेत्वाभास हेतु का आभास होता है। इस तरह हेत्वाभास न्याय दर्शन के अनुमान प्रमाण में प्रयुक्त हेतु के गलत प्रयोग की ओर इंगित करता है। हेत्वाभास के प्रकार नैयायिकों ने पाँच प्रकार के हेत्वाभासों की चर्चा की है। एक, सव्यभिचार। सव्यभिचार का अर्थ है व्यभिचार सहित, जहाँ हेतु तथा साध्य के व्याप्ति संबंध में व्यभिचार हो, अर्थात स्थिरता न हो। दूसरे शब्दों में व्याप्ति संबंध कभी हो कभी न हो, वह सव्यभिचार हेतु है। उदाहरण, जहां जहां धुआँ होता है वहां वहां आग होती है, यह तो सही हेतु है, किंतु जहां जहां आग होती है वहां वहां धुआँ होता है, यह हेत्वाभास है, क्योंकि हर जगह आग के साथ धुआँ नहीं होता। लुहार के तप्त लोहे में आग होती है, पर धुआँ नहीं होता। कहने का मतलब कि आग के साथ कभी धुआँ होता है, कभी नहीं होता, अतः यह कहना कि जहां आग होती है वहां धुआँ होता है, सव्यभिचार हेत्वाभास है। दो, विरुद्ध। जहां पर हेतु से साध्य की सिद्धि न होकर असिद्धि हो, उसे विरुद्ध हेत्वाभास कहते हैं। उदाहरण, संसार नित्य है क्योंकि वह कार्य है। इस अनुमान में कार्य हेतु है, किंतु कार्य तो अनित्य होता है, अतः इससे संसार नित्य नहीं वरन अनित्य सिद्ध हो रहा है। तीन, सप्रतिपक्ष। जब ही अनुमान के साध्य को सिद्ध करने वाले हेतु के साथ प्रतिपक्षी विरोधी हेतु भी उपस्थित हो जो उस साध्य को असिद्ध करे, तो इसे सप्रतिपक्ष हेत्वाभास कहते हैं। उदाहरण, एक, शब्द नित्य है क्योंकि वह सब जगह सुनाई देता है। दो, शब्द अनित्य है क्योंकि वह उत्पन्न होता है। उपरोक्त दो अनुमानों में स्पष्ट है कि पहले अनुमान को दूसरा अनुमान गलत सिद्ध कर रहा है।
चार, असिद्ध कई बार हेतु ही असिद्ध होता है, जैसे कई बार हेतु तथा पक्ष में कोई संबंध ही नहीं होता, जबकि अनुमान के लिए ऐसा होना अनिवार्य है। ऐसी स्थिति के हेतु को असिद्ध कहते हैं। उदाहरण, आकाश कमल सुगंधित है, क्योंकि वह कुसुम है, सभी कुसुम सुगंधित होते हैं। उपरोक्त अनुमान में पक्ष आकाश कुसुम है तथा हेतु कुसुम है, किंतु यहाँ वस्तुतः आकाश कमल एवं सामान्य कुसुम में कोई संबंध ही नहीं है, क्योंकि आकाश कमल का अस्तित्व ही नहीं होता है, तो इस तरह के हेतु को असिद्ध हेत्वाभास कहते हैं। पांच, बाधित कई बार ऐसा भी होता है कि अनुमान द्वारा जिस ज्ञान की हम प्राप्ति करते हैं उसका अन्य प्रमाण जैसे प्रत्यक्ष, शब्द आदि के द्वारा खंडन हो जाता है। उदाहरण, बर्फ पानी में डूब जाता है क्योंकि वह एक ठोस पदार्थ है। जितने ठोस पदार्थ होते हैं वे सब पानी में डूब जाते हैं, जैसे लोहा। उपरोक्त अनुमान अर्थात वर्ष पानी में डूब जाता है का प्रत्यक्ष द्वारा खंडन होता है, क्योंकि हम बर्फ को पानी में डूबते नहीं देखते, यही बाधित हेत्वाभासा है। उपमान। उपमान प्रमाण न्याय दर्शन द्वारा प्रस्तुत तीसरा प्रमाण है। न्याय दर्शन का यह प्रमाण सर्वाधिक आलोच्य है तथा अनेक अन्य भारतीय दार्शनिक संप्रदायों ने इसे स्वतंत्र प्रमाण के रूप में अस्वीकार किया है, जैसे चार्वाक, बौद्ध, वैशेषिक, सांख्य आदि इसे स्वीकार नहीं करते। वेदांती एवं मीमांसक अवश्य इसे स्वतंत्र प्रमाण मानते हैं, किंतु वे इसका कुछ भिन्न अर्थ निकालते हैं। उपमान का अर्थ उपमान, इन दो शब्दों से बने उपमान का अर्थ है उपमा अर्थात सादृश्यता के आधार पर प्राप्त ज्ञान। वस्तुतः इस प्रमाण के द्वारा हम उस वस्तु का ज्ञान प्राप्त करते हैं जो यद्यपि हमारे लिए अज्ञात है, किंतु जिसके सदृश्य वस्तु हमें पहले से ज्ञात है। इसी सादृश्यता के आधार पर जब हम किसी नई वस्तु का ज्ञान प्राप्त करते हैं तो वह उपमान प्रमाण हुआ। उदाहरण, उपमान प्रमाण को एक उदाहरण द्वारा भली प्रकार समझा जा सकता है। मान लीजिए हमने कभी नीलगाय नहीं देखी, पर हमें मालूम है कि नीलगाय जंगल में रहने वाली गाय के सदृश्य कोई प्राणी है। अब यदि हम जंगल में गाय के सदृश्य कोई प्राणी देखते हैं तो हमें यह ज्ञात हो जाता है कि यह नीलगाय है। स्पष्ट है कि यहाँ नीलगाय का ज्ञान गाय के सादृश्य के कारण हुआ है, इसलिए इसे उपमान प्रमाण कहा गया है। गौतम की परिभाषा। महर्षि गौतम ने उपमान की निम्नलिखित परिभाषा दी है। प्रसिद्ध पदार्थों के समान धर्म से साध्य के साधन को उपमान प्रमाण कहा जाएगा। उपमान का महत्व जैसा कि हम प्रारंभ में लिख चुके हैं, अनेक दर्शनों ने उपमान की आलोचना की है। कोई इसे शब्द, कोई शब्द और प्रत्यक्ष तथा कोई कोई इसे अनुमान प्रमाण के अंतर्गत रखते हैं, किंतु न्यायिक इसका स्वतंत्र अस्तित्व मानते हैं। उनके अनुसार इसका अपना अलग ही महत्व है।
वात्सायन कहते हैं कि इसके द्वारा हम बहुत से अदृष्ट पदार्थों का ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। शब्द प्रमाण। शब्द प्रमाण न्याय दर्शन द्वारा प्रस्तुत चौथा प्रमाण है। यह भी उनके अनुसार प्रत्यक्ष, अनुमान एवं उपमान के समान एक स्वतंत्र प्रमाण है। इसे आप्त प्रमाण भी कहा जाता है। शब्द का अर्थ वैसे शब्द प्रमाण का अर्थ होता है किसी के शब्द या कथन को प्रमाण रूप में प्रस्तुत करना, किंतु यहाँ शब्द का मतलब किसी के भी द्वारा कहे गए कोई से भी शब्द नहीं है। न्याय दर्शन के अनुसार शब्द तभी प्रमाण बनते हैं जब वे यथार्थ, वास्तविक एवं विश्वास के योग्य हों। ऐसे ही वचन न्याय दर्शन में आप्तवचन कहे गए हैं तथा इन्हें व्यक्त करने वाला आप्त कहा गया है। गौतम ने इसी बात को शब्द प्रमाण की परिभाषा में कहा है। परिभाषा आप्तोपदेश शब्द अर्थात आप्त का उपदेश कथन ही शब्द प्रमाण है। यहाँ आप्त कोई पुरुष भी हो सकता है तथा कोई ग्रंथ भी, किंतु आप्त का अर्थ क्या है? आप्त का अर्थ, आप्त शब्द आप्त धातु से बना है जिसका अर्थ होता है प्राप्त करना अथवा पहुंचना। तो आप्त वह हुआ जो सत्य को प्राप्त कर चुका हो अथवा सत्य तक पहुंच चुका हो, अर्थात जो पुनर्तः विश्वसनीय हो। ऐसे व्यक्ति अथवा ग्रंथ द्वारा व्यक्त वचन ही आप्तवचन कहे जाते हैं। न्याय दार्शनिक कहते हैं कि ऐसे वचनों पर संदेह करने का कोई कारण नहीं होता, अतः ज्ञान प्राप्ति हेतु हम ऐसे वचनों को शब्द प्रमाण के रूप में ग्रहण कर सकते हैं। महत्व शब्द प्रमाण का महत्व भी कम नहीं है। ऐसे कई विषय होते हैं जिन्हें हमने नहीं देखा अथवा जिन्हें अनेक कारणों से देखना हमारे लिए संभव भी नहीं है, उनका ज्ञान शब्द प्रमाण द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। इसी तरह अनेक ऐसे धार्मिक सत्य होते हैं जिनकी अनुभूति हर कोई अपने आप नहीं कर सकता। ऐसे सत्यों से भी शब्द प्रमाण के द्वारा अवगत हुआ जा सकता है, अथवा और भी ऐसे ज्ञान जो प्रत्यक्ष, अनुमान तथा उपमान किसी भी साधन से गम्य नहीं है, इस प्रमाण के सहारे गम्य हो सकते हैं। शब्द प्रमाण के भेद। शब्द प्रमाण के दो प्रकार के भेद किए गए हैं। एक, दृष्टार्थ और अदृष्टार्थ। दो, लौकिक और वैदिक। एक, दृष्टार्थ अदृष्टार्थ। जिस शब्द प्रमाण द्वारा प्राप्त ज्ञान का हम प्रत्यक्ष अनुभव कर सकते हैं वह दृष्टार्थ प्रमाण है। जैसे यदि हमसे गुरुजी कहते हैं कि विश्व के चमत्कार के नाम से प्रसिद्ध पिरामिड मिन देश में स्थित हैं, तो यह दृष्टार्थ शब्द प्रमाण है क्योंकि हम मिन जाकर इनका प्रत्यक्ष कर सकते हैं। अदृष्टार्थ शब्द प्रमाण दृष्टार्थ के विपरीत हैं। यहाँ हमें जो ज्ञान मिलता है उसका प्रत्यक्ष संभव नहीं हो सकता, जैसे विश्व का सृष्टा ईश्वर है। धर्मग्रंथ द्वारा प्राप्त यह प्रमाण अदृष्ट शब्द प्रमाण कहा जाएगा क्योंकि हम विश्व का सृजन करते ईश्वर का प्रत्यक्ष नहीं कर सकते।
दो, लौकिक और वैदिक। वैदिक शब्द प्रमाण वेदों द्वारा प्रस्तुत प्रमाण हैं। भारतीय परंपरा में वैदिक शब्दों को पुनर्तः विश्वसनीय तथा पवित्र माना गया है, क्योंकि ये साक्षात ईश्वर की वाणी है। लौकिक शब्द प्रमाण मनुष्यों द्वारा दिए गए प्रमाण हैं। ये वैदिक के समान पुनर्तः सत्य होने का दावा नहीं कर सकते। है। आत्मा महत्व। न्याय दर्शन में आत्मतत्व अत्यंत महत्वपूर्ण तत्व है, क्योंकि इस तत्व के यथार्थ ज्ञान से ही मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। आत्मा प्रमेय है। प्रमाण द्वारा हम जिन पदार्थों के ज्ञान की प्राप्ति करते हैं उन्हें प्रमेय कहा जाता है। न्याय सूत्र में प्रमेय बारह बताए गए हैं। इनमें आत्मा प्रथम प्रमेय है। शेष ग्यारह प्रमेय हैं शरीर, इंद्रिय, अर्थ, बुद्धि, मन, प्रवृत्ति, दोष, प्रेत्यभाव, फल, दुख और मोक्ष। आत्मा का स्वरूप। न्याय दार्शनिक आत्मा को चैतन्य स्वरूप नहीं मानते, जैसा कि सांख्य एवं वेदांत दर्शन मानता है। नैयायिकों के अनुसार आत्मा स्वभावतः निर्गुण एवं निष्क्रिय है। देह और मन के संपर्क में आने पर उसमें चेतना की उत्पत्ति होती है। इस प्रकार चेतना आत्मा का स्वरूप नहीं वरन आगंतुक गुण। नैयायिक आत्मा को सत्स्वरूप अवश्य मानते हैं, जैसा कि सांख्य एवं वेदांत दार्शनिक भी मानते हैं। इसका तात्पर्य है कि आत्मा की सत्ता हमेशा बनी रहती है, वह अजर अमर तत्व है। मृत्यु के बाद केवल शरीर का नाश होता है। आत्मा अपने पूर्व कर्मानुसार पुनः देह धारण करती है और यह सिलसिला तब तक चलते रहता है जब तक कि आत्मा मोक्ष की प्राप्ति नहीं कर लेती। आत्मा के गुण। महर्षि गौतम न्याय सूत्र दो में आत्मा छह गुण बताते हैं: इच्छा, द्वेष, प्रयत्न, सुख, दैख और ज्ञान। एक, इच्छा। जिस वस्तु से पहले सुख मिला हो उसी वस्तु की प्राप्ति का विचार इच्छा कहलाता है। दो, द्वेष। जिस वस्तु से पहले कष्ट हो उस वस्तु को देखकर उससे बचने के विचार को द्वेष कहते हैं। तीन, प्रयत्न। डैक के कारणों को दूर करने एवं सुख के कारणों को प्राप्त करने वाले कार्य को प्रयत्न कहते हैं। चार, सुख। जो शरीर को कष्ट न दे, आराम दे, वह सुख है। पाँच, डैक। जिसकी प्राप्ति से शरीर को कष्ट हो वह डैक है। छह, ज्ञान। आत्मा या देह के अनुकूल पदार्थों को जानना ही ज्ञान है। आत्मा शरीर से भिन्न है। चार्वाक दार्शनिक चेतना को शरीर का ही गुण बताते हुए आत्मा का शरीर से पृथक अस्तित्व स्वीकार नहीं करते। नैयायिक इसका विरोध करते हैं। वे आत्मा को शरीरस्थ जरूर मानते हैं, किंतु उसका स्वतंत्र अस्तित्व भी मानते हैं। यदि आत्मा न हो तो इच्छा, प्रयत्न, सुख, डैक आदि गुणों का आश्रय कौन होगा?
शरीर को हम इनका आश्रय नहीं मान सकते, क्योंकि मृत शरीर में तो ये गुण नहीं रहते। इसका मतलब है कि आत्मा शरीर से पृथक है। आत्मा अनेक एवं विभु है। न्यायिक आत्मा को अनेक बताते हैं। हर शरीर के साथ एक अलग आत्मा लगी होती है। यदि ऐसा नहीं होता तो सबके अनुभव एक समान होते हैं, एक के सुख डैक सबके सुख डैक होते हैं। इससे सिद्ध होता है कि आत्मा अनेक हैं। सांख्य दार्शनिक भी कुछ ऐसे ही तर्कों के द्वारा आत्मा की अनेकता सिद्ध करते हैं, किंतु अद्वैत वेदांत आत्मा को एक ही मानता है। न्यायिक आत्मा को विभू कहते हैं। इसका अर्थ है कि आत्मा शरीर के अंग विशेष में केंद्रित नहीं है, सर्वव्यापक है। आत्मा के अस्तित्व सिद्धि प्रमाण। नैयायिकों ने आत्मा के अस्तित्व को सिद्ध करने हेतु अनेक प्रमाण दिए हैं। एक, ज्ञान की स्थिति। मनुष्य अपने जीवन में तरह तरह से ज्ञान प्राप्त करता है। यह सत्य है कि इंद्रियां उसके ज्ञान के निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान देती है, किंतु इंद्रियां तो भौतिक प्रकृति से उत्पन्न होती हैं, अतः इससे सिद्ध होता है कि इनके पीछे चेतन आत्मा है जो वस्तुतः ज्ञान की निर्मात्री है। यह आत्मा ही है जो इंद्रियों से प्राप्त ज्ञान का संश्लेषण करती है। इंद्रियों के नष्ट हो जाने के बाद भी उनसे प्राप्त ज्ञान, जैसे आंखों से देखे गए विभिन्न दृश्य बने रहते हैं। अतः इससे भी सिद्ध होता है कि आत्मा इंद्रियों से परे अपना अस्तित्व रखती है। आत्मा का अस्तित्व मन और बुद्धि के परे भी सिद्ध होता है। मन के द्वारा आत्मा मनन अथवा विचार करती है। यह परमाणुओं का बना है, अतः देह की भांति नश्वर है। बुद्धि भी आत्मा नहीं है, क्योंकि बुद्धि अस्थायी है, जबकि आत्मा को अवश्य स्थायी होना चाहिए। न्यायिक बुद्धि को आत्मा का गुण मानते हैं। दो, स्मृति का कारण। न्यायिक स्मृति के आधार पर भी आत्मा के अस्तित्व को सिद्ध करते हैं। पूर्व दृष्ट किसी पदार्थ को देखने पर यह अनुभूति कि हमने इसे पहले देखा है, स्मृति कहलाती है। यह स्मृति भी स्थायी आत्मा के कारण ही संभव हो पाती है। तीन, प्रत्यक्ष प्रमाण। नव्य न्यायिक आत्मा की सिद्धि के लिए प्रत्यक्ष प्रमाण प्रस्तुत करते हैं। वे इसे मानस प्रत्यक्ष गम्य कहते हैं। मैं हूँ, यह मानस प्रत्यक्ष आत्मा के अस्तित्व को सिद्ध करता है। मैं सुखी हूँ, मैं दुखी हूँ, मैं जानता हूँ आदि अनुभव भी सिद्ध करते हैं कि आत्मा प्रत्यक्ष का आधार है। ईश्वर। न्याय दर्शन की गिनती एक पुनर्तः आस्तिक दर्शन में होती है, क्योंकि वह वेदों की प्रामाणिकता के साथ साथ ईश्वर के अस्तित्व को भी स्वीकार करता है। न्यायिक ईश्वर के अस्तित्व को न केवल स्वीकार करते हैं वरन जोरदार तर्कों से उसके अस्तित्व की सिद्धि भी करते हैं। किंतु न्याय दर्शन की प्रारंभिक स्थिति ऐसी नहीं है। प्रारंभिक स्थिति से तात्पर्य गौतम के न्याय सूत्र से है। इसमें ईश्वर का उल्लेख अवश्य है, किंतु इतना कम है कि अनेक विद्वान उनके ईश्वरवादी होने पर संदेह करते हैं।
खैर, प्रारंभिक स्थिति जो भी रही हो, परवर्ती नैयायिकों, उद्योतकर, वाचस्पति मिश्र आदि ने ईश्वर को स्पष्ट रूप से स्वीकार किया है। उदयन तथा अन्नभट्ट तक पहुंचते पहुंचते ईश्वर के अस्तित्व की सिद्धि करना नैयायिकों का प्रिय कार्य बन गया। उदयन की न्याय कुसुमांजलि तो ईश्वर के अस्तित्व की सिद्धि हेतु दिए गए प्रमाणों का मानो पुलिंदा ही है जिसे उदयन ईश्वर को पुष्प के रूप में समर्पित करते हैं। न्याय दर्शन में हुए इस परिवर्तन का कारण वस्तुतः बौद्ध दर्शन है। बौद्ध दार्शनिक जैसे जैसे ईश्वर के अस्तित्व का खंडन करते जाते थे, वैसे वैसे न्यायिक उसके अस्तित्व के सिद्धि हेतु सक्रिय होते थे। इस संबंध में दोनों दर्शन के पंडितों में अनेक शास्त्रार्थों का उल्लेख भी मिलता है। ईश्वर का स्वरूप। न्याय दर्शन में आत्मा के दो भेद किए गए हैं, एक जीवात्मा, दो परमात्मा। इस तरह परमात्मा और जीवात्मा, ईश्वर और मनुष्य दोनों आत्मा ही है, किंतु दोनों की आत्मा में उतना ही अंतर है जितना जमीन और आसमान में होता है। जीवात्मा जहां अल्पज्ञ, अनित्य एवं बंधनग्रस्त है, वहां परमात्मा सर्वज्ञ, नित्य एवं स्वतंत्र है। परमात्मा जहां समस्त डहकों से परे आनंद मग्न रहता है, वहां जीवात्मा निरंतर डहकों के सागर में गोते लगाती रहती है। आप्त काम पूर्ण काम होने से ईश्वर को कर्म की आवश्यकता नहीं है, किंतु फिर भी वह विश्वकर्मा है। वह सृष्टि की उत्पत्ति, स्थिति तथा लय करता है, साथ ही जीवों को उनके कर्मों का समुचित फल देते हुए धर्म की व्यवस्थापना भी करता है। दूसरी ओर जीवात्मा की नियति केवल कर्म करना है। शुभ कर्मों के द्वारा वह मोक्ष की प्राप्ति कर सकती है, किंतु अपने कर्मों के फल प्राप्ति हेतु जीव अंततः ईश्वर का मुखापेक्षी होती है। ईश्वर के षडैश्वर्य न्याय दर्शन में ईश्वर को षडैश्वर्य संपन्न कहा गया है, अर्थात ईश्वर छह प्रकार के ऐश्वर्यों से युक्त है। ये छह ऐश्वर्य हैं: आधिपत्य, वीर्य, यश, श्री, ज्ञान और वैराग्य। ईश्वर में ये षडैश्वर्य पूर्ण एवं अखंड रूप से विद्यमान है। इनसे संपन्न होने के कारण ही ईश्वर पुरुष विशेष कहा जाता है। ईश्वर की सिद्धि न्यायिक ईश्वर की सत्ता को सत्य बतलाते हैं, किंतु कोई भी सत्ता तभी सत्य स्वीकार की जा सकती है जब उसे प्रमाणों द्वारा सत्य सिद्ध किया जा सके। प्रमाण ही तो वे दीपक हैं जो हमें सत्य का दर्शन कराते हैं। स्वयं न्यायिक प्रमाण गम्य को ही सत्य स्वीकार करते हैं, चाहे प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान, शब्द में से किसी एक प्रमाण द्वारा गम्य हो अथवा एक से अधिक द्वारा गम्य हो। न्यायिक ईश्वर की सत्ता सिद्धि हेतु अनेक प्रमाण देते हैं। ईश्वर की असिद्धि हेतु पूर्व पक्ष द्वारा प्रस्तुत तर्क। किंतु नैयायिकों के इस संबंध में प्रस्तुत प्रमाणों का उल्लेख करने के पूर्व हम पूर्वपक्षियों अनिश्वरवादियों के तर्कों को देखेंगे जो वे ईश्वर को प्रत्यक्ष आदि द्वारा असिद्ध बताने हेतु प्रस्तुत करते हैं। एक, ईश्वर प्रत्यक्ष द्वारा सिद्ध नहीं किया जा सकता क्योंकि वह रूपादि गुणों से रहित होने के कारण प्रत्यक्ष का विषय है।
दो, ईश्वर अनुमान द्वारा भी सिद्ध नहीं किया जा सकता क्योंकि ईश्वर का कोई व्याप्त लिंग हेतु नहीं है। तीन, ईश्वर उपमान द्वारा भी सिद्ध नहीं किया जा सकता क्योंकि ईश्वर के सदृश्य कोई नहीं है। चार, शब्द प्रमाण ईश्वर का अस्तित्व इसलिए सिद्ध नहीं कर सकते क्योंकि इस हेतु शब्द प्रमाण दोषपूर्ण है। शब्द प्रमाण अर्थात वेद को लेकर आलोचक प्रश्न करते हैं कि वेद नित्य है अथवा अनित्य है। वेद नित्य नहीं माने जा सकते क्योंकि वे वर्ण समूह हैं और वर्ण उच्चरित होने के कारण प्रध्वंसी नष्ट होने वाले हैं। इस प्रकार प्रध्वंसी वर्ण समूह वाले वेद नित्य कैसे कहे जा सकते हैं? अब वेद यदि अनित्य हैं तो वे नित्य ईश्वर को प्रमाणित कैसे कर सकते हैं? चारों प्रमाणों पर न्याय का विचार। प्रसिद्ध न्यायिक उदयन पूर्व पक्षियों की इस आपत्ति के विरोध में चारों प्रमाणों पर इस प्रकार विचार करते हैं। एक, प्रत्यक्ष उदयन कहते हैं कि यद्यपि यह सत्य है कि ईश्वर प्रत्यक्ष नहीं दिखाई देता, किंतु इससे ईश्वर असिद्ध नहीं होता है। वस्तुतः हमें उसी पदार्थ को प्रत्यक्ष गम्य न होने पर असिद्ध मानना चाहिए जिसका साधारणतः प्रत्यक्ष होता हो। जो पदार्थ इंद्रियों की पकड़ में ही न आए, उन्हें असत तो नहीं कहा जा सकता। अधिक से अधिक यह कहा जा सकता है कि ईश्वर की सिद्धि प्रत्यक्ष से नहीं होती। अनुमान अनुमान प्रमाण ईश्वर के अस्तित्व को न तो सिद्ध करता है न ही असिद्ध ठहराता है। उपमान ईश्वर के अस्तित्व के संदर्भ में उपमान की चर्चा व्यर्थ है, क्योंकि उपमान को पदार्थ के अस्तित्व अथवा अभाव से कोई प्रयोजन नहीं है। शब्द शब्द प्रमाण ईश्वर के अस्तित्व के पक्ष में है। ईश्वर की सत्ता सिद्धि हेतु तर्क। उदयन ने कुसुमांजलि में ईश्वर की सत्ता सिद्धि हेतु दो पंक्तियों का श्लोक लिखा है जिसमें इस हेतु कुछ प्रमाण हैं। इसमें मुख्यतः अनुमान और शब्द प्रमाणों का सहारा लिया गया है। श्लोक है कार्ययोजन पदात् प्रत्ययतः श्रुतेः वाक्यात् संख्या विशेषात् साध्यो विश्वविद्व्ययः। दो एक रूपी कार्य का कर्ता होने से ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध होता है। न्याय दर्शन में जड़ परमाणुओं को जगत का उपादान कारण माना गया है, किंतु ये स्वयं जगत का निर्माण नहीं कर सकते। जिस प्रकार मिट्टी स्वयं घड़े के रूप में परिणत नहीं होती, इस हेतु चेतन कुम्हार की आवश्यकता होती है, इसी प्रकार जड़ परमाणुओं को भी जगत के निर्माण के लिए चेतन सत्ता की आवश्यकता होती है। किंतु इस सत्ता की चेतना असीम होनी चाहिए, अन्यथा इसे परमाणु जैसी सूक्ष्म सत्ता का ज्ञान कैसे हो सकता है। साथ ही उसमें इस कार्य हेतु इच्छा एवं शक्ति भी होनी चाहिए। जीवात्माएं सीमाबद्ध होने के कारण यह कार्य नहीं कर सकती। मुक्ताएं अवश्य सीमाबद्ध नहीं होती, किंतु वे निष्क्रिय होती हैं। तब यह कार्य केवल सर्वशक्तिमान, सर्वज्ञ ईश्वर ही कर सकता है। अतः जगत रूपी कार्य के कारण के रूप में ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध होता है।
दो, जीवात्माओं को उनके कर्मानुसार फल दिलवाने वाले आयोजनकर्ता के रूप में ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध होता है। न्याय दर्शन में यह माना गया है कि मनुष्य को प्रत्येक कर्म का फल अवश्य ही मिलता है। अच्छे कर्म अर्थात पुण्य कर्मों का सुख के रूप में तथा बुरे कर्म अर्थात पाप कर्मों का डेक के रूप में। इसीलिए संसार में मनुष्यों का भाग्य अलग अलग दिखाई देता है। वस्तुतः हम जो भी कार्य करते हैं, वे तो नष्ट हो जाते हैं, उनके संस्कार नष्ट नहीं होते, अदृष्ट रूप से बने रहते हैं। ये समय पाकर उसी तरह फल देते हैं जिस तरह मिट्टी में बोया गया बीज समय पाकर फल देता है। हमारे अच्छे बुरे कर्मों के फल का भंडारण जहाँ होता है, उसे न्यायिक अदृष्ट कहते हैं। इस तरह अदृष्ट हमारे कर्मों से उत्पन्न शक्ति है, किंतु अदृष्ट एक जड़ शक्ति है। उसके लिए जीवों के हेतु फल प्राप्ति की व्यवस्था करना असंभव है। यह व्यवस्था तो केवल सर्वज्ञ एवं सर्वशक्तिमान ईश्वर ही कर सकता है। यहाँ प्रश्न किया जा सकता है कि जीवात्मा भी तो यह कार्य कर सकती है, क्योंकि वह भी चेतन है। उत्तर में हम कह सकते हैं कि वह सर्वज्ञ एवं सर्वशक्तिमान तो नहीं है, जो हमारे अदृष्ट को ठीक ठीक जानती हो तथा अदृष्ट के अनुसार हमें फल ग्रहण करने के लिए बाध्य कर सकने का सामर्थ्य रखती हो। इस तरह परमात्मा जीवात्माओं के अदृष्ट का आयोजनकर्ता होने से सिद्ध है। तीन धृत्यादय अर्थात जगत के धारक के रूप में परमात्मा का अस्तित्व सिद्ध होता है। न्यायिक कहते हैं कि यह अनंत गुरुभूत ब्रह्मांड निराधार नहीं रह सकता। निराधार होने से इसका पतन अवश्यंभावी है, अतः इसके धारक के रूप में अखंड शक्तिवान परमेश्वर की सत्ता को स्वीकार करना आवश्यक है। फोर पदों के प्रस्तुतकर्ता के रूप में भी ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध होता है। न्यायिक कहते हैं कि विभिन्न पदों नामों से हमें विभिन्न वस्तुओं का बोध होता है, जैसे पट कपड़ा कहने पर हमें ऐसी वस्तु का बोध होता है जो ताना बाना के रूप में गूंथे हुए तंतुओं से बनी हो। नैयायिकों का विचार है कि इस व्यवहार को जन्म देने वाला अल्पज्ञ जीव नहीं हो सकता। यह कार्य सर्वज्ञ परमात्मा का ही है। पांच प्रत्ययतः अर्थात वेदों के रचयिता के रूप में ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध होता है। न्यायिक मानते हैं कि जिस तरह आयुर्वेद शास्त्र, रामायण, महाभारत आदि ग्रंथों के प्रणेता अस्तित्ववान थे, उसी तरह वेदों का प्रणेता भी अस्तित्ववान होना चाहिए। किंतु अभ्रांत भ्रांति रहित प्रामाणिक एवं आप्त वाक्यों से भरपूर वेदों का रचयिता कोई अल्पज्ञ जीव नहीं हो सकता। उसे अवश्य ही सर्वज्ञ तथा आप्त पुरुष होना चाहिए। यह गुण एकमात्र परमात्मा में है, अतः परमात्मा का अस्तित्व अवश्य है।
छह। श्रुते अर्थात श्रुति वेदादि भी ईश्वर के अस्तित्व को सिद्ध करती है। न्यायिक कहते हैं कि श्रुतियां यथा वेद, उपनिषद, गीता आदि ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार करते हैं, अतः ईश्वर है। सात। वाक्यों के रचयिता के रूप में ईश्वर का अस्तित्व सिद्ध होता है। वस्तुतः विषय के साथ शब्द का जो नित्य संबंध विद्यमान है, उस संबंध को स्थापित करने के लिए वाक विधि तथा विभिन्न कला विधि का एक आदि कर्ता अवश्य होना चाहिए। यह आदि कर्ता ही सर्वज्ञ ईश्वर है। आठ। संख्या विशेषात अर्थात संख्या से भी ईश्वर की सिद्धि होती है। न्याय दार्शनिक परमाणुओं के संयोग से सृष्टि रचना की बात करते हैं। दो परमाणु का संयोग द्वयणुक युग्म तथा तीन द्वयणुक का संयोग त्रयणुक कहलाता है। यही पदार्थों की सृष्टि का क्रम है, किंतु इन संख्याओं में से केवल एक को हम प्रत्यक्ष गम्य कह सकते हैं, अन्य सब अवश्य मानसिक प्रत्यय हैं। यहाँ प्रश्न उठता है कि ये किसके मनस के प्रत्यय हैं। सृष्टि के समय जीवात्माएं अचेतन रहती हैं, अतः ये अवश्य ही किसी सर्वज्ञ सत्ता पर निर्भर होंगे और उसी के द्वारा बनाए गए होंगे। यह सत्ता ईश्वर की ही हो सकती है। समालोचना। एक। जगत को केवल निमित्त कारण मानने में दोष उदयन द्वारा प्रस्तुत प्रारंभिक प्रमाण जगत के कारण के रूप में ईश्वर की सत्ता सिद्ध करते हैं। इन तर्कों में ईश्वर को जगत का केवल निमित्त कारण बतलाया गया है, उपादान कारण जड़ परमाणु है, किंतु ऐसी स्थिति में ईश्वर की असीमता समाप्त होती है, न ही वह स्वतंत्र रह जाता है। एक सामान्य कुम्हार से ईश्वर की तुलना करना, जो घड़े के निर्माण के लिए मिट्टी पर निर्भर रहता हो, ईश्वर की महत्ता को निश्चित ही कम करता है। दो। अन्योन्याश्रय दोष उदयन के अंतिम प्रमाणों में अन्योन्याश्रय का दोष है। इनमें एक ओर तो वेद जैसे अभ्रांत ग्रंथों के रचयिता के रूप में ईश्वर को सिद्ध किया गया है, दूसरी ओर वेदों के आधार पर अर्थात वेदों में ईश्वर को स्वीकार किया गया है, इस आधार पर ईश्वर की सत्ता सिद्ध की गई है। इस प्रकार ये तर्क अन्योन्याश्रय के दोष से ग्रस्त हैं। तीन। प्रयोजन बतलाने में असमर्थता का दोष न्यायिक यह तो कहते हैं कि ईश्वर ने जगत का निर्माण किया, पर क्यों किया, इस प्रश्न का वे समुचित समाधान नहीं करते। वे कहते हैं कि करुणावश परमात्मा ने जगत बनाया, किंतु तब फिर संसार में इतने दुखी जन क्यों हैं? न्यायिक मनुष्य के सुख दुख का कारण अदृष्ट को मानते हैं। ऐसी स्थिति में तो ईश्वर की भूमिका नगण्य हो जाती है। चार। ईश्वर अनावश्यक आलोचकों का मत है कि न्याय दर्शन में ईश्वर वस्तुतः अनावश्यक तत्व है। मोक्ष प्राप्ति हेतु भी ईश्वर आवश्यक नहीं है। न्यायिक स्वयं स्वीकार करते हैं कि जीवात्मा तत्वज्ञान से आत्मसाक्षात्कार कर मोक्ष की प्राप्ति करती है। योजक चिन्ह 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 योजक चिन्ह। वैशेषिक दर्शन। वैशेषिक दर्शन के प्रवर्तक महर्षि कणाद माने जाते हैं। कहते हैं कि ये बड़े संतोषी थे। इतने की खेतों से चुने गए अनाज के कणों के आधार पर जीवनयापन करते थे। संभवतः इसीलिए वे कणाद कहे गए। उनका असली नाम उलूक बताया जाता है। इसी नाम के कारण उनका दर्शन औलूक्य दर्शन कहा गया है। विशेष को एक पदार्थ मानने के कारण इसे वैशेषिक कहा गया। कुछ यह भी कहते हैं कि पदार्थों के विशेषत्व को महत्व देने के कारण यह वैशेषिक कहा गया। कुछ का कहना है कि सांख्य आदि दर्शनों से विशिष्ट होने के कारण यह वैशेषिक कहलाया। पदार्थ। सामान्यतया पदार्थ से हमारा तात्पर्य भौतिक पदार्थ से होता है, किंतु वैशेषिक दर्शन के पदार्थ में भौतिक पदार्थ के अतिरिक्त भी बहुत कुछ आता है। इसमें दृश्य, अदृश्य, भौतिक, अभौतिक, इस तरह चराचर सारा जगत यहाँ तक कि गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, संबंध और अभाव तक आ जाते हैं। वैशेषिक दर्शन में पदार्थ का अर्थ है वह जिसका अर्थ शब्द पद के द्वारा प्रकाशित किया जा सके, अर्थात जिसे पद नाम दिया जा सके। यही इसका शाब्दिक अर्थ भी है। पद अर्थ पदार्थ, पदस्य अर्थ पदार्थ। निश्चय ही इस परिभाषा के अनुसार पदार्थ अति व्यापक पद है। इसमें वह सब कुछ आ जाता है जिसे हम नाम दे सकते हैं। हम अनगिनत वस्तुओं को नाम दे सकते हैं, अतः पदार्थ भी अनगिनत हुए। पदार्थ के प्रकार। वैशेषिक दर्शन में इन अनगिनत पदार्थों को सात मुख्य कोटियों में रखा गया है, अर्थात पदार्थ के सात प्रकार बताए गए हैं। एक द्रव्य, दो गुण, तीन कर्म, चार सामान्य, पाँच विशेष, छह समवाय, सात अभाव। उल्लेखनीय है कि वैशेषिक सूत्र में इनमें से केवल प्रथम छह अर्थों का उल्लेख है, अंतिम अभाव का नहीं। इसे बाद में जोड़ा गया है। वैशेषिक दर्शन में द्रव्य आदि ये छह पदार्थ भाव पदार्थ कहे गए हैं। द्रव्य। सप्त पदार्थों में सबसे प्रथम द्रव्य कहा गया है। वस्तुतः इसके बिना गुण और कर्म अस्तित्व रख ही नहीं सकते। शक्कर न हो तो मिठास कहाँ रहेगी या हाथ न हो तो लिखने की क्रिया कैसे संभव होगी। इसीलिए वैशेषिक दर्शन कहता है कि द्रव्य वह है जो और क्रिया का आधार है, उनका आश्रय स्थल है। वैशेषिक सूत्र में द्रव्य को अपने सावयव कार्यों का समवायि कारण भी कहा गया है। समवाय कारण किसे कहते हैं, इसे हम एक उदाहरण द्वारा समझेंगे।
जैसे कपड़ा पट एक द्रव्य है। कपड़े के निर्माण में प्रयुक्त तंतु इसके अवयव हैं। कपड़ा इन्हीं तंतुओं से मिलकर बना है। तंतु के नष्ट होने पर कपड़ा भी नष्ट हो जाता है। इस तरह तंतु कपड़े का नित्य कारण है। इसे ही समवायी कारण कहते हैं। इस तरह द्रव्य वह है जो गुण और क्रिया का आधार हो तथा अपने अवयवों का समवायी कारण हो। क्रियागुणवत समवायी कारण मिति द्रव्यलक्षणम वैशेषिक सूत्र एक जनवरी पंद्रह। द्रव्य के प्रकार द्रव्य नौ प्रकार के हैं। एक पृथ्वी, दो जल, तीन तेज, चार वायु, पाँच आकाश, छह काल, सात एट आत्मा, नौ मन। इनमें से प्रथम चार पृथ्वी, जल, तेज, वायु अनित्य द्रव्य कहे गए हैं। अंतिम पांच आकाश, काल, दिक, आत्मा और मन नित्य द्रव्य कहे गए हैं। वैसे प्रथम चार परमाणु रूप से नित्य ही हैं। अनित्य द्रव्य अपने से भिन्न किसी अन्य कारण से उत्पन्न होते हैं तथा नष्ट होते हैं। इसके विपरीत नित्य द्रव्य नित्य, स्वतंत्र तथा निरपेक्ष होते हैं। इन नित्य और अनित्य नौ द्रव्यों में समस्त शरीरी तथा अशरीरी वस्तुओं का समावेश हो जाता है। ऊपर हमने द्रव्य की परिभाषा में लिखा है कि द्रव्य गुण और कर्म आधार हैं, अर्थात द्रव्य गुण और कर्म से युक्त होते हैं, किंतु सभी द्रव्यों में गुण और कर्म दोनों नहीं होते। वस्तुतः इन नौ द्रव्यों में कुछ असीम हैं, कुछ ससीम। ससीम द्रव्यों में तो गुण तथा कर्म दोनों होते हैं, किंतु असीम में कर्म का अभाव रहता है। वस्तुतः कर्म के लिए दिक की जरूरत पड़ती है, जबकि असीम द्रव्य दिकहीन होने के कारण ही असीम कहे जाते हैं। द्रव्यों का चेतन और अचेतन इन दो भागों में भी वर्गीकरण किया गया है। चेतन द्रव्य में एकमात्र आत्मा है, जबकि अचेतन में शेष आठ है। आगे हम और नौ द्रव्यों का संक्षिप्त परिचय प्राप्त करेंगे। पृथ्वी आदि पंचमहाभूत प्रथम पांच द्रव्य अर्थात पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आकाश को पंचमहाभूत कहा गया है। समस्त भौतिक जगत के मूल में ये पंचमहाभूत ही कार्यरत रहते हैं। महाभूतों का यह वर्गीकरण वैशेषिक दर्शन में ज्ञानात्मक आधार पर किया गया है। हमारी पंचज्ञानेंद्रियां हमें इनका ज्ञान देती हैं। पांचों इंद्रियां द्रव्य के अलग अलग गुणों को पकड़ती हैं। एक पृथ्वी अर्थ पृथ्वी का लक्षण बतलाते हुए वैशेषिक सूत्र में महर्षि कणाद कहते हैं, रूप रस गंध स्पर्शुति पृथ्वी, अर्थात पृथ्वी रूप, रस, स्पर्श और गंध, इन चार गुणों से युक्त है। किंतु आगे के सूत्र में स्पष्ट किया गया कि पृथ्वी का विशेष गुण गंध है। वस्तुतः पृथ्वी में गंध ही ऐसा गुण है जो उसे अन्य द्रव्यों से अलग करता है। यहाँ प्रश्न उठता है कि अन्य वस्तुओं यथा जल, वायु आदि में भी तो कई बार हमें गंध का अनुभव होता है। उत्तर में वैशेषिक दर्शन कहता है कि इनमें जब पृथ्वी का अंश घुल मिल जाता है तभी गंध का गुण आता है। जैसे गंदला पानी इसीलिए महकता है क्योंकि उसमें पृथ्वी का अंश सम्मिलित रहता है।
वायु भी तभी महकती है जब वह पृथ्वी से उत्पन्न फूल आदि की महक लेकर बहती है, अर्थात पृथ्वी के कणों के कारण ही सुगंध का साम्राज्य है। दो। जल वाटर वैशेषिक सूत्र के अनुसार रूप रस स्पर्शवत्य आपो द्रवाः स्निग्धा अर्थात रूप, रस और स्पर्श ये जल के गुण हैं। वैसे जल का विशेष गुण रस बताया गया है। इसका स्वाभाविक रूप शुक्ल, स्वाभाविक रस मधुर और स्वाभाविक स्पर्श शीतल है। यदि जल इसके विपरीत है तो इसका मतलब है कि उसमें अन्य भूतों के गुण मिले हुए हैं। जैसे यदि जल गर्म है तो इसका मतलब है कि तेज का गुण उसमें आ गया है। तीन। तेज फायर तेज के विषय में कहा गया है तेजो रूप स्पर्शवत, अर्थात तेज अग्नि में रूप और स्पर्श का गुण है। वैसे तेज का विशेष गुण रूप है। तेज का रूप शुक्ल और स्पर्श उष्ण होता है। चार। वायु एयर वायु के विषय में कणाद कहते हैं स्पर्शवान वायु, अर्थात वायु स्पर्श के गुण वाली है। वायु में रूप नहीं होता इसलिए वह दिखाई नहीं देती, न उसमें गंध रस होता है। इस तरह इसमें एक ही गुण होता है स्पर्शी स्पर्श से ही हम उसका अनुमान करते हैं। अन्य तीन भूतों के समान इसका प्रत्यक्ष नहीं होता। वायु के चलने पर तृण या धूल के ऊपर उठने पर ही उसका अनुमान होता है। पाँच। आकाश ईथर आकाश के बारे में कहा गया है ते आकाशे न विद्यते, अर्थात रूप, रस, गंध और स्पर्श ये गुण आकाश में नहीं रहते। तब कौन सा गुण रहता है? आकाश का गुण है शब्द। शब्द पृथ्वी, जल, तेज, वायु का गुण नहीं है, अतः मानना पड़ेगा कि यह आकाश का गुण है। आकाश नित्य, विभु एवं सर्वव्यापक है। इसका प्रत्यक्ष संभव नहीं है, किंतु अनुमान से इसके अस्तित्व की सिद्धि होती है। यह वायु के समान नित्य है। अन्य भूतों से इसकी विशेषता यह है कि यह अविभाज्य है। जैसे अन्य भूत परमाणु रूप में भी रहते हैं, यह परमाणु रूप में नहीं रहता। अन्य भूत परमाणु रूप में नित्य तथा कार्य रूप में अनित्य होते हैं। परमाणुओं तथा अन्य द्रव्यों की भिन्न भिन्न मिलावट से संसार के पदार्थ बनते हैं। दिक और काल स्पेस एंड टाइम पंचभूतों के पश्चात वैशेषिक दर्शन में जिन दो द्रव्यों की चर्चा की गई है वे हैं दिक और काल। ये दोनों ही आकाश के समान अगोचर, एक, नित्य तथा सर्वव्यापी हैं। इनका ज्ञान हमें अनुमान से होता है, ये प्रत्यक्ष गम्य नहीं है। वैशेषिक सूत्र में काल का लक्षण बताया गया है। पहले और बाद, एक साथ, देर और शीघ्रता आदि काल के लक्षण हैं। भूत, भविष्य और वर्तमान ये तीन अलग अलग काल नहीं, वरन एक ही काल के अलग अलग विभाग हैं। काल एक ही है। डॉक्टर दासगुप्ता वैशेषिक दर्शन के काल की व्याख्या में लिखते हैं, काल वह है जो युवाजनों को यौवन की भावना प्रदान करता है, जो समकालीनता और त्वरा की कल्पना उत्पन्न करता है।
दिक देश के विषय में कणाद लिखते हैं, यह इधर है, वह उधर है, यह दिक का लक्षण है। वैसे तो काल के समान दिक भी एक एवं अखंड है, किंतु सूर्य की गति के आधार पर सुविधा के लिए दिक के उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम आदि दस भेद किए गए हैं। यह प्रत्यक्ष गम्य नहीं है, अनुमान गम्य अवश्य है। सृष्टि में वस्तुएँ काल के कारण गति करती हैं, जबकि देश के कारण परस्पर संबद्ध रहती है। आत्मा एवं मन, सोल एंड माइंड। वैशेषिक दर्शन में पंचभूतों तथा देश काल के पश्चात नव द्रव्यों के शेष दो द्रव्य बचते हैं, आत्मा और मन। ये दोनों ही शरीर बद्ध होते हुए भी शरीर से पृथक नित्य द्रव्य हैं। यूँ तो आत्मा स्वरूपतः निर्गुण, निष्क्रिय, मुक्त, शुद्ध है, किंतु शरीर और मन के संपर्क में आकर यह सगुण और सक्रिय हो जाती है। चेतना आत्मा का स्वाभाविक नहीं, आगंतुक गुण है। चेतना को आगंतुक गुण मानने के कारण वैशेषिक दर्शन मुक्तावस्था को वेदांत दर्शन के विपरीत अचेतन अवस्था कहता है। उल्लेख है कि वेदांत दर्शन में आत्मा चित स्वरूप है। आत्मा की अनेकता वैशेषिक दर्शन आत्मा को अनेक कहता है। जितने शरीर उतनी आत्माएँ। यहाँ भी वेदांत दर्शन से विरोध स्पष्ट है, जो आत्मा को एक मानता है। वैशेषिक दर्शन में इसकी अनेकता की सिद्धि के लिए अनेक तर्क दिए गए हैं और इस संसार में लोक व्यवहार से आत्मा की अनेकता स्पष्ट सिद्ध होती है। यहाँ कोई सुखी है, कोई दुखी है, कोई ज्ञानी है, कोई अज्ञानी है। यदि आत्मा एक ही होती तो अलग अलग व्यक्तियों के अलग अलग अनुभव संभव नहीं थे। ब यदि आत्मा एक ही होती तो एक के जन्म या मोक्ष से दूसरे का जन्म या मोक्ष संभव हो जाता, किंतु ऐसा देखा नहीं जाता है। इससे सिद्ध होता है कि आत्मा अनेक हैं। उल्लेखनीय है कि सांख्य दर्शन में भी पुरुष की अनेकता की सिद्धि हेतु ये तर्क दिए गए हैं। आत्मा के अस्तित्व की सिद्धि। वैशेषिक दर्शन में आत्मा के अस्तित्व की सिद्धि के लिए निम्नलिखित तर्क दिए गए हैं। अ अप्रत्यय अर्थात मैं हूँ, यह ज्ञान आत्मा के अस्तित्व को बताता है, शरीर के अस्तित्व को नहीं। सांसारिक मनुष्य व्यवहार में जो मैं शब्द का प्रयोग करता है उसका लक्ष्य आत्मा के सिवाय अन्य नहीं। ब जैसे रथ के व्यापार से गमन से रथ के भीतर सारथी रूप चेतन पदार्थ का अनुमान होता है, वैसे ही शरीर के भीतर चेतना के अनुमान से आत्मा की उपस्थिति सिद्ध होती है। स श्वास लेने और छोड़ने प्राणायाम से शरीर फूलता है एवं संकुचित होता है। इससे सिद्ध होता है कि यह व्यापार किसी चेतन सत्ता का है। यही आत्मा है। द पलक का खोलना बंद करना, निमेषोन्मेष भी किसी चेतन तत्व की उपस्थिति सिद्ध करते हैं। ई शरीर में जीवन का होना भी आत्मतत्व की उपस्थिति का प्रमाण है। ई मन की गति भी बिना आत्मा की प्रेरणा के संभव नहीं है।
फ इंद्रियों के विकास रूप सुख डेक इच्छा आदि का कोई न कोई आश्रय होना चाहिए। यह आश्रय चेतन आत्मा ही हो सकता है। मन आत्मा के समान मन को भी वैशेषिक दर्शन में अनेक कहा गया है। प्रत्येक जीव के साथ एक मन होता है जो आत्मा का सहायक होता है। वस्तुतः आत्मा को समस्त प्रकार का ज्ञान इसी मन की सहायता से ही होता है। आत्मा, इंद्रिय तथा बाह्य विषयों के रहने पर भी हमें ज्ञान की प्राप्ति तब तक नहीं हो सकती जब तक कि आत्मा के सहायक के रूप में मन उपस्थित न हो। आत्मा मन की सहायता से अंतर और बाह्य दोनों जगत का ज्ञान प्राप्त करती है। वैशेषिक दर्शन में सुख डैक का ज्ञान प्राप्त कराने वाला मन एकमात्र अंतर इंद्रिय माना गया है। वस्तुतः सुख आदि के प्रत्यक्ष ज्ञान के साधन अंतःकरण को मन कहते हैं। यह मन की परिभाषा दी गई है। मन अनुरूप कहा गया है, इसलिए एक बार में यह एक ही इंद्रिय के साथ संबद्ध होता है। वैशेषिक दर्शन में मन को अचेतन कहा है क्योंकि यह ज्ञान का साधन है, कर्ता नहीं। कर्ता आत्मा है जो चेतन है। यदि मन को भी चेतन माने तो शरीर में दो चेतन तत्व हो जाएंगे जिससे कार्य संचालन में बाधा होगी, अतः मन अचेतन सिद्ध होता है। गुण। किसी भी द्रव्य का परिचय हम सामान्यतया उसके गुणों के माध्यम से ही करते हैं। सामान्यतया हम किसी द्रव्य के गुणों को उसकी विशेषताएं कहते हैं, स्वतंत्र पदार्थ नहीं। किंतु वैशेषिक दर्शन में गुण को भी एक पदार्थ कहा गया है, पर यह ऐसा पदार्थ है जो अपना स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रखता। यह हमेशा द्रव्य के साथ जुड़ा रहता है, उसके आश्रय में रहता है। वैशेषिकर सूत्र में जो गुण की परिभाषा दी गई है, उससे इसकी निम्नलिखित विशेषताएं प्रकट होती हैं। द्रव्याश्रय गुणवान संयोग विभगेश्वकारणमर्पेक्षेति गुण लक्षणम एक जनवरी सोलह। अद्रव्याश्रयी गुण, जैसा कि हम अभी देख चुके हैं, द्रव्याश्रयी अर्थात द्रव्य पर आश्रित रहता है। वह अगुणवान गुण अगुणवान होते हैं अर्थात इसके कोई गुण नहीं होते, जैसे द्रव्य के होते हैं। सत संयोग वियोग अकारण अर्थात गुण द्रव्य के संयोग मिलने अथवा वियोग अलग होने का कारण नहीं है। वस्तुतः इसका कारण कर्म है, कर्म के कारण ही वस्तुएं मिलती और अलग होती हैं। द अनपेक्ष गुण द्रव्य पर आश्रित तो अवश्य रहता, किंतु कर्म के समान वह द्रव्य में सक्रिय नहीं होता, वरन वह निष्क्रिय होकर रहता है, इसीलिए उसे अनपेक्ष कहा गया है। गुणों के भेद वैशेषिक दर्शन में गुण चौबीस प्रकार के बताए गए हैं। एक रूप, दो रस, तीन गंध, चार स्पर्श, पांच संख्या, छह परिमाण, सात पृथकत्व, आठ संयोग, नौ वियोग, दस दूरी, ग्यारह समीपता, बारह बुद्धि, तेरह सुख, चौदह डैक, पंद्रह इच्छा, सोलह द्वेष, सत्रह प्रयत्न, अठारह गुरुत्व, उन्नीस द्रवत्व, बीस स्नेह, इक्कीस संस्कार, बाईस धर्म, तेईस अधर्म, चौबीस शब्द। कर्म। वैशेषिक दर्शन में सात पदार्थों की श्रृंखला का तीसरा पदार्थ कर्म है, जो गुण के समान ही अपना स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रखता बल्कि द्रव्य पर ही आश्रित रहता है।
किंतु गुण और कर्म में अंतर यह है कि गुण द्रव्य का स्वाभाविक धर्म है, इसीलिए वह सदैव द्रव्य में उपस्थित रहता है, जबकि कर्म प्रयत्नपूर्वक द्रव्य में कुछ समय के लिए प्रकट होता है। इसे हम यूँ भी कह सकते हैं कि गुण द्रव्य का स्थायी स्वरूप है, जबकि कर्म क्षणिक स्वरूप है। जैसे गुरुत्व शरीर का एक गुण है जो सदैव शरीर के साथ लगा रहता है, जबकि गिरना शरीर से लगी एक क्रिया है जो किसी क्षण हो सकती है। शरीर किसी क्षण इस क्रिया से विरत भी हो सकता है, पर गुरुत्व से कभी विरत नहीं हो सकता। कर्म को गति भी कहा गया है। यही द्रव्य के संयोग और विभाग का कारण होता है। उल्लेखनीय है कि सभी द्रव्यों में कर्म नहीं रहता। यह केवल मूर्त द्रव्यों यथा पृथ्वी, जल, तेज, वायु और मन में ही रहता है। सर्वव्यापी द्रव्य यथा आकाश, दिक, काल और आत्मा में इसका होना संभव नहीं है, क्योंकि ये एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं जाते हैं। कर्म के प्रकार। वैशेषिक सूत्र में कर्म के पांच प्रकार बताए गए हैं। और उत्क्षेपणम अर्थात ऊपर जाना, ब अवक्षेपणम अर्थात नीचे जाना, स आकुंचनम अर्थात सिकुड़ना, द प्रसारणम अर्थात फैलना, ई गमनम अर्थात चलना। सामान्यतया द्रव्यों में हम इन कर्मों को प्रत्यक्ष घटित होते देख सकते हैं कि किंतु प्रत्येक द्रव्य में नहीं। जैसे मन की गति का प्रत्यक्ष ज्ञान हमें नहीं होता। सामान्य। इस संसार में हमें असंख्य पदार्थ दृष्टिगोचर होते हैं। इस असंख्य पदार्थों में कुछ एक दूसरे से सर्वथा भिन्न तो कुछ एक दूसरे से समानता लिए हुए दिखाई देते हैं। पदार्थों में समानता का यह गुण ही उन्हें एक कोटि में लाता है। जैसे राम, श्याम, सीता ये सब अलग अलग मनुष्य हैं, किंतु इनमें कुछ सामान्य विशेषता है जिसके कारण हम उन्हें समान कोटि का कहते हैं। इनकी सामान्य विशेषता मनुष्यत्व है। इस तरह मनुष्यत्व एक सामान्य है। इसी तरह विभिन्न गायों में गोत्व एक सामान्य है। उल्लेखनीय है कि वैशेषिक दर्शन इस सामान्य का अपना स्वतंत्र अस्तित्व मानता है, इसीलिए वह इसे भी पदार्थ का नाम देता है। भारतीय दर्शनों में बौद्ध दर्शन यहाँ वैशेषिक के पुनर्तः विपरीत कहता है कि सत्ता केवल विशेष की होती है, सामान्य की कोई सत्ता नहीं होती। इन दोनों के मध्य जैन और अद्वैत वेदांत सामान्य की सत्ता तो मानते हैं, पर उसे वस्तुओं से पृथक नहीं वरन उसी में निहित मानते हैं। यह वस्तुओं का आंतरिक स्वरूप है जिसे बुद्धि ग्रहण करती है। बौद्ध दर्शन का सामान्य संबंधी उपर्युक्त सिद्धांत नामवाद कहलाता है। जैन एवं अद्वैत वेदांत का सामान्य प्रत्यक्षवाद तथा वैशेषिक का वस्तुवाद कहलाता है। सामान्य के प्रकार वैशेषिक दार्शनिकों ने सामान्य की व्यापकता को देखते हुए इसके तीन भेद किए हैं।
एक पर जो सर्वाधिक व्यापक है जैसे सत्ता। दो अपर जो सबसे कम व्यापक है जैसे घटत्व। तीन परापर जो पर और अपर के बीच व्यापकता रखता है जैसे द्रव्यत्व। विशेष। वैशेषिक दर्शन में विशेष एक ऐसा पदार्थ है जो विशेष के सामान्य अर्थ से अलग अपना एक विशिष्ट अर्थ रखता है। सामान्यतया हम दो समान दिखने वाली वस्तुओं में भी अंतर कर लेते हैं क्योंकि प्रत्येक की अपनी कुछ न कुछ विशेषता जरूर होती है। इसी विशेषता के कारण हम उसे विशेष वस्तु के रूप में पहचानते हैं। किंतु वैशेषिक दर्शन में जिसे हम विशेष नामक पदार्थ कहते हैं, वह किसी सावयव वस्तु, अवयव युक्त वस्तु, यथा कुर्सी, मनुष्य आदि की विशिष्टता बताने वाला पदार्थ नहीं है। सावयव वस्तुएं यथा कुर्सी आदि की विशेषता तो उनके भागों तथा उनके गुणों के विश्लेषण से ही समझ में आ जाती है। इसके लिए विशेष की आवश्यकता नहीं है। विशेष की आवश्यकता तो नित्य, निर्वयव द्रव्यों के साथ होती है, जिनके टुकड़े नहीं किए जा सकते। ऐसे अविभाज्य द्रव्य को वैशेषिक दर्शन में परमाणु कहा गया है। इस प्रकार हम सकते हैं कि विशेष एक परमाणु को दूसरे से पृथक बताने वाला पदार्थ है। यदि विशेष न हो तो एक परमाणु का दूसरे परमाणु से, जो उसके समान ही होता है, कोई भेद न हो। वैशेषिक दर्शन में इसीलिए विशेष को स्वाश्रय विशेषिक अर्थात अपने आश्रय को विशिष्ट रूप देने वाला कहा गया है। वैशेषिक का यह विशेष द्रव्यों के समान ही नित्य, असंख्य एवं अगोचर है। अगोचर होने का अर्थ है कि हम उसे अपनी आंखों से नहीं देख सकते, किंतु इसका मतलब यह नहीं कि यह सर्वथा अदृश्य है। यह योगियों के ज्ञान चक्षुओं के लिए सर्वथा दृश्य होता है। समवाय। संसार में हम विभिन्न वस्तुओं के मध्य अनेक प्रकार के संबंध देखते हैं। कुछ संबंध क्षणिक या अनित्य होते हैं, तो कुछ स्थायी या नित्य। जैसे लिखते समय कलम का कागज से संबंध क्षणिक होता है। इसी तरह पानी में चलती नाव का पानी से संबंध क्षणिक अर्थात अस्थायी होता है, जो कभी भी पृथक किया जा सकता है। किंतु पदार्थों में कुछ योग ऐसे भी होते हैं जो कदापि पृथक नहीं किए जा सकते। यदि इन्हें पृथक करने की कोशिश की गई तो कम से कम एक अवश्य नष्ट हो जाता है, जैसे तंतु और कपड़ा अथवा मिट्टी और घड़े का संबंध। कपड़े से तंतु को अलग करने पर तंतु भले बच जाए पर कपड़ा अवश्य नष्ट हो जाएगा। इसी तरह घड़े से मिट्टी को अलग करने पर घड़ा जरूर नष्ट हो जाएगा। प्रथम प्रकार के संबंध को संयोग संबंध कहते हैं और दूसरे प्रकार के संबंध को समवाय संबंध कहते हैं। यह समवाय संबंध ही वैशेषिक दर्शन का छठवां पदार्थ है। यहाँ संयोग को युत्सित संबंध और समवाय को अयुत्सित कहा गया है।
समवाय नित्य संबंध कहा गया है। नित्य संबंध समवाय। अवयवों का अवयवी से, गुण का द्रव्य से, सामान्य का व्यक्ति से तथा विशेष का नित्य द्रव्य से नित्य संबंध होता है, इसीलिए इनका संबंध समवाय कहलाता है। वैशेषिक सूत्र में कणाद ने समवाय के विषय में लिखा है कि यह कारण और कार्य के मध्य होता है तथा यहाँ यह प्रतीति भी रहती है कि कारण कार्य के मध्य में है। जैसे मिट्टी और घड़े के मध्य कारण कार्य संबंध रहता है और हमें यह प्रतीति भी रहती है कि मिट्टी घड़े के मध्य है। अभाव। हम पूर्व में उल्लेख कर चुके हैं कि महर्षि कणाद ने केवल छह पदार्थ माने थे। इस सातवें अभाव को उन्होंने स्वतंत्र पदार्थ की संज्ञा नहीं दी थी, किंतु बाद के आचार्यों ने अभाव को भी एक पदार्थ माना है। अभाव नास्ति शब्द का बोधक है। जैसे रात्रि में आकाश में सूर्य का न होना अथवा घड़े में पानी का न होना अभाव है। अभाव हमेशा भाव सापेक्ष होता है। अभाव का ज्ञान प्रतियोगी विरोधी भाव पदार्थ के ज्ञान के बिना नहीं हो सकता। जैसे आकाश में सूर्य के अभाव का ज्ञान हमें तभी होगा जब आकाश में ही सूर्य के भाव होने का ज्ञान रहा हो। अभाव के भेद। अभाव के मोटे तौर पर दो भेद किए गए हैं, एक संसर्गाभाव, दो अन्योन्याभाव। एक संसर्गाभाव एक वस्तु में दूसरी वस्तु के अभाव को संसर्गाभाव कहते हैं, जैसे चंद्रमा में गर्मी का अभाव या आग में शीतलता का अभाव। दो अन्योन्याभाव एक वस्तु का अन्य वस्तु न होना अन्योन्याभाव है, जैसे एक चंद्रमा सूरज नहीं है। दो अग्नि जल नहीं है। संसर्गाभाव के भेद। संसर्गाभाव के तीन भेद किए गए हैं। एक प्रागभाव। प्राग का अर्थ है पूर्व, अतः प्रागभाव का अर्थ हुआ पूर्व में अभाव, अर्थात उत्पत्ति के पूर्व कार्य का कारण में अभाव। जैसे घड़े के प्रसंग में हम कहेंगे घड़े का उत्पत्ति के पूर्व मिट्टी में प्रागभाव था। प्रागभाव को अनादि और शांत कहा जाता है। अनादि इसलिए क्योंकि अनादि काल से कार्य का कारण में अभाव था। इसे शांत अंत सहित इसलिए कहा गया क्योंकि कार्य घड़ा तैयार हो जाने पर अभाव का अंत हो जाता है। दो ध्वंसाभाव बना हुआ कार्य किसी न किसी दिन अवश्य नष्ट होता है, जैसे घड़ा कभी न कभी अवश्य फूटता है। घड़े का यह फूटना अर्थात उसका ध्वंस होना उसका अभाव दर्शाता है। यही ध्वंसाभाव है। दूसरे शब्दों में उत्पन्न कार्य द्रव्य पदार्थ का नष्ट होना ध्वंसाभाव है। ध्वंसाभाव प्रागभाव के विपरीत सादी और अनंत कहा गया है। घड़े के टूटने से घड़े का अभाव हो गया, इसका तात्पर्य है कि इस अभाव का प्रारंभ आदि है, इस तरह यह सादी आदि सहित हुआ, किंतु इसका अभाव का अंत नहीं है, क्योंकि जो घड़ा टूट गया वह हमेशा के लिए टूट गया, उसे फिर उसी रूप में कदापि नहीं बनाया जा सकता। इसी अर्थ में इस अभाव का अनंत कहा गया है। तीन अत्यंताभाव। ऊपर बताए गए दोनों अभावों की एक विशेषता है, वह है इनमें पूर्णता का अभाव, क्योंकि जहां एक का अंत हो जाता है वहां दूसरे का प्रारंभ होता है।
वैशेषिक दार्शनिकों ने एक तीसरे प्रकार का ऐसा भी अभाव बताया है जिसमें न प्रारंभ होता है न अंत। तीनों कालों में यह अभाव बना रहता है, इसीलिए इसे अत्यंताभाव अर्थात अत्यंत अभाव कहा गया है। जैसे खरगोश में सींग का अभाव या बांझ स्त्री के पुत्र का अभाव या शब्द में गंध का अभाव आदि। ऐसे अभाव हमेशा अभाव ही रहते हैं। अन्योन्याभाव से अंतर अत्यंताभाव और अन्योन्याभाव, जिसका हम पूर्व में उल्लेख कर चुके हैं, में अंतर यह है कि पहले में जहां संसर्ग का अभाव है वहां दूसरे में दो वस्तुओं में एकता का अभाव है। जैसे क में ख नहीं है यह पहले का उदाहरण है, जबकि क ख नहीं है यह दूसरे का उदाहरण है। कारण। सामान्यतया किसी कार्य के दो कारण स्वीकार किए जाते हैं, उपादान कारण और निमित्त कारण। जैसे घड़े के प्रसंग में मिट्टी उपादान कारण है और कुम्हार निमित्त कारण है। किंतु वैशेषिक दर्शन में समवायी, असमवायी और निमित्त ये तीन कारण बताए गए हैं। वस्तुतः यहाँ समवाय को भी एक पदार्थ माना गया है, इसलिए ये तीन कारण माने गए हैं। एक, समवायी कारण इनहेरेंट कॉज। समवाय संबंध नित्य संबंध होता है जो दो ऐसे पदार्थों के मध्य होता है जिन्हें पृथक नहीं किया जा सकता, जैसे घड़े और मिट्टी के मध्य संबंध। यहाँ समवायी कारण वह द्रव्य है जिसमें समवाय संबंध से कार्य उत्पन्न हो, जैसे उपरोक्त उदाहरण में मिट्टी समवायी कारण है। दूसरे दर्शन इसे ही उपादान कारण कहते हैं। दो, असमवायी कारण नॉन इनहेरेंट कॉज, जो समवाय संबंध से समवायी कारण में रहता हो तथा समवायी कार्य का जनक हो वह असमवायी कारण कहा जाता है। जैसे पट कपड़ा कार्य में तंतुओं का रंग। असमवायी कारण और समवायी कारण में भेद केवल द्रव्य ही समवायी कारण होता है, जबकि असमवायी कारण केवल गुण और कर्म होते हैं। तीन, निमित्त कारण एफिशिएंट कॉज, जो किसी कार्य के सहकारी हो जिसके बिना कार्य उत्पन्न ही न हो सके उसे निमित्त कारण कहते हैं। घड़े के प्रसंग में कुम्हार उसका चाक दंड आदि निमित्त कारण है। किंतु वैशेषिक दर्शन केवल इन्हें ही निमित्त कारण नहीं कहता है, इन्हें वह असाधारण निमित्त कारण कहता है जो किसी एक विशेष कार्य की उत्पत्ति में सहायक होते हैं। इनके अतिरिक्त कुछ और निमित्त भी होते हैं जिन्हें वह साधारण निमित्त कारण कहता है। इनकी संख्या वह नौ बताता है। इनकी अपेक्षा प्रत्येक कार्य की उत्पत्ति में रहती है। एक, बुद्धि। दो, इच्छा। तीन, कृति। चार, कार्य का प्रागभाव और जीवात्मा का अदृष्ट। पाँच, धर्म। छह, अधर्म। सात, काल। आठ, दिक और नौ, प्रतिबंधक का अभाव। परमाणुवाद। परिचय। परमाणुवाद वैशेषिक दर्शन का सृष्टि संबंधी सिद्धांत है। वैशेषिक दर्शन जगत का उपादान कारण असंख्य सूक्ष्मतम अणुओं, परमाणुओं को बतलाता है, इसीलिए उसका सिद्धांत परमाणुवाद कहा जाता है।
वैसे परमाणुवाद वैशेषिक दर्शन का मौलिक सिद्धांत नहीं है। डॉक्टर शून्य राधाकृष्णन के अनुसार यह मानवीय मस्तिष्क के लिए इतना स्वाभाविक है कि भौतिक जगत की व्याख्या के लिए आरंभ में जितने भी प्रयत्न हुए, सबने इसी प्रकल्पना को अपनाया। उपनिषदों में भी इस प्रकल्पना के चिन्ह मिलते हैं, जो सब भौतिक पदार्थों को चार तत्वों, अग्नि, जल, पृथ्वी, वायु से बना हुआ मानते हैं। वैशेषिक दर्शन भी अग्नि, जल, पृथ्वी और वायु इन चार भूत द्रव्यों के आधार पर परमाणुओं के चार प्रकार बताते हैं। परमाणुओं की विशेषता। परमाणु पदार्थ की सूक्ष्मतम इकाई होने से अविभाज्य एवं अविच्छेद्य होते हैं। इनका और आगे विभाजन नहीं किया जा सकता। ये निर्वयव अवयव अर्थात अंगरहित होते हैं, इसीलिए ये अविनाशी भी होते हैं। वस्तुतः विनाश केवल सावयव पदार्थों का ही होता है, निर्वयव का नहीं। परमाणुओं के अंदर और बाहर कुछ भी नहीं है, वे देश रहित हैं। इन विशेषताओं वाले परमाणुओं को निराकार होना चाहिए, किंतु वैशेषिक दर्शन में इन्हें परिमांडलीय अर्थात गोलाकार कहा गया है। वैशेषिक दर्शन में परमाणुओं को अचेतन एवं स्वभाव से निष्क्रिय भी बताया गया है। प्रलय काल में मूल परमाणु पृथक पृथक तथा गतिहीन पड़े रहते हैं। परमाणुओं में गति का कारण यहाँ प्रश्न उठता है कि यदि परमाणु स्वभावतः निष्क्रिय है तो सृष्टि की रचना तथा सृष्टि में विभिन्न क्रियाएं कैसे होती हैं। उत्तर में कहा गया है, धर्म विशेषात अर्थात परमाणुओं में गति एक विशिष्ट धर्म के कारण होती है। वैशेषिक इसे अदृष्ट कहते हैं, अर्थात अदृष्ट के कारण सृष्टि आत्मा भी क्रियाशील है। यहाँ उल्लेखनीय है कि महर्षि कणाद ने इस हेतु ईश्वर को आवश्यक नहीं समझा था, किंतु उनके अनुयायियों ने अदृष्ट से भी ऊपर ईश्वर को स्वीकार किया। इस संबंध में डॉक्टर राधाकृष्णन कहते हैं, कणाद विश्व की व्याख्या अदृष्ट तत्व के द्वारा करके भले ही संतुष्ट हो गए हों, किंतु उनके अनुयायियों ने अनुभव किया कि अदृष्ट रूपी तत्व अत्यंत धर्मविहीन एवं अस्पष्ट हैं, अतः उन्होंने इसे ईश्वर की इच्छा पर निर्भर बतलाया। इस तरह परवर्ती वैशेषिकों के अनुसार परमाणुओं का गतिदाता ईश्वर है। वह जगत का निमित्त कारण है, परमाणु उपादान कारण। शंकराचार्य ने शारीरक भाष्य के तर्कपात खंड में वैशेषिक दर्शन के परमाणुवाद की आलोचना में परमाणुओं में गतिदाता के रूप में चेतन सत्ता ईश्वर को न मानने को आलोचना की है। परमाणुओं के प्रकार। परमाणु इंद्रिय गम्य नहीं होते हैं, अतः उनके गुणों को हम इंद्रियों के द्वारा नहीं जान सकते, इसीलिए उनके प्रकार बताना कठिन है। फिर भी वैशेषिक दार्शनिक इंद्रिय गम्य चार प्रकार के भूत द्रव्यों पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु के आधार पर चार प्रकार के परमाणुओं की कल्पना करते हैं: पार्थिव, जलीय, तेजस अग्नि के एवं वायवीय वायु के। इन परमाणुओं के कारण ही पृथ्वी में गंध, जल में रस, अग्नि में तेज एवं वायु में स्पर्श का गुण होता है। उत्पत्ति क्रम। परमाणुओं से पदार्थों की उत्पत्ति किस क्रम में होती है, इस पर भी प्रकाश डाला गया है।
वैशेषिक दर्शन के अनुसार यह समस्त जगत एवं उसके कार्य द्रव्य तीन प्रकार के परमाणुओं के संयोग का परिणाम है। एक, परमाणु। दो, द्वयणुक। दो परमाणुओं के प्रथम संयोग से द्वयणुक की उत्पत्ति होती है। सूक्ष्म होने से परमाणुओं के समान इनका भी इंद्रिय प्रत्यक्ष नहीं होता। तीन, त्रिअणुक। तीन द्वयणुकों के संयोग से त्रिअणुक की उत्पत्ति होती है। इसे हम आंखों से देख सकते हैं। इस तरह पदार्थ के सूक्ष्मतम कण, जो हमें दृष्टिगोचर होते हैं, त्रिअणुक ही होते हैं। इन्हीं से समस्त भूत द्रव्य बनते हैं। घर की छत की छेद से सूर्य की किरणें जब प्रवेश करती हैं, तब उनमें नाचते हुए दिखाई देने वाले छोटे छोटे कण त्रिअणुक ही होते। परमाणुओं के अस्तित्व में प्रमाण वैशेषिक दार्शनिक परमाणुओं को इतने सूक्ष्म मानते हैं कि हम उन्हें आंखों से नहीं देख सकते। यहाँ प्रश्न उठता है कि आखिर वे हैं ही, यह हम कैसे कह सकते हैं? उनके अस्तित्व का प्रमाण क्या है? वैशेषिक उत्तर में अनुमान प्रमाण प्रस्तुत करते हैं। वे कहते हैं कि सभी प्रत्यक्ष गम्य पदार्थ अवयव युक्त होते हैं। जैसे कपड़े पट के अवयव अंग तंतु हैं तथा घड़े का अवयव मिट्टी है। हम इन अवयवों के भी अवयव तथा उनके भी अवयव की कल्पना कर सकते हैं, किंतु कहीं न कहीं हमें इन अवयवों की धारा को विश्राम देना होगा। अंतिम अवयव निर्वयव होगा। यही परमाणु है। अदृष्ट। सामान्यतया हम अदृष्ट अर्थात जो दिखाई न दे का अर्थ भाग्य से लेते हैं, जो हमारे कर्म फलों से बनता है। वैशेषिक दर्शन में अदृष्ट विभिन्न प्रकार की गतियों का कारण कहा गया है। जैसे एक श्लोक में कहा गया है, अयस्कांतमणि की ओर सुई की स्वाभाविक गति, वृक्षों के भीतर रस का नीचे से ऊपर चढ़ना, अग्नि की लपटों का ऊपर चढ़ना, परमाणुओं की पहली गति, इन सब का कारण अदृष्ट है। कणाद के वैशेषिक सूत्र में प्रगट रूप में ईश्वर का उल्लेख नहीं है। उनके अनुसार परमाणुओं और आत्माओं में आदिम गतियां अदृष्ट के कारण होती है। सृष्टि रचना में प्रवृत्त करने वाली शक्ति वैशेषिक दर्शन में अदृष्ट वह शक्ति है जो परमाणुओं को सृष्टि रचना में प्रवृत्त करती है। यह स्वयं गतिहीन है और निष्क्रिय परमाणुओं को गति प्रदान कर सृष्टि रचना हेतु प्रवृत्त करती है। सहायक शक्ति। बाद के वैशेषिक आचार्यों ने अदृष्ट को ईश्वर की सहायक शक्ति माना, जो ईश्वर की इच्छा से परमाणुओं में गति उत्पन्न करती है। पाप और पुण्य की शक्ति अदृष्ट को जीवात्मा के विशिष्ट शरीर का तथा उसके सुख दुख का हेतु भी कहा गया है। यह हमारे पाप तथा पुण्य की शक्ति है जो व्यक्तिगत आत्मा में निवास करती है। जीव के जन्म का स्थान, समय और परिस्थितियां, परिवार तथा माता पिता, ये सब अदृष्ट के द्वारा ही निश्चित होते हैं। अदृष्ट के साथ संयोग बंधन तथा वियोग मोक्ष। वैशेषिक दर्शन में अदृष्ट के साथ संयोग बंधन का कारण बताया गया है। वस्तुतः इसी के कारण मानव विशेष देह धारण करता है जो हमारे अपने कर्मों का परिणाम है।
जैसा कि राधाकृष्णन कहते हैं, तब इच्छा और द्वेष हम पर हावी रहेंगे तब तक हम धर्म और अधैर्य अथवा अदृष्ट का संग्रह करते रहेंगे और कौ के फल हमें बलात् देह धारण कराते रहेंगे। अदृष्ट के साथ संयोग और उसका कार्यरूप देह ही संसार है, उससे पृथक हो जाना ही मोक्ष है। नी श्रेयस। वैशेषिक दर्शन में नी श्रेयस शब्द का प्रयोग मोक्ष के लिए हुआ है। वैशेषिक दर्शन का लक्ष्य भी अन्य भारतीय दर्शनों के समान मोक्ष की प्राप्ति है। वैशेषिक सूत्र में धर्म का लक्षण बताया गया है, यतो अभ्युदय निःश्रेयस सिद्धि स धर्म, अर्थात जिससे अभ्युदय और निःश्रेयस की प्राप्ति हो वह धर्म है। अभ्युदय और नि श्रेयस का अर्थ, अभ्युदय का अर्थ सांसारिक उन्नति है। यह धर्म से अर्थात शास्त्रों द्वारा बताए कर्मों का पालन करने से होती है। इससे सुख मिलता है, किंतु इससे स्थायी सुख की प्राप्ति नहीं होती। कहते हैं ब्रह्मा भी स्थायी सुख की प्राप्ति नहीं कर सकते, यह निःश्रेयस से ही संभव है। निःश्रेयस का अर्थ आत्मिक कल्याण है, यही मोक्ष है। किंतु दोनों को एक साथ रखने का मतलब क्या है? वस्तुतः इसका अर्थ है कि मनुष्य निःश्रेयस को अपना लक्ष्य मानकर अभ्युदय करें। वेद भी दोनों की प्राप्ति का उपदेश देते हैं, अतः यह वेद प्रमाणित है। मोक्ष की स्थिति, आत्मा का शरीर से हमेशा के लिए संबंध टूट जाना अथवा जन्म के चक्र से हमेशा के लिए मुक्त हो जाना मोक्ष है। यह सभी प्रकार के दुखों से पूर्ण नाश की अवस्था है। इसमें सुख दुख सभी समाप्त हो जाते हैं। वैशेषिक आनंद से रहित अवस्था कहता है। कर्मफलों की समाप्ति मोक्ष कर्मचक्र की गति का रुक जाना है। जब तक कर्म के सभी प्रकार के फल समाप्त नहीं होते तब तक उसके फल भोगने के लिए जन्म लेने की जरूरत पड़ती है। अतः मोक्ष हेतु कर्मफलों का समाप्त होना आवश्यक है। इस हेतु अदृष्ट का नाश होना आवश्यक है, क्योंकि तभी कर्मचक्र की गति समाप्त होती है। मोक्ष प्राप्ति के साधन। वैशेषिक दर्शन में मोक्ष प्राप्ति के निम्नलिखित साधन बताए गए हैं। एक, तत्वज्ञान। पदार्थ के यथार्थ स्वरूप के ज्ञान को तत्वज्ञान कहते हैं। वैशेषिक दर्शन मोक्ष हेतु इस ज्ञान को प्रथम आवश्यक बताता है, इस तरह यह ज्ञानमार्गी है। दो, श्रद्धा। तत्वज्ञान के लिए मानव मन में श्रद्धा भी होनी चाहिए, क्योंकि बिना श्रद्धा के जिज्ञासा नहीं होती और बिना जिज्ञासा के तत्वज्ञान का उदय नहीं होता। तीन, निष्काम कर्म। तत्वज्ञान की उत्पत्ति में वैशेषिक दर्शन में निष्काम कर्म अर्थात बिना फल की कामना के कर्म भी सहायक कहे गए हैं। चार, ईश्वरीय कृपा। उल्लेखनीय है कि प्राचीन वैशेषिक दर्शन में ईश्वर की चर्चा नहीं है, किंतु बाद में यहाँ भी ईश्वर को स्वीकार किया गया और मोक्ष में ईश्वरीय कृपा भी महत्वपूर्ण मानी गई। योजक चिन्ह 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 योजक चिन्ह। सांख्य दर्शन परिचय। सांख्य दर्शन भारत का प्राचीनतम दार्शनिक संप्रदाय माना जाता है, किंतु केवल यही इसकी प्रतिष्ठा का कारण नहीं है। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि सांख्य दर्शन अन्य भारतीय दर्शनों की तुलना में सर्वाधिक प्रभावशाली रहा है। कहा भी गया है, नास्ति सांख्य सम ज्ञान, अर्थात सांख्य के समान और कोई ज्ञान नहीं है। स्वामी विवेकानंद ने कहा था, संसार के समस्त दर्शन सांख्य दर्शन के ऋणी हैं। संस्थापक महर्षि कपिल। सांख्य दर्शन के संस्थापक होने का श्रेय महर्षि कपिल को है। महर्षि कपिल भारतीय परंपरा में सर्वाधिक सम्मानित ऋषियों में स्थान रखते हैं। कपिल की कृतियां सामान्यतया सांख्य दर्शन को प्रतिपादित करने वाले ग्रंथ तत्व समास एवं सांख्य सूत्र, विस्तृत रूप सांख्य प्रवचन सूत्र कपिल कृत माने जाते हैं, किंतु अनेक विद्वानों को इस पर आपत्ति है। दार्शनिक कपिल के बाद सर्वप्रमुख सांख्य विचारक ईश्वर कृष्ण दूसरी शताब्दी हुए, जिनकी लिखी सांख्यकारिका इस दर्शन का आधार ग्रंथ है। उनके बाद के कुछ प्रसिद्ध सांख्य दार्शनिक हैं गौड़पाद सांख्यकारिका भाष्य, वाचस्पति तर्क कौमुदी, विज्ञान भिक्षु, सांख्य प्रवचन भाष्य आदि। सांख्य का अर्थ। सांख्य दर्शन के दार्शनिक विचारों पर चर्चा करने के पूर्व सांख्य शब्द का अर्थ क्या है, यह जानना उचित होगा। सांख्य शब्द के मुख्य रूप से दो अर्थ निकलते हैं। एक, सांख्य का शब्दार्थ है संख्या संबंधी अथवा आकलन गणना करने वाला। इस शाब्दिक अर्थ के आधार पर कुछ विद्वानों का विचार है कि इस दर्शन में चूंकि ऐसे तत्वों की संख्या गिनी जाती है जिनका ज्ञान हमें मोक्ष दिलाने वाला है, इसलिए इसे सांख्य कहा जाता है। तत्वों की गणना करने के कारण ही भागवत में इसे तत्वगणकम अथवा तत्व संख्यान कहा गया है। दो, सांख्य का एक अर्थ ज्ञान अथवा पूर्ण विचार भी कहा जाता है, किंतु यहाँ ज्ञान का अर्थ केवल जानकारी नहीं है। यहाँ ज्ञान का अर्थ वह विवेक है जो आत्मा से अविद्या का निकास करके निकालकर आत्मा को मुक्त करता है। इसके लिए प्रकृति और पुरुष के स्वभाव का, दोनों की पृथकता का ज्ञान देना आवश्यक है। यहाँ उल्लेखनीय है कि विद्वानगण प्रायः सांख्य के इस दूसरे अर्थ को अधिक महत्वपूर्ण बतलाते हैं। सत्कार्यवाद। सत्कार्यवाद सांख्य दर्शन समर्थित कारण कार्यवाद का एक प्रकार है। कारण कार्यवाद पर भारतीय दार्शनिकों ने गंभीर चिंतन किया है। कारण कार्यवाद वह सिद्धांत है जो यह प्रश्न उठाता है कि कार्य एवं कारण में क्या संबंध है। इस पर प्रायः दो ढंग से विचार किया गया है। एक, क्या कार्य अपने कारण में पहले से छिपा रहता है, फिर प्रकट होता है, अथवा दो, कार्य कारण से स्वतंत्र एक नई उत्पत्ति है। इसे हम एक उदाहरण द्वारा समझ सकते हैं। क्या घड़ा कार्य मिट्टी कारण में पहले से छिपा हुआ रहता है, फिर प्रकट होता है, अथवा घड़ा मिट्टी से सर्वथा भिन्न नई उत्पत्ति है।
भारतीय दर्शन में पहला सिद्धांत सत्कार्यवाद के नाम से जाना जाता है और दूसरा असत्कार्यवाद के नाम से। सत्कार्यवाद सांख्य दर्शन असत्कार्यवाद के विरुद्ध सत्कार्यवाद का समर्थन करता है। वह मानता है कि कार्य उत्पत्ति से पूर्व कारण में छिपा रहता है। इस तरह कार्य उत्पत्ति के पूर्व भी सत है। कारण वस्तुतः कार्य को अव्यक्त अवस्था है और कार्य कारण की व्यक्तावस्था है। प्रसिद्ध सांख्य दार्शनिक ईश्वर कृष्ण ने अपनी सांख्यकारिका में एक श्लोक में सत्कार्यवाद के समर्थन में पांच युक्तियां दी हैं। श्लोक है, शक्तस्य शक्यकरणात् कारण भावाच सत्कार्यम। नौ। इस श्लोक में पांच युक्तियां निम्नलिखित हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। अब हम इन पांचों पर विस्तारपूर्वक विचार करेंगे। एक, असत से सत की उत्पत्ति असंभव। कार्य का पहले से अर्थात कारण में सत होना आवश्यक है, क्योंकि असत से सत की उत्पत्ति नहीं हो सकती। इसे ही असत्कारणात् कहा गया है। दो, उपादान कारण की आवश्यकता। प्रत्येक कार्य में विशेष उपादान कारण जैसे घड़े में मिट्टी आवश्यक होता है। इससे भी सिद्ध होता है कि कार्य अपने उपादान कारण से अभिन्न है, अर्थात उत्पत्ति के पूर्व सत अस्तित्ववान है। उपर्युक्त श्लोक में उपादान ग्रहणात् का तात्पर्य यही है। तीन, सभी कार्य सभी कारणों से अनुत्पन्न कार्य आवश्यक रूप से उपादान कारण में ही रहता है। यदि न हो तो सभी कार्य सभी कारणों से उत्पन्न हो जाएंगे, किंतु व्यवहार में हम देखते हैं कि विशेष कार्य विशेष कारणों से ही उत्पन्न होते हैं। जैसे गेहूं का पौधा गेहूं के बीज से ही निकलता है, जौ के बीज से नहीं निकलता। इसे ही श्लोक में सर्वसंभवाभावात कहा गया है। चार, सामर्थ्य होने पर ही उत्पत्ति। सामर्थ्य होने पर ही कारण कार्य को उत्पन्न करते देखा जाता है। जैसे तिल में तेल उत्पन्न करने की शक्ति होती है तभी तेल उत्पन्न होता है, अन्यथा नहीं। इससे सिद्ध होता है कि तेल में, दूसरे शब्दों में कार्य, कारण में पूर्व से ही विद्यमान रहता है। ईश्वर कृष्ण के श्लोक में शक्तस्य शक्यकरणात् का तात्पर्य यही है। पाँच, कार्य और कारण में अभेद। वस्तुतः कार्य एवं कारण में अभेद होता है, अर्थात दोनों में एकता होती है। कारण व कार्य एक ही वस्तु की दो अवस्थाएं हैं। पहली अव्यक्त अवस्था है जबकि दूसरी व्यक्त अवस्था है। यही कारण है कि हम दोनों को एक दूसरे से पृथक नहीं कर सकते। जैसे हम घड़े को मिट्टी से, कपड़े को तंतु से अथवा स्वर्णाभूषण को स्वर्ण से पृथक नहीं कर सकते। श्लोक में कारण भावात का यही अर्थ है। सत्कार्यवादा के दो भेद हैं। एक, परिणामवाद। दो, विवर्तवाद। सांख्य दर्शन परिणामवादी है। परिणामवाद के प्रकार। परिणामवाद के भी दो प्रकार है। आई, प्रकृति परिणामवाद। दो, ब्रह्म परिणामवाद। ब्रह्म परिणामवाद यह रामानुज, वल्लभ आदि वेदांतियों द्वारा स्वीकृति सिद्धांत है। इसके अनुसार ब्रह्म स्वयं जगत रूप में परिणत होता है, जैसे दूध दही में परिणत होता है। इस तरह इस सिद्धांत के अनुसार जगत ब्रह्म का वास्तविक विकार है।
प्रकृति परिणामवाद, यह सांख्य दर्शन द्वारा स्वीकृत सिद्धांत है। इसके अनुसार प्रकृति ही जगत रूप में परिणत होती है। इस तरह बाह्यपरिणामवाद से अलग यहाँ प्रवृत्ति को कारण माना गया है, किंतु ब्रह्म परिणामवाद के समान यहाँ भी जगत को प्रकृति का वास्तविक विकार माना गया है। इस तरह सांख्य दर्शन प्रकृति परिणामवाद के नाम से सत्कार्यवाद का समर्थन करता है। प्रकृति जगत के कारण की समस्या दार्शनिकों के सामने, चाहे वह भारतीय दार्शनिक हो अथवा पाश्चात्य दार्शनिक, एक प्रमुख समस्या रही है। पाश्चात्य दर्शन के जनक कहलाने का सौभाग्य थेलिस महोदय को इसीलिए मिला है कि उन्होंने सर्वप्रथम यह प्रश्न उठाया कि जगत का मूल कारण क्या है। मूल तत्व सांख्य दर्शन के अनुसार, जैसा कि हमने सत्कार्यवाद में देखा, जगत उत्पत्ति के पूर्व अपने कारण में विद्यमान था। यह कारण सांख्य दर्शन प्रकृति तत्व को बताता है। इस तरह प्रकृति सांख्य दर्शन के अनुसार वह मूल तत्व है जिससे संपूर्ण जगत उत्पन्न हुआ। प्रकृति का अर्थ, सामान्यतः प्रकृति से हमारा तात्पर्य हमारे चारों ओर बिखरे नैसर्गिक वातावरण, जिसे नेचर कहते हैं, से होता है, अथवा किसी वस्तु के स्वभाव को उसकी प्रकृति कहा जाता है, किंतु सांख्य दर्शन में प्रकृति का यह अर्थ नहीं है। जगत का कारण सांख्य दर्शन की प्रकृति नैसर्गिक पदार्थों की जननी है। न केवल नैसर्गिक भौतिक पदार्थों की, वरन वह हमारे मानसिक तत्वों यथा मन, बुद्धि आदि की भी जननी है। वस्तुतः हमारी आत्मा, जिसे पुरुष कहा गया है, को छोड़कर संसार में सब कुछ उत्पन्न हुआ है और सबका मूल कारण यही प्रकृति है, किंतु जगत की वस्तुओं के समान नश्वर, अनित्य, सापेक्ष, परतंत्र न होकर यह अनश्वर, नित्य, निरपेक्ष एवं स्वतंत्र है। आगे हम प्रकृति की अन्य विशेषताओं पर विचार करेंगे, पर उससे पहले एक अन्य प्रश्न पर विचार कर लें। प्रकृति ही मूल तत्व क्यों? सांख्य दर्शन के कुछ आलोचकों यथा न्याय, वैशेषिक, जैन, बौद्ध आदि का कहना है कि सांख्य दर्शन प्रकृति को ही मूल तत्व क्यों कहता है। जड़ परमाणु अथवा पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु ये भौतिक तत्व जगत की उत्पत्ति क्यों नहीं कर सकते? इस पर सांख्य का उत्तर है कि इनमें मन, बुद्धि, अहंकार जैसे सूक्ष्म एवं अभौतिक तत्वों को उत्पन्न करने की सामर्थ्य नहीं है, अतः इन्हें मूल तत्व नहीं कहा जा सकता। प्रकृति के अन्य नाम सांख्य दर्शन में प्रकृति को प्रधान, अविद्या, माया, अनुमा, जड़, अव्यक्त, शक्ति, अविनाशिनी आदि नामों से भी संबोधित किया गया है। प्रकृति की अन्य विशेषताएं। प्रकृति समस्त भौतिक एवं मानसिक जगत का मूल कारण है, यह हमने ऊपर देखा। अब हम प्रकृति की अन्य विशेषताएं देखेंगे। एक अत्यंत सूक्ष्म तत्व प्रकृति इतनी सूक्ष्म है कि हम इसका प्रत्यक्ष नहीं कर सकते। हम केवल जगत को देखकर इसके कारण के रूप में प्रकृति के अस्तित्व का अनुमान कर सकते हैं।
इस तरह यह अत्यंत सूक्ष्म तत्व है। दो अहेतु प्रकृति सबका कारण है, किंतु प्रकृति का कोई कारण हेतु नहीं है, इसीलिए इसे अहेतु कहा गया है। यह अमूलम मूल अर्थात बिना मूल कारण की मूल है। तीन नित्य एवं अनश्वर प्रकृति का अर्थ ही होता है पूर्वकृति प्रकृति अर्थात जो पूर्व से ही स्थित हो, दूसरे शब्दों में जो अनादिकाल से हो। अनादिकाल से स्थित यह प्रकृति निश्चय ही नित्य होगी, क्योंकि जो अनादि है वह अनंत भी होता है। नित्य होने से उसका अनश्वर होना भी सिद्ध होता है। चार सर्वव्यापक प्रकृति सर्वव्यापक है क्योंकि इससे संपूर्ण जगत उत्पन्न होता है। पांच अक्रिय प्रकृति सर्वव्यापक है, अतः उसे क्रिया की अपेक्षा नहीं होती, इस तरह वह अक्रिय है। छह एक प्रकृति अनेक पदार्थों की कारण है, किंतु वह एक है। सात अनाश्रित प्रकृति कोई कार्य नहीं है, अतः उसकी उत्पत्ति का कोई कारण नहीं है जिस पर वह आश्रित रहे, अतः वह अनाश्रित है। आठ अलिंग अलिंग का अर्थ होता है जिसका लय न हो। चूंकि प्रकृति का कोई कारण नहीं है, अतः उसका अपने कारण में लय होना संभव नहीं है, इसीलिए उसे अलिंग भी कहा गया है। नौ निर्वयव शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध ये अवयव प्रकृति में नहीं होते, इसलिए वह निर्वयव है। दस स्वतंत्र प्रकृति अकारण होने के कारण किसी के अधीन नहीं है, अतः वह स्वतंत्र है। यहाँ उल्लेखनीय है कि प्रकृति की उपर्युक्त दो से दस तक विशेषताएं ऐसी हैं जो प्रकृति के कार्य अर्थात व्यक्त पदार्थों की विरोधी हैं। आगे हम प्रकृति की जिन विशेषताओं का उल्लेख करेंगे वे सब व्यक्त पदार्थों की भी विशेषताएं हैं। ग्यारह त्रिगुणात्मिका सत, रज और तम, इन तीन गुणों की साम्यावस्था ही वस्तुतः प्रकृति है। बारह अविवेकी प्रकृति में विवेक नहीं होता, अतः इसे अविवेकी कहा गया। तेरह विषय प्रकृति विषय है अर्थात चैतन्य पुरुष द्वारा यह उपभोग के योग्य है। दूसरे शब्दों में इसका उपभोग पुरुष करता है। चौदह अचेतन अर्थात प्रकृति जड़ है। पंद्रह सामान्य प्रकृति भी सर्वसाधारण के उपभोग के लिए है। सोलह प्रस्वधर्मी अर्थात यह जगत को उत्पन्न करने के स्वभाव वाली है। सांख्य दर्शन की प्रकृति के संबंध में अब एक महत्वपूर्ण प्रश्न शेष रहता है कि हम कैसे सिद्ध करेंगे कि प्रकृति का अस्तित्व है। आगे हम इसी पर विचार करेंगे। प्रकृति के अस्तित्व की सिद्धि। सांख्य दर्शन में प्रकृति के अस्तित्व को सिद्ध करने के लिए, अर्थात यह सिद्ध करने के लिए जगत का मूल कारण प्रकृति है, निम्नलिखित तर्क दिए गए हैं। एक सीमित पदार्थों का कारण असीम प्रकृति। संसार में जितने भी पदार्थ हम देखते हैं सब सीमित हैं तथा एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। सांख्य दार्शनिक कहते हैं कि इन पदार्थों की उत्पत्ति निश्चय ही किसी असीम एवं आत्मनिर्भर तत्व से हुई होगी। यही असीम तत्व प्रकृति है।
दो त्रिगुणयुक्त जगत का कारण त्रिगुणात्मिका प्रकृति संसार की वस्तुएँ सत, रज और तम इन तीन गुणों से युक्त होती हैं। अतः इनके कारण के रूप में त्रिगुणात्मिका प्रकृति का अस्तित्व सिद्ध होता है। तीन जगत को उत्पन्न करने की शक्ति प्रकृति में ही प्रत्येक कार्य ऐसे कारण से उत्पन्न होता है जिसमें उसे उत्पन्न करने की शक्ति होती है। जैसे तिल में तेल को उत्पन्न करने की शक्ति होती है, इसीलिए उससे तेल उत्पन्न होता है। बालू में यह शक्ति नहीं होती, इसीलिए बालू से तेल नहीं उत्पन्न होता। ठीक इसी तरह महत बुद्धि आदि को उत्पन्न करने की शक्ति प्रकृति में होती है, इसी से प्रकृति जगत के कारण के रूप में सिद्ध होती है। चार कारण कार्य विभाग से प्रकृति की सिद्धि सांख्य दार्शनिक मानते हैं कि जगत में कारण कार्य को एक श्रृंखला है। यहाँ कारण कार्य के रूप में तत्वों का विभाग किया गया है। यहाँ बताया गया है कि पृथ्वी आदि कार्य तन्मात्राओं से, तन्मात्राएं अहंकार से तथा अहंकार बुद्धि तत्व महत से उत्पन्न होता है। इस तरह कारण कार्य का यह विभाग बुद्धि के कारण के रूप में प्रकृति को सिद्ध करता है। पांच प्रलयकाल से सिद्धि सांख्य दर्शन में जैसे कारण कार्य विभाग से आविर्भाव का क्रम है, उसी तरह तिरोभाव का विपरीत क्रम में भी बताया गया है। जैसे घड़ा टूटने पर मिट्टी में मिल जाता है, उसी तरह प्रलय काल में पृथ्वी आदि भूत तन्मात्राओं में, तन्मात्राएं अहंकार में, अहंकार बुद्धि में और बुद्धि अव्यक्त अर्थात प्रकृति में लीन हो जाती है। इस तरह भी प्रकृति का अस्तित्व सिद्ध होता है। सांख्यकारिका में उपर्युक्त तर्कों को एक श्लोक में बतलाया गया है। श्लोक है भेदाना परिमाणात् समन्वयात् शक्तितः प्रवृत्तेश्च कारण कार्य विभागादवि विभागाद्वेश्वरूपस्य, अर्थात भेदों के परिणाम से, समन्वय से, शक्ति के अनुसार ही प्रवृत्ति होने से, कारण और कार्य का विभाग होने से तथा जगत के लय क्रम से भी सिद्ध होता है कि अव्यक्त अर्थात प्रकृति ही कारण है। पुरुष सांख्य दर्शन द्वैतवादी दर्शन है, अर्थात वह दो तत्वों को मूल तत्व मानता है, एक प्रकृति तथा दूसरा पुरुष। पुरुष से तात्पर्य सामान्यतः पुरुष से हमारा तात्पर्य सशरीर व्यक्ति से होता है, किंतु सांख्य दर्शन में पुरुष का अर्थ विशुद्ध आत्मा है जो शरीर, मन, बुद्धि, अहंकार आदि से सर्वथा पृथक तत्व है। यहाँ यह भी उल्लेखनीय है कि सांख्य दर्शन में पुरुष का तात्पर्य पुल्लिंग पुरुष से नहीं है। इस अर्थ में यहाँ स्त्री भी पुरुष है। सांख्य दर्शन द्वारा प्रतिपादित पुरुष की निम्नलिखित विशेषताएं हैं। एक, पुरुष चेतन है, प्रकृति जड़ है, जबकि पुरुष चेतन है। पुरुष की यह चेतना किसी भी अवस्था में समाप्त नहीं होती है। यह जागृत अवस्था के साथ साथ स्वप्नावस्था एवं सुषुप्ति अवस्था में भी बनी रहती है।
यहाँ उल्लेखनीय है कि वेदांत दर्शन में भी पुरुष को चैतन्य स्वरूप बतलाया गया है। दो पुरुष निस्वैगुणीय है, प्रकृति जहाँ त्रिगुणात्मिका सत, रज और तम गुणों वाली है, वहाँ पुरुष निस्वैगुणीय अर्थात तीनों गुणों से रहित है। इसलिए स्वभावतः वह शांत है। तीन पुरुष अकर्ता एवं अभोक्ता है, पुरुष स्वभावतः अकर्ता एवं अभोक्ता है, असंगोयम पुरुष किंतु अविद्यावश अपने को कर्ता को एवं भोक्ता समझता है, इसे दृष्टा भी कहा गया है। चार पुरुष सुख डैक से परे है, सांख्य दर्शन में सुख डैक दोनों ही त्रिगुणात्मिका प्रकृति से उत्पन्न विकार माने गए हैं। पुरुष को सुख डैक दोनों से परे बतलाया गया है। अज्ञानवश शरीरादि को मैं समझने वाला व्यक्ति ही सुख डैक से प्रभावित होता है। पुरुष की अनेकता। भारतीय दर्शन में पुरुष की संख्या को लेकर भी मतभेद है। वेदांत दर्शन जहां एक ही आत्मा यानी एक ही पुरुष मानता है, वहां सांख्य दर्शन में पुरुष अनेक माने गए हैं। जैन और मीमांसा भी इसी तरह पुरुष को अनेक कहते हैं। पुरुष की अनेकता की सिद्धि के लिए सांख्य निम्नलिखित तर्क देते हैं। जन्मरण करनाना प्रतिनियमादुत्पत् प्रवृत्तेश्च पुरुष बहुत्वं सिद्धं त्रैगुण्य विपर्यायाच्चैव। अठारह एक जन्म मरण एवं इंद्रियों के व्यापार में भिन्नता। प्रत्येक व्यक्ति का जन्म अलग होता है, मृत्यु अलग होती है और इंद्रियों की क्रियाएं भी अलग होती हैं। यदि पुरुष अनेक न होकर एक ही होते तो ये क्रियाएं अलग अलग नहीं हो पाती। इससे सिद्ध होता है कि पुरुष अनेक हैं। दो प्रवृत्ति में असमानता। प्रत्येक व्यक्ति में दिखने वाली अलग अलग प्रवृत्ति भी पुरुष की अनेकता को सिद्ध करती है। कोई पुरुष रोते दिखाई देता है तो कोई हंसते, कोई काम करते दिखता है तो कोई आराम फरमाते। यदि पुरुष एक ही होते तो यह भिन्नता नहीं दिखती। तीन स्वभाव की भिन्नता। इस जगत में हमें अलग अलग स्वभाव के मनुष्य दिखाई देते हैं। कोई अध्ययन मनन में रुचि रखता है तो कोई वीरता के कार्यों में मन लगाता है और किसी को केवल दूसरों की सेवा कार्य ही करते बनता है। यह सब इसलिए होता है क्योंकि प्रकृति के तीन गुण सत, रज और तम उसके अलग अलग स्वभाव को प्रेरित करते हैं। इसीलिए कोई सात्विक स्वभाव का होता है तो कोई राजसिक और कोई तामसिक। यदि पुरुष अनेक न होते तो हमें यह भिन्नता देखने को नहीं मिलती। पुरुष के अस्तित्व के प्रमाण। सांख्य दर्शन में पुरुष की सत्ता सिद्ध करने हेतु कुछ तर्क दिए गए हैं। सांख्यकारिका में कहा गया है, कैवल्यार्थ प्रवृत्तिश्च। सत्रह वस्तु का अन्य के लिए त्रिगुण आदि विपर्यय से, अधिष्ठान से, भोक्तृत्व होने से और कैवल्य मोक्ष के लिए प्रवृत्ति होने से पुरुष का अस्तित्व सिद्ध होता है। अब हम उपर्युक्त प्रमाणों पर सविस्तार विचार करेंगे। एक संघात वस्तु पदार्थ का उपयोगकर्ता। सांख्य दर्शन के अनुसार संघात अर्थात पदार्थों का अस्तित्व किसी अन्य के उपयोग के लिए ही होता है। जैसे पलंग का अपने में कोई उपयोग नहीं है, उसका उपयोग व्यक्ति के सोने के लिए है, अर्थात पलंग जैसे संघात इसके उपयोगकर्ता पुरुष के अस्तित्व को सिद्ध करते हैं।
यही संघात परार्थत्वात् का अर्थ है। दो, त्रिगुण से परे जगत के पदार्थ त्रिगुणात्मक होते हैं, पर कोई ऐसा भी चाहिए जो इन त्रिगुणात्मक पदार्थों का दृष्टा हो। ऐसा दृष्टा स्वयं त्रिगुणों से परे पुरुष ही होगा। त्रिगुणादिविपर्ययात का तात्पर्य यही है। तीन, अधिष्ठाता जिस प्रकार रथ सारथी से प्रेरित होकर ही आगे बढ़ता है, उसी तरह शरीर, बुद्धि आदि भी किसी से प्रेरित होकर ही संचालित होते हैं। यही अधिष्ठाता पुरुष है। अधिष्ठान का अर्थ यही है। चार, भोक्ता जगत के पदार्थ जो कि सुख दुख आदि उत्पन्न करने वाले हैं, भोग्य हैं, किंतु इनका भोक्ता कौन है? प्रकृति तथा उससे उत्पन्न शरीर, मन, इंद्रिय आदि तो जड़ हैं, इनमें भोग करने की शक्ति नहीं होती, अतः इनके भोक्ता के रूप में पुरुष का अस्तित्व पुनः सिद्ध होता है। भोक्तभावात का यही अर्थ है। पाँच, मोक्ष हेतु प्रयत्नकर्ता जगत में जीवात्माओं द्वारा डैक से तथा प्रकृति के बंधन से मुक्ति प्राप्ति हेतु प्रयत्न करते देखा जाता है। यह प्रयत्न जड़ पदार्थ नहीं करते, अतः जड़ पदार्थों से अलग चेतन पुरुष का, जो मोक्ष हेतु प्रयत्न करता है, अस्तित्व सिद्ध होता है। कैवल्यार्थ प्रवृत्ति का यही अर्थ है। इस प्रकार हम देखते हैं कि सांख्य दर्शन में पुरुष एक ऐसा तत्व है जो प्रकृति से पृथक अपना स्वतंत्र अस्तित्व रखता है, जो नित्य, ज्ञान स्वरूप, मुक्त, त्रिगुणातीत, निष्क्रिय, अकर्ता, अभोक्ता, सुख दुख से परे तथा अनेक है। प्रकृति और पुरुष में अंतर। प्रकृति और पुरुष की विशेषताओं से स्पष्ट होता है कि दोनों एक दूसरे के सर्वथा विपरीत तत्व हैं। दोनों में निम्नलिखित अंतर हैं। एक, प्रकृति जहाँ जड़ है वहाँ पुरुष शुद्ध चेतन तत्व है, उसमें जड़ता का थोड़ा भी अंश नहीं है। हाँ, प्रकृति के संपर्क में आने पर बंधन की अवस्था में अवश्य उसमें जड़ता आ जाती है। दो, प्रकृति जड़ होने के कारण अविद्यात्मक है, जबकि शुद्ध चैतन्य पुरुष इसके विपरीत ज्ञानस्वरूप है। यहाँ सांख्य दर्शन में पुरुष का ज्ञान नित्य माना गया है, जैसा वेदांत दर्शन में माना गया है। तीन, प्रकृति त्रिगुणात्मिका है, अर्थात यह सत, रज और तम, इन तीनों गुणों से युक्त है। वस्तुतः इन तीनों गुणों की साम्यावस्था का नाम ही प्रकृति है। ये दी प्रकृति के उपादान तत्व हैं, किंतु पुरुष इन तीनों गुणों से परे है। इसलिए इसे त्रिगुणातीत कहा जाता है, किंतु बंधन की अवस्था में वह भी इन तीन गुणों से युक्त हो जाता है। वस्तुतः ये तीन गुण ही पुरुष को बंधन में बांधते हैं, अन्यथा पुरुष मुक्त है। चार, त्रिगुणात्मिकता प्रकृति सुख दुख आदि विकारों को उत्पन्न करने वाली है, जबकि पुरुष स्वभावतः सुख दुख आदि विकारों से सर्वथा परे है। यहाँ उल्लेखनीय है कि वेदांत दर्शन में भी इस प्रकार पुरुष को त्रिगुणातीत और सुख दुख आदि विकारों से परे बताया गया है। पाँच, सांख्य दर्शन में प्रकृति जगत का आदि कारण है, जबकि पुरुष जगत से सर्वथा परे है, किंतु पुरुष के सान्निध्य से ही जगत का विकास होता है।
छह, सांख्य दर्शन में पुरुष निष्क्रिय ही रहता है। सारे विकास में प्रकृति ही मुख्य भूमिका निभाती है। इस तरह पुरुष के विरुद्ध वह सक्रिय है। यहाँ उल्लेखनीय है कि सांख्य मत में त्रिगुणात्मिका प्रकृति पुरुष के सान्निध्य मात्र से उद्वेलित हो जाती है। इससे त्रिगुणों में क्षोभ होता है और उसकी साम्यावस्था भंग हो जाती है, जिससे कि विभिन्न तत्वों की क्रमशः उत्पत्ति होती है। इस तरह सांख्य दर्शन में प्रकृति करता है और पुरुष दृष्टा मात्र है, इस तरह अकर्ता है। सात, प्रकृति देश और काल में है, जबकि पुरुष देश और काल की सीमाओं से परे है। आठ, प्रकृति एक है जबकि पुरुष अनेक हैं। नौ, यहाँ पुरुष को नित्य मुक्त कहा गया है। वह बंधनग्रस्त होता है तो वह प्रकृति के कारण है, इस तरह प्रकृति बंधन का कारण है। दस, सांख्य दर्शन में प्रकृति को भोग्या कहा गया है, जिसका भोग करने वाला पुरुष है, इस तरह वह भोगता है। सांख्य दर्शन के इस अंतिम बिंदु का अन्य बिंदुओं से विरोध स्पष्ट दृष्टिगोचर है। यदि पुरुष नित्य मुक्त है, त्रिगुणों से परे हैं, शुद्ध चेतन तत्व है, सुख दुखादि विकारों से परे हैं, निष्क्रिय है, तो उसे भोक्ता कैसे कहा जा सकता है? वस्तुतः भोक्ता तो शरीर, इंद्रिय और मन होते हैं, जो प्रकृति के ही परिणाम है। विकासवाद। सांख्य दर्शन का सृष्टि की उत्पत्ति के सिद्धांत को समझाने के लिए अपना विकासवाद प्रस्तुत करते हैं। विकास के मूल तत्व। हम देख चुके हैं कि सांख्य द्वैतवादी दर्शन है। उसके अनुसार प्रकृति और पुरुष ये दो मौलिक मूल तत्व हैं। सांख्य दर्शन कहता है कि इन्हीं दो मूल तत्वों से जगत का विकास होता है। प्रकृति एवं पुरुष की भूमिका। सांख्य दर्शन के अनुसार प्रकृति, जो कि जड़, अचेतन एवं त्रिगुणात्मिका तत्व है, विकास में पुरुष की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। पुरुष तो निष्क्रिय, तटस्थ, दृष्टामात्र रहता है। वस्तुतः उसे विकास से कोई मतलब नहीं रहता, मतलब केवल प्रकृति को रहता है। सृष्टि में विकास के दौरान उद्भूत महत अहंकार, तन्मात्र आदि सब प्रकृति के ही विकार हैं। पुरुष तो अविकारी बना रहता है, किंतु फिर भी अकेली जड़ प्रकृति विकास नहीं कर सकती। उसे हर स्थिति में पुरुष के सान्निध्य की, संयोग की आवश्यकता पड़ती है। इस तरह विकास में पुरुष की भूमिका भी महत्वपूर्ण हो जाती है। अब हमें देखना है कि प्रकृति और पुरुष में संयोग किस प्रकार होता है। प्रकृति और पुरुष का संयोग यहाँ सर्वप्रथम उल्लेखनीय है कि प्रकृति और पुरुष में संयोग वैसा नहीं होता जैसा दो भौतिक पदार्थों यथा रथ और घोड़े में होता है। वस्तुतः दोनों में वास्तविक संयोग नहीं होता है। प्रकृति, जिसमें कि तीनों गुण साम्यावस्था में रहते हैं, पुरुष की निकटता मात्र से उद्वेलित हो जाती है, जैसे विचारों से शरीर उद्वेलित होता है। इस उद्वेलन से त्रिगुणों की साम्यावस्था भंग हो जाती है, जिससे कि विभिन्न तत्वों की क्रमशः उत्पत्ति होती जाती है।
एक शंका सांख्य दर्शन में प्रकृति और पुरुष को एक दूसरे से सर्वथा विपरीत गुण रखने वाले तत्व कहा गया है, किंतु ऐसी स्थिति में यहाँ प्रश्न उठता है कि दोनों में किसी भी प्रकार का सान्निध्य कैसे संभव है। अंधे लंगड़े का उदाहरण सांख्य दार्शनिक उपरोक्त प्रश्न के उत्तर में अंधे और लंगड़े का उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। वे कहते हैं कि एक अंधा और एक लंगड़ा व्यक्ति एक दूसरे से सर्वथा भिन्न गुण रखते हैं। एक देख नहीं पाता है तो दूसरा चल नहीं पाता है। अब यदि दोनों को किसी गंतव्य तक पहुंचना हो तो दोनों एक दूसरे की सहायता से वहां तक पहुंच सकते हैं। इसी तरह प्रकृति और पुरुष विपरीत गुणों वाले होते हुए भी एक दूसरे के सान्निध्य से गंतव्य तक पहुंचते हैं। यहाँ पुनः प्रश्न उठता है कि क्या प्रकृति और पुरुष का विकास द्वारा कोई प्रयोजन सिद्ध होता है? दूसरे शब्दों में इनका गंतव्य क्या है? विकास का प्रयोजन सांख्य विकासवाद निरुद्देश्य नहीं है, यह सोद्देश्य है। इसके द्वारा प्रकृति और पुरुष दोनों का प्रयोजन सिद्ध होता है। प्रकृति का प्रयोजन दर्शनार्थ दर्शन के लिए तथा भोगार्थ भोग के लिए होता है, जबकि पुरुष का प्रयोजन कैवल्यार्थ अर्थात अपना स्वरूप पहचानने के लिए, दूसरे शब्दों में मोक्ष के लिए होता है। अब हम देखेंगे कि विकास किस प्रकार होता है। गुण क्षोभ ऊपर हमने देखा कि प्रकृति में साम्यावस्था में स्थित गुण पुरुष के सान्निध्य से उद्वेलित हो जाते हैं, जिससे गुणों की साम्यावस्था भंग हो जाती है। यही गुणक्षोभ है। इस अवस्था में प्रत्येक गुण अन्य दो गुणों पर बारी बारी से प्रमुखता हासिल करता है। इसके फलस्वरूप ही अनेकानेक प्रकार के सांसारिक विषय उत्पन्न होते हैं। सृष्टि क्रम सांख्य कारिका के एक श्लोक में सृष्टि का क्रम इस तरह बताया गया है: प्रकृतेर्महांस्ततोऽहंकारस्तस्माद्गणशित षोडशकः तस्मादपि षोडशकार पंचभ्यः पंचभूतानि। सांख्य कारिका बाईस। सबसे पहले प्रकृति से महत महान अर्थात बुद्धि की उत्पत्ति होती है। महत से अहंकार उत्पन्न होता है। अहंकार से सोलह का समूह पंचतन मात्र ग्यारह इंद्रियां उत्पन्न होते हैं। पुनः पंचतन मात्रों से पंच महाभूत उत्पन्न होते हैं। इस तरह प्रकृति से ये कुल तेईस तत्व उत्पन्न होते हैं। अब हम इन तत्वों पर क्रमशः विचार करेंगे। एक, महत तत्व। महत अथवा बुद्धि तत्व प्रकृति के विकारों में न केवल सर्वप्रथम तत्व है वरन सर्वप्रमुख तत्व भी है। सतोगुण की अन्य दोनों गुणों पर प्रमुखता होने से बुद्धि का उदय होता है। प्रकृतिजन्य होने के कारण बुद्धि स्वभावतः जड़ है, किंतु आत्मा का प्रतिबिंब पड़ने के कारण यह प्रकाशयुक्त हो जाती है और स्वयं को तथा अन्य वस्तुओं को प्रकाशित करने लगती है। बुद्धि का विशेष कार्य निश्चय एवं अध्यवसाय। यहाँ उल्लेखनीय है कि बुद्धि में हमेशा सतोगुण की ही प्रधानता नहीं होती, कभी रजोगुण अथवा तमोगुण की भी प्रधानता होती है। इनके प्रभाव बुद्धि पर भिन्न भिन्न पड़ते हैं, जैसे जब बुद्धि सतोगुण प्रधान होती है तब उसमें ज्ञान, वैराग्य, धर्म एवं ऐश्वर्य की उत्पत्ति होती है।
जब वह तमोगुण प्रधान होती है तब उसमें अज्ञान, अधर्म, आसक्ति एवं अशक्ति की उत्पत्ति होती है। बुद्धि का सारा व्यापार जीवात्मा के लिए होता है। यह जीवात्मा में रहती है। बुद्धि की सहायता से पुरुष अपने वास्तविक यथार्थ स्वरूप को समझ सकता है। मनुष्य की सारी इंद्रियां बुद्धि के लिए ही कार्य करती हैं। दो। अहंकार रजोगुण की प्रधानता होने पर महत से अहंकार की उत्पत्ति होती है। इस तरह यह प्रकृति का दूसरा विकार है। अहंकार को अभिमान कहा गया है, अभिमानोहंकारः। यह अभिमान मैं और मेरा की भावना है। यह भ्रम की मैं भोगता हूँ, मैं करता हूँ, मैं स्वामी हूँ, अहंकारजन्य ही है। हमारे समस्त व्यवहार का यही मूल है। अहंकार भी तीन प्रकार का होता है। सतोगुण की प्रधानता वाला सात्विक अहंकार, जो अच्छे कर्म उत्पन्न करता है। रजोगुण की प्रधानता वाला तेजस अहंकार, जो बुरे कर्म उत्पन्न करता है। तमोगुण की प्रधानता वाला तामस अहंकार, जो आलस्य, प्रमाद तथा उदासीनता उत्पन्न करता है। इन तीनों अहंकारों से ही इंद्रियां, मन, तन्मात्र और पंच महाभूतों की उत्पत्ति होती है। तीन। इंद्रियां अहंकार की अगली परिणतियां इंद्रियां हैं। पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां तथा एक मन। इस तरह ये ग्यारह इंद्रियां सात्विक अहंकार से उत्पन्न होती हैं। पंचज्ञानेंद्रियां नेत्र, घ्राण, श्रवण, रसना और त्वचा ये पांच ज्ञानेंद्रियां हैं। इनसे क्रमशः रूप, गंध, शब्द, स्वाद तथा स्पर्श का ज्ञान होता है। पंचकर्मेंद्रियां पंचकर्मेंद्रियां मुख, हाथ, पैर, मलद्वार तथा जननेंद्रिय में स्थित होती हैं। ये क्रमशः वाक बोलना, ग्रहण, गमन, मल बाहर निकालना तथा जनन ये पांच कार्य करती हैं। मन सांख्य दर्शन ने मन को सात्विक अहंकार से उत्पन्न एक इंद्रिय माना है। यह अन्य दस इंद्रियों को उनके विषयों की ओर प्रेरित करता है। मन के कारण ही इंद्रियों द्वारा प्राप्त ज्ञान सविकल्प बनता है, अन्यथा ज्ञानेंद्रियां तो हमें केवल कुछ है यह बताने वाली होती हैं। वह कुछ क्या है यह मन ही तय करता है। चार। तन्मात्र ऊपर हमने अहंकार के तीन प्रकार बताए हैं। सात्विक अहंकार से जहां ग्यारह इंद्रियां उत्पन्न होती हैं, वहीं तमस अहंकार से पंचतन्मात्रों की भी उत्पत्ति होती है। तन्मात्र का अर्थ है सूक्ष्म तत्व। पंचतन्मात्र वस्तुतः पंच ज्ञानेंद्रियों के पांच विषयों रूप, शब्द, गंध, रस और स्पर्श के ही सूक्ष्म तत्व हैं, जिनका सामान्यतः प्रत्यक्ष नहीं किया जा सकता। इस तरह रूप तन्मात्र, शब्द तन्मात्र, गंध तन्मात्र, रस तन्मात्र तथा स्पर्श तन्मात्र ये पंच तन्मात्राएं हैं। पंचमहाभूत उपर्युक्त पंचतन्मात्रों के योग से पांच स्थूल महाभूतों का उदय होता है। ये पांच स्थूल महाभूत हैं आकाश, वायु, तेज, अग्नि, जल और पृथ्वी।
शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध ये क्रमशः पंचमहाभूतों के गुण हैं। पंचमहाभूत विकास की अंतिम कड़ी हैं। इन पंचमहाभूतों के जुड़ने से ही संसार की अन्य वस्तुओं का निर्माण होता है। इस तरह हम देखते हैं कि सांख्य दर्शन का विकासवाद प्रकृति के कुल तेईस परिणामों को प्रकट करता है। महत एक अहंकार तो ग्यारह इंद्रियां इलेवन जोड़ दो इक्वल्स थर्टीन पंचतन मात्र फाइव जोड़ थर्टीन इक्वल्स एटीन तथा पंचमहाभूत फाइव जोड़ एटीन इक्वल्स ट्वेंटी थ्री। इसे हम निम्नानुसार प्रस्तुत कर सकते हैं। पंचमहाभूत उपर्युक्त तेईस तत्वों में एक प्रकृति और एक पुरुष को जोड़ने पर पच्चीस तत्वों की संख्या बनती है। इस तरह सांख्य दर्शन में संपूर्ण सृष्टि का विकास पच्चीस तत्वों की क्रिया है। इन तत्वों की अलग अलग विशेषता यह है कि पुरुष केवल दृष्टा है, इस तरह वह न तो प्रकृति है, न विकृति। प्रकृति केवल प्रकृति है, विकृति नहीं, अर्थात वह स्वयं किसी का विकार नहीं है। महत, अहंकार तथा पंचतन मात्र प्रकृति भी हैं और विकृति भी। पंचज्ञानेन्द्रियां, पंचकर्मेंद्रियां, मन तथा पंचमहाभूत, ये सोलह तत्व केवल विकृति मात्र हैं क्योंकि इनसे फिर किसी का जन्म नहीं होता। विकास का क्रम सांख्य विकासवाद का अर्थ है छिपे हुए का बाहर आना अथवा जो निहित है उसका विकसित होना, इसलिए सांख्य में विकास सूक्ष्म से स्थूल की ओर होता है। हमने देखा कि यहाँ विकास प्रकृति से पंचभूतों तक बताया गया है। इनमें प्रकृति जहाँ अत्यंत सूक्ष्म तत्व है, वहाँ पंचभूत सर्वाधिक स्थूल तत्व हैं। आलोचना। एक, प्रकृति के विकास के प्रयोजन में दोष। सांख्य दर्शन के पुरुष के प्रयोजन हेतु जगत का विकास करती है, किंतु प्रकृति तो अचेतन है, फिर वह पुरुष के प्रयोजन हेतु विकास कैसे करेगी। दो, प्रकृति व पुरुष के संयोग की कठिनाई। सांख्य दर्शन पुरुष और प्रकृति को दो सर्वथा विरोधी स्वतंत्र तत्व मानता है, किंतु ऐसी अवस्था में तो उन दोनों में किसी भी तरह संयोग संभव नहीं है। तीन, उदाहरणों में दोष। सांख्य द्वारा प्रकृति एवं पुरुष में संयोग को समझाने हेतु दिए गए उदाहरण भी दोषपूर्ण हैं। सांख्य के अनुसार प्रकृति और पुरुष उसी तरह साथ साथ चलते हैं जैसे अंधा और लंगड़ा साथ चलते हैं। यह उदाहरण ठीक नहीं है, क्योंकि अंधा और लंगड़ा दोनों चेतन प्राणी हैं, जबकि प्रकृति और पुरुष में से प्रकृति नितांत जड़ है। इसी तरह सांख्य का कहना है कि जैसे गाय के थन से बछड़े के निमित्त स्वतः दूध निकलता है, वैसे ही प्रकृति पुरुष के लिए स्वतः प्रवृत्त होती है। यह भी दोषपूर्ण है, कारण कि पहली बात गाय प्रकृति के समान अचेतन नहीं है, दूसरी बात गाय के थन से बछड़े के निमित्त स्नेहवश दूध निकलता है, तीसरी बात बछड़ा जब स्वयं दूध पीने का प्रयत्न करता है तभी दूध निकलता है, जबकि यहाँ पुरुष सर्वथा निष्क्रिय रहता है।
कुल मिलाकर पुरुष प्रकृति के संयोग की समस्या उपर्युक्त उदाहरणों से सुलझती नहीं है, इसीलिए बाद में सांख्य दार्शनिकों ने प्रकृति और पुरुष में संयोग कराने के लिए ईश्वर की आवश्यकता स्वीकार की थी। चार। विकृतियों के क्रम में युक्तिपूर्ण आधार का अभाव। सांख्य के विकासवाद में प्रकृति की विभिन्न विकृतियों का जो क्रम दिया गया है, उसका कोई युक्तिपूर्ण आधार नहीं है। ईश्वर संबंधी विचार। सांख्य दर्शन में ईश्वर। सांख्य दर्शन की गणना सामान्यतया निरीश्वरवादी दर्शन में की जाती है, हालाँकि यह दर्शन पुनर्तः निरीश्वरवादी नहीं रहा है। विद्वानों का मत है कि मूल सांख्य से ईश्वर था, किंतु सांख्य दर्शन के प्रसिद्ध टीकाकार ईश्वर कृष्ण के समय इसमें निरीश्वरवाद स्पष्ट दिखाई देता है। बाद में फिर सांख्य दर्शन में ईश्वर को प्रतिष्ठा मिली। सांख्यमत के एक प्रसिद्ध टीकाकार विज्ञान भिक्षु ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार करते हैं। अस्तु सांख्य निरीश्वरवादी दर्शन के रूप में ही प्रसिद्ध रहा है। ईश्वर की सत्ता का खंडन। सांख्य दर्शन में ईश्वर की सत्ता के खंडन में निम्न तर्क दिए गए हैं। एक, चेतन ईश्वर जड़ जगत का कारण नहीं हो सकता। पहली बात तो यह अपरिणामी है, अतः परिणामी जगत का कारण कैसे हो सकता है। दूसरी ओर नित्य होते हुए भी प्रकृति परिणामी है, अतः त्रिगुणात्मिका प्रकृति ही त्रिगुणात्मक जड़ जगत का कारण हो सकती है, ईश्वर नहीं। दो, ईश्वर की सत्ता किसी प्रमाण से सिद्ध नहीं होती, न प्रत्यक्ष द्वारा, न अनुमान द्वारा, न उपमान द्वारा और न ही शब्द प्रमाण द्वारा ही इसे सिद्ध किया जा सकता है। ईश्वर के पक्ष में कोई युक्तियुक्त या अनुमानिक अथवा श्रुतिविहित प्रमाण नहीं है। तीन, ईश्वर के प्रत्यय में विरोध है। यदि ईश्वर इस जगत का सृष्टा है तो उसके द्वारा सृष्ट जगत में दुख, शोक, वैषम्य क्यों है? इसका मतलब है कि या तो वह सर्वशक्तिमान और स्वतंत्र नहीं है, अर्थात वह इससे भिन्न विश्व की सृष्टि करने में समर्थ नहीं था, या फिर वह इतना दयालु नहीं है कि दुखादि से रहित सृष्टि की रचना करता। चार, संसार की रचना को ईश्वर का दयाकर्म नहीं कहा जा सकता, क्योंकि सृष्टि की रचना से पूर्व जीवों को कोई दुख नहीं था जिससे छुटकारे की उन्हें आवश्यकता हो। पाँच, जीवों के दुख का कारण प्रायः उनके कर्मों को माना जाता है, किंतु तब तो ईश्वर स्वतंत्र न रहकर कर्म सिद्धांत से नियंत्रित हो जाएगा। छह, यदि आत्माओं का सृष्टा ईश्वर को माने तो आत्मा कभी अमर नहीं हो सकती, क्योंकि तब वे अनादि नहीं मानी जा सकती। आलोचना। सांख्य दर्शन के निरीश्वरवाद की आलोचकों ने कड़ी आलोचना की है। पहली बात तो सृष्टि में जो व्यवस्था, क्रम, समन्वय दिखाई देता है वह अचेतन प्रकृति द्वारा सिद्ध नहीं होता है। फिर अचेतन होने के कारण प्रकृति में इस हेतु प्रवृत्ति भी संभव नहीं है।
सांख्य प्रकृति और पुरुष के मध्य किसी तीसरे तत्व को स्वीकार नहीं करता, जबकि आलोचक कहते हैं कि बिना इसके विकास संभव ही नहीं है। यह तीसरा तत्व ही ईश्वर है। सांख्य इसके लिए जितने उदाहरण देता है सभी आलोच्य है। जैसे वह कहता है कि जिस प्रकार गाय का दूध बछड़े के हेतु स्वयं प्रवृत्त होता है, उसी प्रकार प्रकृति स्वयं रचना हेतु प्रवृत्त होती है। यहाँ आलोचक कहते हैं कि दूध चेतन गौ की स्नेह इच्छा से बछड़े द्वारा चोषण करने पर निकलता है, स्वयं नहीं निकलता। इसी तरह वे अन्य उदाहरण अंधे और लंगड़े का देते हैं, जो एक दूसरे की सहायता से अपने लक्ष्य तक पहुंच जाते हैं, किंतु यह उदाहरण भी तर्कसंगत नहीं है, क्योंकि यहाँ लंगड़ा अंधे को वाणी से प्रवृत्त कर रहा है, जबकि सांख्य का पुरुष निष्क्रिय और निर्गुण है, अतः उसे प्रेरित किया ही नहीं जा सकता। मोक्ष। अन्य भारतीय दर्शनों के समान सांख्य दर्शन भी इस संसार में मनुष्य के जीवन को डैकदायी मानता है। विशेषकर बौद्ध दर्शन के समान वह भी मनुष्य के डैक के कारणों पर गहन चिंतन करता है और अपने दर्शन का लक्ष्य उस ज्ञान को प्रस्तुत करना तय करता है जो मनुष्य के डहकों को समूल नष्ट कर सके। इस तरह सांख्य दर्शन में भी मोक्ष का अर्थ डहकों से मुक्ति है। सांख्य दर्शन मानता है कि मोक्ष की प्राप्ति एकमात्र विवेक ज्ञान से ही संभव है। डैक के प्रकार। सांख्य दर्शन में डैक तीन प्रकार के बताए गए हैं। एक, आध्यात्मिक डैक। व्यक्तिगत मनुष्य को होने वाले शारीरिक एवं मानसिक डैक आध्यात्मिक डैक कहे जाते हैं। शारीरिक डहकों की उत्पत्ति वात, पित्त और कफ के कारण होती है, इसीलिए शारीरिक डैक त्रिदोषजन्य डैक कहलाते हैं। मानसिक डहकों की उत्पत्ति काम, क्रोध आदि मनोविकारों के कारण होती है। दो, आधिभौतिक डैक वस्तुगत। इस संसार में मनुष्य को बाह्य वस्तुओं के कारण भी अनेक डैक उठाना पड़ता है। कभी अचानक सांप काट लेता है तो कभी बिच्छू डंक मार देता है, कभी पैर में कांटा गड़ जाता है तो कभी युद्ध भूमि में तलवार की धार सहनी पड़ती है। इस प्रकार के डैक आधिभौतिक कहलाते हैं। तीन, आधिदैविक डैक देवताओं से संबंधित। कभी कभी भूत प्रेत आदि के कारण भी हमें कष्ट उठाना पड़ता है। कुछ दैविक शक्तियां भी हमें डैक पहुंचाती हैं। ऐसे डैक आधिदैविक कहे जाते हैं। सांख्य दर्शन इन्हीं सब डहकों से मुक्ति हेतु विवेक ज्ञान आवश्यक बतलाता है। यहाँ प्रश्न उठता है कि इन डहकों से मुक्ति हेतु ज्ञान या दार्शनिक चिंतन की क्या आवश्यकता है। लोक में इन डहकों को दूर करने के लिए अनेक उपाय अपनाए जाते हैं, जैसे आध्यात्मिक डैक वैद्यों आदि से, आधिभौतिक डैक निरापद स्थान पर वास से तथा आधिदैविक डैक मंत्रादि से दूर किए जाते हैं। यदि इन उपायों से ये डैक दूर नहीं होते तो लोग क्यों इन्हें अपनाते? उत्तर में सांख्य दर्शन कहता है कि यह सच है कि इन उपायों से ये डैक दूर होते देखे जाते हैं, किंतु यह भी सच है कि सर्वकाल के लिए ये डैक समाप्त नहीं होते, केवल अल्पकाल के लिए ही समाप्त होते हैं।
कुछ समय बाद इनका पुनः अभ्युदय हो जाता है। इनकी आत्यंतिक निवृत्ति पूर्व क्षय तो विवेक ज्ञान से ही संभव है। यहाँ एक प्रश्न और उठता है कि डेक की आत्यंतिक निवृत्ति तो मृत्यु के बाद अपने आप हो जाती है, फिर विवेक ज्ञान की क्या आवश्यकता है? इसके उत्तर में सांख्य दार्शनिक कहते हैं कि मृत्यु से यह संभव नहीं है। मृत्यु के बाद जीवन समाप्त कहाँ होता है? उसे तो शरीर बदलकर पुनः डैक उठाने संसार में आना पड़ता है। अतः डैक की आत्यंतिक निवृत्ति तो ज्ञान से ही संभव है। डैक का कारण अज्ञान। हमने देखा कि सांख्य दर्शन में मोक्ष ज्ञान द्वारा संभव बताया गया है। इसका मतलब है कि मनुष्य के डैक का, उसके बंधन का कारण अज्ञान है। किंतु यह अज्ञान क्या है? यह अज्ञान है मनुष्य का अपने वास्तविक स्वरूप को न जानना। वह जो है उसे भूलकर वह जो नहीं है उसे मैं समझना। मैं का स्वरूप पर यह मैं क्या है? इसका वास्तविक स्वरूप क्या है? सांख्य दर्शन के अनुसार मैं वास्तविक रूप में असंग पुरुष है, जो वस्तुतः शरीर, बुद्धि, अहंकार, इंद्रिय आदि से परे है, नित्य मुक्त है, निर्गुण है। किंतु यदि ऐसा है तो वह प्रकृति के बंधन में कैसे पड़ता है? बंधन यहाँ सांख्य दार्शनिक कहते हैं कि पुरुष वस्तुतः बंधन में पड़ता ही नहीं है। यह प्रकृति ही है जो नानाविध रूपों में स्वयं को बंधन में डालती है। होता यह है कि जब पुरुष का प्रतिबिंब बुद्धि, जो प्रकृतिजन्य है, में पड़ता है, तब उस प्रतिबिंब के साथ पुरुष का दोषपूर्ण तादात्म्य स्थापित हो जाता है, जिससे वह प्रतिबिंब तथा मन, बुद्धि, अहंकार को अपना असली रूप समझकर बंधन में पड़ता है। इसी के फलस्वरूप वह नाना प्रकार के डैक उठाता है। पुरुष का बुद्धि पर प्रतिबिंब पड़ने को सांख्य दर्शन में एक उपमा के द्वारा समझाया गया है। जैसे सफेद स्फटिक लाल फूल की निकटता से लाल दिखाई देता है, उसी तरह नित्य मुक्त पुरुष बुद्धि की परछाई से बंधनग्रस्त प्रतीत होता है। ज्ञान का उदय इस डैकदायी बंधन का नाश तभी संभव है जब पुरुष वास्तविक ज्ञान की प्राप्ति करता है। ईश्वर कृष्ण कहते हैं, ज्ञान से मोक्ष तथा इसके विपरीत अज्ञान से बंधन होता है। आगे ईश्वर कृष्ण बताते हैं कि यह ज्ञान तीन प्रकार के अभ्यास की अपेक्षा रखता है। एक, नास्मि, अर्थात मुझमें किसी प्रकार क्रिया का संबंध नहीं है। टू, क्रिया का निषेध होने से मुझमें किसी प्रकार का कर्तृत्व नहीं है। तीन, नमे, अर्थात मैं असंग हूँ। संगहीन होने से मेरा किसी के साथ कोई संबंध नहीं है। इस अभ्यास से धीरे धीरे उसका मिथ्या ज्ञान दूर हो जाता है और वह समझने लगता है कि मैं नश्वर प्रकृति से परे अनश्वर, शाश्वत और अमर सत्ता हूँ और वह मोक्ष की प्राप्ति कर लेता है। वस्तुतः बंधनग्रस्त पुरुष को मोक्ष दिलाना ही प्रकृति का उद्देश्य है, उसकी कृतकृत्यता है।
इसके पश्चात प्रकृति उस पुरुष के लिए कार्य करना बंद कर देती है। पुरुष सोचता है कि मैंने उसे देख लिया, अतः उसकी प्रकृति के विकास में रुचि समाप्त हो जाती है और प्रकृति भी सोचती है कि मैं देख ली गई हूँ, अतः उस पुरुष विशेष के लिए कार्य करना बंद कर देती हूँ। सांख्यकारिका में इस संदर्भ में प्रकृति की उपमा एक सुंदर सुकुमारी से दी गई है, जिसे पुरुष जब सभी रूप में देख सकता है तो वह फिर उसके समक्ष दोबारा प्रकट नहीं होती। एक अन्य श्लोक में प्रकृति की तुलना रंगमंच पर नृत्य करने वाली नर्तकी से की गई है, जो दर्शकों को अपना नृत्य दिखाकर रंगमंच से हट जाती है। इसी प्रकार प्रकृति अपने को प्रकाशित कर सृष्टि कार्य से विरत हो जाती है। रंगस्य दर्शयित्वा निवर्ते नर्तकी यथा नृत्यात् पुरुषस्य प्रकाश विनिवर्ते प्रकृति। उनसठ। मुक्ति के प्रकार सांख्य दर्शन में मुक्ति दो प्रकार की कही गई है, एक जीवन मुक्ति, दो विदेह मुक्ति। जीवन मुक्ति का अर्थ है शरीर रहते हुए ही मोक्ष की प्राप्ति करना। दूसरे शब्दों में जीवितावस्था में ही मुक्त हो जाना। ऐसा व्यक्ति मृत्यु तक अपने कर्तव्य कर्मों का पालन करता है। मृत्यु के पश्चात मिलने वाली मुक्ति विदेह मुक्ति है। सांख्यकारिका में कहा गया है कि शरीर नाश होने पर पुरुष के एकांतिक अवश्यंभावी तथा आत्यंतिक अविनाशी दुःखत्रय का विनाश हो जाता है। इसी की शास्त्रीय संज्ञा विदेह मुक्ति है। यहाँ प्रश्न उठता है कि एक बार मोक्ष प्राप्त कर लेने के बाद पुरुष को शरीर बनाए रखना क्यों आवश्यक होता है? दूसरे शब्दों में जीवन मुक्ति क्यों कर संभव है? उत्तर में सांख्य विचारक कहते हैं, तिष्ठति संस्कारवशात् चक्रप्रमिवत धृत शरीर सांख्यकारिका माइनस सड़सठ कि जिस तरह दंड से चलाया गया कुम्हार का चाक पुनः दंड न चलाए जाने पर भी पूर्व उत्पन्न वेग के कारण कुछ देर घूमते रहता है, इसी तरह प्रारब्ध कर्मों के क्षय होने तक पुरुष को उन कर्मों का फल भुगतने के लिए मोक्ष मिलने पर भी जीवित रहना पड़ता है। किंतु जीवित रहते हुए भी अब पुरुष को जीवन के प्रति कोई मोह नहीं रह जाता, इसीलिए अब इस स्थिति में किए कर्म उसके लिए कोई बंधन उत्पन्न नहीं करते। उल्लेखनीय है कि शंकराचार्य ने भी इसी प्रकार जीवन मुक्ति को स्वीकार किया है। सांख्य दर्शन के समान वे यह भी कहते हैं कि केवल ज्ञान से ही मुक्ति संभव है। शांकर दर्शन की सांख्य से एक समानता यह भी है कि वहाँ भी पुरुष अर्थात आत्मा को नित्य मुक्त माना गया है। सांख्य और शांकर वेदांत में मुख्य अंतर यह है कि शंकर जहाँ मोक्ष को आनंद की अवस्था मानते हैं, वहाँ सांख्य इसे ऐसी अवस्था मानते हैं जिसमें कोई डैक नहीं है तो कोई सुख भी नहीं है। उनका तर्क है कि ये दोनों ही सापेक्ष हैं। योजक चिन्ह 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 योजक।
चिन्ह योजक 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 चिन्ह। योग दर्शन। परिचय। सांख्य दर्शन के पूरक दर्शन के नाम से प्रसिद्ध योग दर्शन एक अत्यंत व्यवहारिक दर्शन है। इस दर्शन का मुख्य लक्ष्य मनुष्य को वह मार्ग दिखाना है जिस पर चलकर व्यक्ति जीवन के परम लक्ष्य मोक्ष की प्राप्ति कर सके। यहाँ मोक्ष की प्राप्ति का अर्थ आत्मा की स्वरूप में प्रतिष्ठता है। यहाँ उल्लेखनीय है कि अन्य दर्शनों के समान योग दर्शन तत्वमीमांसा के प्रश्नों अर्थात जगत क्या है, जीव क्या है आदि में न उलझकर मुख्यतः मोक्ष प्राप्ति के उपायों को बताने वाले दर्शन की प्रस्तुति करता है। किंतु मोक्ष पर चर्चा करने वाले प्रत्येक दर्शन की कोई न कोई तात्विक पृष्ठभूमि अर्थात तत्वमीमांसा होनी आवश्यक है। इस हेतु योग दर्शन सांख्य दर्शन का आश्रय ग्रहण करता है, अर्थात उसके द्वारा प्रतिपादित तत्वमीमांसा को स्वीकार कर लेता है। इसीलिए प्रारंभ से ही योग दर्शन सांख्य के साथ जुड़ा हुआ है, जैसे कि न्याय वैशेषिक के साथ। योग दर्शन के संस्थापक वैसे तो योग दर्शन के साथ महर्षि पतंजलि का नाम जुड़ा हुआ है तथा उनका योगसूत्र इस दर्शन का प्राचीनतम ग्रंथ है, किंतु इसमें कोई संदेह नहीं कि हमारे देश में योग सिद्धांत अत्यंत प्राचीन काल से ही विद्यमान रहा है। केवल वेदों और उपनिषदों में ही नहीं वरन वैदिक पूर्वकाल में भी हमारे देश में योग का प्रचलन था। मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी से प्राप्त अवशेषों में ध्यानस्थ योगी की मूर्तियां इस बात का प्रमाण हैं। यहाँ यह भी उल्लेखनीय है कि कहीं कहीं हिरण्यगर्भ को योग दर्शन का संस्थापक कहा गया है, किंतु इस पर भी महर्षि पतंजलि का महत्व कम नहीं है। योग दर्शन को एक शास्त्र के रूप में प्रस्तुत करने का श्रेय निःसंदेह महर्षि पतंजलि को है। योग दर्शन का प्रभाव भारत में जैसे महर्षि पतंजलि के पूर्व था, वैसे ही पश्चात भी रहा। एक चार्वाक दर्शन को छोड़कर बाकी सभी दर्शनों ने योग का महत्व स्वीकार किया है, इसीलिए इस पर वाद विवाद बहुत कम हुआ है। योग दर्शन के ग्रंथ। योग दर्शन का पहला ग्रंथ, जैसा कि हम ऊपर लिख चुके हैं, महर्षि पतंजलि का योगसूत्र है। इस पर व्यास का भाष्य तथा व्यास के भाष्य पर वाचस्पति मिश्र की तत्व वैशारदी टीका और विज्ञान भिक्षु की योगवार्तिक टीका एवं तत्व वैशारदी पर राघवानंद का पतंजलि रहस्य आदि इस दर्शन के प्रसिद्ध ग्रंथ है। योगसूत्र चार पादों में विभक्त एक सौ चौरानवे सूत्रों की रचना है। इसके चार पाद क्रमशः समाधि, साधन, विभूति और कैवल्य पाद हैं। इनके अलावा भोज की, भुजवृत्ति, भवगणेश की, नागेशवृत्ति, अनंत पंडित की, योगचंद्रिका, यति की, मणिप्रभा, सरस्वती का योग सुधाकर आदि योग दर्शन के उल्लेखनीय कृतियां हैं।
योग और सांख्य दर्शन हमने प्रारंभ में लिखा है कि योग दर्शन सांख्य दर्शन का पूरक दर्शन माना जाता है, किंतु इसका कारण क्या है? वस्तुतः इसका कारण यह है कि सांख्य दर्शन जिस मोक्ष की चर्चा करता है, दूसरे शब्दों में त्रिविध डहकों से किस प्रकार बचा जा सकता है, इसकी बौद्धिक चर्चा करता है, उसे व्यवहार में किस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं, योग दर्शन इसका मार्ग बताता है। इसलिए ऊपर हमने यह भी लिखा है कि सांख्य और योग दोनों की तत्वमीमांसा एक ही है। यहाँ उल्लेखनीय है कि योग दर्शन सांख्य दर्शन की तत्वमीमांसा को थोड़े फेरबदल के साथ स्वीकार करता है। सांख्य दर्शन में जहाँ कुल 25 तत्व स्वीकृत हुए हैं, वहाँ योग दर्शन इसमें एक और तत्व की वृद्धि करता है। इस तरह इसमें कुल 26 तत्व हैं। उसका यह अतिरिक्त तत्व है ईश्वर। ईश्वर योग दर्शन के अनुसार ध्यान को केंद्रित करने के अनेक विकल्पों में से एक विकल्प है। सांख्य ईश्वर को नहीं मानता, पर योग मानता है, इसलिए योग को कभी कभी सेश्वर सांख्य अर्थात ईश्वर को मानने वाला सांख्य भी कहा जाता है। किंतु यह योग क्या है? योग शब्द का अर्थ क्या है? आइए देखें। योग शब्द का अर्थ शाब्दिक दृष्टि से योग शब्द के अनेक अर्थ हैं। इनमें से योग का जोड़ना अथवा मिलाना अर्थ अधिक प्रसिद्ध है। वेदांत में योग का इसी अर्थ में प्रयोग हुआ है। वहाँ योग का उद्देश्य आत्मा और परमात्मा का मिलन कराना है। किंतु योग दर्शन में योग का अर्थ उपरोक्त अर्थ से उल्टा है, अर्थात योग का अर्थ जोड़ना नहीं, अलग करना है। जैसा कि भोज कहते हैं, योग दर्शन में योग वस्तुतः वियोग अलग करने का काम करता है। यह वियोग आत्मा का प्रकृति से किया जाता है। योग दर्शन में इसे ही चित्तवृत्ति का रोकना कहते हैं, जैसा कि महर्षि पतंजलि योग सूत्र में कहते हैं, योगश्चित्तवृत्ति निरोध। यहाँ उल्लेखनीय है कि योग सूत्र के प्रथम सूत्र में पतंजलि योग की शिक्षा देने वाले ग्रंथ का प्रारंभ करने की प्रतिज्ञा करते हैं, अथ योगानुशासनम, अर्थात अब योगशास्त्र का प्रारंभ होता है, और दूसरे सूत्र में कहते हैं योगश्चित्तवृत्ति निरोध, अर्थात योग चित्तवृत्ति का निरोध रोकना है। इससे सिद्ध होता है कि योग दर्शन के अनुसार योग का मुख्य उद्देश्य चित्त वृत्ति का रोकना है। योग शब्द जिस युज धातु से बना है उसका अर्थ समाधि भी है। चित्तवृत्तियों का निरोध समाधि में होता है, अतः योग को समाधि भी कहा गया है। योग समाधि। यहाँ कुछ प्रश्न उठते हैं, जैसे चित्त क्या है? चित्त वृत्तियों का क्या तात्पर्य है? इन्हें रोकना क्यों आवश्यक है अथवा इन्हें रोकने से क्या लाभ है? इन्हें हम कैसे रोक सकते हैं आदि। अब हम इन पर क्रमशः विचार करेंगे। चित्त एवं उसकी वृत्तियाँ। योग दर्शन में चित्त से अभिप्राय मन, बुद्धि एवं अहंकार तीनों के सम्मिलित रूप से है।
योग दर्शन में चित्त की निम्नलिखित विशेषताएँ बताई गई हैं। एक, चित्त प्रकृति का प्रथम विकार है। दो, इसमें सतोगुण का आधिक्य है। तीन, प्रकृति का विकास होने के कारण यह मूलतः जड़ है। चित्त अनेक होते हैं। चार, आत्मा के संपर्क में आने पर यह आत्मा के चैतन्य से प्रभावित होता है, इससे उसमें ज्ञान दिलाने की योग्यता आ जाती है। इस तरह अचेतन जड़ चित्त आत्मा के प्रतिबिंब अथवा प्रभाव से सचेतन हो जाता है। पाँच, जहाँ चित्त आत्मा से प्रभावित होता है वहीं आत्मा भी चित्त से प्रभावित होती है। चित्त एक दर्पण के समान बाह्य जगत से जो कुछ ग्रहण करता है वह सब आत्मा तक भी पहुंचाता है। इस तरह आत्मा चित्त के माध्यम से संसार से विज्ञ होती है, अर्थात संसार को जानती है। छह, आत्मा पर चित्त का प्रभाव वस्तुतः उसकी वृत्तियों के कारण पड़ता है। किंतु ये चित्त की वृत्तियाँ हैं क्या? चित्तवृत्तियाँ चित्त के विषयाकार परिणाम को चित्त वृत्ति कहते हैं। योग दर्शन के अनुसार चित्त मूलतः शांत होता है, एक अगाध नदी के समान। किंतु जिस वस्तु से भी उसका संपर्क होता है यह उसके आकार को प्राप्त कर लेता है। इसलिए एक ओर जहाँ बाह्य इंद्रियों के द्वारा बाह्य विषयों की ओर आकर्षित होकर वह उनके जैसे आकार को प्राप्त होता है, वहीं दूसरी ओर आंतरिक इंद्रिय मन से प्रभावित होकर वह राग द्वेष, काम क्रोध आदि आकार में परिणत हो जाता है। जिस प्रकार वायु आदि के वेग से जल में तरंगें उठती हैं, उसी प्रकार विषयों के संसर्ग से चित्त भी तरंगित होता है। यही चित्त की वृत्तियां हैं जो चित्त को चंचल बनाती हैं। चूंकि आत्मा चित्त में प्रतिबिंबित होती है, इसलिए आत्मा भी चित्त की इन वृत्तियों के कारण चंचल हो उठती है, जैसे तरंगों के कारण नदी के जल में पड़ा चंद्रमा का प्रतिबिंब चंचल हो उठता है। चित्त की इन वृत्तियों से घिरी आत्मा इन्हीं को मैं समझने लगती है। यही वास्तव में आत्मा के बंधन का कारण बनता है। इसलिए पतंजलि कहते हैं कि मुक्ति चित्तवृत्तियों का निरोध है। यह योग के द्वारा संभव है। चित्त वृत्तियों के प्रकार। योग दर्शन में चित्त वृत्तियों के दो प्रकार बताए गए हैं। एक, क्लिष्ट अथवा क्लेशदायिनी। दो, अक्लिष्ट अर्थात क्लेश दुख न देने वाली। क्लेशदायिनी वे वृत्तियां होती हैं जो कर्माशय की संग्राहक होती हैं तथा अविद्या आदि क्लेश उत्पन्न करती हैं। अक्लिष्ट वे होती हैं जो प्रकाश के क्षेत्र वाली तथा तीनों गुणों के व्यापार की विरोधी होती है। ये विवेक ज्ञान पूर्वक होती है, अतः क्लेश नहीं देती। योग दर्शन अक्लिष्ट के द्वारा क्लिष्ट वृत्तियों पर नियंत्रण करने को कहता है। तब क्लिष्ट का निरोध संभव हो पाता है। क्लिष्ट की अपेक्षा अक्लिष्ट श्रेष्ठ होती है, किंतु इनका भी निरोध पूर्ण योग प्राप्ति हेतु आवश्यक है। चित्तवृत्तियों की संख्या योग में चित्तवृत्तियां पांच बताई गई हैं। प्रमाण विपर्यय विकल्प निद्रा स्मृत्य, अर्थात प्रमाण, विपर्यय, विकल्प, निद्रा और स्मृति। एक, प्रमाण, जिसके द्वारा यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति होती है उसे प्रमाण कहते हैं।
योग में तीन प्रमाण माने गए हैं, प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द। प्रमाण किस प्रकार चित्तवृत्ति के कारण बनते हैं, इसका सुंदर उदाहरण प्रत्यक्ष प्रमाण का इस प्रकार दिया गया है। जिस प्रकार तालाब आदि में भरा हुआ जल नलिका के द्वारा खेत में पहुंचकर क्यारियों के आकार को प्राप्त कर लेता है, उसी प्रकार इंद्रिय रूपी नलिका की सहायता से चित्त बाह्य पदार्थ से संयुक्त होकर विषय को ग्रहण करता है, अर्थात उसका विषयाकार परिणाम होता है। दो। विपर्यय प्रत्यक्षादि प्रमाण जहाँ सत्य ज्ञान की प्राप्ति कराते हैं, वहाँ विपर्यय के कारण मिथ्या ज्ञान की प्राप्ति होती है। मिथ्या ज्ञान वह है जो अपने स्वरूप के विपरीत प्रतीत होता है, जैसे द्विचंद्र अर्थात एक चंद्रमा के स्थान पर दो चंद्रमा देखना। इस प्रकार विपर्यय वृत्ति मिथ्या ज्ञान पर आधारित होती है। इसका बोध सत्य ज्ञान के द्वारा हो जाता है। योग में विपर्यय को संसार का कारण कहा गया है। तीन। विकल्प व्यक्ति भी विपर्यय के समान मिथ्या ज्ञान से उत्पन्न होती है। दोनों में अंतर यह है कि विपर्यय वृत्ति में वह वस्तु रहती है जिस पर भ्रम होता है, जैसे द्विचंद्र के भ्रम में एक चंद्र आधार होता है, जबकि विकल्प में बिना आधार के भ्रम होता है, जैसे राहु का सिर या घोड़े का सिंग। योग सूत्र में विकल्प को परिभाषित किया गया है, वस्तु से शून्य केवल शब्दों के ज्ञान पर आधारित कल्पना विकल्प कहलाती है। चार। निद्रा इस वृत्ति की परिभाषा में कहा गया है, किसी वस्तु के अभाव ज्ञान का अवलंबन करने वाली वृत्ति निद्रा कही जाती है। निद्रा से यहाँ तात्पर्य स्वप्न रहित निद्रा से है, इसीलिए इसे अभाव की अवस्था कहा गया है। यहाँ जागृत अवस्था का तो अभाव रहता ही है, स्वप्नावस्था की वस्तुओं का अभाव भी रहता है। यहाँ तमोगुण की प्रधानता रहती है, किंतु जागने पर निद्रा का अनुभव होता है, तभी हम जागने पर कहते हैं कि हम खूब सोएं। पाँच। स्मृति पातंजलि स्मृति की परिभाषा देते हैं, पूर्व काल में अनुभूत विषय की तदनुरूप आकारयुक्त वृत्ति को स्मृति कहते हैं। इसे पहली चार वृत्तियों पर आधारित कहा गया है, जैसे प्रमाणादि वृत्तियां से ज्ञात विषय को ही स्मृति अपना विषय बनाती है। इन्हीं पांच वृत्तियों का निरोध योग दर्शन का लक्ष्य है, क्योंकि इसी से मोक्ष की प्राप्ति संभव है। चित्त की भूमियां अधिक चित्त का और विस्तार से विश्लेषण करते हुए योग दर्शन में चित्त की पांच भूमियां भी बताई गई हैं। एक। क्षिप्त रजोगुण के प्रभाव से युक्त चित्त जब स्थिर न रहकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर दौड़ते रहता है तो वह चित्त की क्षिप्त भूमि है। दो। मूल तमोगुण के प्रभाव से जब चित्त आलस्य निद्रा में रहता है तो उसे कहते हैं। तीन। विक्षिप्त यह मूल और क्षिप्त के मध्य की अवस्था है। यहाँ तमोगुण का प्रभाव तो नहीं रहता, पर रजोगुण का बना रहता है, इसीलिए ध्यान में एकाग्रता नहीं रहती। चार। एकाग्र यहाँ सतोगुण की प्रबलता रहती है, इसीलिए यहाँ चित्त किसी विषय पर एकाग्र हो पाता है। यहाँ रजोगुण और तमोगुण का प्रभाव नहीं रहता, अतः चित्त चमकते हुए स्फटिक मणि के समान स्वच्छ हो जाता है।
पाँच। निरुदय इस अवस्था में चित्त की समस्त वृत्तियों का निरोध हो जाता है और चित्त में पूर्ण स्थिरता उत्पन्न होती है। चित्त के सारे संस्कार भी इस अवस्था में नष्ट हो जाते हैं। यह वह भूमि है जब संकल्प शक्ति के द्वारा चित्त पर पूर्ण नियंत्रण एवं संयम कर लिया जाता है। यह योगी के समाधि में प्रविष्ट होने के पूर्व की स्थिति है अथवा इसी को समाधि कहते हैं। पतंजलि निरुद्ध अवस्था को ही योग कहते हैं। इन पांच चित्त भूमियों में से प्रथम तीन योग के उपयुक्त नहीं है। अंतिम दो में ही योग संभव है। एकाग्र में संप्रज्ञात समाधि संभव है, जबकि असंप्रज्ञात समाधि निरुद्ध भूमि में ही हो सकती है। चित्तवृत्ति निरोध के अथवा योग के लाभ। यहाँ प्रश्न उठता है कि चित्त वृत्तियों के निरोध से, दूसरे शब्दों में योग से लाभ क्या है? उत्तर में योग दर्शन कहता है कि ये चित्त वृत्तियां ही होती हैं जो मनुष्य के समस्त क्लेशों, अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष, अभिनिवेश अर्थात मृत्यु भय, ये पांच क्लेशें का कारण बनती हैं। इन्हीं के कारण आत्मा बंधन में पड़ती है। योग के द्वारा जब इनका निरोध हो जाता है, तब ये आत्मा को प्रभावित करना बंद कर देती हैं। इस तरह आत्मा समस्त क्लेशों से मुक्त हो परम शांत हो जाती है। जैसे शांत जल में चंद्रमा का प्रतिबिंब स्थिर पड़ता है, वैसे ही योगी की आत्मा वृत्तिहीन चित्त में स्थिर रहती है। पंच क्लेश। एक, अविद्या अनित्य को नित्य समझना, अपवित्र को पवित्र समझना, दुखदाई को सुखदाई समझना तथा अनात्मा का आत्मा समझना। दो, अस्मिता शरीर या मन को मैं मानना। तीन, राग सुख देने वाले पदार्थों में आसक्ति। चार, द्वेष दुखदाई पदार्थों के प्रति क्रोध और घृणा। पाँच, अभिनिवेश जीवित बने रहने की इच्छा एवं मृत्यु का भय। योग का लक्ष्य। योग दर्शन का लक्ष्य न तो परमानंद की प्राप्ति है, न स्वर्ग की प्राप्ति है और न ही आत्मा और परमात्मा का मिलन है, जैसा कि अन्य अनेक दर्शनों का लक्ष्य है। पतंजलि योग का मुख्य लक्ष्य है आत्मा की स्वरूप में प्रतिष्ठा, जैसा कि पतंजलि योग को चित्त वृत्तियों का निरोध बतलाने के अनंतर तीसरे सूत्र में कहते हैं, तददृष्टौ तब दृष्टा की स्वरूप आत्मा में अवस्थिति होती है। योग दर्शन के अनुसार आत्मा मूलतः बुद्ध मुक्त स्वरूप वाली है। वह न तो ज्ञाता है, न कर्ता, न भोक्ता। आत्मा के इसी स्वरूप की प्राप्ति योग का लक्ष्य है। कारण अविद्या। यहाँ एक प्रश्न उठता है कि आत्मा अपने स्वरूप को खोकर आखिर चित्त वृत्तियों से प्रभावित ही क्यों होती है? पतंजलि इसके उत्तर में कहते हैं, तस्य हेतु अविद्या, अर्थात इसका कारण अविद्या है। अतः अविद्या को दूर करना आवश्यक है। पतंजलि कहते हैं, अविद्या अज्ञान के अभाव से आत्मा और चित्त के संयोग का भी अभाव होता है और उससे फिर कैवल्य मोक्ष की प्राप्ति होती है। तीन मोक्ष में सभी क्लेशों से मुक्ति मिलती है। अष्टांग योग। योग दर्शन सांख्य दर्शन के समान अविद्या को समस्त क्लेशों को जड़ बताता है, किंतु जहां सांख्य दर्शन विद्या द्वारा अविद्या की निवृत्ति पर जोर देता है, वहां योग दर्शन हेतु इस क्रियात्मक प्रयत्न को अधिक महत्व देता है।
चित्तवृत्तियां जो आत्मा पर आवरण डाले पड़ी रहती हैं, सहज ही आत्मा से दूर नहीं होती। इस हेतु मनुष्य को शारीरिक और मानसिक दोनों तरह से प्रयत्न करना आवश्यक होता है। यह प्रयत्न ही योग दर्शन में अष्टांग मार्ग के नाम से जाना जाता है। महर्षि पतंजलि कहते हैं, योग के अंगों का अनुष्ठान करने से अशुद्धि का नाश होता है, जिससे ज्ञान का प्रकाश चमकता है, जिससे कि विवेक ख्याति की प्राप्ति होती है। अभ्यास और वैराग्य। यहाँ उल्लेखनीय है कि इस अष्टांग योग का उल्लेख करने के पूर्व योग दर्शन चित्त वृत्ति के निरोध के लिए दो शर्त अनिवार्य बताता है। एक अभ्यास, दो वैराग्य। चित्त को वृत्ति रहित करने का प्रयत्न करना अभ्यास है तथा तृष्णा रहित होना वैराग्य है। अब हम अष्टांग योग के आठ अंग क्या क्या हैं, यह देखेंगे। आठ अंग महर्षि पतंजलि के अनुसार यम नियमासन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधयुष्टावंगानी, अर्थात यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि ये आठ योग के अंग हैं। इनमें से प्रथम पांच योग के बहिरंग साधन कहे जाते हैं क्योंकि ये अप्रत्यक्ष रूप से योग के लक्ष्य की पूर्ति में सहायक होते हैं। अंतिम तीन अर्थात धारणा, ध्यान तथा समाधि अंतर्ग साधन कहे जाते हैं क्योंकि ये लक्ष्य की प्राप्ति में सीधे सहायक होते हैं। अब हम आठों अंगों पर अलग अलग विचार करेंगे। एक, यम यमयंती निवर्तयंतीति यमा, अर्थात जो अवांछनीय कार्यों से निवृत्त कराते हैं, है। यम का अर्थ है नियंत्रण अथवा संयम। नियंत्रण मन, वचन तथा शरीर तीनों पर होना चाहिए। आंतरिक शक्ति प्राप्त करने के लिए सबसे पहले बाह्य जीवन को सात्विक और दिव्य बनाना जरूरी है। यमों का पालन इसे ही संभव बनाता है। भारतीय नीतिशास्त्र में यमों को सर्वोपरि महत्व मिला है। यम पांच प्रकार के हैं। अहिंसा, सत्यास्तेय, ब्रह्मचर्य, परिग्रह, यमाः। अहिंसा किसी भी समय किसी भी प्राणी को किसी भी तरह का कष्ट न पहुंचाना अहिंसा है। वस्तुतः अहिंसा ही सभी सद्गुणों का मूल है। ब सत्य। सत्य का अर्थ है यथावत कहना तथा वैसा ही व्यवहार करना। स अस्तेय। अस्तेय का अर्थ है चोरी न करना। द ब्रह्मचर्य इंद्रियों पर संयम रखते हुए विषय वासना से बचना ब्रह्मचर्य है। ई अपरिग्रह अनावश्यक वस्तुओं का संग्रह न करना अपरिग्रह है। स्पष्ट है कि इन नियमों का निषेधात्मक महत्व अधिक है। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य तथा अपरिग्रह का मतलब है हिंसा, असत्य, चोरी, इंद्रियलोलुपता तथा परिग्रह से बचना। इन्हें महाव्रत कहा गया है। दो, नियम। नियमयंती प्रेरयंतीति नियमा, अर्थात जो शुभ कार्यों में प्रेरित करते हैं, नियम हैं।
यम के समान नियम भी पाँच बताए गए हैं, शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय तथा ईश्वर प्रणिधान। शौच संतोषतप स्वाध्यायेश्वर प्रणिधानानि नियमाः। योग सूत्र माइनस दो बटा बत्तीस। अब शौच शौच का अर्थ है शुद्धि अथवा सफाई। यह सफाई शरीर तथा मन दोनों की होनी चाहिए। मृत्तिका, जल तथा नियमित आहार आदि के द्वारा शरीर को शुद्ध तथा स्वस्थ रखना चाहिए तथा शुद्ध विचारों द्वारा मन को स्वस्थ रखना चाहिए। ब संतोष संतोष का अर्थ सब प्रकार की तृष्णा का त्याग कर उचित प्रयत्न के पश्चात जो भी फल मिले उसे प्रसन्नतापूर्वक ग्रहण करना है। संतोष से सर्वोत्तम सुख मिलता है। सतप उचित रीति और अभ्यास से शरीर तथा मन को सभी प्रकार के द्वंद्वों यथा सर्दी, गर्मी, हर्ष, विषाद आदि को सहन करने योग्य बनाना तप है। तप से अशुद्धि दूर होती है। दत्त स्वाध्याय वेद, उपनिषद आदि धर्म ग्रंथों का नियम पूर्वक अध्ययन करना स्वाध्याय है। इससे इष्ट देवता का साक्षात होता है। ई ईश्वर प्रणिधान ईश्वर प्रणिधान का अर्थ ईश्वर में ध्यान लगाना तथा स्वयं को पुनर्तः उस पर आश्रित कर देना है। इससे समाधि की सिद्धि होती है। तीन आसन पोस्चर्स। जिस अवस्था में शरीर ठीक से बैठ सके वह आसन है। आसन का अर्थ होता है बैठना। योग की सिद्धि के लिए उचित आसन, दूसरे शब्दों में उचित तरीके से बैठना आवश्यक है, किंतु आसन कौन सा उचित होगा यह हम कैसे जानेंगे? पतंजलि कहते हैं स्थिर सुखमासनम, अर्थात जिस रीति से हम स्थिरतापूर्वक बिना हिले डुले और सुख के साथ बिना किसी कष्ट के दीर्घकाल तक बैठ सके वह आसन है। हठयोग में आसन अनेक प्रकार के बताए गए हैं, जैसे पद्मासन, वीरासन, वृद्धासन, मयूरासन, शीर्षासन, भुजंगासन आदि। वैसे तो इन आसनों से शरीर के विकार दूर होते हैं तथा वह स्वस्थ रहता है, किंतु आसन का मुख्य उद्देश्य ध्यान में सहायक होना है। ध्यान में सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास आदि द्वंद्वों के कारण बाधाएं आती हैं। पतंजलि कहते हैं ततो द्वंद्वान विघात, अर्थात आसन से द्वंद्वों को चोट नहीं लगती। इस तरह आसन ध्यान में सहायक होते हैं। चार प्राणायाम ब्रेथ कंट्रोल। उचित आसन में स्थिर होने के पश्चात योग दर्शन में प्राणायाम करने का निर्देश दिया गया है। प्राणायाम के विषय में पतंजलि कहते हैं श्वास प्रश्वासयुगति विच्छेदः प्राणायामः। श्वास प्रश्वास की स्वाभाविक गति को रोकना ही प्राणायाम है। श्वास का अर्थ है बाहर की वायु को नासिका द्वारा अंदर प्रवेश कराना तथा प्रश्वास का अर्थ है कोष्ठ स्थित वायु को नासिका द्वारा बाहर निकालना। वस्तुतः प्राणायाम द्वारा श्वास प्रश्वास की गति पर नियंत्रण किया जाता है। प्राणायाम क्रिया के तीन भेद हैं। पूरक श्वास को भीतर खींचकर रोकना पूरक है। रेचक भीतर की वायु को बाहर निकालकर बाहर ही रोक देना रेचक है। कुंभक कुंभक में बिना पूरक और रेचक किए श्वास प्रश्वास की गति को रोक दिया जाता है।
वैसे तो प्राणायाम के अनेक लाभ हैं, जैसे इससे हृदय और आंतरिक अंगों को शक्ति मिलती है, चंचल मन नियंत्रण में आता है तथा शरीर में स्थिरता आती है आदि, किंतु इसका सबसे बड़ा लाभ यह है कि इससे विवेक ज्ञान जागृत होता है, जैसा कि स्वयं पतंजलि कहते हैं, ततः क्षीयते प्रकाशावरणम, अर्थात इसके अभ्यास से विवेक ज्ञान पर पड़ा आवरण क्षीण हो जाता है। इसी तरह पंचशिखाचार्य कहते हैं, प्राणायाम से बढ़कर कोई तप नहीं है, इससे चित्त के मल धुल जाते हैं और ज्ञान का प्रकाश होता है। पाँच। प्रत्याहार सेंस कंट्रोल। प्रत्याहार का अर्थ होता है पीछे की ओर हटाना या लौटाना। अष्टांग योग के इस पांचवें अंग प्रत्याहार में इंद्रियों को उनके बाह्य विषयों से हटाकर उन्हें अंतर्मुखी वृत्ति वाली बनाने का उपदेश दिया गया है। इंद्रियां स्वभावतः बहिर्मुखी होती हैं। प्रत्याहार द्वारा उन्हें अंतर्मुखी बनाने का उपदेश दिया गया है। इस तरह प्रत्याहार का अर्थ इंद्रियों को वश में करना है। इंद्रियों को वश में करने का मुख्य लाभ यह है कि इससे मन की चंचलता थमती है। वस्तुतः ये इंद्रियां ही होती हैं जो मन को चलायमान करती हैं। अतः इंद्रियों को विषयों से हटाना, ऐसे हटाना कि विषय सामने हो, फिर भी इंद्रियां निर्विकार बनी रहें, प्रत्याहार है। ऐसी स्थिति ही ध्यान में सहायक होती है। उपरोक्त पांच अंग यम, नियम, आसन, प्राणायाम तथा प्रत्याहार, जो बहिरंग कहे जाते हैं, योग के सहायक साधन हैं। ये योग के अंतर्निहित अंश नहीं हैं। ये केवल आत्मशुद्धि की अवस्था को प्रस्तुत करते हैं। अब हम आगे योग के जिन शेष तीन अंगों ध्यान, धारणा, समाधि का वर्णन करेंगे, वे योग के अंतर्निहित अंश हैं। इन्हें ही अंतर्ग साधन कहा जाता है। इन्हें संयम भी कहते हैं। छह। धारणा। यम नियम द्वारा शारीरिक तथा मानसिक शुद्धि होने के पश्चात जब आसन, प्राणायाम एवं प्रत्याहार द्वारा चित्त स्थिर हो जाता है, तब योग दर्शन में धारणा का आदेश है। धारणा का अर्थ है चित्त को अन्य विषयों से हटाते हुए एक विशेष ध्येय की ओर स्थिर करना। जैसा कि पतंजलि कहते हैं, देशबंध चित्तस्य धारणा, अर्थात चित्त को देश विशेष में बांधना धारणा है। किंतु यह ध्येय ध्यान का विषय क्या होना चाहिए? योग दर्शन में अनेक ध्येय बताए गए हैं, जैसे नाभि, हृदय कमल, नासिका अग्रभाग, भृकुटी, चंद्र, ध्रुव, किसी देवता अथवा इष्ट की मूर्ति आदि। धारणा का उद्देश्य चित्त को एकाग्र बनाना है। इसके द्वारा मानसिक शक्ति के प्रवाह को एक विषय की ओर प्रेरित करना संभव होता है। वस्तुतः इससे मन ध्यान के लिए तत्पर होता है। सात। ध्यान। ध्यान वस्तुतः धारणा का ही परिणाम है। जब ध्येय से युक्त मन केवल ध्येय को ही देखता है, दूसरे पदार्थ को नहीं जानता, तो उसे ध्यान कहते हैं।
इस तरह ध्यान वह दशा है जिसमें आत्मा को एक वस्तु का ज्ञान होता है, अन्य वस्तुओं का विचार मन में उठता ही नहीं। इसमें ध्येय का निरंतर मनन होता है। पतंजलि के अनुसार तत्र प्रत्यय एकतांता ध्यानम, अर्थात ध्येय में वृत्ति का एक सा बने रहना ही ध्यान है। ध्यान से आत्मा अविद्या के प्रभाव से मुक्त होती है। उस पर पदार्थ का वास्तविक रूप प्रकट होता है तथा उसे मुक्ति का आभास होता है। आठ। समाधि। समाधि अष्टांग योग का आठवां एवं अंतिम अंग है। समाधि शब्द का अर्थ है एकाग्र करना। यहाँ योग दर्शन में इसका अर्थ है मन को एकाग्र करना। जैसा कि भोज कहते हैं, जिसमें मन विक्षेपों से हटाकर एकाग्र किया जाता है वह समाधि है। किंतु मन को एकाग्र तो इसके पूर्व के अंग अर्थात ध्यान में भी किया जाता है। फिर समाधि की क्या विशेषता है? समाधि वस्तुतः ध्यान की ही अगली एवं पूर्णावस्था है। समाधि और ध्यान में अंतर यह है कि ध्यान में जहाँ ध्येय का ध्यान रहता है वहाँ समाधि में ध्यान ही ध्येय बन जाता है। इससे ध्याता और ध्येय के मध्य का भेद मिट जाता है और ध्याता में की सत्ता भूलकर ध्येय से एकाकार हो जाता है। इस तरह यह एक प्रकार की आत्मविस्मृति की अवस्था है। इस अवस्था में समस्त चित्त वृत्तियां रुक जाती हैं और चित्त आत्मा में लीन हो जाता है। समाधि अष्टांग योग का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंग है क्योंकि मोक्ष तक पहुंचने का यह अंतिम पड़ाव है। योग दर्शन में इसे इतना महत्व दिया गया है कि प्रायः इसे ही योग कह दिया जाता है। योग समाधि। समाधि से नित्य पद की प्राप्ति होती है। इससे पुरुष आध्यात्मिक चेतना को प्राप्त करता है। इसकी सिद्धि के उपरांत ही उसे तत्वज्ञान प्राप्त होता है। समाधि परम शांति की अवस्था है। इसमें बाह्य संसार का कोलाहल बिल्कुल सुनाई नहीं देता। यह एक रहस्यमय अवस्था है जिसका पूर्ण अनुभव इस अवस्था से गुजरे बिना प्राप्त नहीं किया जा सकता। किंतु यह गहरी नींद अथवा मूर्छावस्था के समान शांत अवस्था नहीं है, क्योंकि समाधि व्यक्ति को प्रज्ञावान बनाती है। वस्तुतः समाधि व्यक्ति के संपूर्ण चरित्र को ही बदल देती है, जबकि निद्रा अथवा मूर्छा के बाद ऐसा कोई परिवर्तन व्यक्ति में नहीं होता। समाधि से व्यक्ति अनेकानेक प्रकार की सिद्धियां भी प्राप्त करता है, जैसे अणिमा अर्थात अणु के समान छोटा बन जाना, लघिमा अर्थात हल्का बनकर ऊपर उठ सकना, महिमा अर्थात पहाड़ के समान भारी बन सकना, प्राप्ति अर्थात कहीं से भी कोई भी वस्तु प्राप्त कर सकना, प्रकाम्य अर्थात इच्छा की सिद्धि होना, वशित्व अर्थात सब प्राणियों को अपने वश में कर सकना, ईशित्व अर्थात समस्त भौतिक पदार्थ पर अधिकार जमा सकना, यथाकामावसायित्व अर्थात संकल्पों की सिद्धि हो सकना। योग दर्शन के अनुसार यद्यपि योगी उपरोक्त आठ प्रकार की सिद्धियों का प्रयोग कर सकता है, किंतु यहाँ स्पष्टतः योगी को इनका अपने ऐश्वर्य लाभ की प्राप्ति के लिए प्रयोग करने की मनाही है, क्योंकि ये व्यक्ति को पथभ्रष्ट कर सकती है।
योगी का लक्ष्य कैवल्य मोक्ष प्राप्ति होता है, न कि इनकी प्राप्ति, इसीलिए पतंजलि इन्हें समाधि में विघ्न कहते हैं। समाधि के भेद। योग दर्शन में समाधि के मुख्य दो भेद बताए गए हैं। एक, संप्रज्ञात समाधि। दो, असंप्रज्ञात समाधि। एक, संप्रज्ञात समाधि, यह ध्यान से समाधि तक पहुंचने की पहली अवस्था है। वैसे समाधि में ध्याता और ध्येय के मध्य अंतर मिट जाता है, किंतु प्रारंभिक अवस्था में यह अंतर बना रहता है। इसीलिए यहाँ ध्याता को ध्येय का अर्थात जिस पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा हो, उसका ज्ञान रहता है। इसकी भी चार अवस्थाएं हैं। आई सवितर्क, इसमें ध्यान का आलंबन अर्थात ध्येय स्थूल पदार्थ जैसे मूर्ति आदि होते हैं। ई सविचार, इसमें ध्यान का आलंबन सूक्ष्म पदार्थ जैसे तन्मात्र होते हैं। ई सानंद, इसमें इंद्रिय आदि सूक्ष्म पदार्थों पर ध्यान केंद्रित किया जाता है, इससे आनंद मिलता है। इव सस्मित, इसमें अहंकार पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। अहंकार अस्मिता मैंपन है, इसलिए इसे सस्मित कहते हैं। दो, असंप्रज्ञात समाधि। समाधि की इस अवस्था में ध्यान का आलंबन अर्थात ध्येय पुनर्तः लुप्त हो जाता है। इसके अनंतर ही व्यक्ति की प्रज्ञा पुनर्तः जागृत होती है और वह मोक्ष का अधिकारी हो जाता है। यहाँ उल्लेखनीय है कि संप्रज्ञात समाधि को सबीज समाधि तथा असंप्रज्ञात को निर्बीज समाधि भी कहते हैं। ईश्वर। योग दर्शन में ईश्वर को प्रकृति और पुरुष से भिन्न एक स्वतंत्र नित्य तत्व माना गया है, जो सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान, सर्वव्यापी, आप्तकाम एवं पूर्ण सत्ता है। वह ऐश्वर्य और ज्ञान की पराकाष्ठा है। वह गुरुओं का भी गुरु है। वेदशास्त्रों का प्रथम उपदेष्टा है। इसका प्रतीक रहस्यपूर्ण अक्षर ओम है, जिस पर ध्यान लगाने से जीव यथार्थ की झांकी में विश्राम करता है। पुरुष विशेष। योग दर्शन की विशेषता ईश्वर को भी एक पुरुष मानना है, किंतु यह कोई साधारण पुरुष नहीं है। साधारण बद्ध पुरुष और ईश्वर में आकाश पाताल का अंतर है। बद्ध पुरुष जहां नाना प्रकार के क्लेशों, कर्मों और कर्मफलों में उलझे रहते हैं, वहां यह पुरुष विशेष इनसे सर्वथा परे हैं। डॉक्टर शून्य राधाकृष्णन के शब्दों में, सांसारिक जीवन की तमाम उलझनों से स्वतंत्र ईश्वर नित्य परमानंद में रहता है। उसका धर्म और अधर्म से कोई संपर्क नहीं रहता। वह डैक के भार से, जिससे जीवित प्राणी अभिभूत रहते हैं, अछूता रहता है। महर्षि पतंजलि ईश्वर के विषय में कहते हैं, क्लेश कर्म विपाकाशय परामृष्टः पुरुष विशेष ईश्वर। अर्थात ईश्वर क्लेश, कर्म, विपाक एवं आशय से असंबद्ध अन्य पुरुषों से विशेष उत्कृष्ट पुरुष है। पंच क्लेश जो डैक देते हैं, वे क्लेश कहलाते हैं। क्लेश पांच हैं: अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष एवं अभिनिवेश, जीवित बने रहने की इच्छा। कर्म, इन क्लेशों से शुभ अशुभ और इनसे मिश्रित कर्म उत्पन्न होते हैं। विपाक कर्मों के फल विपाक हैं। आशय सुख, डैक, भोग आदि से उत्पन्न वासना आशय कही जाती है।
इस तरह ये क्लेशादि, जिनसे जीव घिरा रहता है, ईश्वर पर कोई प्रभाव नहीं डालते। ईश्वर अखंड ऐश्वर्यवान है। ईश्वर मुक्त पुरुष तथा प्रकृति लय पुरुष से भिन्न है। यहाँ कोई पूछ सकता है कि क्लेशादि से तो मुक्त तथा प्रकृति लय पुरुष भी अप्रभावित रहते हैं, तब क्या वे ईश्वर हैं? उत्तर में योग दार्शनिक कहते हैं कि ईश्वर मुक्त पुरुषों से अलग है, क्योंकि मुक्त पुरुष पहले बंधन में थे, अर्थात वे सर्वथा मुक्त नहीं कहे जा सकते। प्रकृतिलीन पुरुष मुक्त जरूर हो जाते हैं, किंतु भविष्य में उनके बंधन की संभावना रहती है। अतः ईश्वर इनसे भी अलग है। योग दर्शन में ईश्वर की उपयोगिता उल्लेखनीय। योग दर्शन में ईश्वर को प्रकृति तथा पुरुष में संयोजक और वियोजक का कार्य करने वाला बताया गया है, किंतु न्याय दर्शन के समान यहाँ ईश्वर जगत का सृष्टा, पालन करता एवं संहारकर्ता नहीं है। डहकों से लबालब भरे इस संसार का सृष्टिकर्ता भला ऐसा ईश्वर कैसे हो सकता है जो करुणा सागर कहा जाता है? हाँ, वह प्रकृति के विकास का मार्गदर्शक अवश्य है। वह सदा इसके लिए तत्पर रहता है कि प्रकृति का विकास पुरुष के प्रयोजन की सिद्धि करने वाला हो। ईश्वर मनुष्यों के कर्म फलों का अध्यक्ष भी नहीं है। उसे हमारे कर्मों से कोई मतलब नहीं रहता, किंतु वह हमारे पुण्य वृद्धि तथा पाप क्षय में सहायक अवश्य होता है। योग दर्शन के अनुसार यह ईश्वर ही है जो मनुष्य के समाधि लाभ को सुगम बनाता। उल्लेखनीय है कि योग दर्शन के अनुसार समाधि लाभ करना ही मनुष्य के जीवन का उद्देश्य है। महर्षि पतंजलि कहते हैं कि यह ईश्वर प्रणिधान से अर्थात ईश्वर के ध्यान से शीघ्र उपलब्ध होता है। आगे पतंजलि ईश्वर प्रणिधान हेतु ईश्वर के नाम प्रणव का जप तथा उस नाम के अर्थभूत ईश्वर का पुनः पुनः चिंतन करना बताते हैं। ईश्वर के अस्तित्व की सिद्धि नैयायिकों के समान योग के आचार्य भी ईश्वर के अस्तित्व की सिद्धि के लिए प्रमाण प्रस्तुत करते हैं। कुछ प्रमुख प्रमाण निम्नलिखित है। एक, शब्द प्रमाण श्रुति एवं शास्त्र एक स्वर से ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार करते हैं तथा उसकी प्राप्ति को ही जीवन का लक्ष्य बताते हैं, अतः ईश्वर अवश्य है। दो, ज्ञान की पराकाष्ठा संसार में जितनी भी न्यूनाधिक मात्रा होती है उसकी अल्पतम एवं अधिकतम कोटि भी अवश्य होती है। जैसे वस्तु का अल्पतम रूप परमाणु है और विशालतम आकाश है। इसी प्रकार ज्ञान की न्यूनाधिक मात्रा हमें विभिन्न मनुष्यों में दिखाई देती है, किंतु इसकी अधिकतम मात्रा किसी मनुष्य में नहीं हो सकती, यह तो किसी सर्वज्ञ में ही हो सकती है। यह सर्वज्ञ ही ईश्वर है। तीन, प्रकृति पुरुष में संयोग एवं वियोग कर्ता के रूप में ईश्वर। योग दार्शनिक सांख्य के समान प्रकृति एवं पुरुष के संयोग को जगत के विकास का हेतु मानते हैं। इसी तरह इस विकास का अंत वे भी प्रकृति एवं पुरुष का वियोग मानते हैं। योग दार्शनिक यहाँ कहते हैं कि इस संयोग एवं वियोग हेतु एक सर्वज्ञ सर्वशक्तिमान सत्ता अवश्य होनी चाहिए। यही ईश्वर है। योजक चिन्ह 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 योजक चिन्ह। मीमांसा दर्शन। मीमांसा दर्शन के प्रवर्तक महर्षि जैमिनी हैं। मीमांसा शब्द का सामान्य अर्थ विचार करना है। वैसे मीमांसा शब्द मान धातु से जिज्ञासा अर्थ में सन प्रत्यय होकर बनता है। इसमें धर्म एवं ब्रह्म जिज्ञासा का विवेचन मिलता है और इसी दृष्टि से मीमांसा के दो भाग किए गए हैं, पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा। पूर्व मीमांसा में धर्म जिज्ञासा और उत्तर मीमांसा में ब्रह्म जिज्ञासा का विश्लेषण है। पूर्व मीमांसा को कर्म मीमांसा भी कहते हैं क्योंकि इसके अंतर्गत यज्ञ यागों की, की विधियों, अनुष्ठानों आदि वेद कर्मकांड संबंधी विषयों का सम्यक विवेचन किया गया है। उत्तर मीमांसा को ज्ञान मीमांसा भी कहते हैं क्योंकि इसमें उपनिषदों की भांति ब्रह्म, आत्मा, जीव, जगत प्रादि तत्वों पर विचार किया गया है। वेदांत का अंतिम भाग होने के कारण उत्तर मीमांसा को वेदांत भी कहते हैं। मीमांसा दर्शन का मूल ग्रंथ महर्षि जैमिनी द्वारा रचित जैमिनी सूत्र है। दार्शनिक सूत्रों में यह ग्रंथ सबसे बृहत है। शबरस्वामी द्वारा लिखित जैमिनी के सूत्र पर शाबर भाष्य है। दो अन्य प्रख्यात टीकाकार और हुए हैं, जिनके नाम हैं कुमारिल भट्ट और प्रभाकर कुरु। इनके नाम से मीमांसा के दो प्रमुख संप्रदाय अर्थात भाट मीमांसा और प्रभाकर मीमांसा चल पड़े। भाट मीमांसा के प्रसिद्ध विद्वान मंडन मिश्र, पार्थसारथी मिश्र, माधवाचार्य आदि हैं और प्रभाकर मीमांसा के अन्य विद्वान हैं शालिकनाथ मिश्र, भवनाथ मिश्र। मीमांसा दर्शन की सुविधानुसार विवेचन करने के लिए उसे तीन भागों में विभक्त करना उचित होगा: प्रमाण विचार, तत्व विचार और धर्म विचार, जिनका विवेचन यहाँ क्रमशः प्रस्तुत है। प्रमाण विचार। मीमांसा दर्शन में अज्ञात और सत्य अर्थ के ज्ञान को प्रमा कहा गया है, अर्थात यथार्थ ज्ञान वह है जो नवीन विषय की जानकारी दे, जो अन्य प्रमाणों से अबाधित हो और जिसके मूल में कोई दोष न हो। प्रमा के करण साधन को प्रमाण कहते हैं। ज्ञान के दो भेद होते हैं, प्रत्यक्ष और परोक्ष। प्रत्यक्ष तो अपरोक्ष ज्ञान है और परोक्ष ज्ञान पांच प्रकार के होते हैं: अनुमान, शब्द, उपमान, अर्थापत्ति और अनुपलब्धि। जैमिनी ने तीन प्रमाण माने प्रत्यक्ष, अनुमान और प्रभाकर ने इन तीन के अतिरिक्त दो और माने उपमान तथा अर्थापत्ति और कुमारिल ने इनके साथ एक अन्य अनुपलब्धि को जोड़कर छह प्रमाण निश्चित कर दिए। इस प्रकार मीमांसा दर्शन में छह प्रमाण प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान, शब्द, अर्थापत्ति और अनुपलब्धि स्वीकार किए गए हैं, जिन्हें वेदांत दर्शन भी मानता है। अतः इन प्रमाणों का विवरण यहाँ प्रस्तुत है। एक प्रत्यक्ष पहले किसी विषय का इंद्रिय के साथ संयोग होने पर विषय की प्रतीति मात्र होती है।
केवल इतना ज्ञात होता है कि वह है। अतः ऐसे निविशेष ज्ञान को निर्विकल्प ज्ञान, आलोचना ज्ञान कहते हैं। दूसरी अवस्था में उस विषय की प्रकारता का ज्ञान होता है, अर्थात वह यह है, जैसे वह गौ है या वह मनुष्य है। ऐसे सविशेष ज्ञान को सविकल्प प्रत्यक्ष कहते हैं। प्रत्यक्ष के द्वारा नानारूप जगत का सत्य ज्ञान होता है। केवल सत पदार्थ ही प्रत्यक्ष का विषय हो सकता है। प्रत्यक्ष प्रमाण प्रायः न्याय वैशेषिक दर्शन की ही तरह है। दो अनुमान। मीमांसा का अनुमान विषयक विचार भी लगभग न्याय वैशेषिक जैसा ही है। अतः शेष चार प्रमाणों का वर्णन यहाँ दिया जाता है। तीन उपमान। वैसे मीमांसा दर्शन का उपमान प्रमाण भी न्याय वैशेषिक जैसा ही है, पर दोनों की दृष्टियों में कुछ अंतर है। न्याय मत में उपमान को एक स्वतंत्र प्रमाण माना गया है, किंतु मीमांसा दर्शन उसे स्वतंत्र प्रमाण नहीं मानता है। मीमांसा के अनुसार यह जंतु गाय के समान है, यह ज्ञान प्रत्यक्ष के द्वारा होता है और गाय के समान जंतु गवय है, यह ज्ञान शब्द प्रमाण की स्मृति द्वारा होता है। अतएव यह जंतु गवय है, यह ज्ञान अनुमान के द्वारा होता है। इसीलिए उपमान कोई स्वतंत्र प्रमाण नहीं है। शबर स्वामी का मत भिन्न है, अर्थात उनके अनुसार उपमान प्रमाण सादृश्यात्मक ज्ञान पर आधारित है और मीमांसा दर्शन में सादृश्य एनालॉजी को एक स्वतंत्र पदार्थ माना गया है। शबर स्वामी ने उपमान का एक दृष्टांत इस प्रकार दिया, जैसे मुझे अनुभव होता है कि मैं हूँ, उसी तरह मैं जान सकता हूँ कि अन्य को भी अपने आत्मा का अनुभव होता है। अतः उपमान का का अर्थ है ज्ञात वस्तु के सादृश्य के आधार पर अज्ञात वस्तु का ज्ञान। संक्षेप में, यह युक्ति भी सादृश्यानुमान से भिन्न प्रतीत नहीं होती क्योंकि यह पाश्चात्य तर्कशास्त्र में सादृश्यात्मक ज्ञान एनालॉजी की भांति लगती है। चार शब्द मीमांसा दर्शन में शब्द प्रमाण का महत्वपूर्ण स्थान है क्योंकि वह वेद का प्रामाण्य स्थापित करना चाहता है। प्राप्तवचन को शब्द प्रमाण कहते हैं। यह दो प्रकार का होता है, पौरुषेय और अपौरुषेय। प्राप्त पुरुष विश्वास करने योग्य व्यक्ति के वाक्य को पौरुषेय और वेदवाक्य को अपौरुषेय कहा गया है। वेदवाक्य भी दो तरह के होते हैं, सिद्धार्थ वाक्य और विधायक वाक्य। सिद्धार्थ वाक्य वह है जिससे किसी सिद्ध विषय के बारे में ज्ञान होता है और विधायक वाक्य वह है जिससे किसी क्रिया के लिए विधि प्राज्ञा सूचित होती है। मीमांसकों की दृष्टि में विशेषकर कर्तव्य क्रिया के विधायक वाक्य जो यज्ञादि के संपादनार्थ कर्तव्य का निर्देश करते हैं अपौरुषेय और स्वतः प्रमाण हैं। सिद्धार्थ वाक्य वैसे विधिवाक्य का सहायक है, किंतु विधिवाक्य का महत्व अधिक है क्योंकि वेदवाक्य की उपयोगिता क्रिया ही को लेकर है।
शब्द प्रमाण के रूप में कई दर्शनों जैसे चार्वाक, जैन, बौद्ध आदि ने वेद का स्वतः प्रामाण्य नहीं माना है। किंतु मीमांसा दर्शन वेद तथा जगत को नित्य मानता है क्योंकि ये अपौरुषेय हैं। इसके लिए कई युक्तियां दी गई हैं, जैसे एक, वेद के कर्ता का कहीं नाम नहीं है। दो, जिन ऋषियों के नाम वैदिक मंत्रों में पाए हैं वे केवल दृष्टा, व्याख्याता आदि के रूप में हैं। तीन, तीसरी युक्ति शब्द नित्यवाद पर आधारित है। मीमांसा के अनुसार वर्णनात्मक शब्द नित्य एवं विभु होता है। मीमांसक शब्द के समान शब्द और अर्थ के संबंध को भी नित्य मानते हैं। इस तरह शब्द और अर्थ रूप होने के कारण वेदवाक्य भी नित्य है। अतः वेद स्वतः प्रमाण हैं। वेद नित्य एवं मूलभूत शब्दों के भंडार हैं। लिखित या उच्चरित वे नित्य वेद के प्रकाश मात्र हैं। चार, एक चौथी युक्ति भी दी गई है कि वेद कर्मों के अनुष्ठान से फल यथा स्वर्ग की प्राप्ति होना बतलाते हैं। कर्मों और फलों का यह संबंध ऐसा नहीं है जिसे सामान्य प्रत्यक्ष द्वारा अवलोकित किया जा सके। अतः कोई मनुष्य वेदों का कर्ता नहीं हो सकता। वेद सर्वथा सभी दोषों से मुक्त हैं। अतः वैदिक ज्ञान अभ्रांत माना जाता है। यही मुख्यतः शब्द प्रमाण है। पांच, अर्थापत्ति किसी प्रत्यक्ष विषय की सिद्धि, जिसके बिना अनुपन्न असिद्ध हो उसे अर्थापत्ति कहते हैं, अर्थात अनुपपत्ति के समाधान हेतु कुछ अदृष्टार्थ की कल्पना, जिसकी सहायता के बिना उसकी उत्पत्ति सिद्धि नहीं हो सकती, अर्थापत्ति कहलाती है। मान लीजिए देवदत्त व्रत रखता है, फिर भी मोटा है। यहाँ पर व्रत रखना और मोटा रहना दोनों वाक्यों में असंगति है, स्पष्ट विरोध है, लेकिन दोनों बातों की उत्पत्ति तभी हो सकती है जब हम यह कल्पना करें कि वह रात्रि में खाता है। इस अदृष्टार्थ की कल्पना से असंगति एवं परस्पर विरोध समाप्त हो जाते हैं और देवदत्त का मोटा रहना समझ में आ जाता है। इसी कल्पना को अर्थापत्ति कहा जाता है। अर्थापत्ति वह प्रमाण है जो प्रत्यक्ष, अनुमान तथा शब्द प्रमाणों के अंतर्गत नहीं पाता। यह प्रत्यक्ष नहीं है क्योंकि देवदत्त का रात्रि में खाना प्रत्यक्ष का विषय नहीं है। यह अनुमान नहीं है क्योंकि इसमें कहीं व्याप्ति संबंध दिखाई नहीं देता और यह शब्द प्रमाण भी नहीं है क्योंकि किसी प्राप्त वचन के द्वारा यह ज्ञात नहीं हुआ है कि देवदत्त रात्रि में भोजन करता है। इस प्रकार अर्थापत्ति एक स्वतंत्र प्रमाण है और ज्ञान मीमांसा में इसका विशिष्ट महत्व है। अर्थापत्ति के दो भेद होते हैं। दृष्टार्थापत्ति, जहां अर्थापत्ति से किसी देखी हुई घटना की उत्पत्ति सिद्धि हो सके, जैसे देवदत्त का प्रत्यक्ष मोटापन तभी समझा जा सकता है जब यह कल्पना की जाए कि वह रात्रि में भोजन करता है। यह दृष्टार्थापत्ति है। श्रुतार्थापत्ति, यहाँ अर्थापत्ति से किसी सुनी हुई बात की संगति बैठ सके, जैसे कि वह गांव नहर पर है।
यह बात तभी समझी जा सकती है जब यह अर्थ कल्पित किया जाए कि वह गांव नहर के किनारे पर बसा है। यह श्रुतार्थापत्ति है। यद्यपि अर्थापत्ति को कई दर्शन नहीं मानते, किंतु इसकी व्यवहारिक उपयोगिता अधिक है। जीवन के प्रायः सभी क्षेत्रों में इसका प्रयोग होता रहता है। न्यायालयों में किसी घटनाक्रम को समझने के लिए न्यायाधीश को अदृष्ट की कल्पना का सहारा लेना पड़ता है। सामान्यतः हमें ऐसे स्थल मिलेंगे जहां अपनी ओर से अर्थापत्ति का सहारा लेना पड़ता है। जैसे किसी ने कहा कि लाल पगड़ी अर्थात लाल पगड़ी वाले को बुलायो, अथवा किसी ने कहा कि मेरा गांव गंगाजी पर है, अर्थात गांव गंगा के तट पर है। इस प्रकार अनेकों बार जीवन में घटनाओं, वाक्यों या अर्थों को अदृष्टार्थ की कल्पना से पूर्ण किया जाता है। अतः अर्थापत्ति की व्यवहारिक उपयोगिता एवं महत्व को उपेक्षित नहीं किया जा सकता, भले ही कुछ द्विर उसे अनुमान के अंतर्गत ही माने। छह अनुपलब्धि प्रभाव को अनुपलब्धि कहा गया है। भाट मीमांसा तथा अद्वैत वेदांत के अनुसार किसी विषय के अभाव का जो साक्षात ज्ञान होता है वह अनुपलब्धि प्रमाण द्वारा ही होता है। इस कोठरी में घटपट आदि नहीं है। यहाँ इनका ज्ञान कैसे होता है? यहाँ पर विषय और इंद्रिय का संपर्क तो है नहीं। घटपटादि के अभाव का ज्ञान उनकी अनुपलब्धि अर्थात अदर्शन के कारण होता है। इस प्रमाण को केवल कुमारिल भट्ट ही मानते हैं। अनुपलब्धि प्रमाण प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान तथा शब्द प्रमाणों से भिन्न एक स्वतंत्र प्रमाण है। यह प्रत्यक्ष नहीं है क्योंकि इसके अंतर्गत वस्तु और इंद्रिय का कोई संपर्क नहीं होता जो प्रत्यक्ष के लिए आवश्यक है। अनुपलब्धि अनुमान भी नहीं है क्योंकि घटपटादि का अभाव किसी व्याप्ति संबंध पर आधारित नहीं है। इसी भांति अनुपलब्धि उपमान के अंतर्गत भी नहीं पाती क्योंकि यहाँ किसी सादृश्य का सहारा नहीं लिया जाता। अनुपलब्धि तो किसी देखी हुई वस्तु का अभाव है, न कि कोई सादृश्य। इस अभाव को हम शब्दों द्वारा भी नहीं ज्ञात करते। अतः अनुपलब्धि शब्द प्रमाण से भी भिन्न है। संक्षेप में, कोठरी में घटपटादि नहीं है, यह केवल अभाव का साक्षात ज्ञान है जिसके लिए एक स्वतंत्र प्रमाण मानना पड़ेगा। इसी को अनुपलब्धि प्रमाण कहा जाता है। अनुपलब्धि प्रमाण का प्रयोग करते समय यह देखना आवश्यक है कि किसी वस्तु का अभाव वास्तव में है अथवा नहीं। कभी कभी अनुपलब्धि मात्र से प्रभाव सूचित नहीं होता, जैसे घने अंधकार में घटपटादि रहते हुए भी अदर्शनीय हैं। अन्य तत्व जैसे परमाणु, आकाश, पाप, पुण्य आदि अदृश्य हैं या उनका प्रदर्शन होता है, लेकिन उनका प्रभाव नहीं माना जा सकता। अतः अनुपलब्धि को सक्षम या योग्य होना चाहिए। जिस वस्तु की जिस विशेष परिस्थिति में उपलब्धि न होकर अभाव हो, जैसे घटपटादि का कोठरी में अभाव प्रकाशयुक्त परिस्थिति में, तब उसे योग्यानुपलब्धि कहेंगे।
इस प्रकार अभाव ज्ञान का कारण योग्यानुपलब्धि है, लेकिन इसे प्रभाकर गुरु प्रमाण के रूप में नहीं मानते। सारांशत अर्थापत्ति और अनुपलब्धि दोनों को मीमांसा में स्वतंत्र प्रमाण माना गया है। हालाँकि उनकी अपनी अपनी विशिष्टता है, उपयोगिता है, किंतु उनके लिए ठोस आधार नहीं है जैसे कि हमें प्रत्यक्ष, अनुमान या शब्द प्रमाणों में मिलते हैं। यही कारण है कि कई दर्शन उन्हें प्रमाण नहीं मानते अर्थात उन्हें प्रत्यक्ष, अनुमान आदि के अंतर्गत ही गिनते हैं। प्रामाण्यवाद। न्याय वैशेषिक दर्शन ने परतः मान्य की स्थापना की, किंतु मीमांसा दर्शन इसका खंडन करके अपने ही सिद्धांत स्वतः प्रामाण्य की प्रतिष्ठापना करता है। जब किसी ज्ञान के लिए पर्याप्त कारण सामग्री होती है और जब एक प्रमाण के द्वारा उत्पन्न ज्ञान स्वयं यथार्थ ज्ञान होता है, उसके लिए किसी दूसरे प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती, उसे स्वतः प्रमाण कहते हैं। जैसे स्पष्ट प्रकाश में कोई वस्तु हमारी नेत्रेंद्रिय के समक्ष है, यहाँ पर्याप्त कारण सामग्री है और उसमें किसी संशय या भ्रम की गुंजाइश नहीं है। अतः यह प्रत्यक्ष ज्ञान है जो स्वतः प्रमाण है। मीमांसक मत में ज्ञान की सत्यता प्रामाण्य कहीं बाहर से नहीं आती, अपितु ज्ञान ग्राहक सामग्री के साथ स्वतः उत्पन्न होती है। इस प्रकार ज्ञान के उत्पन्न होते ही उसकी सत्यता का भी ज्ञान उसी समय हो जाता है। जहाँ पर्याप्त हेतु व्याप्ति संबंध रहता है, वहाँ अनुमान किया जाता है और विश्वस्त सूत्र के सार्थक और स्पष्ट वाक्य के द्वारा शब्द ज्ञान होता है। यदि पर्याप्त कारण सामग्री में कोई दोष न हो तो यथार्थ एफ ज्ञान की उत्पत्ति स्वतः हो जाती है। इस विवेचन से मीमांसा मत दो निष्कर्षों पर पहुँचता है। क ज्ञान का प्रामाण्य प्रामाणिकता उस ज्ञान की उत्पादक सामग्री में ही निहित रहता है, कहीं बाहर से नहीं आता, प्रमाण स्वतः उत्पद्यते। और क ज्ञान उत्पन्न होते ही उसके प्रामाण्य का भी ज्ञान हो जाता है, प्रामाण्यम स्वतः ज्ञायते च। उक्त क्रिया में यह नहीं होता कि प्रमाणांतर से परीक्षा करने के लिए ठहरा जाए और जब यह ज्ञान पुनः जांच की कसौटी पर ठीक उतर जाए तब उसे सत्य समझा जाए। प्रभाकर के अनुसार ज्ञान स्वतः प्रकाश है, अर्थात ज्ञान स्वतः प्रामाण्य है जिसके लिए किसी दूसरे प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती और कुमारिल की दृष्टि में जिससे ज्ञान उत्पन्न होता है उसी से उस ज्ञान की सत्यता प्रामाण्य भी सिद्ध होती है। उदाहरणतः अघट ज्ञान होने पर ज्ञातो मया घटः यह ज्ञान उत्पन्न होता है। इससे स्पष्ट है कि घट में ज्ञातता नामक धर्म उत्पन्न होता है। यद्यपि प्रायः घट ज्ञान स्वयं प्रत्यक्ष नहीं है, अपितु ज्ञातता का प्रत्यक्ष होता है।
ज्ञाता ज्ञान के बिना अनुत्पन्न है। मीमांसा अर्थापत्ति प्रमाण द्वारा ज्ञाता को ज्ञान से उत्पन्न मानता है और ज्ञाता को उत्पादक होने के कारण मीमांसक ज्ञान के अस्तित्व को भी मानते हैं। यही स्वतः प्रमाण है। संक्षेप में, विश्वास उत्पन्न करना ज्ञान का स्वाभाविक नियम है। न्याय वैशेषिक मत स्वतः प्रामाण्य को नहीं मानता। उनका मत परतः प्रामाण्य कहलाता है, अर्थात इंद्रिय और घट के सन्निकर्ष से अघट ज्ञान उत्पन्न होता है। यह व्यवसायात्मक ज्ञान होता है। यह ज्ञान सत्य है या नहीं, इसका ज्ञान घट ज्ञान वाहनम इस ज्ञान से होता है। यह अनुव्यवसाय ज्ञान कहलाता है। अतएव प्रत्यक्ष प्रमाण से उत्पन्न ज्ञान की सत्यता के लिए दूसरे प्रमाण जैसे आंख, जिसके आधार हम सामने एक घट देख रहे हैं, की आवश्यकता पड़ती है, अर्थात उत्पादक कारण सामग्री के अतिरिक्त कुछ अन्य कारणों जैसे ज्ञानेंद्रियों का ठीक होना की भी आवश्यकता है। अतः न्याय वैशेषिक का यह सिद्धांत परतः प्रामाण्य कहा जाता है। इनका कहना है कि प्रत्येक ज्ञान का प्रामाण्य अनुमान के द्वारा निश्चित होता है। मीमांसक न्याय वैशेषिक मत को नहीं मानते क्योंकि परतः प्रामाण्य में अनवस्था दोष इन्फिनिट रिग्रेस आ जाएगा, अर्थात क के प्रामाण्य के लिए ख का सहारा लेना पड़ेगा, ख के प्रामाण्य के लिए ग का प्राश्रय लेना पड़ेगा और इसी भांति आश्रय लेते चले जाएंगे जिसका कोई अंत नहीं होगा। ऐसा करने से व्यवहारिक जीवन में अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि ज्ञान के संबंध में हमारा विश्वास कहीं पर नहीं टिक पाएगा। एक प्रामाण्य यदि अन्य प्रमाण पर निर्भर रहता है तो जीवन में कोई कार्य संभव नहीं होगा। मीमांसकों का कहना है कि ज्ञान के विषय में शंका होने पर उसकी सत्यता का निश्चय करने के लिए अनुमान का सहारा अवश्य लेना पड़ता है, किंतु इसका प्रयोजन ज्ञान के मार्ग की बाधा दूर हो जाने पर ज्ञान के साथ उसकी सत्यता तथा उस सत्यता का ज्ञान भी प्रकट हो जाता है। न्याय वैशेषिक के मतानुसार, जैसा कि ऊपर बतलाया जा चुका है, प्रत्येक का प्रामाण्य उस ज्ञान की उत्पादक कारण सामग्री के अतिरिक्त कुछ बाह्य कारणों से उत्पन्न होता है, अर्थात प्रत्यक्ष ज्ञान की प्रामाणिकता तद्विषयक ज्ञानेंद्रिय की निर्दोषता पर निर्भर है। लेकिन मीमांसकों का कहना है कि इंद्रिय की निर्दोषता आदि के अतिरिक्त कारण भी वस्तुतः प्रत्यक्ष ज्ञान के ही सहायक कारण हैं। मीमांसक मत शब्द प्रमाण के विषय में कहता है कि शब्द द्वारा भी प्राप्त ज्ञान स्वतः प्रामाण्य होता है। यदि शंका या संशय न हो तो किसी सार्थक वाक्य के सुनने पर हमें उसमें स्वभावतः विश्वास हो जाता है। इसी प्रकार नित्य अपौरुषेय वेद भी स्वतः प्रमाण है। उनका प्रामाण्य स्वयं सिद्ध है, किसी अनुमान अथवा अन्य साधन पर आश्रित नहीं है। शंका होने पर यदि वास्तविक अर्थ बोध स्पष्ट हो जाए तो उसकी सत्यता की अभिव्यक्ति भी हो जाती है।
इस प्रकार मीमांसक मानते हैं कि सत्य स्वतः प्रकाश होता है। संक्षेप में, परत प्रामाण्यवाद का खंडन करके उन्होंने स्वतः प्रामाण्यवाद की प्रतिष्ठापना की, जिसका ज्ञान मीमांसा की दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण है। भ्रांति ज्ञान। मीमांसा दर्शन में प्रत्येक ज्ञान स्वतः प्रमाण है और उसकी सत्यता भी स्वतः प्रकाश है। फिर भ्रम क्यों उत्पन्न होता है? जैसे हमें रस्सी सांप क्यों प्रतीत होती है? इस प्रश्न के उत्तर में मीमांसकों में दो मत हैं, प्रभाकर मत और भाट मत, जिनका यहाँ विवेचन प्रस्तुत है। एक अख्यातिवाद। यह प्रभाकर मत है जो भ्रम की सत्ता को अस्वीकार करता है। यह सही है कि प्रत्येक ज्ञान सत्य होता है, अर्थात कोई ज्ञान असत्य नहीं है। रस्सी में सांप का आभास होना भ्रम कहा जाता है। इस ज्ञान में दो प्रकार के ज्ञानों का सम्मिश्रण पाया जाता है। एक ओर लंबी टेढ़ी मेढ़ी सी वस्तु का प्रत्यक्ष ज्ञान और दूसरी ओर पूर्व काल में प्रत्यक्ष हुए सांप की स्मृति का विषय है। ये दोनों ही सत्य हैं। इसमें केवल स्मृति दोष के कारण हम यह भूल जाते हैं कि वह सांप स्मृति का विषय है, प्रत्यक्ष का नहीं। इसी प्रकार हम सीपी को रजत समझ बैठते हैं। इन दृष्टांतों से स्पष्ट है कि हमें प्रत्यक्ष और स्मृति के भेद का अनुभव नहीं हो पाता। अतएव हमारा रस्सी के प्रति वैसा ही व्यवहार होता है जैसा कि सांप के साथ करना चाहिए। यहाँ दोष हमारे व्यवहार में है, न कि ज्ञान में। यहाँ स्मृति दोष के कारण विवेकाग्रह हो जाता है, अर्थात हम दो ज्ञानों में भेद नहीं कर पाते हैं। यद्यपि दोनों ज्ञान भिन्न हैं और यथार्थ है, किंतु इन दोनों के मिश्रण से ही भ्रम भ्रांति ज्ञान उत्पन्न होता है। वस्तुतः यह भ्रम दोनों के भेद का ज्ञान न होने से होता है। लेकिन भ्रम स्वयं कोई ज्ञान नहीं है, अर्थात उसका अस्तित्व ही नहीं है। प्रभाकर मत इसी को अख्यातिवाद कहता है। दो विपरीत ख्यातिवाद। भाट मीमांसक उपर्युक्त दृष्टिकोण से सहमत नहीं है। कुमारिल भट्ट के अनुसार भ्रम में अकार्य में कार्यता का भान होता है, अर्थात कभी कभी ऐसा देखने में आता है कि मिथ्या विषय जैसे सीपी में कल्पित रजत भी प्रत्यक्ष सा भासित होने लगता है। सीपी में रजत को देखकर यह कहा जाता है कि यह रजत है, तो यहाँ उद्देश्य और विधेय दोनों ही सत्य हैं। जगत में दोनों का ही अस्तित्व है। भ्रम उत्पन्न होने का कारण केवल यह है कि यहाँ दो सत किंतु पृथक पदार्थों को उद्देश्य और विधेय के रूप में जोड़ दिया गया है। अतः भ्रम विषयों में नहीं, अपितु संसर्ग संबंध में है। विषय तो वास्तविक पदार्थ हैं। इस प्रकार के विपर्यय से हम विपरीत पाचर्गण करने लगते हैं, जैसे रस्सी में सांप देखकर हम भयभीत हो जाते हैं और भाग खड़े होते हैं।
यही मत विपरीत ख्यातिवाद कहा जाता है, अर्थात प्रकार्य में कार्यता का भान होने के कारण यहाँ विपरीत ज्ञाति होती है। उपयुक्त दोनों मतों में थोड़ा सा अंतर है। प्रभाकर मत किसी ज्ञान में भ्रम की सत्ता स्वीकार नहीं करता। भाट मत भ्रम का अस्तित्व मानता है, किंतु उसके अनुसार भ्रम विषयों को लेकर नहीं, उसके संसर्ग को लेकर होता है। लेकिन दोनों ही मत इस बात पर सहमत हैं कि भ्रम का प्रभाव ज्ञान की अपेक्षा हमारे व्यवहार पर अधिक पड़ता है। यद्यपि दोनों मत सामान्यतः यही मानते हैं कि प्रत्येक ज्ञान सत्ता होता है और इसी विश्वास पर हमारा व्यवहारिक जीवन चलता है, किंतु इसका अपवाद भी पाया जाता है जिसे नम का नाम दे दिया जाता है। फिर भी कुछ अपवादों के कारण स्वाभाविक नियम को अमान्य नहीं समझा जा सकता। तत्व विचार। तत्व मीमांसा की दृष्टि से मीमांसक वस्तुवाद तथा बहुतत्ववाद को स्वीकार करते हैं और क्षणिकवाद, शून्यवाद तथा मायावाद जैसे तात्विक सिद्धांतों को अस्वीकार करते हैं। प्रत्यक्ष ज्ञान की यथार्थता के प्राधार पर मीमांसा जगत और उसके समस्त विषयों को सत्य मानते हैं। लेकिन अन्य प्रमाणों के आधार पर कुछ अप्रत्यक्ष बातें जैसे नरक, स्वर्ग, शक्ति, अपूर्व, प्रात्मा, देवता को भी स्वीकार करते हैं। सृष्टि की रचना कर्म नियम के अधीन हुई है। जगत तीन प्रकार के तत्वों से निर्मित है। एक शरीर या भोगायतन जिसमें जीवात्मा अपने अपने पूर्व कर्मों का भोग करते हैं। दो ज्ञानेन्द्रियाँ तथा कर्मेंद्रियाँ, ये मुख्य दैहिक भोग के साधन हैं। तीन भोग के विषय समस्त बाह्य वस्तुएँ भोग के विषय हैं। मीमांसा दर्शन में ईश्वर की सृष्टि रचना में कोई विशेष प्रयोजन नहीं माना गया है क्योंकि सृष्टि जीवात्मानों के कर्मानुसार होती है। कुछ मीमांसक परमाणुवाद वैशेषिक मत की भांति को भी स्वीकार करते हैं, किंतु कर्म के स्वाभाविक नियम के अनुसार ही परमाणु सदा इस तरह प्रवर्तित होते हैं जिससे जीवात्मानों को कर्मफल भोग कराने के योग्य जगत बन जाता है। चूँकि जगत सर्वदा वर्तमान रहता है इसलिए मीमांसिक सृष्टि और प्रलय को नहीं मानते। प्रात्मा और अणु नित्य, अविनाशी पदार्थ हैं। संक्षेप में कुछ भाट मीमांसक द्रव्य, जाति, गुण, क्रिया, अभाव इन पाँच पदार्थों को स्वीकार करते हैं और वैशेषिक के नौ द्रव्यों के अतिरिक्त तम, अंधकार और शब्द को भी द्रव्य स्वीकार करते हैं। स्पष्टतः तत्व विचार के क्षेत्र में मीमांसा दर्शन वस्तुवादी और बहुतत्ववादी है। मीमांसा में वेदवाक्य को सबसे बढ़कर माना गया है। अतः वेदों में जिन अतीन्द्रिय विषयों स्वर्ग, नरक, अदृष्ट प्रादि का विवेचन किया गया है, मीमांसक उनमें विश्वास करते हैं। क शक्ति और अपूर्व कार्य कारण भाव के संबंध में मीमांसक एक नवीन तात्विक दृष्टिकोण प्रस्तुत करते हैं जो शक्ति तथा अपूर्व विचारों पर आधारित है। एक शक्ति मीमांसा मत यह मानता है कि सभी कार्यों की उत्पत्ति के मूल में एक अदृष्ट शक्ति विद्यमान रहती है जिसे कारण के रूप में निरूपित किया जाता है।
कारण रूप शक्ति ही सभी कार्यों को उत्पन्न करती है। यदि किसी कारण से शक्ति नष्ट हो जाए तो कार्य की उत्पत्ति नहीं हो सकती। बीज में एक अदृश्य शक्ति होती है जिससे वह अंकुर उत्पन्न कर सकता है, परंतु जब वह शक्ति नष्ट या बाधित हो जाती है तब वह कार्य को उत्पन्न नहीं कर सकती, जैसे बीज के भूज देने पर उससे कोई अंकुर उत्पन्न नहीं हो सकता। इसी प्रकार अग्नि में जलाने की शक्ति होती है। शब्द में अर्थ बोधकता और क्रियोत्पादकता की शक्ति है और प्रकाश में भासित करने की शक्ति है। इस प्रकार मीमांसा में शक्ति को एक पृथक पदार्थ के रूप में स्वीकार किया गया है। अतएव कार्य कारण संबंध के विषय में मीमांसा शक्तिवाद का सिद्धांत मानता है। दो अपूर्व अदृष्ट शक्ति के आधार पर ही मीमांसा दर्शन अपूर्व को मानता है। इसके अनुसार वर्तमान समय में किया गया कार्य भविष्य में बिना किसी अदृश्य शक्ति की सहायता के फल को उत्पन्न नहीं कर सकता है। अतः इस लोक में किया गया कार्य एक अदृष्ट शक्ति का प्रादुर्भाव करता है जिसे मीमांसिक अपूर्व कहते हैं। यह कर्म फल भोग करने की शक्ति है जो समय पाकर फलित होती है। अपूर्व का सिद्धांत कर्मवाद का ही एक पक्ष है क्योंकि कर्म के नियम के अनुसार सभी कर्मों का फल संचित होता है। कुमारिल की दृष्टि में कर्म के द्वारा उत्पन्न वह शक्ति जो कर्म फल तक पहुंचती है उसे अपूर्व कहते हैं और प्रभाकर परंपरा में इस लोक में किया गया कार्य एक अदृश्य शक्ति को उत्पन्न करता है, इसी को अपूर्व कहा गया है। संक्षेप में, शक्ति और अपूर्व की परिकल्पना मीमांसिक दर्शन का एक मौलिक सिद्धांत है। क आत्मा मीमांसा दर्शन में आत्मा को बुद्धि तथा इंद्रियों से भिन्न तत्व माना गया है। शबर स्वामी के अनुसार प्रात्मा शरीर, प्राण, बुद्धि और इंद्रियों से भिन्न नित्य तथा विभू पदार्थ है, अर्थात आत्मा नित्य अविनाशी द्रव्य है। आत्मा स्वसंवेद्य है जो न तो किसी के द्वारा देखा जाता है और न अन्य को दिखाया ही जा सकता है। जितने जीव हैं उतने ही प्रात्मा हैं, अर्थात प्रत्येक जीव में अलग अलग आत्मा है। आत्मा स्वयं प्रकाश और चेतन है। शरीर, इंद्रिय आदि नष्ट हो जाते हैं, पर आत्मा इनसे भिन्न अविनाशी द्रव्य और सर्वव्यापक है। ज्ञान मीमांसा की दृष्टि से मीमांसा दर्शन में प्रात्मा के विषय में प्रभाकर और कुमारिल के अलग अलग मत हैं जिन्हें यहाँ प्रस्तुत करना आवश्यक है। क प्रभाकर मत इसके अनुसार प्रात्मा शरीर, बुद्धि और इंद्रियों से भिन्न है। आत्मा नित्य, विभू और अनेक हैं। प्रभाकर की दृष्टि में ज्ञान प्रात्मा का गुण है और स्वयं प्रकाश नहीं है, क्योंकि यदि ऐसा होता तो निद्रावस्था में भी ज्ञान बना रहता। आत्मा ज्ञान है, किंतु शरीर ज्ञाता नहीं है। अतः आत्मा शरीर से पृथक है। आत्मा नित्य होने के कारण बुद्धि तथा ज्ञानेंद्रियों से भिन्न है, क्योंकि ये अनित्य हैं।
आत्मा कर्ता तथा भोक्ता है। शरीर भोगायतन है और इंद्रियाँ भोग के साधन हैं और सुख डैक भोग के विषय हैं। अन्य शब्दों में प्रभाकर के अनुसार अन्वित्ति की धारणा ही अयुक्त है क्योंकि एक ही आत्मा उसी ज्ञान का ज्ञाता और ज्ञेय विषय दोनों नहीं हो सकता। उदाहरणतः जब कोई ज्ञान होता है तो कहते हैं कि मैं घड़ा देख रहा हूँ अथवा मुझे घड़े का ज्ञान हो रहा है। यहाँ यदि मैं स्वयं ज्ञाता के रूप में भासित नहीं होता तो फिर मैंने ही घड़ा देखा, उसका प्रतिपादन करना कठिन होता। क कुमारिल मत। वैसे कुमारिल मत के अनुसार भी आत्मा शरीर, बुद्धि और इंद्रियों से पृथक है और आत्मा नित्य, विभु, चैतन्य तथा अनेक है। आत्मा ज्ञाता, कर्ता, भोक्ता, सुख, दुख, इच्छा, द्वेष, संस्कार, धर्म अधर्म का प्राश्रय भी है। किंतु ज्ञान आत्मा का गुण नहीं है, बल्कि उसका परिणाम है। जैसा कि प्रभाकर मत में है, आत्मा ज्ञाता है, ज्ञान का विषय नहीं है। कुमारिल इसे नहीं मानते। उनका कहना है कि आत्मज्ञान विषय ज्ञान का नित्य सहचर नहीं है। वह कभी उदित है, कभी नहीं होता है। अतएव वह विषय ज्ञान से भिन्न है। आत्मा भी ज्ञान का विषय है क्योंकि वैदिक विधिवाक्य में भी कहा गया है कि आत्मान विद्धि, अर्थात आत्मा को पहचानो, और यह कहना कि मैं आत्मा को जानता हूँ बिल्कुल निरर्थक होता। संक्षेप में, यदि आत्मा ज्ञान का विषय नहीं होता तो गत जीवन में आत्मा की सत्ता को स्मरण करना कैसे संभव होता। अतः यह मानना पड़ेगा कि आत्मा भी ज्ञान का विषय है। उपर्युक्त संदर्भ में एक अन्य प्रश्न और है, ज्ञान का ज्ञान कैसे होता है? प्रभाकर के मतानुसार प्रत्येक ज्ञान में तीन बातें होती हैं, जैसे मैं यह जानता हूँ, ज्ञाता मैं, ज्ञेय खड़ा और ज्ञान खड़े को जानना, अर्थात इन तीनों का ज्ञान एक साथ होता है। अतः इसे त्रिपुटी ज्ञान कहते हैं। जब ज्ञान उत्पन्न होता है तब वह ज्ञाता, ज्ञेय और ज्ञान अपने इन तीनों रूपों को अभिव्यक्त करता है। इस प्रकार ज्ञान न केवल ज्ञाता और ज्ञेय को प्रकाशित करता है, अपितु स्वयं प्रकाश भी होता है। इसलिए ज्ञान प्रात्मा ज्ञाता का गुण है। प्रात्मा ज्ञान का विषय नहीं है, लेकिन कुमारिल मत इसे नहीं मानता क्योंकि ज्ञान संभवतः अपना विषय स्वयं नहीं हो सकता, जैसे अंगुली का अग्रभाग अपना स्पर्श नहीं कर सकता। पुनः प्रश्न यह है कि हम यह कैसे जानते हैं कि हमें अमुक वस्तु का ज्ञान हो रहा है। भाट मीमांसकों का कहना है कि हमें कोई भी विषय या तो ज्ञात प्रकट होता है या फिर अज्ञात अप्रकट। यदि ज्ञान ज्ञात हो जाए तो उसकी ज्ञातता के आधार पर यह अनुमान किया जाता है कि हमें उस विषय का ज्ञान था। इस प्रकार ज्ञान का ज्ञान प्रत्यक्ष नहीं होता और उसे परोक्ष रूप से ज्ञातता के आधार पर अनुमान के द्वारा प्राप्त किया जाता है। यदि दोनों मतों को अलग अलग दृष्टि से देखा जाए तो वे एक पक्षीय हैं। आत्मज्ञान का विवेचन करने से यह स्पष्ट हो जाता है कि प्रात्मा का ज्ञान दोनों ही प्रकार से होता है।
आत्मा अन्वित्ति का विषय है और दूसरी ओर प्रत्येक विषय के ज्ञान में भी उसका बोध होता है। धर्म विचार। मीमांसा दर्शन में धर्म विचार का भी महत्वपूर्ण स्थान है। धर्म विचार के अंतर्गत मुख्यतः वेद, कर्मकांड, निःश्रेयस तथा ईश्वर सत्ता आते हैं। अतः इन्हीं का विवेचन यहाँ क्रमशः प्रस्तुत है। क वेद मीमांसा के अनुसार वेद नित्य, शाश्वत तथा अपौरुषेय हैं। वेद नित्य ज्ञान के भंडार हैं और उन्हीं से धर्म का ज्ञान होता है, अर्थात वेद विधि वाक्यों के आधार हैं जिनके अनुसार आचरण, यज्ञादि करने से मानव प्राणी धर्म प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ धर्म का अर्थ है वेद विहित कर्मकांड। इसलिए मीमांसा दर्शन में कर्तव्य या कर्मकांड का एकमात्र स्रोत वेदवाक्य माने गए हैं। वैदिक कर्म चार प्रकार के होते हैं: काम्य, निषिद्ध, नित्य और नैमित्तिक। फल की कामना यज्ञादि द्वारा स्वर्ग की इच्छा से किया जाने वाला कर्म काम्य कर्म कहा जाता है। अनिष्ट फल के साधनभूत अधर्म प्रादि कर्म निषिद्ध कर्म है, जैसे सुरापान, ब्रह्महत्या प्रादि। वह कर्म जिससे न पाप होता है और न पुण्य नित्य कर्म होता है, जैसे संध्या वंदन। किसी निमित्त को लक्ष्य करके वेदानुसार कर्म नैमित्तिक कर्म होता है, जैसे पुत्र प्राप्ति के लिए अनुष्ठान। संक्षेप में वेद व्यवस्था के अनुसार जीवन को श्रेष्ठ माना गया है। क कर्मकांड वेदों की दृष्टि में अनेक देवों का अस्तित्व है जिनकी पूजा आराधना करने से इष्ट साधन और अनिष्ट निवारण होता है। मीमांसा वैदिक धर्म की ही एक शाखा जिसमें देवतानों को इतना महत्व नहीं है जितना कि उनके लिए दी जाने वाली हवि या पाहुति का होता है, क्योंकि यज्ञादि से आत्मा की शुद्धि अधिक होती है। देवताओं की संतुष्टि की कोई निशेष बात नहीं है। देवता केवल संप्रदान कारक सूचक पद मात्र हैं, उनके गुणों का कोई दर्शन नहीं है। देवताओं की उपयोगिता केवल इतनी है कि उनके नाम से होम यज्ञादि किए जाते हैं। इस प्रकार मीमांसा में कर्मकांड का अधिक महत्व है। ग निःश्रेयस प्राचीन मीमांसा के मतानुसार स्वर्ग अर्थात नित्य निरतिशय आनंद की प्राप्ति ही मानव जीवन का चरम लक्ष्य माना गया है। अतएव कहा गया है कि स्वर्गकामो यजेत, अर्थात जो स्वर्ग का इच्छुक है वह यज्ञ करे। स्वर्ग प्राप्त करना ही सभी कर्मों का एकमात्र लक्ष्य है, अर्थात समस्त सांसारिक बंधनों से मुक्ति पाना मानव के लिए कल्याणकारी है। जीवन का कल्याण ही निःश्रेयस है। जब मानव यह जान लेता है कि यह संसार सुख डैक का मिश्रण है, तब वह सभी पाप कर्मों से विरत होकर सत्कर्मों, वैदिक कर्मकांड में लीन हो जाता है। उसके अच्छे कर्मों से पूर्व कर्म के संचित संस्कार भी नष्ट हो जाते हैं। फलतः सभी प्रकार के बंधनों से उसको छुटकारा मिल जाता है, अर्थात जन्म मृत्यु के चक्र से वह मुक्त हो जाता है। यही मोक्ष है। मुक्तावस्था में आत्मा समस्त प्रकार के सुख दुखों से सर्वथा शून्य हो जाता है।
मन, इंद्रिय तथा शरीर के सभी बंधनों से छुटकारा मिल जाता है, लेकिन जैसा कि कुमारिल मानते हैं, मोक्षावस्था आनंद की अवस्था नहीं है। फिर भी वह अवस्था इसलिए वांछनीय है कि उसमें समस्त दुखों का नाश हो जाता है और प्रात्मा अपने यथार्थ रूप में रहने लगता है। संक्षेप में, मोक्षावस्था में प्रात्मा ज्ञान, सुख, दैख, इच्छा, द्वेष, प्रयत्न, धर्म, अधर्म आदि से शून्य होकर अपने स्वरूप में अवस्थित रहता है। इसमें केवल सत्ता और चैतन्य की निहित शक्ति, वास्तविक चैतन्य नहीं, ही विद्यमान रहती है। मोक्ष प्राप्ति का साधन केवल वैदिक कर्मकांड के अलावा अन्य कुछ नहीं है। घ ईश्वर मीमांसा में यद्यपि अनेक देवों को माना जाता है, परंतु वह ईश्वर को एक सृष्टिकर्ता के रूप में स्वीकार नहीं करता। देवों की परिकल्पना यज्ञादि में उन्हें प्राहुति प्रदान करने के लिए की गई है। किसी एक ईश्वर में उपासना हेतु उनका एकीकरण नहीं किया गया है। ईश्वर को एक शक्ति के रूप में मानना निरर्थक है क्योंकि कर्म का फल तो यज्ञ से ही मिलता है। शबर स्वामी भी ईश्वर को मृष्टिकर्ता नहीं मानते क्योंकि जागतिक सृष्टि प्राकृतिक है। वे वेदों के रचयिता के रूप में भी ईश्वर को नहीं मानते क्योंकि वेद तो अपौरुषेय हैं। प्रभाकर और कुमारिल दोनों ही ईश्वर को जगत का सर्जक नहीं मानते क्योंकि जगत प्राकृतिक कारण से उत्पन्न होता है और जहां तक वेदों की उत्पत्ति का प्रश्न है वे नित्य, अपौरुषेय, स्वतः प्रकाश तथा स्वतः प्रमाण है। अतः किसी सर्वज्ञानी या सर्वशक्तिमान ईश्वर की कोई आवश्यकता नहीं है। न्याय वैशेषिक मत में ईश्वर के अस्तित्व के लिए दिए गए प्रमाणों को ये दोनों ही मत प्रभाकर एवं कुमारिल स्वीकार नहीं करते। उपर्युक्त दृष्टि से मीमांसा दर्शन निरीश्वरवादी भले ही हो, पर वह नास्तिक नहीं है। कहा जाता है कि नास्तिको वेदनिंदकः, अर्थात वेदों की निंदा करने वाला नास्तिक होता है। मीमांसा तो वेद को स्वतः प्रकाश तथा स्वतः प्रमाण मानता है और उनके अनुसार वेद नित्य एवं अपौरुषेय हैं। अतः मीमांसा दर्शन निरीश्वरवादी होते हुए भी नास्तिक दर्शन नहीं है। यद्यपि मीमांसा दर्शन में बहुदेवतावाद पॉलीथिज्म की स्थापना की गई है और वैदिक देवताओं का यज्ञों से अविच्छेद्य संबंध है, किंतु यह स्थापना प्रमुख नहीं, गौण है क्योंकि मीमांसा के लिए इन देवताओं का अस्तित्व केवल वैदिक मंत्रों में ही है। देवों की न तो पृथक या स्वतंत्र सत्ता मानी गई है और न ही उन्हें उपास्य माना गया है। मीमांसा में बहुदेववाद की सत्ता यज्ञ में देवों को हविष्यांत प्रदान करने तक ही सीमित है। ईश्वर जैसे सर्वशक्तिमान किसी तत्व को स्वीकार नहीं करता है। अतः मीमांसकों को वैदिक ऋषियों की भांति देवताओं में ज्वलंत विश्वास नहीं था। उनका कहना है कि वैदिक ईश्वर का कोई व्यवहारिक प्रयोजन नहीं है। हालांकि यह आत्मविरोध है कि मीमांसा वेद की प्रामाणिकता मानते हुए उसमें निहित ईश्वरवाद को अस्वीकार करके निरीश्वरवादी कहलाए। योजक चिन्ह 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 योजक।
चिन्ह योजक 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 चिन्ह। अद्वैत वेदांत। वेद या श्रुति के दो भाग है, कर्मकांड और ज्ञानकांड। कर्मकांड पूर्व भाग है जिसका विवेचन आचार्य जैमिनी ने पूर्वमीमांसा सूत्रों में किया है। उत्तर भाग में उपासना और ज्ञान दोनों का विवेचन है। इन दोनों की मीमांसा करने वाले वेदांत दर्शन को उत्तर मीमांसा कहते हैं। उपासना और ज्ञान का विषय ब्रह्म ही है, अतः ब्रह्मसूत्र उत्तर मीमांसा या वेदांत दर्शन है। इससे स्पष्ट है कि उपनिषद ही वेदांत दर्शन का मूल आधार है। आचार्य शंकर कहते हैं, वेदांत वाक्य कुसुम ग्रंथनार्थत्वात् ब्रह्मसूत्रान, अर्थात वेदांत वाक्य रूपी कुसुमों का ग्रंथन कर सर्वोत्तम ब्रह्मसूत्र रूप मनोहर माला का निर्माण किया गया है। इसे उत्तर मीमांसा इसलिए कहा जाता है कि यज्ञात्वा नेह भूयो अनच ज्ञातव्यम वशिष्यते, अर्थात जिसको ब्रह्म को जान लेने के पश्चात कुछ भी जानना शेष नहीं रह जाता है। गीता भाष्य अथवा ज्ञानी के लिए कोई कर्म शेष नहीं। तस्य कार्य न विद्यते, गीता तीन माइनस सोलह। अध्यास अध्यास, अध्यारोप, मिथ्याभूत ज्ञान, भ्रम, विपर्यय आदि सभी पर्यायवाची शब्द हैं। अद्वैत मत के अनुसार जगत मिथ्या है, ब्रह्म पर आरोपित है, अतः अध्यास अध्यारोप है। अध्यास का स्वरूप बतलाते हुए कहा गया है, स्मृति रूप परत्र पूर्वदृष्टाभास, अर्थात पहले देखी हुई किसी वस्तु का किसी अन्य वस्तु के रूप में स्मृति रूप में आभास होना ही अध्यास है। शंकर के उपोद्घात भाष्य में इसका उदाहरण है, रज्जु में सर्प की भ्रांति। वस्तुतः सर्प वहां नहीं है, सर्प को पहले कभी देखा है, परंतु अध्यास के समय वह हमारी इंद्रियों के संपर्क में नहीं है। इंद्रिया नेत्र के संपर्क में तो रज्जु है, परंतु हमारी चेतना में सर्प की प्रतीति होती है, अतः रज्जु पर सर्प अध्यस्त या आरोपित है। शंकर के अनुसार अध्यास को अस्वीकार नहीं किया जा सकता, यह हमारे समस्त सांसारिक अनुभवों का एक अंग है। हमारे अनुभव में सबसे महत्वपूर्ण अध्यास है जिसके आधार पर हमारे जीवन का सुख दुख निर्भर करता है। यह विषयक अध्यास है जो सभी अनर्थों का मूल कारण है। इसलिए ब्रह्मसूत्र भाष्य में सबसे पहले अनविषयक अध्यास पर विचार किया है। वे कहते हैं कि इस बात के लिए किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है कि युष्मत् तुम और अस्मत् मैं प्रत्यय विषय और विषयी रूप होने से अंधकार और प्रकाश के समान विरुद्ध स्वभाव वाले हैं, तथापि ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जो भ्रम से इन दोनों को एक ही न समझता है। आचार्य का कहना है कि विषय और विषयी अंधकार और प्रकाश के समान विरुद्ध स्वभाव वाले हैं, तो विषय और विषयी का अध्यारोप एक दूसरे पर करना मिथ्यारोप है, क्योंकि दोनों एक वस्तु नहीं हो सकते।
इसका प्रमाण यह है कि हम शब्द का प्रयोग शरीर के लिए करते हैं। मैं बालक हूँ, वृद्ध हूँ, लंबा हूँ, नाटा हूँ, तो हम शरीर को ही आत्मा समझ लेते हैं, अतः शरीर के धर्म को आत्मा पर आरोपित करते हैं। जब हम कहते हैं कि मैं गूँगा हूँ, काना हूँ, अंधा हूँ, तो हम इंद्रियों के धर्म को आत्मा पर आरोपित करते हैं। इसी प्रकार जब हम अपने को इच्छा, अभिप्राय या संदेह का विषय समझते हैं, मैं इच्छा, अभिप्राय या संदेह करता हूँ, तो अपनी अंतरात्मा को अंत, करण आदि पर आरोपित करते हैं। इस प्रकार भ्रांत प्रत्यक्ष के रूप में प्रतीत होने वाला यह अध्यास अनादि है। ज्ञानी इसे अविद्या कहते हैं। अविद्या के कारण ही अध्यारोप होता है जो मिथ्या है, जैसे रज्जु सर्प। इसमें जो आरोपित होता है उसका बाध होता है, अतः बाध ही मिथ्यात्व है। आगे आचार्य शंकर बतलाते हैं कि अनादि अज्ञान के कारण ही लोग सत्य और असत्य का मिश्रण करके सत्यानृत्य मिथुनीकृत्य अह, इद, मम, इद आदि शब्दों का व्यवहार करते हैं। इस प्रकार आचार्य के अनुसार अध्यास में सत्य और असत्य का सम्मिश्रण होता है, जैसे यह सर्प है में यह सत्य है और सर्प मिथ्या है। अह और इद में यह सत्य है और इद मिथ्या है, परंतु अह और इद का व्यवहार नैसर्गिक है। अनिर्वचनीय ख्याति अध्यास या भ्रम को हो ख्यातिवाद कहा जाता है। ख्यातिवाद अनेक हैं। आचार्य शंकर सभी का खंडन कर अनिर्वचनीय ख्याति का मंडन करते हैं। सत्ख्यातिवाद श्री रामानुजाचार्य का मत उसके अनुसार का ज्ञान होता है, वह सत है। यथार्थ ज्ञान का विषय मिथ्या नहीं हो सकता। यदि रज्जु सर्प दिखलाई पड़ता है तो रज्जु में सर्प का अंश है, यह मिथ्या नहीं। आचार्य का कहना है कि जब सभी ज्ञान सत्य है तो रज्जु सर्प मिथ्या है कहना ही असंगत होगा। सभी लोगों का अनुभव है कि रज्जु सर्प मिथ्या है, इसे मिथ्या स्वीकार करना होगा। अख्यातिवाद आचार्य प्रभाकर का मत है। इसके अनुसार रज्जु और सर्प के भेद को ग्रहण न करना ही भ्रम है। आचार्य शंकर का कहना है कि भेद ज्ञान के अभाव में हम सर्प से डरते क्यों हैं और रजत की ओर आकृष्ट क्यों होते हैं। ज्ञानाभाव से क्रिया नहीं हो सकती, स्मृति मात्र नहीं है, क्योंकि भ्रम के बाद हम कहते हैं कि रज्जु को सर्प माना था। अन्यथा ख्यातिवाद न्याय का मत है। इसके अनुसार सर्प ज्ञान तो सत्य है, परंतु असाधारण अलौकिक प्रत्यक्ष का विषय है जिसे ज्ञान लक्षण कहते हैं। सर्प कहीं अन्यत्र है, यहाँ नहीं है। आचार्य शंकर का कहना है कि दो सत पदार्थों का संबंध भी सत होना चाहिए। यदि सर्प अन्य है तो इस क्षण यहाँ नहीं दिखलाई पड़ सकता।
यदि असाधारण प्रत्यक्ष को मान ले तो अनुमान अनावश्यक हो जाएगा, क्योंकि धूम को देखकर अग्नि का असाधारण प्रत्यक्ष मानना होगा। आत्मख्यातिवाद योगाचार विज्ञानवाद का मत है। इसके अनुसार क्षणिक विज्ञान ही सत है। अतः रज्जु और सर्प विज्ञान रूप में सत हैं, परंतु बाह्य वस्तु रूप में असत। आचार्य शंकर का कहना है कि यदि बाह्य वस्तु नहीं है तो भ्रम का निवारण रजत नहीं रूप में नहीं होगा। यदि बाह्य वस्तु नहीं है तो रजत के लिए सीप की आवश्यकता नहीं, परंतु सीप के बिना हम नहीं कह सकते कि यह रजत नहीं है। सहोपलंब नियम भी असंगत है, क्योंकि जब हमें सर्प का प्रत्यक्ष होता है उस समय रज्जु का ज्ञान नहीं रहता। शून्य ख्याति, यह माध्यमिक लोगों का मत है। इसके अनुसार शून्य ही तत्व है जो बुद्धि की चार कोटियों के परे है। ये रज्जु सर्प के भ्रम की व्याख्या नहीं करते वरन वैचारिक भ्रम की व्याख्या करते हैं। विचार की कोटियों में आने वाला तत्व तो मिथ्या है। आचार्य का कहना है कि यह आकाश कुसुम के समान मिथ्या नहीं, क्योंकि यह प्रतीति का विषय है, परंतु सत भी नहीं, अतः इसे सत और असत से भिन्न मानना होगा। परंतु माध्यमिक इसे नहीं मानते। ये लोग भ्रम का कोई अधिष्ठान भी नहीं मानते। यदि सब कुछ शून्य है तो भ्रम की अधिष्ठान ही नहीं। प्रश्न यह है कि मिथ्या कहाँ से आया? माध्यमिक इसका उत्तर ही नहीं देते। अनिर्वचनीय ख्याति, यह आचार्य शंकर का मत है। आचार्य सबका खंडन कर कहते हैं कि एक वस्तु के गुणों को दूसरे पर आरोपित करना ही अध्यास है। रज्जु सर्प यहाँ इस समय दिखलाई पड़ता है और इसका बाद भी यहीं होता है। रज्जु सर्प सत नहीं, क्योंकि इसका बाद होता है। यह आकाश कुसुम के समान असत नहीं, क्योंकि यह प्रतीत हो रहा है। इसे सत असत दोनों नहीं, ऐसा नहीं मान सकते, क्योंकि इसका कोई अंश स्वीकार नहीं हो सकता। इसका देश, काल, स्वरूप, संबंध सब रज्जु के होते हैं। सर्प में सत अंश कुछ भी नहीं होता और प्रतीत होने से वह असत भी नहीं। अतः वह सत असत से भिन्न, अनिर्वचनीय है। माया, आचार्य शंकर के दर्शन में माया अविद्या, अज्ञान, अध्यास, भ्रम आदि शब्द समानार्थक हैं। शंकर के अद्वैतवाद में माया एक सिद्धांत है जिसके द्वारा आचार्य विश्व की व्याख्या करते हैं। शंकर सदकारणवादी हैं, क्योंकि उनके अनुसार कारण ही सत है, कार्य असत है। विवर्तवादी होने के कारण वे नाना रूपात्मक जगत को ब्रह्म का विवर्त या विकार मानते हैं। परंतु ब्रह्म एक है, वह नाना रूपात्मक जगत को कैसे उत्पन्न करता है? वह निर्गुण है और सृष्टिकर्ता होना सगुण ब्रह्म या ईश्वर का लक्षण है। अतः वह निर्गुण है तो सृष्टिकर्ता कैसे? इन प्रश्नों का उत्तर आचार्य मायावाद के आधार पर देते हैं। शंकर के अनुसार माया के कारण मायोपाधिक होकर ही निर्गुण ब्रह्म सगुण ब्रह्म या सृष्टिकर्ता होता है। निराकार ब्रह्म शक्ति के बिना जगत की सृष्टि नहीं कर सकता। ब्रह्म ईश्वर जगत का निमित्त और उपादान कारण दोनों माना गया है।
अपनी माया शक्ति के कारण ही वह एक होकर भी अनेक रूपों में प्रतीत होता है। अतः निर्गुण ब्रह्म का सृष्टिकर्ता ईश्वर होना माया के बिना संभव नहीं। शंकर के दर्शन में मायावाद इतना महत्वपूर्ण है कि कुछ लोग उन्हें मायावादी ही मानते हैं। वस्तुतः वे ब्रह्मवादी हैं, मायावादी नहीं। परंतु उनका ब्रह्म माया के बिना समझ में नहीं आ सकता। किसी रूप में माया का विचार तो अत्यंत प्राचीन है। वेद, उपनिषद, गीता आदि में माया का वर्णन पर्याप्त है। परंतु सुव्यवस्थित सिद्धांत रूप में सृष्टिकर्ता और सृष्टि की व्याख्या के रूप में माया की अवधारणा आचार्य शंकर की देन है। पूर्व माया, संसार के प्राचीनतम ग्रंथ ऋग्वेद में माया को रहस्यमयी शक्ति कहा गया है। इंद्रो माया भी पुरुरूपीते, ऋक छह। चौवालीस दशमलव एक आठ अर्थात इंद्र रहस्यमयी शक्ति माया के द्वारा अनेक रूप धारण करते हैं। पुनः ऋक पाँच दशमलव छह तीन चार माया को एक शक्ति माना गया है। हे मित्रावरूप, आपकी माया शक्ति आकाश का आश्रय लेकर विनाश करती है। विचित्र रश्मियों से संपन्न सूर्य इसी शक्ति के सहारे चलता है। बादल मधुमय जलकणों की वर्षा कर वसुधा को मधुमयी, मंगलमयी और मोदमयी बना देता है। यह आपकी माया शक्ति की महिमा है। अथर्ववेद चार दशमलव तीन छह तीन में माया का प्रयोग माया के परिणाम या कार्य अर्थ में हुआ है। हे इंद्र, जब आप शरीर से झूमते हुए और जन समुदाय में भीषण उद्घोष करते हुए जा रहे थे तो कहते हैं, तुम्हारा युद्ध माया ही था। माया शब्द का प्रयोग उपनिषदों में भी है। श्वेताश्वतरोपनिषद 415 में कहा गया है कि माया ईश्वर की उदी है तथा माया के कारण ही अक्षर जगत का सृष्टा होता है, अर्थात मायोपाधिक ईश्वर ही जगत का सृष्टा है। पुनः माया तु प्रकृति विद्यान्मायनंतु महेश्वरम चार दस अर्थात माया प्रकृति है और माया के अधिष्ठाता ब्रह्म मायावी हैं। प्रश्नोपनिषद में कहा गया है कि ब्रह्म की प्राप्ति उन्हीं को होती है जिनमें छल, छदम और माया नहीं है। भगवद गीता में भी माया शब्द का प्रयोग है। भगवान कृष्ण ईश्वर भाव में कहते हैं, मैं अविनाशी और अजन्मा होकर भी अपनी प्रकृति को अधीन करके योगमाया से प्रकट होता हूँ। गीता चार दशमलव छह। पुनः श्री कृष्ण कहते हैं, यह अलौकिक त्रिगुणमयी मेरी योगमाया बड़ी दुस्तर है, पुरुष मुझको ही निरंतर भजते हैं, वे इस माया को पार कर जाते हैं। छह दशमलव एक चार परंतु इस प्रकार गीता में बतलाया गया है कि माया रहस्यमयी शक्ति है जिसके द्वारा ईश्वर अनेक रूप धारण करता है, किंतु अपने को अलिप्त रखता है। योगवासिष्ठ छह दशमलव दो में माया को प्रकृति कहा गया है। यह शिव की स्पंदनकारी और दैवी इच्छा है। यह ब्रह्म की सर्जनात्मक शक्ति है जिसके द्वारा सभी वस्तुगत आभासों की रचना होती है। माया का अर्थ, एक माया शब्द में माँ का अर्थ होता है मोह और या का अर्थ है जो मोह को प्राप्त कराएं, अतः माया वह है जो मोह को प्राप्त कराएं या जो जीव को मोहित करें।
दो माँ का एक अर्थ है नहीं, यानी जो पारमार्थिक स्तर पर न हो वह माया है। तीन माँ का एक अर्थ है मापना, यानी माया अपरिमित ब्रह्म को परिमित जगत के रूप में प्रस्तुत करती हैं। आचार्य शंकर ऋग्वेदादि के समान माया को सर्वदा शक्तिमान ईश्वर की रहस्यमय शक्ति मानते हैं। ईश्वर अपनी इस दिव्य शक्ति के द्वारा विश्व की रचना करता है और स्वयं उससे अप्रभावित रहता है। शंकर भाष्य गीता उपोद्घात इस शक्ति को अवश्य स्वीकार करना होगा। इसके बिना ईश्वर को सृष्टिकर्ता नहीं माना जा सकता, क्योंकि कार्य शक्ति के बिना वह क्रियाशील न हो सकेगा। ब्रह्मसूत्र भाष्य एक चार दशमलव तीन। श्रुति और स्मृति में जिसे प्रकृति कहा गया है वही माया है। यही जगत का बीज है जिसे न सत कह सकते हैं और न असत। वही यह माया त्रिगुणात्मिका प्रकृति है। ईश्वर की शक्ति सांसारिक वस्तुओं की बीज शक्ति है। इसे ही अव्यक्त कहते हैं, क्योंकि इसका वर्णन सत असत रूप में नहीं हो सकता। इसे ही महासुषुप्ति भी कहते हैं, क्योंकि सांसारिक जीव अपने यथार्थ स्वरूप को भूलकर इसी प्रगाढ़ निद्रा में सोए रहते हैं। वही आचार्य शंकर माया के निम्न लक्षण बतलाते हैं। क। माया ब्रह्म की शक्ति है, परंतु माया ब्रह्म से भिन्न नहीं। रामानुज भी माया को ईश्वर की सर्जन शक्ति मानते हैं जो ईश्वर के साथ सदा रहती है, अतः नित्य है। शंकर के अनुसार माया ईश्वर की शक्ति है पर नित्य नहीं। माया केवल ईश्वर की इच्छा मात्र है। शक्ति रूप में माया ब्रह्म से उसी प्रकार अभिन्न और अविच्छेद्य है जिस प्रकार दाहकता अग्नि से और संकल्प मन से। इसे ईश्वर की लीला शक्ति कहा गया है। ब्रह्म स्वयं इस बीज शक्ति या माया शक्ति से परिच्छिन्न होकर एक होकर भी अनेक जीवों और पदार्थों में प्रतीत होता है। यहाँ प्रश्न हो सकता है कि परमेश्वर की इस लीला शक्ति का प्रयोजन क्या है। शंकर इसका उत्तर देते हुए कहते हैं कि लोक में किसी राजा की क्रीड़ा का प्रयोजन क्रीड़ा ही है। इसी प्रकार आप्तकाम ब्रह्म की लीला का प्रयोजन लीला है। जैसे उच्छ्वास स्वभाव से ही होते रहते हैं, वैसे लीला रूप प्रकृति भी स्वभावतः होती रहती है। ब्रह्मसूत्र भाष्य दो एक दशमलव तीन तीन ख। माया के द्वारा ही ईश्वर के निर्गुण और सगुण रूप का समन्वय हो पाता है। ईश्वर या ब्रह्म को एक ओर नेति कहकर निर्गुण और निराकार माना गया है तो दूसरी ओर ईश्वर को सृष्टिकर्ता यतोवाइमानी भूतानि जायन्ते कहकर सगुण और साकार माना गया है। यहाँ विरोध स्पष्ट है। इसका समाधान माया से ही हो सकता है। ईश्वर ब्रह्म यथार्थ में निर्गुण है, परंतु माया की उपाधि के कारण सगुण होकर सृष्टिकर्ता कहलाता है। पारमार्थिक दृष्टि से केवल एक अद्वैत ब्रह्म है। अतः न माया, न सृष्टि और न सृष्टिकर्ता ईश्वर, परंतु व्यवहारिक दृष्टि से सृष्टि है और सृष्टिकर्ता ईश्वर भी। यदि सृष्टि है तो सृष्टि की बीज शक्ति माया भी है। अतः माया से ही निर्गुण सगुण का समन्वय होता है। माया रहित होने पर सगुण ही निर्गुण है तथा माया सहित होने पर निर्गुण ही सगुण है।
परंतु निर्गुण का सगुण होना तो उसकी इच्छा या माया है। ग। माया अभावात्मक और भावात्मक दोनों है। यह अज्ञान और मिथ्या ज्ञान दोनों है। इन दोनों रूपों को माया का आवरण और विक्षेप रूप कहते हैं। माया के आवरण रूप अज्ञान रूप के कारण ब्रह्म का यथार्थ स्वरूप एक रूप ढक जाता है और विक्षेप रूप के कारण नाना रूप संसार प्रकट हो जाता है। अतः आवरण रूप आवृत करता है, मूल रूप ढक लेता है तो विक्षेप रूप दूसरे रूप में प्रकट कर देता है। जिस प्रकार रज्जु सर्प के भ्रम में रज्जु रूप ढककर सर्प रूप प्रकट हो जाता है। घ। माया अनिर्वचनीय है, अर्थात सत असत रूप में इसका निर्वचन संभव नहीं। आचार्य शंकर के अनुसार सत वह है जो सर्वदा एक रूप रहे, जिसका कभी बाध न हो और असत वह है जिसका बाध हो। माया सत नहीं, क्योंकि यह सर्वदा एक रूप नहीं। सांसारिक या व्यवहारिक दृष्टि से माया है, सृष्टि और सृष्टिकर्ता है। परंतु पारमार्थिक दृष्टि से न माया, न सृष्टि और न सृष्टिकर्ता। केवल ब्रह्म हो सत है। अतः माया का एक रूप नहीं। यह व्यवहारिक दृष्टि से है और पारमार्थिक दृष्टि से नहीं है। है और नहीं है, दोनों होना तो अनिर्वचनीय है। तात्पर्य यह है कि सत या असत का ही निर्वचन संभव है। ड। माया संसार की बीज शक्ति है, परंतु सांख्य को प्रकृति से भिन्न है। सांख्य की प्रकृति त्रिगुणात्मिका है, अतः त्रिगुणात्मक संसार को उत्पन्न करती है। सांख्य की प्रकृति एक स्वतंत्र तत्व है। सांख्य द्वैतवादी है, अतः प्रकृति पुरुष को समानतः स्वतंत्र तत्व मानता है। शंकर अद्वैतवादी हैं, अतः उनके अनुसार एक ही स्वतंत्र तत्व ब्रह्म है। माया ब्रह्म को लोला शक्ति है। प्रकृति भावात्मक है, माया भावात्मक और अभावात्मक दोनों है। प्रकृति के कार्य सत है, माया के कार्य व्यवहारिक दृष्टि से सत और पारमार्थिक दृष्टि से असत है। प्रकृति पुरुष को मोक्ष दिलाने के लिए संसार को उत्पन्न करती है, माया बंधन में डालने का कार्य करती है। प्रकृति के कार्य परिणामवाद पर आधारित है, परंतु माया के कार्य विवर्तवाद पर। प्रकृति अपना कार्य कर नर्तकी के समान निवृत्त हो जाती है, परंतु माया की निवृत्ति के लिए ज्ञान का सहारा लेना पड़ता है। अतः माया और प्रकृति में भेद है। च। माया को कुछ लोग अविद्या या अज्ञान ही समझते हैं, परंतु माया और अविद्या में भेद है। माया ब्रह्म को शक्ति है, अतः भावात्मक है। अविद्या केवल विद्या का अभाव है, अतः अभावात्मक है। माया ईश्वर की उपाधि है, अविद्या जीव को उपाधि है। माया का उधि के कारण ईश्वर सृष्टिकर्ता कहलाता है। अविद्या की उधि के कारण जीव कर्ता, भोक्ता कहलाता है। माया में सत्व गुण को प्रधानता है, परंतु अविद्या में न हो। आचार्य शंकर ने माया, अविद्या को समानार्थक रूप में व्यवहार किया है, परंतु बाद के वेदांतियों ने इनमें भेद स्पष्ट किया है।
कार्य कारण सिद्धांत। आचार्य शंकर सत्कार्यवादी है, क्योंकि वे कारण और कार्य में अभेद स्वीकार करते। यह मत असत्कार्यवाद से भिन्न है। आचार्य असत्कार्यवाद के खंडन के लिए निम्न तर्क देते हैं। क। कार्य अपने उपादान कारण से अभिन्न होता है। मृत्तिका घट का उपादान कारण है, स्वर्ण आभूषण का उपादान कारण है, परंतु घर और मृत्तिका में, स्वर्ण और आभूषण में अभेद है। अतः कारण से कार्य की उत्पत्ति के आधार पर दोनों में भेद मानना उचित नहीं। ख। असत्कार्यवाद का कहना है कि यदि कारण और कार्य में अभेद है तो निमित्त कारण की आवश्यकता क्या है? निमित्त कारण की आवश्यकता नए कार्य को उत्पन्न करने के लिए है। सत्कार्यवादी का उत्तर है कि निमित्त कारण से नए कार्य की उत्पत्ति नहीं होती। यह उत्पत्ति तो अभिव्यक्ति है, दोनों में अवस्था भेद है। ग। असत्कार्यवाद के अनुसार कारण और कार्य में कोई संबंध नहीं। संबंध तो दो सत पदार्थों में होता है, सत और असत में कोई संबंध नहीं। असत कार्य वंध्या पुत्र है, यह कोई नहीं कहता कि वंध्या का पुत्र राजा था या होगा। घ। असत्कार्य का कहना है कि कारण के उपमर्दन से कार्य का आविर्भाव होता है। यह प्रलाप है। कारण कभी नष्ट नहीं होता, दही बनकर दूध नष्ट नहीं होता, अंकुर बनकर बीज नष्ट नहीं होता। कारण से भिन्न कार्य की सत्ता सौ वर्षों के परिश्रम से भी सिद्ध नहीं हो सकती। अग। उत्पत्ति के पूर्व कारण में रहने पर ही कार्य उत्पन्न होता है और न रहने पर नहीं उत्पन्न होता। मृत्तिका और तंतु के रहने पर ही घट, पट की उत्पत्ति होती है, अतः दोनों में अभेद संबंध है। इस प्रकार शंकर असत्कार्यवाद का खंडन कर सत्कार्यवाद का मंडन करते हैं। सत्कार्यवाद भी दो प्रकार हैं, परिणामवाद और विवर्तवाद। परिणामवाद के अनुसार कार्य कारण का वास्तविक विकार है, जैसे दधि दूध का। सांख्य और रामानुज दर्शन में इसे ही स्वीकार किया गया है। सांख्य का मत प्रकृति परिणामवाद और रामानुज का मत ब्रह्म परिणामवाद कहलाता है। विवर्तवाद के अनुसार कार्य केवल विवृत या आभास है, जैसे जल बुदबुद जल का विवर्त है। परिणामवाद के अनुसार कार्य अपने उपादान कारण में विद्यमान रहता है, परंतु उपादान में वास्तविक परिणाम होता है, क्योंकि दधि नया रूप है। शंकर के अनुसार आकृति में परिवर्तन वास्तविक परिवर्तन नहीं हो सकता। संकुचित हस्तपाद और प्रसारित हस्तपाद देवदत्त कुछ विशेष रूप में दिखलाई पड़ने पर भी अन्य वस्तु नहीं हो जाते। पुनः आकार तो वस्तुगत हैं, किसी आकृति की सत्ता अपने आकारभूत द्रव्य से भिन्न नहीं। आकृति की स्वतंत्र सत्ता नहीं, इसलिए आकारिक परिवर्तन वास्तविक परिवर्तन नहीं हो सकता।
सांख्य के अनुसार संपूर्ण जगत प्रकृति का परिणाम है, परंतु प्रकृति तो जड़ अचेतन है। ईंट, पत्थर, चूना स्वयं भवन का निर्माण नहीं कर सकते। इसके लिए चेतन कारीगर की आवश्यकता है। इसी प्रकार जगत का कारण भी चेतन तत्व ही हो सकता है। रामानुज जगत का कारण मानते हैं। शंकर के अनुसार पारमार्थिक दृष्टि से जगत मिथ्या है, अतः मिथ्या पदार्थ किसी का वास्तविक परिणाम नहीं हो सकता। आचार्य शंकर ब्रह्म को जगत का निमित्त और उपादान कारण मानते हैं, परंतु जगत ब्रह्म का विवर्त मात्र है, जो आभास है। यही विवर्तवाद है। शंकर कारण को सत मानते हैं, कार्य को मिथ्या विकार मानते हैं। यह नाना रूपात्मक जगत विवर्त आभास है। इस आभास का कारण अध्यास है। ब्रह्म ही एकमात्र कारण है। चेतन ब्रह्म को वही अध्यास के कारण जगत में दिखलाई पड़ता है। अनेकता एकता का विवर्त है। शंकर के विवर्तवाद की सबसे बड़ी विशेषता संसार की समस्या का समाधान है। श्रुतियों में ईश्वर को जगत का सृष्टा कहा गया है। पुनः यह भी कहा गया है कि सृष्टि लीला है, क्रीड़ा है। जिस प्रकार कोई जादूगर एक रूमाल के बदले अनेक रूमाल अपनी कला से दिखलाता है, उसी प्रकार वह महान मायावी ईश्वर एक होकर भी अनेक रूपों में दिखलाई पड़ता है। वस्तुतः यह जादूगर की कला के समान उसकी माया है। इस विरोध का समाधान केवल कारण ब्रह्म को सत मानकर तथा कार्य जगत को विवर्त या आभास मानकर ही हो सकता है। जगत की समस्या के समान ईश्वर की समस्या का समाधान भी विवर्तवाद से ही संभव है। शंकर के अनुसार ईश्वर जगत का निमित्त और उपादान कारण दोनों है। यदि कार्य को कारण का विवर्त न मानकर परिणाम माने तो समस्या होगी। यह समस्या रामानुज दर्शन में है। परिणाम सत है, यथार्थ है, क्योंकि उसका कारण सत है। कारण का कार्य में रूपांतर होता है श्री रामानुजाचार्य के अनुसार, परंतु इसके लिए उपादान और निमित्त कारण में भेद अवश्य मानना होगा। ईश्वर जगत का का निमित्त कारण हो सकता है, उपादान कारण नहीं। उपादान कारण तो प्रकृति है। इसलिए श्री रामानुज का मत प्रकृति परिणामवाद कहलाता है। यहाँ कठिनाई यह है कि ईश्वर के अतिरिक्त किसी अन्य तत्व को सत मानने से ईश्वर की असीमता और स्वतंत्रता समाप्त हो जाएगी। आचार्य शंकर में यह समस्या नहीं होती। वे जगत को विवर्त या विकार मानते हैं, अतः ईश्वर की असीम सत्ता बनी रहती है। ब्रह्म का ईश्वर होना सोपाधिक है, अर्थात माया की उपाधि के कारण है। यह उपाधि असत है। पारमार्थिक दृष्टि से ईश्वर भी असत है। जगत की व्यवहारिक सत्ता, जगत की सत्ता सत है या असत है? इस प्रश्न का उत्तर आचार्य शंकर के अनुसार अनिर्वचनीय है। तात्पर्य यह है कि यह न तो पुनर्तः सत है और न पुनर्तः असत, अतः अनिर्वचनीय है। इसका कारण यह है कि निर्वचन तो सत या असत मानकर ही हो सकता है।
जो दोनों के परे है, वह अनिर्वचनीय है। परंतु इसे समझने के पूर्व हमें आचार्य शंकर का सत, असत संबंधी विचार समझना आवश्यक है। त्रिविध सत्ता। आचार्य शंकर के अनुसार सत्ता की तीन कोटियां या स्तर हैं: प्रातिभासिक, व्यवहारिक और पारमार्थिक। पारमार्थिक सत यह पुनर्तः सत है। इसे त्रैकालिक सत भी कहते हैं, क्योंकि यह भूत, वर्तमान, भविष्य तीनों कालों में विद्यमान रहता है। इसीलिए आचार्य का कहना है, एक रूपेण ह्यवस्थितो परमार्थः ब सु भा दो दशमलव एक नौ एक। अर्थात परमार्थ सर्वदा एकरूप रहने वाली सत्ता है। इसमें भूत, वर्तमान, भविष्य में कोई परिवर्तन नहीं होता। ऐसी पारमार्थिक सत्ता केवल ब्रह्म की है, अर्थात ब्रह्म ही परमार्थ सत है, क्योंकि वह नित्य और अपरिणामी है। इसी दृष्टि से आचार्य कहते हैं कि यद विषय बुद्धि न व्यभिचरति तत्सत, गीता भाष्य सोलह, अर्थात जिसके स्वरूप के संबंध में बुद्धि में व्यभिचार न हो वह सत है। अतः सत एक रूपता का ज्ञान है। यही परमार्थ ब्रह्म का ज्ञान है। इसके विपरीत जिसके संबंध में बुद्धि एक जैसी न रहे वह असत है। यह अतः सत में व्यभिचार नहीं, परंतु असत में होता है। प्रातिभासिक सत्ता इसकी प्रतीति होती है, परंतु क्षणिक रूप से। बाद में इसका बाध हो जाता है। उदाहरणार्थ, क्षण भर के लिए हमें रज्जु सर्प के रूप में प्रतीत होता है, पुनः इसका बाध हो जाता है, रज्जु रूप में ज्ञात होने लगता है। अतः यह नितांत वंध्यापुत्र के समान असत नहीं है। यह सत है, परंतु कुछ काल के लिए। अतः इसके संबंध में हमारी बुद्धि में व्यभिचार होता है। हम क्षण भर पहले सर्प समझते थे, अब रज्जु समझते हैं। व्यवहारिक सत्ता पारमार्थिक और प्रातिभासिक के बीच की सत्ता है। यह न तो ब्रह्म के समान पुनर्तः सत है और न रज्जु सर्प के समान क्षणिक प्रतीति है। यह अनिर्वचनीय सत है। जगत और जागतिक वस्तुओं का ज्ञान इसी कोटि का है। जगत सत है ब्रह्म ज्ञान के पूर्व तक। जगत असत है ब्रह्म ज्ञान के पश्चात। अतः जगत न तो पुनर्तः सत है ब्रह्म के समान और न पुनर्तः असत है रज्जु सर्प के समान। इसका भी बाध होता है, ब्रह्मज्ञान के पश्चात जगत मिथ्या प्रतीत होने लगता है। अतः यह असत का ही प्रकार है। यह असत है क्योंकि इसका बाध होता है, ब्रह्मज्ञान होने पर जगत समाप्त हो जाता है। परंतु यह वंध्यापुत्र के समान असत नहीं। आचार्य शंकर के अनुसार असत वह है जिसकी उपलब्धि ही न हो, जैसे वंध्यापुत्र। यह नितांत असत या असंभव का उदाहरण है। यह प्रातिभासिक सत भी नहीं, क्योंकि इसकी प्रतीति भ्रम के समान क्षणिक नहीं। ब्रह्मज्ञान के पूर्व जगत सत है। अतः यह सत और असत के मध्य की कोटि है। शंकर इसे अनिर्वचनीय कहते हैं, क्योंकि वचन विन्यास तो सत था असत में ही हो सकता है। ब्रह्म विचार। ब्रह्म शब्द की उत्पत्ति वृद्ध धातु से होती है, जिसका अर्थ बड़ा होना है।
आचार्य शंकर के अनुसार निरतिशयम भूमाख्यम बृहत्वाद ब्रह्मेति विद्धि केन। उप एक दशमलव पाँच अर्थात अपनी के कारण निरतिशय अथवा भूमा ब्रह्म कहलाता है। वह बृहतम अर्थात सबसे बड़ा अतः ब्रह्म है। सबसे बड़ा या महान कहने का तात्पर्य है कि ब्रह्म परम या निरपेक्ष है जो संपूर्ण जगत की उत्पत्ति स्थिति का आधार है। आचार्य शंकर ब्रह्म शब्द का सत्प्रयोग दो अर्थ में करते हैं, मुख्य और गौण। इस शब्द का मुख्य अर्थ निरपेक्ष सत है जो निर्गुण और अनिर्वचनीय है। गौण अर्थ में इसका प्रयोग ईश्वर शक्ति के लिए होता है। उपनिषद परंपरा का अनुगमन करते हुए आचार्य शंकर ब्रह्म के दो प्रकार मानते हैं। महानता है निर्गुण और सगुण ब्रह्म। निर्गुण निर्विशेष या पर ब्रह्म कहलाता है तथा सगुण सविशेष या अपर ब्रह्म कहलाता है। निर्गुण ब्रह्म परमार्थ सत्य, परमार्थ तत्व, भूमा, नित्य, कूटस्थ, सर्वदा एकरस, एकरूप, अपरिणामी, अविनश्वर, अदृश्य, अज्ञेय, अग्राह्य, वर्णातीत, निर्वयव, असंग, निर्विकार, अव्यय, अविनाशी, अमृत, अभय आदि माना गया है। ब्रह्म का यह वर्णन न या शब्द से किया गया है। इसका अर्थ है कि निर्गुण रूप में ब्रह्म अवर्णनीय है। उसका वर्णन हम देश, काल आदि रूप में नहीं कर सकते, परंतु वह परम सत्य या सर्वव्यापी है। जिस प्रकार महदाकाश घटाकाश आदि में व्याप्त है, उसी प्रकार ब्रह्म परम सत होने से संपूर्ण संसार में व्याप्त है। उसे ही संसार का सर्वव्यापी आत्मा माना गया है। पर ब्रह्म की सत्ता है, परंतु हम उसे किसी गुण के रूप में नहीं जान सकते। किसी एक गुण को जानने के लिए दूसरे गुण की आवश्यकता होती है और दूसरे के लिए तीसरे की। इसका कहीं अंत नहीं। अतः गुण तो गुण रहित है, परंतु उसके अस्तित्व का निषेध नहीं किया जा सकता। इसी प्रकार निर्गुण होने पर भी ब्रह्म के अस्तित्व का निषेध नहीं हो सकता। पर ब्रह्म तो शुद्ध अस्तित्व है जो सब में व्याप्त है। इस सर्वव्यापी अस्तित्व का किसी गुण के रूप में वर्णन संभव नहीं। इसलिए श्रुतियों में पर ब्रह्म या निर्गुण ब्रह्म को नेति नेति कहा गया है। इसका अर्थ है कि ब्रह्म विचार या वर्णन के परे है। इस प्रकार निर्गुण ब्रह्म अवर्णनीय है। परंतु यहाँ पर आचार्य नेति नेति और अवर्णनीय का तात्पर्य स्पष्ट करते हैं। उनके अनुसार इन शब्दों का तात्पर्य यही है कि वह विचार की परिधि के परे है। आचार्य गीता भाष्य में कहते हैं कि ब्रह्म को न सत कह सकते हैं न असत कह सकते। न सत तद नासदुच्यते, गीता तेरह माइनस तेरह। सत और असत तो वर्णन करने की विधा है, ब्रह्म इन बौद्धिक विधाओं में नहीं आ सकता। परंतु इसका अर्थ यह नहीं है कि ब्रह्म पर हम विचार ही नहीं कर सकते अथवा ब्रह्म का भावात्मक लक्षण नहीं है। यह केवल वाणी विधा की असमर्थता प्रकट करता है, परंतु इससे ब्रह्म के अस्तित्व या सत्ता का निषेध नहीं होता।
ब्रह्म शुद्ध सत या निरपेक्ष सत है। इस शुद्ध सत को हम अपने अनुभव से जान सकते हैं। कोई भी अनुभव सदा वर्तमान नहीं रहता। जैसे जगने पर स्वप्न की वस्तुएं विलीन हो जाती हैं, वैसे ही जागृत अवस्था की वस्तुएं स्वप्न काल में नहीं रहती। सुषुप्ति में दोनों वस्तुएं समाप्त हो जाती हैं, परंतु हमारी चेतना सदा बनी रहती है। यही शुद्ध चेतना है जो सभी वस्तु जगत और आत्म जगत के अनुभवों का आधार है। इस शुद्ध चेतना को अह की अनुभूति कहते हैं। सभी प्रकार के शारीरिक मानसिक परिवर्तनों में अपरिवर्तनीय अह की चेतना या अनुभूति सदा बनी रहती है। अह की चेतना शुद्ध सत्ता की अनुभूति है। यही अपरोक्षानुभूति है। इससे स्पष्ट होता है कि शुद्ध सत या अस्तित्व तो अह की चेतना के साथ ही रहता है। शुद्ध चेतना और शुद्ध अस्तित्व तो दोनों एक ही तत्वमीमांसीय सत्ताएं हैं जिन्हें पृथक नहीं किया जा सकता। शुद्ध अस्तित्व और शुद्ध चेतना को शुद्ध आनंद भी माना गया है। आचार्य का कहना है कि यदि सत आनंद रूप न होता तो कोई व्यक्ति इसकी उपलब्धि की जिज्ञासा न करता। तैत्तिरीय भाष्य दो दशमलव छह। प्रत्येक चेतन व्यक्ति सदा रहने की इच्छा करता है, वह कभी अपना अभाव नहीं बाहता। इससे स्पष्ट है कि सत और चित आनंद से अभिन्न है। इसलिए आचार्य ने शुद्ध मत, शुद्ध चित और शुद्ध आनंद को ब्रह्म या निरपेक्ष सत का लक्षण माना है। तैत्तिरीय दो दशमलव एक। संक्षेप में ब्रह्म सच्चिदानंद है। यही ब्रह्म का स्वरूप लक्षण है। इस स्वरूप लक्षण से स्पष्ट होता है कि पर ब्रह्म या निर्गुण ब्रह्म साधारण गुणों से रहित होने पर भी या अनिर्वचनीय होने पर भी भावात्मक रूप से सच्चिदानंद रूप में जाना जाता है। शंकर के अनुसार यही श्रुतियों का तात्पर्य है, परंतु श्रुतियों में ब्रह्म को जगत का निमित्त और उपादान कारण भी माना गया है। शंकर के अनुसार यह अपर ब्रह्म ईश्वर का स्वरूप है। आचार्य के अनुसार ब्रह्म ही एकमात्र सत है, तो निमित्त और उपादान कारण के रूप में ब्रह्म से अतिरिक्त किसी को सत मानना तो ब्रह्म की निरपेक्षता या अद्वितीयता को समाप्त करना है। अतः आचार्य के अनुसार स्वयं अद्वितीय ब्रह्म ही अपनी अनिर्वचनीय शक्ति माया से विभूषित होकर जगत का निमित्त और उपादान कारण कहलाता है। यही अपर या सगुण ब्रह्म ईश्वर है। ईश्वर संसार का स्वामी और कर्म फलदाता है। ईश्वर की दो प्रकृतियां हैं जिन पर शासन करता है, जीव और माया। ईश्वर सर्वदा सर्वशक्तिमान, संसार का उद्भव, पालन और प्रलय करता है। उसका ज्ञान सभी बाधाओं और सीमाओं से मुक्त है। उसे ज्ञान के लिए किसी इंद्रिय और कार्य करने के लिए किसी शरीर की आवश्यकता नहीं। ब्र सु भा चार दशमलव तीन एक चार। वह स्वभावतः नित्य ज्ञान स्वरूप है। सूर्य स्वभावतः प्रकाश स्वरूप है। केनुप एक दशमलव पाँच। इस सगुण ब्रह्म या ईश्वर का लक्षण यतो वा इमानी भूतानि जायन्ते आदि हैं।
यही ब्रह्म का तटस्थ लक्षण माना गया है। आचार्य शंकर पर ब्रह्म और अपर ब्रह्म या ईश्वर में स्वयं भेद करते हैं। क। पर ब्रह्म का ज्ञान परा विद्या और अपर ब्रह्म का ज्ञान अपरा विद्या है। मुंडक भाष्य एक। अपरा विद्या में शुभाशुभ का ज्ञान सम्मिलित है, इसे कभी दो अविद्या भी कहा गया है। पराविद्या सत्य ज्ञान है जिससे मोक्ष प्राप्त होता है। ख। निर्गुण ब्रह्म निर्विशेष तथा निराकार है। इसके लिए किसी विशेषण का प्रयोग नहीं हो सकता। वह वर्णनातीत है, अतः श्रुतियों में नेति नेति कहकर संकेत किया गया है। सगुण ब्रह्म सविशेष तथा साकार हैं। वह विश्व का कर्ता, धर्ता, हर्ता, अंतर्यामी, परमपिता, परमात्मा आदि कहा गया है। ग। निर्गुण ब्रह्म का लक्षण सत, चित, आनंद है तो सगुण ब्रह्म का लक्षण जो सभी जीवों को उत्पन्न करता है, पालन करता है और संहार करता है, आदि है। घ। निर्गुण ब्रह्म माया के परे है। सगुण ब्रह्म ईश्वर मायोपाधिक है। सृष्टि माया है, अतः सृष्टिकर्ता ईश्वर मायापति हैं। निर्गुण ब्रह्म निरुपाधि सत्ता है, सगुण ब्रह्म सोपाधि है, माया ही उपाधि है। अग। निर्गुण ब्रह्म नाम, रूप और क्रियाओं के परे निराकृत सर्वनाम रूप कर्म, अतः निष्प्रपंच है। ज्ञाता, ज्ञेय और ज्ञान का भेद उसमें नहीं, ज्ञान ज्ञेय ज्ञात भेद रहितम है। च। ईश्वर के लिए जीव और जगत की आवश्यकता है, जिस पर वह शासन करे। सगुण ब्रह्म या ईश्वर भक्ति का विषय है, परंतु निर्गुण नहीं। ईश्वर के भक्त और साधक ईश्वर को प्राप्त करते हैं, परंतु निर्गुण ब्रह्म को कोई प्राप्त नहीं करता। छ। सगुण ब्रह्म ईश्वर कर्म फलदाता है। वह पाप और पुण्य के अनुसार फल का विधान करता है। वह हमारे सभी कर्मों और फलों को जानता है, परंतु स्वयं इनसे अप्रभावित रहता है। आचार्य शंकर ईश्वर को नारायण, विष्णु, पुरुषोत्तम आदि नामों से संबोधित करते हैं। वह भक्तों की रक्षा और दुष्टों के विनाश के लिए पृथ्वी पर बार बार आता अवतार है। ज। सगुण ब्रह्म की केवल व्यवहारिक सत्ता है, ईश्वर का बाद होता है। अद्वैत ज्ञान के पश्चात ईश्वर मिथ्या हो जाता है। पारमार्थिक दृष्टि से जीव के समान ईश्वर भी असत है। निर्गुण ब्रह्म त्रिकाल अबाधित सत है। इसे निरपेक्ष सत कहते हैं जो सदा एक रस, एक रूप रहता है। अतः निर्गुण और सगुण रूप से ब्रह्म के शंकर दो रूप स्वीकार करते हैं। पहला निरुपाधि है और दूसरा सोपाधि है। ब्रह्मसूत्र चार तीन दशमलव एक चार पर भाष्य करते समय उन्होंने स्वयं कहा है कि पर और अपर नामक दो ब्रह्म हैं। इनका अंतर स्पष्ट करते उन्होंने कहा है कि शास्त्रों में जहाँ नाम और रूप के भेद का निषेध किया गया है, वहाँ ब्रह्म को निर्गुण और निरुपाधि बतलाया गया है, वह पर ब्रह्म है। परंतु जहाँ उसे पवित्र करने का विषय कहा गया और नामरूपादि उपाधियों से विभूषित किया गया है, वह अपर परंतु आचार्य के कहने का तात्पर्य यह है कि ब्रह्म केवल एक है।
उसका वर्णन दो प्रकार से किया गया है। एक रूप में वह सभी उपाधियों से युक्त आराध्य देव है तो दूसरे रूप में वह सभी उपाधियों से मुक्त अज्ञेय है। शा, भा, ब्र, सु। एक दशमलव एक उपनिषदों का तात्पर्य एक अद्वितीय ब्रह्म का प्रतिपादन है। ईश्वर। आचार्य शंकर के अनुसार ईश्वर अपर ब्रह्म है। प्रश्न यह है कि यदि पर ब्रह्म निर्गुण ही परम तत्व है तो अपर ब्रह्म, सगुण ब्रह्म या ईश्वर की आवश्यकता क्या है? आचार्य इस प्रश्न का उत्तर देते हुए अपने गीता भाष्य की भूमिका में कहते हैं कि भगवान यद्यपि अज, अविनाशी, संपूर्ण भूतों के ईश्वर और नित्य, शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाव वाले हैं, तो भी अपनी त्रिगुणात्मिका मूल प्रकृति माया को वश में करके अपनी लीला से शरीरधारी के समान उत्पन्न हुए और लोगों पर अनुग्रह करते से दिखते हैं। इस संदर्भ से स्पष्ट है कि अज, अविनाशी, नित्य, शुद्ध बुद्ध मुक्त ब्रह्म भी माया के कारण ईश्वर हो जाता है। ब्रह्म का ईश्वर या भगवान होना उसकी इच्छा तथा लीला पर निर्भर है। उसे कोई अपना प्रयोजन नहीं, क्योंकि वह आप्तकाम है। ज्ञान, ऐश्वर्य, बल, वीर्य और तेज से प्रदा संपन्न है। आप्तकाम होने पर भी अपने भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए वह अज ब्रह्म भी जन्म धारण कर भगवान बन जाता है। इससे शंकर ब्रह्म और ईश्वर का संबंध स्पष्ट करते हैं। पारमार्थिक दृष्टि से ईश्वर असत है जीव के समान, परंतु व्यवहारिक धी से ईश्वर सत है। माया की उपाधि से ही ईश्वर का अस्तित्व है। पारमार्थिक दृष्टि है माया असत है, अतः ईश्वर भी असत है। परंतु सांसारिक या व्यवहारिक दृष्टि से शया सत है, अतः मायापति ईश्वर भी सत है। इससे स्पष्ट होता है कि माया ईश्वर की उपाधि है, जैसे अविद्या जीव की उपाधि है। ईश्वर का स्वरूप। क ईश्वर को अद्वैत वेदांत में सृष्टिकर्ता माना गया है। सृष्टि की व्याख्या सृष्टा के बिना नहीं हो सकती। संसार का सृष्टा ईश्वर ही है। श्रुतियों ईश्वर का स्वरूप बतलाते हुए कहा गया है कि जो सभी जीवों को उत्पन्न करता है, पालन करता है तथा संहार करता है, वही ईश्वर है। अतः ईश्वर ही संसार का सृष्ट है। ईश्वर को जगत का सृष्टा मानकर शंकर ने श्रुति वाक्यों की सार्थकता सिद्ध की है। यदि सृष्टि को न माना जाए तो श्रुतियों की सृष्टि संबंधी सिद्धांत की व्याख्या नहीं होगी। क ईश्वर सृष्टि का निमित्त और उपादान कारण दोनों है। किसी भी वस्तु के निर्माण के लिए इन दोनों कारणों को आवश्यकता है। सामान्यतः उपादान निमित्त से भिन्न होता उपादान अचेतन कारण है, परंतु निमित्त कर्ता चेतन कारण है। शंकर के अनुसार जगत का दोनों कारण ईश्वर ही है। ईश्वर के अतिरिक्त किसी स्वतंत्र उपादान को सलाह मानने से ईश्वर का विरोध होगा। उदाहरणार्थ, न्याय वैशेषिक में परमाणुओं को जगत का समवायी उपादान कारण माना गया है।
परमाणुओं के सहयोग से सृष्टि होती है, परंतु परमाणु तो अचेतन है। इनमें संयोग कराने वाला ईश्वर ही है। इससे स्पष्ट होता है कि उपादान परमाणु निमित्त ईश्वर से स्वतंत्र है। इस दोष को दूर करने के लिए हो शकर ईश्वर को जगत का उपादान और निमित्त दोनों कारण मानते हैं। ईश्वर अपनो लोला इच्छा ही सृष्टि करता है। संपूर्ण सृष्टि उसको लोला है, यह माल के अविमलक है। अखियो सृष्टि को ईश्वर की लीला कहा गया है। ईश्वर इस लोला का उच्चादान और विभिन्न कारण दोनों है। सृष्टि को ईश्वर का खेल या कोड़ा माना गया है। वह अपनों कोडा के लिए ही सृष्टि करता है। सृष्टि करना ईश्वर या सहा का स्वभाव है, जैसे सांस लेना मनुष्य का स्वभाव है। अतः सृष्टि ईश्वर का स्वाभाविक कार्य है। ग ईश्वर का विश्व में और विश्वातीत रूप है। अद्वैत वेदांत में ईश्वर को विश्व में और विश्वातीत दोनों माना गया है। बृहदारण्यक उपनिषद पर भाष्य करते हुए शंकराचार्य कहते हैं कि ईश्वर विश्व के भीतर निवास करता है और विश्व पर शासन करता है। वह विश्व का अंतर्यामी सूत्रधार है। अग्नि, अंतरिक्ष, स्वर्ग, सूर्य, चंद्रमा, वायु सभी में ईश्वर अंतर्यामी है। इसी प्रकार श्वे उप ग्यारह बटा सत्रह में बतलाया गया है कि ईश्वर अग्नि, जल, वनस्पति, वृक्ष आदि विश्व के कण कण में व्याप्त है। जिस प्रकार जल में नमक घोल देने पर नमक दिखलाई नहीं पड़ता, परंतु जल के कण कण में नमक व्याप्त रहता है, उसी प्रकार ईश्वर भी कण कण में व्याप्त रहता है। परंतु ईश्वर की सत्ता विश्व में ही समाप्त नहीं हो जाती, वह विश्व के परे अतीन्द्रिय भी है। श्वे उप में कहा गया है कि ईश्वर विश्व के परे स्वर्ग में एकाकी वृक्ष के समान अविचल रूप में स्थित है। घ ईश्वर उपास्य देव है। सर्वव्यापी अंतर्यामी परमात्मा की उपासना मनुष्य का कर्तव्य है। जीव की भक्ति और उपासना से प्रसन्न हो परमात्मा मुक्ति प्रदान करता है। छांदोग्य उप चार दो बटा दो में बतलाया गया है कि वही देव सर्वदा उपास्य है। पुनः कहा गया है मोक्ष या अमरत्व का लाभ केवल उपासना से ही संभव है। उपासना से भक्त उपास्य देव के लोक में पहुंच जाता है और इस लोक में सुख प्राप्त करता है। सायुज्यम गच्छति छा उप दो बीस बटा दो। इस प्रकार उपासना के सामीप्य से मुक्ति का लाभ होता है। अग ईश्वर को पूर्ण माना गया है। जीव और ईश्वर का मुख्य भेद यही है। जीव अपूर्ण, अल्प और ससीम है, परमात्मा पूर्ण, सर्वज्ञ और असीम है। मानव में दोष और दुर्बलताएं हैं, परमात्मा निर्दोष और पूर्ण है। मनुष्य की शक्ति सीमित है, ईश्वर असीम और अनंत है। परमात्मा को पानी और पाद नहीं, फिर भी वह जवंत दूरगामी और ग्रहीता ग्रहण करने वाला है। नेत्र नहीं रहने पर भी वह सबको देखता है, कर्णहीन होने पर भी वह सब कुछ सुनता है, अमनस्क होने पर भी वह सर्वज्ञ है। वह सबका कारण होने से प्रथम पुरुष और महान है। इससे स्पष्ट है कि अद्वैत वेदांत में ईश्वर की सत्ता तथा महत्व को व्यवहारिक दृष्टि से स्वीकार किया गया है।
यदि सृष्टि की सत्ता है तो सृष्टा ईश्वर की भी सत्ता है। अतः संसार की व्याख्या के लिए ईश्वर की आवश्यकता है। आत्मा। अद्वैत वेदांत के अनुसार परम तत्व एक है जिसे ब्रह्म तत्व या आत्म तत्व कहते हैं। अतः ब्रह्म और आत्मा तो एक ही परम तत्व के दो नाम हैं, दोनों में किसी प्रकार का भेद नहीं। यह परम तत्व ही परम सत है। यहाँ एक स्वाभाविक प्रश्न यह उत्पन्न होता है कि परम सत को ब्रह्म या आत्मा कैसे मान लिया जाए। प्रो. रानाडे आदि विद्वानों की मान्यता है कि सत की खोज हम वस्तुगत विधि और आत्मगत विधि से कर सकते हैं। A constructive survey of Upanishadic philosophy पृ। 244 उपनिषद के ऋषियों ने सत की खोज पहले बाह्य जगत में की, पुनः आत्मगत जगत में। आचार्य शंकर के दर्शन में वस्तुगत और आत्मगत दोनों विधियों का प्रयोग है। दोनों में तादात्म्य है। इससे स्पष्ट होता है कि ब्रह्म ही आत्मा है या आत्मा ही ब्रह्म है। आचार्य शंकर सर्वप्रथम वस्तुगत विधि का प्रयोग करते हुए बाह्य वस्तुओं का निरीक्षण कर उनमें सत का निश्चय करते हैं, अर्थात सत को वस्तुगत रूप में खोजना चाहते हैं। इसीलिए वे कहते हैं कि ब्रह्म संसार की उत्पत्ति, स्थिति और विनाश का कारण है। ब्रह्म सूत्र एक एक दशमलव दो। ब्रह्म संपूर्ण अस्तित्व का अंतिम सार है। छांदोग्य छह दशमलव एक दो और सभी शक्तियों की परमशक्ति है, किन तीन दशमलव एक बारह। इस प्रकार बाह्य वस्तुओं को देखकर उनके सारभूत सत का निश्चय करते हैं। यह वस्तुगत विधि है। इस विधि के द्वारा सत का ज्ञान तो हो सकता है, परंतु परोक्ष रूप से। इसके द्वारा सत की अनुभूति या प्रत्यक्ष अनुभव संभव नहीं। सत के अनुभव के लिए प्रत्यक्ष अधिक प्रामाणिक माना जाता है, क्योंकि प्रत्यक्ष परोक्ष साधन से अधिक प्रामाणिक है। इसलिए उपनिषद के ऋषियों ने आत्मगत विधि को अधिक प्रामाणिक माना है। इस आत्मगत विधि को मनोवैज्ञानिक विधि भी कहा जा सकता है। इस आत्मगत विधि में आत्मानुभव की प्रधानता है। आत्मानुभव आत्मज्ञान है, अतः सत आत्मोपलब्धि का विषय है। यहाँ आत्म जगत या आंतरिक जगत ही ज्ञान का विषय है, बाह्य जगत या वस्तु नहीं। आत्म जगत में सत को खोजने का अर्थ शुद्ध आत्मा या की खोज है, जिसका संबंध अज्ञान से अनात्म या इदम से हो गया है। इस प्रकार आत्मा का अनात्म से पृथक्करण आवश्यक है। यही आत्मज्ञान या आत्मबोध है। इस आत्मगत विधि पर विशेष बल देकर आचार्य ने अपने ब्रह्मसूत्र भाष्य उयोधात में अध्यास के अंतर्गत आत्मा को अनात्म से पुनर्तः पृथक बतलाया है। तत्वोपदेश दो में आचार्य ने बतलाया है, तुम शरीर नहीं हो, क्योंकि शरीर दृश्य है, शरीर का रूप होता है, इसकी जाति होती है, यह भौतिक है, इसमें विकार होता है। तुम आत्मा दृष्टा हो, रूप और जाति रहित हो, अभौतिक, निर्विकार और नित्य हो। आचार्य का कहना है कि दृष्टा दृश्य नहीं हो सकता। शरीर तो दृश्य है और आत्मा इसका दृष्टा है। जैसे घट का ज्ञाता घट नहीं हो सकता है, वैसे ही शरीर का ज्ञाता शरीर नहीं हो सकता।
तात्पर्य यह है कि आत्मा ज्ञाता, दृष्टा है। जिस प्रकार स्थूल शरीर नहीं, उसी प्रकार ज्ञानेन्द्रिय भी नहीं। हम अज्ञानवश ज्ञानेन्द्रियों को आत्मा समझ लेते हैं। आचार्य का कहना है कि ज्ञानेन्द्रियां साधन या उपकरण हैं। तुम आत्मा ज्ञानेन्द्रियों के संचालक हो, ज्ञानेन्द्रियां अनेक हैं, तुम आत्मा एक हो। तुम सभी इंद्रियों के स्वामी हो, मैं रूप से सभी में विद्यमान हो। आत्माबोध चौदह। तात्पर्य यह है कि आत्मा ज्ञानेन्द्रियों से है। इसी प्रकार आत्मा मन और प्राण से भी पृथक है। आचार्य कहते हैं, तुम न मन हो न प्राण, क्योंकि ये दोनों अचेतन हैं। हम प्रायः कहते भी हैं कि हमारा मन अन्यत्र चला गया था। प्राण भूख प्यास से प्रभावित होता है, परंतु आत्मा नहीं। अपरोक्षानुभूति बत्तीस। इसी प्रकार तुम आत्मा बुद्धि से भी पृथक हो। बुद्धि जागृत अवस्था में ही सक्रिय रहती है, सुषुप्तावस्था में निष्क्रिय हो जाती है। तुम आत्मा चित रूप हो, सभी अवस्थाओं को सर्वदा देखते हो, साक्षी हो, अर्थात आत्मा सभी अवस्थाओं का साक्षी सदा वर्तमान है। आचार्य शंकर आत्मा को स्वयं सिद्ध मानते हैं, अर्थात इसके लिए किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं। प्रमाण से तो प्रमेय सिद्ध होता है, जो अप्रमेय है उसके लिए प्रमाण का प्रयोजन नहीं। प्रमाण तो प्रकाश है, जो स्वयं प्रकाश है उसे अन्य प्रकाश की आवश्यकता कहाँ। आत्मा के प्रकाश से ही अन्य वस्तुएं प्रकाशित होती हैं। आत्मा को प्रकाशित करने की आवश्यकता ही नहीं। दीपक तो स्वयं प्रकाश है, जो स्वयं आलोक है उसे अन्य आलोक की आवश्यकता नहीं। आत्मा तो शुद्ध चेतना है। शुद्ध चेतना के लिए किसी अन्य प्रमाण आदि की आवश्यकता नहीं। प्रमाण आदि तो प्रकाश है, उनमें प्रकाशित करने की शक्ति तो प्रकाशपुंज आत्मा के कारण ही है। अतः स्वयं प्रकाश को सिद्ध का प्रश्न ही नहीं। आत्मा के स्वयं प्रकाश का अद्वैत वेदांत में एक विशेष अर्थ है। आत्मा स्वयं प्रकाश है का अर्थ है कि आत्मा सभी प्रमाणों का आधार है। तात्पर्य यह है कि आत्मा को माने बिना प्रमाणादि व्यवहार ही संपन्न नहीं हो सकता। अतः प्रमाण का व्यवहार करने से पूर्व हमें शुद्ध चेतन आत्मा को स्वीकार करना ही होगा। यह सर्वाधार चैतन्य है। इसके आधार पर ही अन्य चेतन व्यापार संपन्न होंगे। शुद्ध चैतन्य होने से आत्मा प्रमाता है। प्रमाता को माने बिना प्रमाण की चर्चा नहीं हो सकती। अतः प्रमाता की सत्ता तो प्रमाण व्यवहार की पूर्व मान्यता है। यदि प्रमाता का अस्तित्व प्रमाण से पूर्व है तो उसके लिए किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं। इसी दृष्टि से उपनिषद में कहा गया है, जिससे सब कुछ जाना जाता है उसे किससे जाना जाए। येनेदं सर्व विज्ञानातीतं केन विजानीयात्। उप। इसी दृष्टि से कहा जाता है कि प्रमाणों के आधार के लिए कोई प्रमाण नहीं।
यतो राधि प्रमाणानास्कत तैः प्रसिध्यति। सुरेश्वराचार्य नैष्कर्म्य सिद्धि दो तीन बटा सात तीन। आत्मा स्वयं सिद्ध है, प्रमाण से गम्य नहीं, परंतु आत्मा अगम्य भी नहीं। यह अनुमेय नहीं, परंतु अगम्य भी नहीं। यह अनुभूति गम्य है। विशुद्ध, शांत और एकाग्रचित से आत्मा की प्रत्यक्ष अनुभूति होती है। अतः आत्मा अनुमेय नहीं, अनुभूतिगम्य है। आत्मा तर्क ज्ञान का विषय नहीं, सद्य अनुभूति का विषय है। इस प्रकार आत्मा अप्रमेय होने पर भी अज्ञेय नहीं। आत्मा की सत्ता को स्वीकार किए बिना किसी प्रकार का अनुभव संभव नहीं हो सकता। यदि कोई व्यक्ति आत्मा का निषेध या निराकरण भी करे तो उसे पहले आत्मा की सत्ता स्वीकार करनी होगी। निषेध या निराकरण भी तो भाव का ही संभव है। अतः निराकरण से भी निराकर्ता आत्मा की सत्ता सिद्ध है। यह एव ही निराकर्ता तदेव तस्य स्वरूपम। ब्रह्म सूत्र शांकर भाष्य दो तीन बटा सात, मैं नहीं हूँ कहने से भी मैं की सत्ता तो सिद्ध ही है। यदि मैं नहीं तो किसके अस्तित्व का निषेध होगा? अतः आत्मा स्वयं सिद्ध, स्वयं प्रकाश, सर्वाधार है। प्रश्न यह है कि आत्म तत्व यदि स्वयं सिद्ध है, स्वयं प्रकाश है, तो तर्क या प्रमाण का प्रयोजन क्या? परंतु ऐसी बात नहीं, तर्क निष्प्रयोजन नहीं। तर्क सार्थक है, प्रमाण प्रमेय से ही व्यवहार चलता है। इसी कारण अनुमान और तर्क के परे आत्मा के लिए भी आत्म तत्व की सिद्ध के लिए तर्क और प्रमाण का प्रयोग किया जाता है। स्वयं सिद्ध होने पर भी व्यवहारिक दृष्टि से इसके स्वरूप की व्याख्या के लिए प्रमाण और तर्क सार्थक है। श्रुतियों में आत्मा के शुद्ध चैतन्य स्वरूप को सिद्ध करने के लिए तर्क का प्रयोग किया गया है। उदाहरणार्थ, चेतना की निम्नलिखित अवस्थाएं हैं। क जागृत अवस्था, इसमें चेतना का विषय बाह्य होता है। क स्वप्न, इसमें चेतना का विषय आंतरिक होता है। ग सुषुप्ति, इसमें चेतना का विषय अत्यंत सूक्ष्म है। यह आनंद की अवस्था है। घ तुरीय, यह शुद्ध चेतना की अवस्था है जिसमें कोई भी विषय नहीं होता। अतः सभी अवस्थाओं में चेतना है। चेतना ही आत्मा का स्वरूप है। आत्मा की सुखरूपता, अद्वैत मत में चैतन्य के साथ ही साथ आत्मा को सुख रूप भी माना गया है। साधारणत अनुकूल वेदना का ही नाम सुख है तथा प्रतिकूल वेदना का नाम डैक है। अद्वैत मत में सुख को स्वयं साध्य माना जाता है, साधन नहीं। हम सभी चीजों की कामना सुख के लिए करते हैं, परंतु सुख की कामना किसी अन्य के लिए नहीं करते। अतः सुख स्वयं साध्य है। स्त्री, पुत्र, धन आदि की कामना हम आत्मा के लिए ही करते हैं। दूसरे शब्दों में, आत्मा के कारण ही स्त्री, पुत्र, धन आदि प्रिय हैं। आत्मा का यह स्वयं सुख आनंद रूप है। अतः अद्वैत के अनुसार आत्मा का स्वरूप सच्चित आनंद है। आत्मा और ब्रह्म का तादात्म्य अद्वैत वेदांत के अनुसार परम सत एक अद्वैत रूप है। इसे ही आत्मतत्व या ब्रह्मतत्व कहते हैं। इस परम तत्व की उपलब्धि हमें आत्मगत और वस्तुगत विधि के द्वारा होती है।
दोनों विधि का निष्कर्ष एक ही है, परम सत्य या अनंत की साक्षात अनुभूति शांत में नहीं हो सकती। इसीलिए उपनिषद का निष्कर्ष है कि परम सत ब्रह्म का साक्षात्कार आत्मा की अनंतता में ही हो सकता है। आचार्य शंकर उपनिषदों का अनुगमन करते हैं और कहते हैं कि परम सत एक है, इसे पर ब्रह्म कहते हैं। इस पर ब्रह्म की अनुभूति हमें अपने अंतर्मन या आत्मा में होती है। इसीलिए आचार्य कहते हैं, ब्रह्मवाहम अप्रोक्षानुभूति चौबीस अर्थात मैं ही ब्रह्म हूँ, अयमात्मा ही ब्रह्मैव आत्मबोध इकतीस अर्थात यह आत्मा ब्रह्म ही है। तत्वमसि छांदोग्य छह दशमलव आठ सात अर्थात तुम वही ब्रह्म हो, अर्थात मैं ही साक्षात परमात्मा हूँ, आत्मा च ब्रह्म ब्रह्मसूत्र भाष्य एक। एक दशमलव एक इन महावाक्यों का तात्पर्य ब्रह्मात्मता है। इस ब्रह्मात्म भाव को सर्वात्म भाव कहते हैं। यही ब्रह्म और आत्मा की ब्रह्मात्मता है। यही ब्रह्म और आत्मा का ऐक्य या तादात्म्य अनुभव है। यही परम सत का ज्ञान है जिसका कभी बाद नहीं होता। आत्मा और ब्रह्म तो एक ही परम सत के दो नाम हैं। आत्मा और ब्रह्म में अभेद होने के कारण आत्मा ही ब्रह्म है, ब्रह्म ही आत्मा है। अभेदेनात्मैव ब्रह्म ब्रह्मैवात्मेति छांदोग्य पाँच दशमलव एक एक एक। इसे प्राप्त किया जा सकता है। आचार्य का कहना है कि शास्त्रों में इसके अनेक उदाहरण भी हैं। छांदोग्य पाँच दशमलव एक छह तीन में कहा गया है कि बताए जाने पर वह समझ गया। इसके कुछ साधन भी बतलाए गए हैं, जैसे श्रवण, गुरु से वेदांत का सुनना और स्वाध्याय ब्रह्म सूत्र भाष्य दो दशमलव एक एक चार। जीव, आचार्य शंकर के अनुसार जीव अपने यथार्थ रूप में ब्रह्म है। जीव अज्ञान या अविद्या की सृष्टि है, अतः जीव का कारण अज्ञान ही है। दूसरे शब्दों में जीव ही अज्ञान का आश्रय है। अद्वैत वेदांत में अज्ञान का आश्रय और विषय को लेकर मतभेद है। वाचस्पति मिश्र आदि के अनुसार अज्ञान का आश्रय ही जीव है। सुरेश्वराचार्य आदि के अनुसार अज्ञान का आश्रय और विषय दोनों जीव है। जीव को अज्ञान का आश्रय कहने का तात्पर्य यही है कि जीव के अतिरिक्त अज्ञान कहाँ रहेगा। ईश्वर तो माया का आश्रय है, वह ज्ञान रूप है, अतः वह अज्ञान का आश्रय नहीं हो सकता। यदि जीव ही अज्ञान का आश्रय नहीं हो सकता, क्योंकि जीव पहले तथा अज्ञान बाद में। परंतु अद्वैत वेदांत में जीव का कारण अज्ञान ही माना गया है। वस्तुतः बीज और अंकुर के संबंध के समान अज्ञान और जीव का कार्य कारण भाव सिद्ध करना कठिन है। इसी कारण जीव और अज्ञान का संबंध अनादि माना गया है। अद्वैत मत में अज्ञान को ही जीव का कारण माना गया है। तात्पर्य यह है कि अज्ञान के कारण ही जीव प्रति शरीर का स्वामी मालूम पड़ता है। संसार में शरीर अनेक है, अतः जीव भी अनेक हो जाता है।
शरीर के साथ संबंध होने के कारण शरीर और इंद्रियों द्वारा किए गए कर्मों का कर्ता जीव को माना जाता है। इसी प्रकार सुख, दुख आदि का भोग करने के कारण वह जीव भोक्ता होता है। इंद्रियों के द्वारा सांसारिक विषयों का ज्ञान प्राप्त करने के कारण वह ज्ञाता कहलाता है। ये सभी धर्म जीव में शरीर और संसार से संबद्ध होने के कारण ही उत्पन्न होते हैं। परमार्थतः यह जीव आत्मा है, परंतु व्यवहार में यह कर्ता, भोक्ता, ज्ञाता है। इससे स्पष्ट है कि ईश्वर के समान जीव भी सांसारिक है। दोनों की सत्ता केवल व्यवहारिक दृष्टि से है। पारमार्थिक दृष्टि से न जीव है और न ईश्वर, केवल एक अद्वैत आत्मा या ब्रह्म है। इस दृष्टि से जीव और आत्मा में अभेद है। अज्ञान के कारण ही सांसारिक आत्मा सांसारिक जीव प्रतीत होता है तथा माया के कारण पर निर्गुण ब्रह्म अपर ब्रह्म सगुण ईश्वर प्रतीत होता है। जीव और आत्मा में भेद। जीव और आत्मा में व्यवहारिक दृष्टि से भेद है, परंतु पारमार्थिक दृष्टि से अभेद है। क आत्मा नित्य, निर्वयव, निरुपाधि, अनंत और अनवच्छिन्न है। जीव नित्य, सावयव, सोपाधि, शांत और अवच्छिन्न देश, काल से है। क आत्मा एक है, यही ब्रह्म है, विभू है। जीव, मन, बुद्धि, अहंकार आदि के कारण प्रति शरीर में निवास करता है तथा अनेक है। ग सांसारिक होने के कारण जीव कर्ता, भोक्ता, ज्ञाता है। असांसारिक होने के कारण आत्मा का इन धर्मों से संबंध नहीं। शुभ और अशुभ कर्म करने के कारण ही करता है, सुख दुख का भोग करने के कारण भोगता है। सांसारिक विषयों का ज्ञान प्राप्त करने के कारण यह ज्ञाता है। परंतु आत्मा तो आध्यात्मिक तत्व है जिसका कर्म अकर्म, सुख दुख और भौतिक विषयों से कोई संबंध ही नहीं है। इसे ज्ञाता नहीं वरन शुद्ध ज्ञान चैतन्य ही कहा गया है। चैतन्य मात्र होने से इसमें विषय और विषयी का भेद नहीं। घ जीव आत्मा का आश्रय और विषय है। अज्ञान के कारण ही जीव बंधनग्रस्त है। आत्मा शुद्ध ज्ञान प्रकाश रूप है। यह अज्ञान के परे है, बंधन से सर्वथा मुक्त है। इसे शुद्ध बुद्ध चैतन्य रूप कहा गया है। जीव और आत्मा का उपरोक्त भेद केवल व्यवहारिक है। अज्ञान के कारण संसार में जीव सांसारिक बनकर बंधन जन्य क्लेश को सहता है। ज्ञान का अभ्युदय होते ही संसार का अंधकार दूर हो जाता है, अज्ञान समाप्त हो जाता है, जीव और आत्मा में अभेद हो जाता है। इस प्रकार जीव और आत्मा का भेद तो अज्ञान मूलक है। जीव और ईश्वर, जिस प्रकार जीव यथार्थ में ब्रह्म है उसी प्रकार ईश्वर भी यथार्थ में ब्रह्म है। इस प्रकार पारमार्थिक दृष्टि से दोनों में अभेद है, जीवों ब्रह्मनापरः, परंतु व्यवहारिक दृष्टि से जीव और ईश्वर में भेद है। ईश्वर नित्य शुद्ध और मुक्त है। वह सर्वज्ञ और सर्वशक्ति संपन्न है, परंतु जीव नहीं। ईश्वर सभी जीवों का रक्षक, सर्वांतर्यामी और शुभाशुभ कर्म फल का दाता है। यह समस्त विश्व का कर्ता, धर्ता और संहारक है। जीव कर्ता और भोक्ता है। जीव पाप पुण्य अर्जित करता है और शुभाशुभ फल का भोक्ता है।
व्यवहारिक दृष्टि से दोनों में भेद है। जीव उपासक है और ईश्वर उपास्य। जीव ज्ञाता है तो ईश्वर ज्ञेय है। मायोपाधिक होने के कारण ही ब्रह्म सगुण ईश्वर कहलाता है। ईश्वर और जीव का भेद स्पष्ट करने के लिए वेदांत में बिंब प्रतिबिंब की उपमा दी गई है। चैतन्य एक है, वह माया में प्रतिबिंबित होकर ईश्वर चैतन्य कहलाता है और अंतःकरण में प्रतिबिंबित हो जीव चैतन्य कहलाता है। इस भेद को घट और जलाशय में प्रतिबिंबित सूर्य की किरणों से स्पष्ट किया जाता है। कुछ लोग यह भी कहते हैं कि चैतन्य बिंबाकार ईश्वर कहलाता है और प्रतिबिंबित हो जीव कहलाता है। अविद्या रहित होने से ईश्वर आनंदमय है और संसारी होने से जीव दुखमय है। जीव करता है, ईश्वर कर्माध्यक्ष है। कठोपनिषद में जीव और ईश्वर को संसारी और असंसारी होने के कारण छाया और धूप के समान परस्पर विलक्षण बतलाया गया है। परंतु दोनों शरीर में बुद्धिरूप गुहा के भीतर प्रकृष्ट ब्रह्मस्थान में एक साथ रहते हैं। ऋत पिबंतो सुकृत्स्य लोकय गुहा प्रविष्टो परमे परार्धे। छायात्पो ब्रह्माविदो वदंती पंचाग्नयो ये च त्रिनाचिकेताः क। उप तीन बटा एक दोनों में एक जीव कर्म फल का पान करता है, दूसरा नहीं, कर्माध्यक्ष है, परंतु छत्रन्याय से दोनों के लिए पिबंतो इस द्विवचन का प्रयोग हुआ है, अर्थात अपने किए हुए कर्मफल को भोगते हैं। तात्पर्य यह है कि एक साथ रहते हुए भी जीव और ईश्वर अंधकार और प्रकाश के समान विरुद्ध स्वभाव वाले हैं। मुंडकोपनिषद में ईश्वर और जीव का भेद बतलाते हुए कहा गया है कि ईश्वर और जीव समान आख्यान वाले दो पक्षी एक ही वृक्ष का आश्रय कर रहते हैं। एक भोक्ता है, दूसरा दृष्टा है। तात्पर्य यह है कि स्वादिष्ट मधुर कर्म फल का भोग करता है और दूसरा भोग न करने के कारण केवल देखता है। द्वा सुपर्णा संयुजा सखाया समान वृक्ष परिशिस्वजाते। मु। उप तीन एक बटा एक इस प्रकार जीव और ईश्वर से व्यवहारिक दृष्टि से भेद अवश्य है, परंतु पारमार्थिक दृष्टि से अभेद है। तत्वमसि का अर्थ आत्मा और ब्रह्म की अभिन्नता ही तत्वमसि है। शंकर के अद्वैतवाद के अनुसार आत्मा और ब्रह्म में अभेद संबंध है। तात्पर्य यह है कि दोनों एक अद्वैत रूप हैं। आत्मा ही ब्रह्म है तथा ब्रह्म ही आत्मा है। इन दोनों की अभित्रता को बतलाने वाले श्रुति वाक्य अनेक हैं। ब्रह्मास्मि ब्रह्म उप एक अप्रैल दस अर्थात मैं ही ब्रह्म हूँ। अयमात्मा ब्रह्म ब्रह्म उप दो मई ग्यारह अर्थात यह आत्मा ही ब्रह्म है। तत्वमसि श्वेतकेतो छांदो। उप छह आठ बटा सात अर्थात हे श्वेतकेतु तुम वही हो। ये सभी वाक्य आत्मा या ब्रह्म की अभिन्नता या एकता का प्रतिपादन करते हैं। इन्हें महावाक्य कहा जाता है। प्रश्न यह है कि इन महावाक्यों से अभेद अर्थ कैसे सिद्ध होता है। आपाततः यह अर्थ तो नहीं निकलता। साधारण दृष्टि से तो जीव अल्पज्ञ, अनित्य, शांत है और ब्रह्म सर्वज्ञ, नित्य और अनंत है। जीव कर्ता, भोक्ता, ज्ञाता है और ब्रह्म शुद्ध बुद्ध मुक्त है।
जीव संसार में डैक सुख का अनुभव करता है, ब्रह्म पारमार्थिक है, केवल आनंद रूप है। फिर जीव और ब्रह्म एक जीवो ब्रह्मैव नापरः है, कैसे हो सकता है? साधारण दृष्टि से तो इन श्रुति वाक्यों में विरोध स्पष्ट है। इस विरोध का परिहार कैसे? शब्द के अर्थ का ज्ञान दो प्रकार से होता है, अभिधा और लक्षणा से। शब्द की मुख्य वृत्ति अभिधा कहलाती है, इसे ही शक्ति कहते हैं। इस शक्ति का ज्ञान ही हमें व्याकरण, कोश आदि के द्वारा होता है। उदाहरणार्थ, गो एक शब्द या पद है। इससे गो व्यक्ति नामक पदार्थ का ज्ञान होता है। दूसरे शब्दों में गो अर्थ गो शब्द का अभिधेयार्थ है। संक्षेप में यह शाब्दिक अर्थ है, परंतु सब स्थान पर शब्द का शाब्दिक अर्थ ही ग्रहण नहीं होता। कहीं कहीं शब्द का लाक्षणिक अर्थ ही ग्रहण किया जाता है। उदाहरणार्थ, हम कहते हैं कि वह व्यक्ति बिल्कुल गाय है। यहाँ गाय का अर्थ सीधा है, अर्थात वह व्यक्ति गाय के समान सीधा है। परंतु सीधा होना गो शब्द की मुख्य वृत्ति नहीं, वरन गौण वृत्ति है। अतः लक्षणा शब्द की गौण वृत्ति है। लक्षणा तीन प्रकार की होती है, जहत, अजहत और जहत जहत। जहत, इसका अर्थ त्याग करना है। जिस वाक्य में मुख्य अर्थ का त्याग किया जाता है वह जहत लक्षणा है। उदाहरणार्थ, गंगाया घोष, अर्थात गंगा में गांव है। इस वाक्य में गंगा में अर्थ का त्याग करना पड़ता है और गंगा तट पर अर्थ लेना पड़ेगा। तात्पर्य यह है कि गंगा के किनारे मकान या गांव है। जहत से इसका अर्थ स्पष्ट होता है। गंगा शब्द से नदी अर्थ का त्याग करना पड़ता है और तट ले लिया जाता है। अजहत, इसमें पद का प्राकृत अर्थ नहीं छोड़ा जाता, परंतु वाच्यार्थ में परिवर्तन करना पड़ता है। उदाहरणार्थ, काकेभ्यः दधि रक्षताम, अर्थात कौओं से दही को बचाना। परंतु कहने का तात्पर्य यह नहीं है कि केवल कौओं से दही बचाना तथा बाज आदि पक्षियों को दही खाने देना, वरन सभी दही खाने वाले जंतुओं काक, विडाल, बाज से रक्षा करना है। इस प्रकार कौआ शब्द अपना अर्थ रखते हुए भी लक्षणा में प्रयुक्त होता है। काक शब्द का अर्थ कौआ है, यह परित्याग नहीं हुआ तथा कौआ के समान अन्य दही खाने वाले पशुओं को ले लिया गया। जहत जहत लक्षणा, यह जहत और अजहत दोनों है, अर्थात इसमें कुछ त्याग भी करना है और कुछ नहीं भी त्याग करना है। उदाहरणार्थ, सोए देवदत्त, अर्थात यह वही देवदत्त है। पहले जिस देवदत्त को कहीं दूसरी जगह मैंने देखा था उसे ही यहाँ इस स्थान पर देख रहा हूँ। इस वाक्य में देवदत्त तो एक ही है, परंतु पहले देखा हुआ देवदत्त किसी दूसरे देश तथा काल में था। अब वही देवदत्त इस स्थान पर दिख रहा है। इस वाक्य में हम स्थान और काल को भूल जाते हैं। तत्कालीन और एतत्कालीन इन दोनों में विशेषणों का त्याग करते हैं तथा विशेष्य देवदत्त वाच्यार्थ ज्यों का त्यों रहने देते हैं। अद्वैत वेदांती श्री शंकराचार्य आदि का कहना है कि तत्त्वमसि आदि महावाक्यों का अर्थ जहत जहत लक्षणा से ही स्पष्ट होता है।
इस वाक्य में तत्शब्द ब्रह्म के लिए है और त्वम शब्द जीव के लिए है। अतः इसका अर्थ है अभेद, परंतु ब्रह्म और जीव दोनों एक या अभिन्न कैसे? जीव अल्पज्ञ है, अणु है और शांत है। ब्रह्म सर्वज्ञ है, विभु है और अनंत है। दोनों में व्यवहारिक दृष्टि से भेद है, परंतु पारमार्थिक दृष्टि से दोनों एक हैं, अभिन्न, अद्वैत है। पारमार्थिक दृष्टि से दोनों में शुद्ध चैतन्य है। इस प्रकार तत् ब्रह्म से सर्वज्ञ, विभु आदि विशेषणों का त्याग जहत करते हैं और त्वम जीव के अल्पज्ञ, अणु आदि विशेषणों का त्याग जहत करते हैं तथा दोनों के विशेष्य शुद्ध चैतन्य का त्याग नहीं अजहत करते हैं। इस प्रकार जहत जहत लक्षणा से महावाक्य का अर्थ स्पष्ट हो जाता है। इसका अर्थ है कि जीव और ब्रह्म दोनों अभिन्न हैं, जीवो ब्रह्मैवनप। जीव और ब्रह्म का संबंध समानाधिकरण्य बतलाया गया है, अर्थात दोनों का अधिकरण चैतन्य समान है। जिस प्रकार सोयम देवदत्त में समानाधिकरण्य संबंध है, उसी प्रकार तत्वमसि में भी। जिस प्रकार हम तत्कालीन और एतत्कालीन आदि विशेषणों का त्याग कर केवल विशेष देवदत्त को लेते हैं, उसी प्रकार तत् ब्रह्म और त्वम जीव के सभी विशेषणों का त्याग कर केवल विशेष्य शुद्ध चैतन्य को लेते हैं। मोक्ष सभी आस्तिक दार्शनिक आत्मलाभ को ही परम लाभ मानते हैं। आत्मलाभ आत्मा की अपने रूप में अवस्थिति है। आचार्य शंकर के अनुसार भी आत्मा की अपने रूप में अवस्थिति ही मोक्ष है। स्वात्मन्यवस्थान मोक्ष। तैं उप शांकर भाष्य एक बटा ग्यारह। तात्पर्य यह है कि मुक्त आत्मा अपने स्वरूप में स्थित हो जाता है। आत्मा का निजी स्वरूप नित्य शुद्ध चैतन्य है, परंतु अज्ञान के कारण यह स्वरूप नहीं रह जाता। अज्ञान या अविद्या के कारण ही नित्य आत्मा का अविद्या या शरीर से संबद्ध हो जाता है। अतः पारमार्थिक अशरीरी आत्मा सांसारिक शरीरी प्रतीत होने लगता है। जब आत्मा को अपने यथार्थ स्वरूप का ज्ञान हो जाता है तो संसार और शरीर सदा के लिए समाप्त हो जाते हैं। यही आत्मा की अपने निजी रूप में अवस्थिति है। इस अवस्थिति की प्राप्ति केवल ज्ञान से ही संभव है। ज्ञान के प्रकाश से ही अज्ञान का अंधकार दूर हो सकता है। विद्या से ही अविद्या की निवृत्ति संभव है। इस प्रकार आत्मा की अपने स्वरूप में अवस्थिति और अज्ञान का विनाश दोनों एक ही साथ हैं। इसी कारण अद्वैत वेदांत में मोक्ष की एक और परिभाषा दी जाती है कि अज्ञान की निवृत्ति ही मोक्ष है। आत्मनि अविद्या निवृत्ति है। मु उप शा भा। वस्तुतः अज्ञान ही निवृत्ति और आत्मा की स्वरूप में अवस्थिति दोनों एक ही है। जब अज्ञान का विनाश हो जाता है तो आत्मा अपने को पारमार्थिक, नित्य, कूटस्थ, आकाश के समान सर्वव्यापी, सभी प्रकार की क्रियाओं से रहित, नित्यतृप्त, निर्वयव, धर्माधर्म से शून्य, शुद्ध ज्योति, स्वयं प्रकाश आदि रूप में अनुभव करने लगता है।
यही आत्मा की निजी रूप में अवस्थिति है। आत्मा की यह अवस्थिति अज्ञान की निवृत्ति से ही संभव है। जब तक अज्ञान का आवरण रहेगा, तब तक आत्मा की स्थिति यह नहीं होगी। इसी कारण शंकराचार्य अज्ञान या आत्मज्ञान के विनाश को मोक्ष कहते हैं। मिथ्या ज्ञान निवृत्ति मात्र मोक्ष। शारीरक भाष्य मिथ्या ज्ञान के विनाश से आत्मज्ञान या ब्रह्मज्ञान हो जाता है। यह आत्मज्ञान सर्वात्मभाव है। सर्वब्रह्म है, अतः सर्वात्मभाव ब्रह्मज्ञान है। यही मोक्ष की अवस्था है। यह आत्मा और ब्रह्म की अभिन्नता का ज्ञान है। आत्मज्ञानी या ब्रह्मज्ञानी ब्रह्म हो जाता है। ब्रह्मविद ब्रह्मैव भवति। शारीरक भाष्य अतः ब्रह्मभाव ही मोक्ष है। ब्रह्मैव ही मुक्तावस्था। शारीरक भाष्य यह ब्रह्मभाव ब्रह्मात्मैकत्व ज्ञान है। प्रश्न यह है कि इस सर्वात्म ज्ञान या ब्रह्मभाव का साधन क्या है? शंकर के अनुसार एकमात्र ज्ञान ही उसका साधन है। यह कर्म साध्य नहीं वरन ज्ञान साध्य है। कर्म का फल तो अनित्य होता है, मोक्ष तो नित्य अवस्था है। अतः मोक्ष केवल ज्ञान का कार्य हो सकता है। मोक्ष ज्ञान कार्यमित्युच्यते। उप शा भा तीन जनवरी तेरह यह ज्ञान केवल अज्ञान का विनाश है। अतः ज्ञान की प्राप्ति या अज्ञान के विनाश में अंतर नहीं। मोक्ष का साधन ज्ञान अद्वैत वेदांत में आत्मज्ञान अर्थात आत्मा के सच्चिदानंद स्वरूप का लाभ ही मोक्ष माना गया है। इसका कारण ज्ञान है, अर्थात मोक्ष ज्ञान साध्य है। ज्ञान अज्ञान निवृत्ति है। अज्ञान या अविद्या के कारण ही आत्मा में अनात्मा का अध्यास होता है तथा आत्मा में देह की, कर्ता, भोक्ता आदि व्यवहार होता है। अज्ञान के कारण ही मैं शरीर हूँ, यह मेरे प्राण हैं, मैं सुखी हूँ, मैं देहकी हूँ, मैं संसारी हूँ इत्यादि प्रत्ययों का अनुभव होता है। अविद्यारूप ग्रंथि के नष्ट होने पर सभी कामनाएं नष्ट हो जाती है और मर्त्य मरण धर्मा जीव अमर हो जाता है। तात्पर्य यह है कि आत्मा सभी उपाधि के निवृत्त होने पर आकाश के समान अनंत, अक्षय, अज, अमर, अमृत, अभय, अपूर्व, अनन्य, अबाह्य, अद्वय और शांत ब्रह्म में एकरूप हो जाता है। जैसे घटादि के निवृत्त होने पर घटाकाशादि महाकाश में और जलादि के आधार के हट जाने पर सूर्य का प्रतिबिंब सूर्य में मिल जाता है। इस प्रकार ब्रह्मात्म भाव की प्राप्ति ही मोक्ष का स्वरूप बतलाया गया है। मोक्ष का फल है बंधन विनाश। मोक्ष स्वरूप का वर्णन करते हुए कहा गया है कि जिस प्रकार निरंतर बहती हुई नदियां अपने नाम रूप को त्याग कर समुद्र में अस्त हो जाती हैं, उसी प्रकार विद्वान नाम रूप से मुक्त हो परात्पर दिव्य पुरुष को प्राप्त हो जाता है। यथा नद्यः स्यन्दमानाः समुद्रेस्तं गच्छन्ति नामरूपे विहाय तथा विद्वत्राम रूपादिमुक्तः परात्पर पुरुषमपैति दिव्यमु। उप तीन दो बटा आठ चार आचार्य शंकर के अनुसार यद्यपि आत्मा सच्चिदानंद अद्वितीय ब्रह्मस्वरूप ही है, तथापि अविद्या के कारण मैं अज्ञानी हूँ, इस प्रकार का अनुभव जीव को होता है। अज्ञानवश ही जीव मनुष्य, तिर्यक एवं देवता आदि विभिन्न योनियों में भटकता है।
ज्ञान प्रभाव से जीव को आत्म साक्षात्कार होता है तथा अज्ञान और उसके कार्य की निवृत्ति होती जाने से जीव शोक रहित हो जाता है। अतः मोक्ष अज्ञान निवृत्ति रूप है तथा ज्ञान के अधीन है। शंकर के अनुसार अविद्या कल्पित भेद का निराकरण ही आत्मज्ञान का फल है। तात्पर्य यह है कि मोक्ष अज्ञान की निवृत्ति मात्र आत्मज्ञान का फल है। अविद्या की निवृत्ति विद्या से ही संभव है, जैसे प्रकाश से अंधकार का विनाश होता है। विद्या केवल ब्रह्मात्मिकत्व बुद्धि है। मैं, मेरा आदि अविद्या है। विद्या या ज्ञान का एकमात्र कार्य है अविद्या या अज्ञान का विनाश। अतः स्पष्ट है मोक्ष का साधन ज्ञान के अतिरिक्त अन्य कुछ भी नहीं हो सकता। शंकर का कहना है कि मैं, मेरा शरीर, मेरा धन, मैं सुखी, मैं दुखी इत्यादि बुद्धि से विपरीत ब्रह्मात्मकत्व बुद्धि के उत्पन्न होने से मैं ही ब्रह्म असंसारी हूँ, इस प्रकार की बुद्धि उत्पन्न होती है तथा अविद्या ग्रंथि के विनष्ट होने से उसके कारण का समूल विनाश हो जाता है। ज्ञान और कर्म। ज्ञान और कर्म दोनों मोक्ष के साधन बतलाए गए हैं। शंकराचार्य मोक्ष को ज्ञान साध्य मानते हैं, कर्म साध्य नहीं। शंकर के अनुसार कर्म अनित्य फल का साधक है, अतः इससे नित्य मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो सकती। शंकर के अनुसार उपनिषद, गीता आदि ग्रंथ ज्ञान मार्ग का ही प्रतिपादन करते हैं। कर्म और ज्ञान में एकांतिक विरोध वैसा ही है जैसे पर्वत और राइट सरसों में। पूरब और पश्चिम जाने वाले मनुष्यों के मार्ग भिन्न भिन्न हैं, अतः कर्मनिष्ठा भिन्न है। उदाहरणार्थ कहा गया है कि जीव कर्म से बंधन में है और ज्ञान से मुक्त हो जाता है, इसलिए पारदर्शी मुनिजन कर्म नहीं करते। इसी प्रकार केवल त्रयी धर्म वैदिक कर्म में लगे रहने वाले सकाम पुरुष आवागमन को प्राप्त होते हैं। अतः अज्ञान का पूर्णतया क्षय होने पर ज्ञान से ही मोक्ष प्राप्त होता है। व्रत, दान, तप, यज्ञ, सत्य, तीर्थ, आश्रम और कर्मयोग ये सभी स्वर्ग के हेतु हैं, परंतु अशुभ या अकल्याणकर और अनित्य हैं। ज्ञान नित्य शांतिकारक और परमार्थ रूप है। मनुष्य यज्ञों के द्वारा देवत्व प्राप्त करता है, तपस्या से ब्रह्मलोक को पाता है, दान से तरह तरह के भोग को प्राप्त करता है और ज्ञान से मोक्ष पद पाता है। धर्म की रस्सी से पुरुष ऊपर की ओर जाता है और पापरज्जु से अधोगति को प्राप्त होता है, परंतु जो इन दोनों को ज्ञानरूप खग से काट देता है वह देहाभिमान से रहित होकर शांति प्राप्त करता है। ज्ञान और कर्म को विद्या अविद्या रूप से कहा गया है। तात्पर्य यह है कि कर्म अविद्याजन्य है, केवल अज्ञानी ही कर्म करते हैं, ज्ञानी के लिए कर्म का विधान नहीं। ज्ञान और कर्म संबंधी विवाद को अग्रलिखित पांच भागों में विभक्त किया जा सकता है।
एक, मोक्ष की प्राप्ति केवल कर्म से ही होती है। दो, अथवा ज्ञान की अपेक्षा युक्त कर्म से। तीन, अथवा ज्ञान और कर्म दोनों से। चार, अथवा कर्म की अपेक्षा रखने वाले ज्ञान से। पाँच, अथवा केवल ज्ञान से ही मोक्ष प्राप्त होता है। प्रथम विकल्प के अनुसार केवल कर्म से मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है। विद्वान यज्ञ करता है, विद्वान यज्ञ कराता है, विद्वान यजते, विद्वान याजयति इत्यादि वाक्यों से स्पष्ट है कि विद्वान का ही कर्म में अधिकार है। यह भी कहा गया है कि जानकर कर्मानुष्ठान न करे ज्ञात्वा चानुष्ठान। इससे सिद्ध है कि कर्म विद्वान के लिए ही है। कुछ लोग यह भी कहते हैं कि संपूर्ण वेद कर्म के ही लिए हैं। यदि कर्म से परम श्रेय की प्राप्ति न हुई तो वेद ही व्यर्थ हो जाएगा। शंकर इसका उत्तर देते हुए कहते हैं कि मोक्ष नित्य है। जो वस्तु कर्म का कार्य है, उसकी अनित्यता लोक में प्रसिद्ध है। इससे सिद्ध है कि मोक्ष कर्मजन्य नहीं। यदि मोक्ष को कर्मजन्य माने तो श्रुति से भी विरोध होगा, क्योंकि छांदोग्य उपनिषद आठ छह बटा एक में कहा गया है कि जिस प्रकार यह कर्मोपार्जित लोक क्षीण होता है, उसी प्रकार पुण्यार्जित परलोक भी क्षीण हो जाता है। दूसरा विकल्प है, ज्ञान की अपेक्षा रखने वाले कर्म से मोक्ष उत्पन्न होता है। तीसरे विकल्प के अनुसार ज्ञान और कर्म दोनों से, चौथे विकल्प के अनुसार कर्म की अपेक्षा रखने वाले ज्ञान से। इस प्रकार दूसरे, तीसरे और चौथे विकल्पों का सारांश है ज्ञान कर्म समुच्चय। आचार्य शंकर का कहना है कि कर्म और ज्ञान दोनों के फल भिन्न भिन्न हैं। कर्म के चार फल हैं उत्पाद्य, विकार्य, संस्कार्य और आप्य। कर्म के फल की उत्पत्ति होती है, अतः यह उत्पाद्य है। परंतु मोक्ष तो आत्मा का स्वरूप ही है, इसकी उत्पत्ति नहीं होती, अतः यह अनुत्पाद्य है। कर्म फल की प्राप्ति होती है, अतः यह प्राप्य है। आत्मा का यथार्थ स्वरूप ही मोक्ष है, इसमें कुछ प्राप्त नहीं होता, अतः यह अप्राप्य है। कर्म फल तो विकार है, विकार तो अनित्य होता है। आत्मज्ञान मोक्ष तो नित्य है, अतः यह अविकार्य है। कर्म फल में किसी नए गुण का उत्पादन होता है, इसलिए कर्म फल संस्कार्य है। परंतु मोक्ष तो आत्मा की निजी रूप में अवस्थिति है, इसमें किसी नूतन गुण की उत्पत्ति नहीं होती, अतः मोक्ष संस्कार्य है। आत्मा अनुत्पाद्य, अविकार्य, असंस्कार्य और अप्राप्य होने से कर्मजन्य नहीं। कर्म और ज्ञान दोनों में भेद है। ज्ञान ज्ञापक होता है, कारक नहीं। ज्ञान का कारकत्व केवल अज्ञान निवृत्ति तक ही सीमित है। विद्या का कार्य अविद्या निवृत्ति मात्र है। शाश्वत, शांतिदायक ब्रह्म ज्ञान किसी कर्म की अपेक्षा नहीं रखता। कर्म वैदिक या लौकिक, सुकृत, विकृत या अकृत हो सकता है। विधि और निषेध, व्याकरण और निराकरण, नियम और अपवाद आदि बुद्धितंत्र तथा कर्म सापेक्ष है, किंतु ज्ञान केवल ज्ञापक होने के कारण वस्तुतंत्र होता है, कर्म सापेक्ष नहीं। ब्रह्मात्मिकत्व दर्शन के साथ कर्मों का संपादन स्वप्न में भी नहीं किया जा सकता।
यद्यपि ज्ञान मात्र में सभी आश्रय वालों का अधिकार है, तथापि ब्रह्मविद्या संन्यास होने पर ही मोक्ष का साधन होती है, कर्म सहित नहीं। कर्म और ज्ञान दोनों भिन्न हैं, अतः दोनों के समुच्चय का प्रसंग भी ठीक नहीं। तम और प्रकाश का समुच्चय कथमपि संभव नहीं। जीवन मुक्ति, शंकर के अनुसार मोक्ष अज्ञान की निवृत्ति मात्र है। अज्ञान का नाश केवल ज्ञान से ही होता है, जैसे प्रकाश से अंधकार का। अज्ञान के निवृत्त होते ही मोक्ष यहीं और अभी हो जाता है। मोक्ष प्राप्त व्यक्ति का शरीर प्रारब्ध कर्मानुसार विद्यमान रहता है, परंतु वह व्यक्ति संसार के प्रपंचों से दूर रहता है। मोह उसे सताता नहीं, शोक उसे अभिभूत नहीं करता, सांसारिक विषय के लिए उसे तृष्णा नहीं होती। यह जीवितावस्था में ही मुक्ति है। वह व्यक्ति जीवन मुक्त कहलाता है। प्रारब्ध कर्मों के समाप्त होते ही उसका शरीर छूट जाता है। यह विदेह मुक्ति की अवस्था है। शंकर जीवन मुक्ति का प्रतिपादन करते हुए कहते हैं कि ज्ञानी जीवितावस्था में मुक्ति प्राप्त कर लेता है। सर्प के उतारे हुए केंचुल के समान जीवमुक्त का शरीर पड़ा रहता है। जीवन मुक्त शरीर में स्थित यह आत्मा शरीर, अमृत प्राण और ब्रह्म स्वयं प्रकाश समझता है। वस्तुतः वह नेत्रविहीन भी सनेत्र के समान, श्रोत्रहीन भी सुश्रोत के समान, वाणी रहित भी वाणी सहित सा, मन रहित भी मन रहित। उपरोक्त विवरण से स्पष्ट है कि मोक्ष आत्मज्ञान है। आत्मज्ञान अनात्मज्ञान अविद्या की निवृत्ति है। अतः मोक्ष ज्ञान साध्य है। परंतु एक स्वाभाविक प्रश्न उठता है कि कर्म की उपयोगिता क्या है। यदि ज्ञान ही मोक्ष का साधन है तो सभी लौकिक और वैदिक कर्म व्यर्थ है। शंकर ज्ञान और कर्म में अंधकार और प्रकाश के समान नितांत भेद मानते हैं। प्रकाश के सामने अंधकार का कोई महत्व नहीं। ज्ञान होने पर कर्म संपादन व्यर्थ है, आत्मज्ञानी के लिए कर्म निष्प्रयोजन है। परंतु यह पारमार्थिक दृष्टि है। व्यवहारिक दृष्टि से कर्म का प्रयोजन है। कर्म से ही चित्त शुद्धि होती है और विशुद्ध चित्त में ही शुद्ध बुद्ध मुक्त आत्मज्ञान संभव है। अतः कर्म विशुद्धि का मार्ग है। केवल काम्य कर्मों को छोड़कर अन्य सभी वैदिक कर्म ज्ञान में सहायक है। परंतु ज्ञान के पूर्व ही कर्म का महत्व है। आत्मज्ञान तो अंतिम सोपान है। आत्मज्ञानी के लिए कर्म का प्रयोजन नहीं। ज्ञान की अग्नि तो सभी कर्मों को भस्म कर डालती है। अतः कर्म का प्रयोजन तो व्यवहारिक है, ज्ञान के उदय होने के पूर्व है। ज्ञानोदय के पश्चात तो कर्म का अंधकार सर्वदा और सर्वथा समाप्त हो जाता है। परंतु ज्ञानोदय के लिए साधक को निम्नलिखित साधन चतुष्टय की आवश्यकता है। इन चार साधनों से साधक मोक्ष का अधिकारी बनता है। इन साधनों से आत्मा और ब्रह्म का द्वैत भाव नष्ट होता है। क नित्यानित्य वस्तु विवेक, साधक को नित्य आत्मा और अनित्य अनात्म का भेद ज्ञान होना चाहिए। यह भेद ज्ञान ही विवेक है। क इहमूत्रार्थ भोग विराग, इह लौकिक और अमूत्र पारलौकिक सभी प्रकार के भोग से वैराग्य आवश्यक है।
जिस प्रकार धरती का सुख त्याज्य है, वैसे ही स्वर्ग का भी। यह वासना का पूर्ण अभाव है। ग शमदमादि साधन संपत, साधक को शम, मन का संयम, दम, इंद्रियों का संयम, श्रद्धा, शास्त्र में निष्ठा, समाधान, चित्त को ज्ञान के साधन में लगाना, उपरति, विक्षेपकारी कार्यों से अलग होना और तितिक्षा, शीत और उष्ण को सहन करने का सामर्थ्य, इन छह साधनों से संपन्न होना चाहिए। घ मुमुक्षुत्व, साधक को मोक्ष प्राप्त करने के लिए कृत संकल्प होना चाहिए। इन चार साधनों के पश्चात साधक को श्रवण, मनन और निदिध्यासन से ही मोक्ष का लाभ करना चाहिए। श्रवण, गुरु से उपदेश को सुनना ही श्रवण है। साधक गुरु से तत्वमसि, ब्रह्मास्मि आदि उपदेशों को सुनता है। मनन, गुरु से सुने हुए उपदेश का एकाग्रचित से विचार ही मनन है। साधक तत्वमसि आदि महावाक्यों पर शांत चित्त से विचार करता है। निदिध्यासन, यह ध्यान की अवस्था है। साधक महावाक्यों पर विचार, आत्मा और ब्रह्म की एकता का ध्यान करता है। इस ध्यान के पश्चात वह अनुभव करने लगता है कि जीव और ब्रह्म में अभिन्नता है। आह ब्रह्मास्मि। आत्मा और ब्रह्म की अभिन्नता का अनुभव करते हुए वह परम शक्ति और परम आनंद का अनुभव करने लगता है कि सारे संदेह दूर हो जाते हैं, हृदय की ग्रंथि टूट जाती है तथा सभी कर्म क्षीण हो जाते। आत्मज्ञानी शोक सागर को पार कर जाता है। आत्मा और परमात्मा में अभेद देखने वाले को शोक और मोह नहीं होता। यही अमरत्व का मार्ग ज्ञान है, अन्य कोई मार्ग नहीं। ज्ञान मीमांसा। अद्वैत वेदांत की ज्ञान मीमांसा को ठीक से समझने के लिए जीव, साक्षी आदि प्रत्ययों का समझना आवश्यक था, इसलिए पहले उनका वर्णन किया गया। चूँकि आत्मा या ब्रह्म प्रमाणों का विषय नहीं है, इसलिए भी उनके वर्णन से पहले प्रमाणों का परिचय आवश्यक नहीं था। अध्यास भाष्य के एक स्थल में शंकर ने कहा है कि प्रत्यक्ष आदि प्रमाण और समस्त शास्त्र विद्या वाले जीव में आश्रित हैं। तात्पर्य यह है कि अंतिम विश्लेषण में प्रमाणों का क्षेत्र अविद्यात्मक जगत है। यहाँ यह बात देखने की है कि शंकराचार्य शास्त्रों को अविद्यामूलक जगत के अंदर रखते हैं। उनका अंतिम सुचिंतित मत यह है कि शास्त्र तथा दूसरे प्रमाणों को उपयोगिता इससे है कि वे अविद्या का निराकरण करें। वे भावात्मक रूप में आत्मा का ज्ञान नहीं करा सकते। कोई भी प्रमाण यह आत्मा है इदंतया इस तरह आत्मा का संकेत नहीं कर सकता। वस्तुतः आत्मज्ञान का अर्थ आत्मा का स्वरूप लाभ है जो अविद्यात्मक अध्यास के हटने से स्वतः संपन्न हो जाता है। यो आत्मा अप्रमेय, प्रमाणों का अविषय, उसकी पहुंच परे है।
साक्षी ज्ञान और वृत्ति ज्ञान अद्वैत वेदांत की ज्ञान मीमांसा इन दो ज्ञानों के अंतर पर आधारित है। मुख्य अर्थ में ज्ञान का तात्पर्य है साक्षी चैतन्य, अर्थात आत्मा का निजी रूप। अद्वैत की आत्मा चैतन्य या ज्ञान स्वरूप है। किंतु यदि ज्ञान को इस अर्थ में लिया जाए तो ज्ञान उत्पन्न हुआ, ज्ञान सीखा, ये व्यंजनाएँ अर्थहीन हो जाएँगी, क्योंकि आत्म चैतन्य नित्य, अपरिवर्तनीय तत्व है, वह न उत्पन्न होता है, न नष्ट या तिरोहित। प्रत्यक्ष, अनुमान आदि प्रमाणों से जो ज्ञान उत्पन्न होता है वह वृत्ति ज्ञान है। अद्वैत वेदांती छह प्रमाण मानते हैं, अर्थात प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान, शब्द, अर्थापत्ति और अनुपलब्धि। ये सारे प्रमाण वृत्ति ज्ञान को उत्पन्न करते हैं। साक्षी ज्ञान सुषुप्ति में भी बना रहता, वह नित्य, अखंड और निर्विकार है। वृत्ति ज्ञान ज्ञाता और ज्ञेय के संबंध से उत्पन्न होता है। तीन प्रकार का चैतन्य, वेदांत परिभाषा के अनुसार चैतन्य तीन प्रकार का होता है, अर्थात प्रमात्र चैतन्य, प्रमाण चैतन्य और विषय चैतन्य। अंतःकरण की उपाधि से अवच्छिन्न चैतन्य प्रमात्र चैतन्य है, अंतःकरण को वृत्ति से अवच्छिन्न चैतन्य प्रमाण चैतन्य है और ज्ञान के विषय से अवच्छिन्न चैतन्य, अर्थात वह चैतन्य जिसमें विषय का अभ्यास हो रहा है, विषय चैतन्य है। भारतीय दार्शनिकों की यह सामान्य धारणा है कि बाह्य विषय के ज्ञान की स्थिति में अंतःकरण की वृत्ति बाहर जाकर दृश्य वस्तु से संपर्क करती है। यहाँ वृत्ति शब्द का अर्थ है अंतःकरण का विकार विशेष। उदाहरण के लिए, चाक्षुष प्रत्यक्ष में तेजस अंतःकरण आंख के माध्यम से निकलकर घटादि ज्ञान के विषय तक पहुंचता है और उसका आकार धारण कर लेता है। इस प्रकार विषय के आकार के रूप में परिणत हुआ अंतःकरण वृत्ति कहलाता है। यह वृत्ति इंद्रियों और विषय के सन्निकर्ष की अपेक्षा करतो है। इस अंतःकरण की वृत्ति को उपचारवश ज्ञान कहते हैं, वृत्ति ज्ञानत्वोपचारात विवरणे। अंतःकरण के वृत्ति ज्ञान के अतिरिक्त भी परिणाम होते हैं, सुख डैख आदि ऐसे ही परिणाम हैं। सुख डैख का ज्ञान भी वृत्तियों द्वारा होता है, परंतु उनके ज्ञान में वृत्ति को बाहर नहीं जाना पड़ता। सुख डैख का ज्ञान भी प्रत्यक्ष ज्ञान है, इसलिए इंद्रिय अर्थ सन्निकर्ष प्रत्यक्ष के लिए आवश्यक नहीं माना गया। न्याय के मत में प्रत्यक्ष ज्ञान इंद्रिय जन्य होता है, उस दर्शन में मन को इंद्रिय माना जाता है। अद्वैत मत में मन, बुद्धि आदि अंतःकरण के ही नाम है जो उसके विभिन्न कार्यों को प्रकट करते हैं। अंतःकरण इंद्रिय नहीं है। यदि इंद्रियजन्य ज्ञान प्रत्यक्ष हो और मन को इंद्रिय माना जाए तो अनुमिति ज्ञान भी प्रत्यक्ष हो जाएगा। वृत्ति का विषयाकार हो जाना ही प्रत्यक्ष हेतु है। वेदांत का निश्चित सिद्धांत है कि ज्ञान निविषयक नहीं होता, मिथ्या ज्ञान का भी विषय होता है। प्रत्यक्ष या अपरोक्ष ज्ञान में ज्ञेय वस्तु की सत्ता अवश्य होती है, यद्यपि यह आवश्यक नहीं है कि ज्ञेय वस्तु का इंद्रियों से ही ग्रहण हो। जीव का अपना स्वयं प्रत्यक्ष होता है, परंतु इसी कारण अप्रत्यय को इंद्रियों का विषय नहीं कह सकते।
स्वप्न दशा में केवल सूक्ष्म शरीर सक्रिय होता है और स्थूल शरीर से संयोग छूट जाता है। आप पूछ सकते हैं कि क्या स्वप्न प्रत्यक्ष में भी ज्ञेय वस्तुओं की सत्ता होती है? आपको सुनकर आश्चर्य होगा कि वेदांत का उत्तर स्वीकारात्मक है। सुषुप्ति दशा में सूक्ष्म शरीर का भी साथ छूट जाता है और कारण शरीर मात्र रह जाता है। कारण शरीर से अभिप्राय साक्षी को अज्ञानोपाधि से है। सुषुप्ति दशा में सूक्ष्म शरीर या लिंग शरीर अविद्या में लय हो जाता है। साक्षी चैतन्य का सूक्ष्म शरीर से संबंध होना ही जीव की सत्ता का हेतु है। सुषुप्ति अवस्था में वस्तुतः जीव की, जो कर्ता और भोक्ता है, सत्ता नहीं रहती। उपनिषद में लिखा है कि मप प्राणों प्रतिदिन सत ब्रह्म से संपन्न होते हैं पर इसे जानते नहीं। सुषुप्ति में मनुष्य को, बल्कि हर प्राणी को, ब्रह्मरूपता प्राप्त हो जाती है। समाधि सुषुप्ति मुक्तिषु ब्रह्मरूपता। अंतःकरण के निष्क्रिय हो जाने के कारण सुषुप्ति में किसी प्रकार का ज्ञान नहीं होता। प्रमा की परिभाषा। प्रमा का शाब्दिक अर्थ है प्रमाणों से उत्पन्न अर्थात सही ज्ञान। अद्वैत वेदांत में एक प्रकार से ब्रह्म का ज्ञान ही प्रमा है, किंतु दूसरी दृष्टि से व्यवहारिक सत्य में भी प्रमा और अप्रमा का भेद किया जाता है। प्रमा के कारण या असाधारण कारण को प्रमाण कहते हैं। यहाँ प्रमाण की परिभाषा प्रमा से संबद्ध कर दी गई है। प्रमा किसे कहते हैं? मीमांसकों की भांति अद्वैत वेदांती भी स्मृति ज्ञान को प्रमा नहीं मानते, इसलिए प्रमा स्मृति से भिन्न है। प्रमा की परिभाषा यह है, अनधिगत, अज्ञात, पहले से न जाने हुए अबाधित अर्थ विषयक ज्ञान प्रमा है। जिस ज्ञान का विषय दूसरे ज्ञान से बाधित हो जाता है वह ज्ञान प्रमा नहीं है, वह अप्रमा है। उदाहरण के लिए, रज्जु में सर्प का ज्ञान बाद के रज्जु ज्ञान से बाधित हो जाता है, इसलिए रज्जु में सर्प का ज्ञान अप्रमा है। दूसरे शब्दों में यह भी कहा जा सकता है कि सर्प ज्ञान का विषय बाद में रज्जु ज्ञान होने पर बाधित हो जाता है। जो बाद के ज्ञान से बाधित होता है वह तात्विक या मिथ्या है। शंकराचार्य कहते हैं, सत्यमिति यद्रूपेण यन्निश्चित तद्रूप न व्यभिचरति तत्सत्यम, यद्रूपेण यन्निश्चित तद्रूपं व्यभिचरदनृतमित्युच्यते। अतो ते शून्य उ शून्य भा शून्य दो। एकरूपेण ह्यवस्थितोऽर्थः परमार्थः लोके तद्विषये ज्ञान सम्यक् ज्ञानमित्युच्यते यथाग्निरुष्णेति माइनस शून्य सु शून्य भा शून्य दो जनवरी ग्यारह। अर्थात जिस पदार्थ का जिस रूप से निश्चय किया गया है उससे व्यभिचरित न होने के कारण वह सत्य कहलाता है। जिसका जो रूप निश्चित है, यदि वह रूप बदलता है तो वह अनृत हो जाता है। अतः विकार अनृत होता है। सत्य उस पदार्थ को कहते हैं जो अपने निश्चित रूप को व्यभिचरित नहीं करता। जो अपने निश्चित रूप को व्यभिचरित करता है, अर्थात उसका परित्याग करके दूसरा रूप धारण कर लेता है, उसे अनृत कहते हैं। इसलिए विकार को विकृत होने वाली वस्तु को अनृत कहते हैं।
जो वस्तु एक रूप में अवस्थित रहती है उसे परमार्थ सत्य या तात्विक पदार्थ कहते हैं। ऐसे पदार्थ का ज्ञान ही सम्यक ज्ञान है। ऐसा लोक में समझा जाता है, जैसे इस तथ्य का ज्ञान की अग्नि उष्ण है। अद्वैत मत में ब्रह्म या आत्मा ही पदार्थ है जो सदैव एकरूप रहता है। वही तात्विक है और उसका ज्ञान ही सम्यक ज्ञान है। अद्वैत के अनुसार ब्रह्म कूटस्थ नित्य विकारी या परिणामी नहीं है। जिसमें विकार या परिणाम होता है, जैसे सांख्य की प्रकृति में, वह वास्तविक अर्थ में नित्य नहीं है। वह पारमार्थिक सत्य या परमार्थ रूप में तात्विक भी नहीं। इस प्रकार अद्वैत वेदांत के अनुसार तत्व पदार्थ नित्य, अपरिणामी और विकारहीन है, उसका ज्ञान ही वास्तविक अर्थ में प्रमा है। है, वह विकारी पदार्थ वास्तव में तात्विक नहीं होता। भ्रांत ज्ञान का विषय रज्जु सर्प बाद के ज्ञान से बाधित हो जाता है, इसलिए रज्जु सर्प को मिथ्या कहते हैं। प्रमाणों का वर्णन। प्रत्यक्ष प्रमाण। प्रत्यक्ष प्रमाण में ज्ञान के विषय का साक्षात्कार होता है। इस साक्षात्कारिता का क्या अर्थ है? ऊपर हम बतला चुके हैं कि अद्वैत वेदांती प्रमात्र नैतन्य और विषय चैतन्य में भेद करते हैं। अंतःकरण की वृत्ति इंद्रिय विशेष के रास्ते से चलकर विषय प्रत्यक्ष के विषय से संपर्क करती है। यह वृत्ति सत्व प्रधान होती है और विषय का आवरण करने वाले अज्ञान को हटा देती है। वृत्ति की मध्यस्थता से विषयावच्छिन्न चैतन्य या विषय चैतन्य और प्रमात्र चैतन्य में तादात्म्य स्थापित हो जाता है। इसके फलस्वरूप विषय की सत्ता प्रमात्र चैतन्य से अलग नहीं रह जाती और उस विषय का प्रत्यक्ष होता है। इस प्रकार घट आदि विषय का प्रत्यक्ष होने का अर्थ है उसका प्रमाता से अभिन्न बन जाना। इस अभिन्नता का अर्थ यह नहीं समझना चाहिए कि विषय और प्रमाता एक हो जाते हैं। इसका मतलब सिर्फ यह है कि विषय की सत्ता प्रमाता की सत्ता से अलग नहीं रह जाती। सारांश अर्थ यह है कि विषय की प्रत्यक्षता का अर्थ है उस विषय का घट का अपने आकार वाली वृत्ति की उपाधि वाले प्रमात्र चैतन्य की सत्ता से पृथक सत्ता वाला न रह जाना। यहाँ एक बात और कह देनी चाहिए कि प्रत्यक्ष के लिए विषय में खास तरह की योग्यता भी अपेक्षित है। योग्यता न होने के कारण धर्म, अधर्म आदि का प्रत्यक्ष नहीं होता, जबकि सुख दुख का प्रत्यक्ष होता है। दे शून्य वेदांत परिभाषा। अंतःकरण और उसके धर्म केवल साक्षी के विषय हैं। उनके प्रत्यक्ष में किसी इंद्रिय की जरूरत नहीं पड़ती। स्वयं अंतःकरण, जिसका व्यापार विशेष के कारण मन भी एक नाम है, इंद्रिय नहीं है। किसी इंद्रिय अथवा अनुमान आदि प्रमाण के व्यापार के बिना साक्षी का विषय होना ही केवल साक्षी द्वारा वेद्य या ज्ञेय होना है। अह के आकार वाली अंतःकरण की वृत्ति भी होती है। इस वृत्ति के द्वारा साक्षी अहंकारास्पद जीव का प्रत्यक्ष करता है।
प्रत्यक्ष दो प्रकार का होता है, सविकल्पिक और निर्विकल्पिक। सविकल्पक ज्ञान वैशिष्ट्य का अवगाहन करने वाला ज्ञान होता है। वैशिष्ट्य का अर्थ है संबंधमूलक विशेषता। घट के सविकल्पक ज्ञान का अर्थ है घट को उसके अनुयोगी अथवा प्रतियोगी से संबद्ध करके जानना। घट का प्रतियोगी घटाभाव है, घट अपने अभाव का अनुयोगी है। इस प्रकार सविकल्पक ज्ञान संबंध मूलक होता है। संबंध या संसर्ग की अवगति से शून्य ज्ञान, अर्थात वस्तु के स्वरूप मात्र का ज्ञान, निर्विकल्पक ज्ञान है। अद्वैत वेदांती मानते हैं कि वाक्य या शब्द से भी प्रत्यक्ष ज्ञान उत्पन्न होता है। कहा जा चुका है कि विषय की प्रत्यक्षता का अर्थ विषय चैतन्य की प्रमात्र चैतन्य अथवा प्रमाण चैतन्य से अभिन्नता है। यह वही देवदत्त है, यह वाक्य देवदत्त का निर्विकल्पिक प्रत्यक्ष करता है। यहाँ चूँकि ज्ञान का विषय निकट है, इसलिए माना जाता है कि अंतःकरण की वृत्ति बाहर जाती है। इस प्रकार वेदांत विषय से अवच्छिन्न चैतन्य उस वृत्ति से अवच्छिन्न चैतन्य से अभिन्न हो जाता है और इस प्रकार देवदत्त का प्रत्यक्ष होता है। इसी प्रकार तत्वमसि जैसे महावाक्यों से प्रत्यक्ष ज्ञान होता है। वहाँ ज्ञान का विषय प्रमाता स्वयं होता है, इसलिए विषय चैतन्य और प्रमात्र चैतन्य की अभिन्नता घटित हो जाती है। यही तत्वमसि आदि का अखंडार्थत्व है। ये वाक्य आत्मतत्व का संसर्ग अनवगाही अर्थात संबंध विरहित स्वरूपावगाही यथार्थ ज्ञान उत्पन्न करते हैं। ऊपर साक्षी का उल्लेख हुआ है। यहाँ ईश्वर साक्षी और जीव साक्षी में अंतर करना चाहिए। अंतःकरण से अवच्छिन्न चैतन्य को जीव कहते हैं, अंतःकरण से उपहित चैतन्य को जीव साक्षी कहते हैं। प्रत्येक शरीर में अलग जीव और जीव साक्षी होता है। माया से उपहित चैतन्य को ईश्वर साक्षी कहते हैं। ईश्वर साक्षी एक ही है, क्योंकि उसकी उपाधिभूत माया एक है। इस प्रकार साक्षी दो प्रकार का होने से प्रत्यक्ष ज्ञान भी दो प्रकार का होता है, अर्थात ईश्वर का प्रत्यक्ष ज्ञान और जीव का प्रत्यक्ष ज्ञान। अनुमान प्रमाण अद्वैत वेदांत के अनुमान निरूपण की दो विशेषताएँ लक्षित करने योग्य हैं। प्रश्न है, अनुमान और प्रत्यक्ष में क्या भेद है? अनुमेय पदार्थ का प्रत्यक्ष नहीं होता, क्योंकि वहाँ विषय चैतन्य और प्रमात्र चैतन्य में प्रमाण चैतन्य की मध्यस्थता से अभिन्नता स्थापित नहीं होती। इस प्रकार अनुमिति ज्ञान से प्रत्यक्षत्व नहीं होता। दूसरे, अद्वैतियों के अनुसार न्याय वाक्य में पाँच अवयव होना जरूरी है। शुरू के तीन अवयव प्रतिज्ञा, हेतु और उदाहरण अथवा अंत के तीन अवयव उदाहरण, उपनय और निगमन पर्याप्त है। तीन अवयवों से व्याप्ति और पक्षधर्मता का ठीक ठीक प्रदर्शन हो जाता है। तीसरे, अद्वैत वेदांती एक ही प्रकार का अनुमान मानते हैं, नैयायिकों की भांति तीन प्रकार का नहीं। नैयायिक लोग केवलान्वयी और केवल व्यतिरेको अनुमान भी स्वीकार करते हैं जो वेदांतियों को ग्राह्य नहीं है।
व्याप्ति का आधार हेतु और साध्य का सहचार दर्शन और व्यभिचार का अदर्शन है। यह व्याप्ति ही अनुमान का आधार है। सहचार दर्शन एक बार हुआ या अनेक बार, यह महत्वपूर्ण नहीं। इस प्रकार अनुमान में अन्वय व्याप्ति ही मुख्य होती है। उपमान, अर्थापत्ति तथा अनुपलब्धि प्रमाणों का विवरण न्याय और मीमांसा के प्रकरणों में देखना चाहिए। यहाँ विस्तार भय से हम इसके संबंध में विवेचन नहीं करेंगे। अद्वैत वेदांत की दृष्टि से शब्द प्रमाण अधिक महत्वपूर्ण है। शब्द प्रमाण नैयायिकों के अनुसार वाक्यजन्य ज्ञान में आकांक्षा, योग्यता और सन्निधि, ये तीन हेतु होते हैं। वेदांत परिभाषा इनमें तात्पर्य ज्ञान पर और जोर देती है। आकांक्षा से तात्पर्य है शब्दों को पारस्परिक अपेक्षा, जैसे गौ, घोड़ा, मनुष्य। यह शब्दों का जमघट अर्थ की प्रतीति नहीं करा सकता, क्योंकि इन शब्दों में परस्पर आकांक्षा नहीं है। गौ जातो है, यह वाक्य सार्थक है, क्योंकि यहाँ विभिन्न पद परस्पर आकांक्षा की पूर्ति करते हैं। आग से सींचे, इस वाक्य में योग्यता का अभाव है, क्योंकि यहाँ अर्थ बाधित है। ऐसा वाक्य प्रमाण नहीं होता। इसी प्रकार वाक्य के घटक पदों का कालक्रम से पास पास उच्चारण अर्थ ज्ञान के लिए आवश्यक है। यदि कोई सुबह में कहे मुझे, दोपहर में रोटी और शाम को चाहिए, तो उक्त तीनों पदों से अर्थ ज्ञान नहीं होगा। वाक्य ज्ञान का चौथा हेतु तात्पर्य है। जिस वाक्य में जिस प्रतीति को उत्पन्न करने की योग्यता है वह उस वाक्य का तात्पर्य कहलाता है। जैसे घर में घड़ा है, यह वाक्य घट संबंधी प्रतीति को उत्पन्न करने की योग्यता रखता है, न कि घर संबंधी प्रतीति को। यहाँ वाक्य बोध की एक शर्त यह भी है कि वाक्य का उच्चारण किसी दूसरी इच्छा से न हुआ हो। सैंधव शब्द के दो अर्थ हैं, नमक और घोड़ा विशेष। भोजन के समय सैंधव लाओ, इस वाक्य का अर्थ नमक लाओ ही हो सकता है। भोजन के समय उक्त वाक्य का उच्चारण लवण नमक से भिन्न अश्व की प्रतीति की इच्छा से नहीं किया जाता, इसलिए वह अश्व का अर्थ नहीं देता। इस प्रकार तात्पर्य के विधिमूलक और निषेधमूलक दो पक्ष हो जाते हैं। अभिधा और लक्षणा। वाक्यार्थ दो प्रकार का होता है, शक्य और लक्ष्य। वाक्य के पदों की अपने अर्थों में जो मुख्य वृत्ति होती है उसे शक्ति कहते हैं। उदाहरण के लिए घट पद एक खास तरह की शक्ल वाले पदार्थ को संकेतित करने की शक्ति रखता है। जहां वाक्य का शक्यार्थ या अभिधेय अर्थ बाधित होता है वहां उसका अर्थ लक्षणा द्वारा जाना जाता है। उदाहरण के लिए जब हम कहते हैं कि मानवक सिंह है, तो हमारा तात्पर्य यह नहीं होता कि मानवक नाम का व्यक्ति सिंह पशु है। हमारा तात्पर्य यह कथन होता है कि मानविक सिंह की भांति विक्रमशाली या बहादुर है। यह दूसरा अर्थ लक्षणा से प्राप्त होता है। योजक चिन्ह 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 योजक चिन्ह।